पर उनकी इस यात्रा से ईवी को लेकर काफी हल चल बढ़ेगी और जो भी टेसला के सप्लाइर कमपनीज हैं उसमें कई सारी भारती कमपनीओं के नाम भी हैं वो भी आपको मागे बताएंगे उन पर भी असर आ सकता है पर चलिए अब आपके सामने रखते हैं वो ग्लोबल ट्रिगर्ज और क्या कुछ चल रहा है ग्लोबल बजारों में तो अभी शेक हमने जिकर तो जरूर किया कि एरान और इसराइल के बीच में जो तनाव है उसका ग्लोबल बजारों पर क्या कुछ असर देखने को मिल रहा है पर कमोडिटीज में भी भरपूर आक्शन है अभी शेक देखे फिर से कच्छे तेल में तेज उचाल देख रहे हैं डॉलर इंडेक्स में बढ़त है और साथ ही अभी शेक ओवर दे वीकेंड न्यूस फ्लो एलमी में जो डिस्रिक्शन लगाए गए है रश्या की मेटल्स क बजिंग है कैसे कि एक मिटल अप साइकल में है और उसका कई सारी भारती कंपनियों को फाइदा हुआ हम देख भी रहे हैं मसलां की हिंद कॉपर जहां पर हमने लगातार तीजी देखी है शंगाई फ्यूचर्स रिकॉर्ड उचाई पर ट्रेट कर रहे हैं लेकिन अगर हम S&P 500 के लिए ये सबसे खराब दिन रायाने की करीब करीब तीन महीने की सबसे बड़ी कमजोरी हमने S&P में देखी है और अगर हम पिछले पूरे हफ़ते की बात करें तो डाव जो उसमें तकरीब धाई परसंट के आसपास की कमजोरी देखी तो ये अबरेकी बाज़ारों कहीं नहीं कहीं अब जून में जो एक कटोती की अमीद थोड़ी बहुत जो बची थी शायद वो भी अब खत्म हो गई है अब लोग मान के चल रहे हैं कि सितंबर से पहले अमेरिकी युएस फेड की तरफ से कोई रेट कट कोई ब्याज़ जरूर में कटोती नहीं आएगी अगर हम अपरेल की कंजूमर सेंटिमेंट की बात करें तो वो 77.9 परसंट पर है अनमान था 79.9 परसंट का लेकिन जो इसराइल और इरान के बीचे जो तनातनी चल रही है उसे त्रफ सेंटिमेंट जरूर कमजोर हुआ है और उसके चलते हमने कुरूड में वाल दिखा है उपर ब्रेंट कुरूड का भाव जाकर ट्रेड कर रहा है इसके लावा शुक्रवार को अगर हम सोने की बात करें तो कॉमेक्स पर सोने ने 2449 डॉलर का नया हाई बनाया है हलाकि उपरी स्वरों से थोड़ी-थोडी सी नर्वी आ रही है 2370 डॉलर के आसपास इस वक्त सोने लाफ्स करने की खबर है और देड़ सो से जधा मिसाईलें दागे जाने की खबर है थालां कि इसराईल क का गदम क्या होता है हालांकि कोशिश ही ही हो रही है यूएन महासचीव ने इरान के इसराइल पर हमले की निंदा की है और कहा है कि दुनिया एक और युद्ध नहीं जेल सकती है जराए इसको समझते हैं विस्तार से कि ये ग्लोबल जो टेंशन बढ़ रही है कितना गंभीर है और क्या ग्लोबल वाज़ारों को भी ये क्या नुकसान पहुंचाएगी क्रूड पर क्या आसर होगा हमारे साथ जुड़गे हैं इंसिट कैपिटल के मेनेजिंग पार्टनर अनुराग सिंग लाइव अनुराग जी बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए स्वागत है आपका इटिकनों सुदिश पर अनुराग आप किस तरह से देख रहे हैं इसराइल पर इरान के इस हमले को और क्या आपको लगता है कि ये मामला यही पर सिटल हो जाएगा या पर एक जवावी कारव in 2022 war जो हुआ वो ये के हमें we should stick to markets and we should not try and predict के wars में क्या होगा geopolitics is a very complex scenario everybody thought के तीन दिन में उक्रेन का वार कातम हो जाएगा और देखी अभी तक चली रहा है so with this disclosure I would say के expectation है के Iran will not escalate और वो इसलिए escalate निए because they are not ready right वो prophecies के थूँ fight करते हैं लेकिन directly Iran is not ready to take on Israel head on Israel is a very advanced military compared to Iran so I think with this I would say that in the past also if you push Iran towards the corner they do some token retaliation and then stop there because I think as of now they are not ready so I think this matter is now closed background में बाते चलती रहेंगी वो चलती रहेंगी but अभी लगता है कि फिलहाल के लिए ये खत्रा markets के हिसाब से तो अभी टल गया है ऐसा ऐसा प्रतीद होता है फिलहाल तो ये खत्रा markets के लिए टल चुका है ऐसा फ्रतीत हो रहा है और अगर हम देखें तो जाओ जोन्स फ्यूचर्स भी जो हैं फिलहार पॉस्टि संकेत दे रहे हैं नमस्कार अनुराग में शृष्टी बात कर रही हूं पर अगर हम कमोर्टीज में देखे तो वहां पर भरपूर आक्शन है अनुराग कच्छा तेल फिर से नभी डॉलर के पास जा चुका है मेटल् अगर ही उस तरीके से रिलेटेड आ रहे हैं के अलमी में रश्या के मेटल्स जो है सेलेक्टेड कमोर्टीज के लिए बैन लगा दिया गया है ऐसे मोहौल में कोई स्पेसिफिक कमोर्टी है जहां पर नज़र रखनी चाहिए और साथ ही सोने की चाल पर आपका क्या अनालिस है क्या फिर से एक रेकॉर्ड हाई के लिए तियार होगा सोना? So, दो नज़रिये लेते हैं श्रिष्टी इसमें एक तो जो ओवरॉल मेटल्स का जो फाइट है, you see even copper almost all-time high पर तकरीबन पहुँच गया, right? 4.2, 4.3, which is near to all-time high of 2021. एक अनुमान ये है श्रिष्टी के, because defense पे हर कंट्री invest कर रहा है, because of geopolitics, and defense investment is increasing this metal demand across the world. So, now Chinese economy is a black hole, world में जो भी metal demand आती है, तकरीबन उस some metals का 50% demand China से याता है. उमीद ये है कि this will not sustain, because eventually, if Chinese economy अगर weaken कर रही है, और 50% demand तकरीबन हर metal में वो चाइना की तरफ से याता है, तो I think somewhere वो slowdown तो देखेगा, and especially with Chinese real estate slowing, तो I don't think ये metals में जो spike है वो sustainable है. This is a view on metals. Gold में एक change वोएस रिश्टी, which I think we all should notice, which is, कि ये जो dollar को weaponize कर दिया था, United States ने जो dollars seized किये थे Russia के, उसके बाद से सभी central banks में चिंता बढ़ गई है, कि देखें, ये तो कल आपके साथ भी हो सकता है. So every developing country is focused on dollar reserves plus gold reserves too. So gold की जो hold है, वो including RBI, तो RBI का gold reserve 812 ton का है, और उन्होंने अकेला 9 tons सिर्फ December में खरीदारी किये. So I think सबसे ज़्यादा pressure जो gold पर आ रहा है, वो ये central banks की तरफ से आ रहा है. Aside of the usual purchase. And I think ये कुछ समय चलेगा, सृष्टी. So we should be used to gold being higher relatively. It will not spike up because central banks will buy it gradually. But this is the pressure on gold, सृष्टी. ठीके. Anurag, एक आखरी सवाल आप से जाना चाहेंगे. देखी, चली हम मान लेते हैं कि ये जो इरान और इस्राइल के भी जो संघर से जादा नहीं खीचेगा. क्योंकि अमेरिका ने भी कहा है कि वो इरान की तरफ से, इस युद में वो शामिल नहीं होंगे इरान की खिलाफ. और इसके लावाब फ्रांस ने, चाइना ने, रश्या ने, तमाम देशों ने कहा है कि इसको एसकलेट और ना होने दिया जाएं. तो शायद अब यह चीज़ें यहाँ से थोड़ी सी कम होती दीखेंगी. लेकिन चुकि आप अमेरिकाएं बैठते हैं, वहाँ के चीज़ों को, वहाँ की एकॉनमी को, वहाँ के हालातों को आप बहतर ढग से जानते हैं, आप से यह समयना चाहेंगे कि अब चुकि होटर देन इंफलेशन की आकड़े आए, एक्सपर्टेशन से ज़्यादा आए आकड़े आए थी वहाँ पर, तो रेट कट को लेकर आप क्या उमीदे हैं, आपको क्या सेंस मिलता है कि क्या हमार के चरें कि सितंबर से शुरुआत हो जाएगी, यूएस में रेट कट की? अबिशेक, मेरी बात अबिशेक से हो रही है, या फिर जी जी जी, अबिशेक, तैंक यू, गूड, तो अबिशेक, देखो, वो छे, छे कट की बात तो देखे, एक्स्ट्रा बुलिश सेंटिमेंट था, मेरा नजरिया ये है कि दो रेट कट्स इस साल में होंगे, मैं उसका रीजन बताता हूं, देखे, ये जो फेडल डिजर्व के हाइक्स हैं, ये लैक के साथ काम करते हैं, फेडल डिजर्व और चेयर पावल, आइधिंक जब ये डिसेंबर से ये बात कह रहे हैं, तो उन्हो सान हो जाएगा, अभी एक और बैंक, अल्मोस्ट मार्च में, नियॉक कम्यूनिटी बैंक, उसका अल्मोस्ट एक, ये बैंकरप्सी से आने से वो बचा है, तो ये जो हाई इंट्रेस्ट है, ये उल्टा फेनाशल सिस्टम को भी हाम करता है, अगर उसमें बहुत जादा दे कर रहे हैं, हावेवर चैलेंज यहां पर नहीं है, चैलेंज यह है कि वो उतना जल्दी नहीं रिट्रेक्ट करेंगे, तो दे विल पासओन टू फिफ्टी ट्वंटी फाइस कट्स दिस एर, तो अबाउट साड़े पांच से पांच पर आ जाएगा, और फिर अगले साल भी जाएद वो दो ही रेट कट्स पासओन करें, तो अब विल फिफ्टी परसंट जो जीरो परसंट रेट के जमाने में था, तो वहां पर वो उसको मेक अप करेंगे, तो यह नजरिया है, तो यह नजरिया है, और वो तेनियर युल अगर चार से साड़े चार चार चलती है, तो मार्केट्स मतलब एटलीस रन अवे नहीं करेंगे, तोड़ा उसमें एक कंट्रोल रहेगा, अभिशेक. जे, ठीक है, अरुराग जी, बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए, और इस तमाम मुद्दे पर विस्तार समसी वाच्चीत करने के लिए, चलिए आगे बढ़ेंगे, अपने एक्सपोर्ट्स को भी जोड़ेंगे लिए, उसके पहले आपको बता दें कि, एफ़ इसकी बात करें, तो 6,322 क्रोन रुपे की बाइंग है, तो जो सेलिंग आ रही है, एफ़ आइस की तरफ से, वो एब्जॉर्ब हो रही है, डिया इसकी तरफ से, बढ़िया मोमंटम हम डिया इसकी तरफ से देख रहे हैं, कोई टेंशन की बात नहीं है, एफ़ आइस के साड़े तीन से सो करोनों से लेके पहने चार सो करोन रुपे के आसपास की सेलिंग हम देख रहे हैं, तो ये तो रहा, वाइदा वाजार में, एफ़ आइस की और डिया इस की पोजिशनिंग के तरह से, वो आपने आपको बता दी, अपने एक्सपोर्ट को जोड़ लेते है हमारे साथ जुड़ गए हैं हमारे आज के खास मेहमान संतोष मीना जुड़ गए हैं स्वास्तिका इन्वेस्ट मार्ट से और इसके लावा राहुल घोश भी हैं हमारे साथ, फाउंडेन सीउ हैज्ड के, राहुल जी और संतोष जी आप दोनों का बहुत शुक्रिया, स्व से देख रहे हैं क्योंकि थोड़े से ग्लोबल टेंशन भी है, डाउ में हमने गिरावट देखी भी है, इस वक्त डिर सो आग नीचे कारवार कर रहा है, तो इंडेक्स पर आपका व्यू क्या है और किस तरह से आप ट्रेट करने की सिला देंगे? लेकिन अपने प्रेम्ट कर लिया था, फ्राइड़ की दिन एक व्यूट था, जो डिप मिल रहा हुआ है, लेकिन शायद मार्केट में एक फॉल लेक्ने को मिला, तो आज फिर से एक गेप दाउन ओपनी में हो रहा है, लेकिन मुझे लगता है कि वैसे तो मैं अभी फिलाल सब्सक्राइब कर लेकिन में हो सकती है, या तो वेट कीजिए मार्केट को बताने जाना चाहता है, जो थोड़े से अग्रेसिव ट्रेडर से इस दिप को खड़िदारी के रोकर देख सकते क्योंकि जो इरान और इजाई वाला टेंशन था हुआ है, क्योंकि सब्सक्राइटी भी आगे है, जिसा आपसे प्लोड और बोल्ड की प्राइस में रिएक्शन है, तो भी क्लिरली इंडिकेट करा है कि यहां से सिचेशन और बिगरने वाली नहीं है, यहां से यह इशू फोर टाइमिंग आइट पर है, और माकर शायद अब आर्मिंग वागेरा पर फोकस करेगा। आती हुई निफ्टी और बैंक निफ्टी पर क्योंकि यहां पर वेट और वाच की मोड आपको अपनाना चाहिए, क्योंकि काफी मिक्स सिगनल आप देखे मिल रहे हैं, डाव जोन्स में काफी भारी गिरावट देखने को मिली पर अभी जो है, हरे निशान में हैं डाव का तरफ से निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों पर ही उन्होंने लेविल्स भी आपको बताए, पर चलिए अब अपने दोनों ही एक्सपर्ट से समझते हैं कि स्टॉक स्पिसिफिक अक्शन कहां पर वो देख रहे हैं, कहां पर है उनकी नजर और राहुल, वेरी गुड मॉ 3675 के उपर लॉंग कीजेगा, stop loss 3600 पे रखिएगा और टागेट होगा 3790, दूसरा IPKA LABS 1360 के उपर लॉंग कीजेगा, 1320 का टागेट होगा और 1418 का टागेट रहेगा, एक पॉइंट ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है यहां पर कि कौन से लेवल पे put writers जो 22500 के आसपास है वो trap होंगे, और मेरे ख्याल से 22350 के नीचे put writers trap हो सकते हैं और एक भारी गिरावट देख सकते हैं, intraday saw point का, यह put writers के trap होने के वज़े से, तो यह थोड़ा कैफूल रखके दोनों conditional buy दिया गया है ठीक है, HL और इपका, दोनों के दोनों conditional call है, HL आपको खरीदना है 3655 रुपे के उपर, और इपका लेब आपको खरीदना है 1360 रुपे के उपर, target और stop losses, आपकी screen पर हैं दोनों के दोनों share हों के एक और expert, आयूश महतामर सा जोड़ गए हैं, आयूश गूड मॉर्निंग, बहुत शुक्री आपका समय देनी के लिए, बताइए आज के लिए आपकी trading के रड़ेनीती क्या है, क्या खरीदेंगे आज? गुट मानिंग, अभी शेख दी, गुट मानिंग शेख दी, गुट मानिंग शेख दी, गुट मानिंग तो all the viewers and the panelists, मेरे यहां से दो calls रहेंगे, एक by call, एक sell call, पर्स sell call से start करते हैं, मुझे औरो फार्मा के futures लीक लगए है, औरो फार्मा के अधर हम यहां पर बात करें तो 1115 रुपीज करेंगा, यह सब futures के लेवल है, second stock मेरा by call है, वह सिंजीन पर, अगर हम सिंजीन की आपर बात करें तो इसने हमने 200 डे मुई आवरेज का breakout दिया है, और Friday के session में तो हमने profit booking भी देगी, इस अपने आपको अच्छी तरीक से उसको hold करके रखाया और अपने 200 डे म आवरेज के ऊपर ही closing भी है, प्लस अगर हम सिंजीन में देखेंगे तो एक प्रेंड लाइन का बहुत चा सपोर्ट और एक मंद्ली चार्ट पे रिवरसल हम देख रहे हैं, तो सिंजीन एक support point से अच्छा रिवर्स दिखाया है, तो मुझे रखता है सिंजीन को यह से buy किया आगर 780, यहां जो आपको stop loss maintain करना है, वो 785 रुपीस करेगा. कौन से स्टॉक्स आपके रिडार पे हैं? कौन से स्टॉक्टर बहुत ही अच्छा एक flag formation का breakout आया है, तो अपग्रेड भी है, एक तो HSBC का अपग्रेड है, साथ ही कोटक ने भी पूरे सेक्टर पे coverage इनिशेट के हैं, तो मुझे लगता है कि इसका भी एक impact देखती को मिल सकता है, 8100 का target रहेगा, 8100 और 8500 का target रहेगा 7700 का stop loss रहेगा. उस पर भी हमनी चर्चा की, अपने global export को जोड़ा, एक बज़र निफ्टी को और bank निफ्टी को, फिर से ज़रा समझ लेते हैं, डिमपे के साथ, कि आखिर आज आपके लिए trade क्या बन रहा है, शुरुआत निफ्टी से करेंगी, 2500 के आसपास के हमने स्तर देखी, closing देखी, आज थोड़ी से हम देख रहे हैं कि global Qs की बात करें, अगर गिफ्ट निफ्टी की बात करें तो वहां से थोड़ी कमजोरी की संकीत दिख रहे हैं, डिमपे निफ्टी के ट्रेडर क्या करें, long और short वाले एक साथ बता दीजिए, देखिए हमने last time भी आपको बताया था, ज क्या ऐरान वाला मेटर एकदम से नया आया है कि इसके बारे में पहले सुख बुगाट नहीं थी market को, थी बिल्कुल थी, market को यह बात समझ में भी आ रहे थी कि बड़ा इश्यू हो सकता है, वो बड़ा हुआ, और वीकेंड पे हुआ है, सबसे important बात है कि हुआ कब है, यह ह आपको बताऊंगा कि मैं चलने वाला हो कि नहीं चलने वाला, लेकिन इन दोनों चीजों के बीच में, दो सिल्वर लाइनिंग और हैं, जिसके बारे में मैं आपको क्लियर कर दूँ, पहला है, put call ratio, market में 200 पॉइंट की गिरावट इसको छोड़के, जो पहले दिन आए थी, उस सबर 200 पॉइंट की गिरावट ने PCR को बहुती comfort zone में ले आया था, यह put call ratio आ गया था, 0.87 के आसपास आ चुका है, निफ्टी का, तो कहने का मेरे मतलब यह है, कि put call ratio के हिसाब से आप बहुती comfort zone में, 87 पे, bank nifty का put call ratio आए 0.76 पे, क्या FI ने पिछले 200 पॉइंट में माल उन्होंने माल बेचा तो सही बट वो 2% बेचा, 56% वो long लेके बैठे हैं, और मैंने आपको कई बार बताया कि D.I.s और retail से ज़्यादा long position FI's की हैं, अब आप बोलेंगे कि इरान और रश्या का मेंटर है, हम तो इंडिया तो participate ही नहीं कर रहा है, कि FI's में को लगता है कि भारा से बहुत जल्दी जल्दी पैसा निकालने के मूर में हैं, पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट, मैं आपको put call ratio का बता चुका हूँ, तीसरा पॉइंट, आपका comfort zone आरा, आपको re-entry मिल रही है, तो मेरे को ऐसा लगता है कि 22,300 के आसपास बाजार एक base बनाएगा, 22, दोसों को एक strong note पे stop loss रखवाईएगा, और आपको एक pullback trade वापिस मिल जाएगा, और पुलback trade आज मिले, कल मिले, परसो मिले, मिल जरूर सकता है, क्योंकि इसके सारे symptoms, सारी चीज़े यही indicate कर रही है, कि एक pullback trade जरूर होगा, और एक कहां तक जा सकता है, 22,500, 600 तक वापिस पुलback पे, तो बाजार के अंदर ना ही डरें, ना ही समय घवराएं, ना ही किसी तरह का कोई panic करें, यह चीज़े पहले से discounted हैं, रही बात आपने पूछा कि short वालों को क्या करना चाहिए, तो short वालों के लिए जवाब ही है, उनको कुछ नहीं करना चाहिए, एक तो उस द हैं, ठीक election के physics से पहले खड़े हुए हैं, इसलिए बाजार कोई भी किसी तरह का रिस्क नहीं लेगा, तो मिरे लिए दो important point है, first is FI, second is PCR, मेरी तरफ से नए और पुराने वालों को सिस्टम में रहना चाहिए, 22,200 का stop loss, 22,300 पे entry भी करने चाहिए, और 5,500, 6,500 तक का पहला target चला तो 22,800 वापिस भी आएंगे हम, ठीक है, निफ्टी को लेकर ये पूरी के पूरी रण इंती होगी, बुद्वार को हमने देखा था कि 49,000 की ऊपर निकला था, बैंक निफ्टी, वहां से करिकरे 500 अंग नीचे आया है, बहुत जादा नीचे नहीं है, मत्तब है अगर इस बेस पगरा बात करें कि 50,000 के आँखने को मच होनी जा रहे है, तो चोटा सा ही है, निफ्टी बैंक में डिंपी बताईए, क्या करना है, देकि 8% का अन्वांडिंग प्रेशर आया था बैंक निफ्टी में, उस समय तक जिस समय फ्राइडे का में जोड़ आपको डाटा बता रहा है, उस समय तक किसी को भी नहीं पता था कि एरान और इसरेल वाला मेंटर बड़ा होने जा रहा है, ठीक है, पता था कि हाँ इशू है, बड़ इतना बड़ा हो रहा है, विकंड में नहीं पता था, इस से पहले ही अन्वांडिंग आ गई, इस से पहले अन्वांड का जो सिरीज का स्टॉपलोस है वो 48,000 है यह option चेंज से calculate करना चाहो वह कर सकते हो पुराने resistance से calculate करना चाहो वह कर सकते हो आप तो जैसे भी आपको ठीक लगा वैसी calculate कीजिए 48,000 से नीचे लगता नहीं कि बैंग निफ्टी नीचे जाएगा यह पहला point दूसरा point आपको क्या करना है नए वालों को तो 48,000 दोसों पर आना चाहिए उनका बहुत ही बढ़िया risk reward है अगर बैंग निफ्टी को इलेक्शन से पहले या इसी सीरीज में 50,000 टच करना है या 50,000 की तरफ बढ़ना है तो इससे अच्छी opportunity क्या हो सकते हैं कि आप अलड़ी पहले भी 400,000 गवा के आए हुए और आपको आज 300 point और मिल जेंगे 700 point सस्ता माल मिल रहा है आपको तो आप एक बार इसके अंदर entry भी कर सकते हैं लेकिन ध्यान रखा जाए 48,000 के break होने पर average ना करें average करने से इसलिए मैं मना करूंगा क्योंकि फिर वो ड्रैगिंग करेंगा तो इसलिए आप 48,000 जब तक ब्रेक नहीं होता आप 48,000 200 पे आजाएगा 200 point करें इसका है 1000 point का profit आपका वेट कर रहा है आप उसको भी ले सकते हो लेकिन volume थोड़ा कम रखना क्योंकि critical condition है global markets में क्या होगा किसी को जल्दी जल्दी पता नहीं चलता है हम सिर्फ उसको पोस्ट मार्टम करते है analysis को यहीं नहीं करता ठीक तो जो होगा उसके बाद ही पता लगेगा इससे पहले आंकला लगाना बड़ा मुश्किल है तो इसलिए जि शॉट कर रखा है हम तो शॉट करके हम तो बहुत ब्रेव थे हमने शॉट कर दिया था तो फिर आप भी अर्टालीज़ार पर प्रॉफिट बुक कर लेना अगर आपको अर्टालीज़ार मिल जाए मेरा ऐसा मानने कि अर्टालीज़ार बच जाएगा और इसमें से 22,200 बच यह पुल बैक वापिस आ सकता है बटे एक रिलीफ का पुल बैक होगा आप इस पुल बैक का अच्छे से इंज्वाइ कीजेगा यह आज आए कला है भी नहीं पता बटे आ सकता है अगर यह दोनों लेवल्स ब्रेक नहीं होती जो मेनी आपके सामने आज बोले हैं आप्शन्स वाले क्रिपा करके थोड़ा सावधानी से ट्रेड करें एक दम से कूद गे नाए थोड़ा बहले बादार को पक्का हो जाने दें फिर ट्रेड करना तो निफ्टी के तरह निफ्टी बैंक में भी शॉट नहीं करना है आप शॉट से दूर ही रहिए चले आगे आए हो जो शेर वह हैं एक साइड और सेल की जिनकी एंट्री होई है वह जी एन एपसी मेट्रोपॉलिस और पिरामल एंटरप्राइज़ की ये इंट्री हो गई है तो टोटल जो शेर हैं बलरापूर चीनी जी एन एपसी हिंद कॉपर बड़फन एडिया इंडिया सिमिंट मेट्रोपॉलिस, जी इंटर्टेन्मेंट, नालको और पिरामल एंटरप्राइज़ ये नौ शेर बैन में ये फिलहाल ट्रेंट कर रहे हैं चलिए यहां से अब आगे बढ़ेंगे और ये समझेंगे कि आपके लिए खबरों वाले शेर कौन से हैं और इसके लावा चोकि ट TCS का नतीजे, किस तरह के नंबर आपको लग रहे हैं TCS के? के आस-पास मार्चन आएगा तो एक बड़ा बीट आया है मार्जिंस में इसके चलते प्रोफिटिबिलिटी भी हमारी उमीदों से बहतर है प्रोफिट फिगर आये 12,400 क्रोस जबकि हम जस्ट अराउं 11,980 क्रोस मान के चल रहे थे जो second big surprise आया है वो earnings में वो है deal win का number 13.2 billion dollar का deal win number आया है street आज से 10 billion dollar मान के चल रहा था and quarter quarter देखें तो काफी बड़ा jump आया है deal win में भी attrition कम हुआ है लेकिन headcount भी quarter on quarter कम ही रहा है maybe q1 से हम लोग positive number देखेंगे because जो reports उभर कर आ रहे हैं से पता चल रहा है कि company ने campus hiring restart कर दिया है तो maybe उसका impact q1 से आएगा थोड़ा problem है BFSI में क्योंकि वो decline continue कर रहा है North America में भी decline है अपकी बार but वो make up हो गया है इंडिया बिजनेस और UK से because जोनों पॉजिटिव रहे है and manufacturing का भी performance काफी अच्छा रहा है तो overall अगर you know top level पर देखेंगे तो काफी अच्छे numbers है but management से हमें BFSI, North America इन सब के बारे में और details चाहिए होंगे ओके बहुत बहुत शुक्रिया अनीशा यह first cut TCS के numbers पे देने के लिए पर management की commentary भी आ चुके है और brokerages की भी reports आ चुके है तो आईए समझते हैं कि brokerages ने क्या कुछ changes किये है अपनी rating और target price में और क्या कुछ नजरिया बन रहा है TCS पे और यह पूरी details लेकर पूजा हमारे साथ जर्च की है पूजा बताईए क्या कुछ बोल रहे हैं brokerages TCS पे जी काफी मिले जुली reports आ रही है TCS के नतीजों पर सबसे पहले उन reports से शुरुआत करेंगे जिन्होंने target price बढ़ाएं है TCS पर और JP Morgan के targets में सबसे ज़्यादा बड़ा एक revision हुआ है उन्होंने अपने लक्ष चार हजार से बढ़ाकर चार हजार पांच सो का दिया है और rating भी upgrade कर दिये neutral से बढ़ाकर over rate की rating वो देख रहे हैं उनका कहना है कि चौते तिमाही में काफी बड़ा growth यहां पर ज़राई especially margin के front पर deal pipeline काफी strong थी और आगे उनका मानना है कि उन्होंने earnings में भी अपनी बढ़ोतरी कर दी है 4% की बढ़त वो देख रहे हैं और उनका कहना है कि margin में आगे और भी expansion देखने को मिलेगा डिवान इंवामेंट में भी जादा कुछ बड़ा concern नजर नहीं आ रहा है तो positive commentary है double upgrade आए है जेपी मॉर्गन की तरफ से इसके अलावा bank of America securities ने अपनी neutral की rating बरकरार रखी है लेकिन लक्ष बढ़ा दिया है 4040 से बढ़ा कर 4125 का देख रहे हैं ऐसे ऐसे securities ने hold से बढ़ा कर add की rating दी है और target price भी 4330 का वो देख रहे हैं वहीं जेम financials ने target बढ़ा दिया है 4130 का target अब वो देख रहे हैं और नॉमूरा की बगर बात करेंगे तो वहाँ पर उन्होंने target price अपना 3160 से बढ़ा कर 3240 का दिया है यह कुछ rating अप्ग्रेड हुए है लेकिन sales ने जो है वो अपना लक्ष घटाया है और commentary भी यहाँ पर negative देखने को मिल रही है इंका कहना है कि macro revival में कुछ slowdown देखने को मिलेगा और near term recovery को लेकर भी management की तरफ से कुछ confidence नजर नहीं आ रहा है जिसके चलते उन्होंने जो लक्ष है वो 4043 से घटाकर 3941 का वो देख रहे हैं TCS पर इसके अलावा काफ़ कुछ brokerage house ऐसे भी है जिन्होंने अपने rating को neutral रखा है कुछ बदलाब नहीं किया है इसमें Goldman Sachs ने retain अपनी खरदारी की रहा है बरकरार रखी है नहीं CLSA की तरफ से कुछ negative commentary निकल कर आ रही है ठीक है कुल मिला के ब्रोकिंग हाउसेस के रिपोर्ट जादा तर बुलिश दिख रही है जादा तर ने अपने target को revise किया है भाले rating में अपग्रेडेशन किया हो ना किया हो लेकिन target revision जादा तरो का हमने देखा वह भी अपवर्ड रिविजन होता हो दिखा इंसपाइट ऑफ दिसके neutral है एड है ओवरवेड है वड़ावर जो भी है लेकिन अपग्रेडेशन सबका हुआ है अच्छा इससे पहले भी ना चंदन तापड़िया हमारे में मानते हैं उन्होंने आपको 4000 स्ट्राइक की एक call टी-स की प्लस भी करवाई हुई थी मैं आपको रेड भी याद दिलवारे तो अगर आप भूल गए होंगे आपके टर्मिनल पे लिखे होंगे 75 पे पे हमने का था उसको लेना है 40 रुपे का स्टॉप लस लगाना है और 140 का आपका टार्गेट था हाला कि यह जो call है जो मैं 4000 की strike की आपको बता रहा हूँ यह बंद हुए 95 पे आपके स्क्रीन पर आप देख रहे होगे क्योंकि 00 हो जाती है बाद में call तो 95 का LTP प्राइज आपको दिख रहा होगा स्विंग के तौर परा और जारा इंटेलिजेंटी फैक्च्छल डाटा के साथ उसको क्लियर कर देते हैं ठीक जी अब गोरांग शाह अमार साथ हैं गोरांग सर बहुत बहुत शुक्रिए फरस्ट फॉल थैंक्यू वेरी मच्च पहले तुम्हां इरान वाला मैटर आपसे बता करता लेकिन उसको थड़ा पीछे छोड़ देता हूं मैं पहले आपसे टीसेस के बारे में पचा कर लेता हूं सर टीसेस के नंबर भी देखें आपने मोटा मोटी कोमेंटरी भी देख लिए होगी थोड़ी बहुत जो रिपोर्ट नहीं देख्योंगी वहम आपको जानकारी है या नहीं लेकिन कफी समय से जब का वी काफी लोग बजार में I.T. शेत्र से दूर रहने की हिदायत दे रहे थे या फिर नसीएद दे रहे थे तब से हमने आईटी शेतर पर निरनायक तरीके से निवेश की निरंतर राई दिये मैं पिछले छे मेने या साल भर की बात नहीं कर रहा हूं मैं पिछले दो साल तीन साल चार साल की मैं बात कर रहा हूं और हमने ये भी बताया था टिंपी के ठीक है थोड़ी बहुत तकलीफ है और किसी भ दुरुनी या फिर अंतरास्ट्री कारणों को ले करके दिक्कते आ सकती इसमें भी कोई दो राइदी लेकिन क्या इसका यह तात पर यह निकालना कि आप अपनी लंबी युद्धी का निवेश में परिवर्तन कर दे आई टी शेत्र में अगर आपका है तो मैं यह नहीं समझत है कि तीनदार दोसों पर भी हमने वही राइ दी थी तीनदार 500 पर भी राइदी और आज यहां पर 4000 के पास- backward हुआई आज बी हम यही राइदे रहे हैं कि अगर आपका निवेश रह तो बने रहे नहीं है तो आप निवेश करने की सोच सकते हैं नतीज्श जो आएं उसको को देख करके लक्षांग हमने भी उपर के तरफ बढ़ाए हैं लेकिन एक बात में स्पश्रूप से कहना चाहूंगा डिंपी के आज के तारीक में जिस तरीके से साइबर एटाइक्स साइबर क्राइम्स हो रहे हैं उसको सुरक्षित करने के लिए चाहे वो छोटी मज्वाली बड़ी अंतराष्ट्य कंपनियों इन सभी को आईटी शेत्र की सेवाओं का उप्योग करना पड़ेगा अपने आईटी परियावरण को सुरक्षित रखने के ल अगरी ऑन डिस पॉइंट का पहले भी बुलिश थे आज भी बुलिश हैं और आप यह मान रहे हैं कि और चलेगा तो मैंने जब से स्पेसिफिक कोश्शन पूछा कि नए वालों को लांग टम के लिए आज आना चाहिए तो मैं आपके आंसर से समझ रहा हूं कि एस नए वा अगर नतीजे की बात करें तो यहां पर कमजोर नतीजे देखने मिले हैं सिक्वेंशली नंबर में थोड़ी डिप आई है रेविन्यू सपार्ट आया वही अबिड़ और पैट के नंबर जो है यहां पर डॉंटिक आया लेकिन जो बाइबैक है उसके कारण सेंटिमेंट प नुमान से बहतर आये 39% रेविन्यू ग्रोथ आया है और एसेजी ग्रोथ एफई 24 में भी नंबर स्ट्रॉंग आये हैं बात करें पतांजली की तो ओवरॉल जो है वीक सेट आफ नंबर आया है एडिबल ओयल सेग्मेंट की सिंगल डिजिट ग्रोथ जो है देखने मिली है तो यह तो आपके अपडेट्स हुए लेकिन अब हम बात करेंगे आपका इंपोर्टेंटली जो खबरोवाले शेयर जिस पर आपका रडार में रहने चाहिए एस्टर डियम हेल्टकर 118 रुप्या का स्पेशल डिविडेंट अनॉंस्मेंट आया है यानि कि हम कह सकते हैं ल और दूसरा सुनील संगानिया का आज जो बहुत सारे मेटल स्टॉक्स में तेजी देखने मिल सकते हिंडाल को नाल को हिंदुस्तान कॉपर क्योंकि जो लंडन मेटल एक्सचेंज है वो रश्यन मेटल्स को बैंड कर दी है जब से बाहर के देशों में सैंक्शन्स लगी है और अलड़ी हमने एशियन मेटल प्राइस में अलड़ी जंप आज सुबह देख चिके हैं नाजारा टेक डल्टा कॉप भी फोकस में रहेगा पी एम मोधी की पॉजिटिव कमेंट्री आई है स्पेशली गेमिंग इंडस्री को लेके वही तामिलनाड मरसंटाइल बैंक में जो है देखा जाए तो RBI ने जो इनफर्म किया है कि जो बैंक ने MDCO के पद के लिए कंडिडेट्स रखे थे वो सुटेबल नहीं है उनको एक फ्रेश लिस्ट जारी करना पड़ेगा और आखरी दो स्टॉक्स में फोकस में रहेगा IFL Finance जो की 17 अप्रेल को बोर्ड तो चलिए अब हमारे साथ E.T.NOW और E.T.NOW सौदेश के एड़र इंचीफ निकुनिश दालमया भी जुड़ चुके हैं निकुनिश सब वेरी गुड मॉर्निंग और यह वीकेंड काफी न्यूस है वी रहा TCS Earnings के रिवियो साथ ही Iran-Israel का Tension उसका BJP Manifesto धेर सारी चर्चाएं करनी है पर सबसे पहले जिसको लेकर ग्लोबल बाजारों में भी थोड़ा Tension है Iran-Israel आज गिफ निफ्टी भी नेगिटिव संकेत दे रहा है ओपनिंग के कितना सीरिस हो सकता है यह मैटर इस बार क्योंकि हमने एक बार अलड़ी रश्या-Ukraine से थोड़ा लिसन जरूर लिया है तो जिस तरीके के अभी नियर टर्म में चाल देख रहे हैं वो भारते बज स्रिप में इतना टेंशन होगा मगर हकीकत है कि जियो पोलिटिकल टेंशन आप प्रिडिक नहीं कर सकते हैं अगर मार्केट हमारे लिए अच्छी ख़पर यह है मूरी ख़बर में अच्छी ख़बर क्या है यह है कि भई कुरूड के अंदर को बहुत बड़ा उच्छाल नह ग्लोबल मार्केट में बहुत बड़ा पैनिक नहीं है तो मार्केट शायद आपको बोल रहा है कि जो मुद्दा रहेगा शायद यह बहुत-बड़ा मुद्दा नहीं हो सकता है आने वाले कल के अंदर अगर पुलिटिकल टेंशन बढ़ जाती है जो पुलिटिकल टेंशन पर आता है, तो जब inflation उपर जा रही है, यह political tension हो चुका है, global markets नवस्ते, इन तीनों को मिला करके, अगर अगर एक market view बनाएंगे, तो market view मंदिका बनेगा, मगर ऐसा नहीं है, Asian markets नीचे है, मगर कोई बहुत बड़ी गिरावट नहीं है, market के अंदर भै, fair, ऐसे words अभी use नहीं क थोड़े समय में normalize भी हो जाए, पंक आज स्क्रीन देखकर कब ऐसा नहीं बूल सकते हैं कि जो जो पुलिटिकल टेंशन से उसकी वज़े से इन्योटर में इंडियन मार्केट को बड़ा प्रभाव हो सकता है, अगर हम BGP के मैनिफेस्टो यानि कि संकल पत्र के बात करें तो बहुत सारी चीज़ें इसी हैं जो कि forward looking भी है, हालांकि आईशमान भारत का दार्या बढ़ाने के बाद चित्की गई है, तीन करोन नए घर बनाने की बात है, और यह भी कहा गया है, कि ethanol, blending, green, hydrogen, biofilm में तीजी लाएंगे, आपके हिसाब से major highlights क्या है, जिनके की बाजार से भी हमें linkages तलाशनी चाहिए? तेखे अभी शेक, अगर हम मैनिफेस्टो की बात करें, तो संकल पत्र एक प्रकार का vision document है, not India of 2029, but India of 2050. उस पाथ पर अगर भारत को जाना है, तो उसके लिए सबसे important क्या है? Economic Growth, Physical Discipline, नए sectors जिनके अंदर से आपको GDP की ग्रोहता है, Energy के अंदर Self-Sufficient and Manufacturing के अंदर बड़ा Scale-Up. और Agriculture को लेकर के, हम देखते हैं कि हमेशा समस्या रही है, उसको लेकर के भी नए innovative, नए innovative, you know, ideas. तो सब चीजों को अगर मैं मिलाओं, तो सबसे बड़ी Economy के लिए जो stand-out feature है, वह यह है कि सरकार ने जो Manifesto में promise करा है, बीजेपी सरकार ने, बीजेपी ने, कि वह fiscal discipline को compromise नहीं करेंगे, वह economy का जो impact है और बढ़ाएंगे, MSC और MSME को लेकर के जो इतने सारे challenges अभी हैं, उनको खतम करने का ट्राइ करेंगे. सबसे important है, इंडिया की energy dependence में oil import का जो impact है, वह कम करना चाहेंगे, agriculture को एक global manufacturing hub बनाना चाहेंगे, और manufacturing को लेकर के नए-ने चीजे इजात करी जाएंगी. कुल मिला करके यह जो manifest हो है, growth dominated manifest हो है. मिशेक जो idea था छोटे लग रहे हैं, वो बड़े हो सकते हैं. मिसाल के तौर पर किसी ने नहीं सोचा था कि defense manufacturing इतनी बड़ी हो जाएगी. किसी ने नहीं सोचा था कि Apple जैसी company, COVID से पहले जो हिंदुस्तान में एक भी फोन नहीं बनाता था, अब roughly देड़ से 2% production, उनका global production अब इंडिया से आता है. तो कुछ-कुछ ऐसे ideas हैं, चुकि भारत की economy की dynamics बदल सकते हैं. Imagine करिये आपकी अगर oil import पे dependence कम हो गई. Imagine करिये agriculture sector, जिसके अंदर हमेशा हम देखते है supply chain और, you know, crop और irrigation और monsoon को लेकर के impact आता है, आप global supply chain बना सकते हैं. इंदुस्तान में क्या है जी? इंदुस्तान के अंदर land available है, labor available है, और talent available है. इन तीन तीजियों को अगर मिलाएंगे, तो आप एक काफी बड़ा ग्लोबल, you know, global fire power create कर सकते हैं. और मज़ अलगता है, manufacturing और agriculture में, और energy sector में वही करा जा रहा है. टिका, निकुन से गुट बॉर्णिग, TCS के नंबर्स भी आपने देख लिए होंगे, TCS के सासत पूरे IT का भी एक ज़रा आकलन दे दीजी? TCS के नंबर अच्छे है थे, टिम्पी, बगर IT का आकलन आपको शायद इन्फोसिज है, HCL Tech के नतीजों के बाद ही पता लगएगा, because historically, हमने देख रहे हैं, सब कह रहे हैं, जो ओडर आ रहे हैं, तो मार्जन का हैं, तो मार्जन भी आ चुके हैं, एक बड़ा इंपक्ट हम देखने हैं, productivity gain का इनके उसमें बिजनिस में आ रहा है, because, हालग कि सेक्टर में कुछ headwinds ही, मगर because of productivity gain या implementation भी है, देख रहे हैं कि net margin करीब-करीब 1Bips expand हो, जो कि लाज बेस पर काबिले तारीफ है, क्योंकि stock outperform कर चुका है, और stock के अंदर हमने देखा था, Tata Suns की कुछ दिनों पहले supply आई थी, तो upside मुझे लगता है उसकी बज़े से restrict हो सकती है, मगर ये बात तो हता है कि अगर infosys के नतीज़े अगर अच्छे आते हैं, और infosys भी बोलता है कि वे worst is behind us, जो TCS बोल चुका है कि that FI25 will be better than FI24, मुझे लगता है कि सेक्टर अब बड़ी गिरावट में बायम डिक्लाइन हो सकता है, ठीक है सर, बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू वेर मच इन तीन एहम मुद्धों पर अपनी राय रखने के लिए बहुत शुक्रिया, बसीन सर, नमस्ते, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेर मच, दो दिन से बाजार थोड़ा घिरावट के चपेट में शायद एक अपरचुनिटी भी हो सकता है, एक तो आपका स्टांस चाहिए, सर, मारकेट पे, ये इरान वाला मैटर सब मिला मलू के, और दूसरा सर, अपडेट भी दे दिजएगा अपने शेयर्स का आप. गुद मॉर्निंग, आपको भी और अभिशेक को भी और शिरिष्टी को भी और सबको बेसाखी या हैपी न्यू एर, ये नया साल शुरूआत होता है, और सब जगां जिस जिस वे में आप सेलिबरेट करते हैं, तो देखिए, आपको लास्ट मीक से कह रहे हैं, थोड़ा सा money off the table लीजिए, profit book कीजिए, cash में बढ़ेगे, तो मौका मिलेगा, पहले अपडेट देजू, आपको बाइस हजार साथ सो की पुक दिलाई थी, 158 और साथ में, डाइसो का target हुआ था और डाइसो उची दिन हिट हो गया, Friday को, आज ये और देजेगा, जूसरा मैंने आपको अपडेट दिया था कि आप लीजिए, हिंदोस्तान लीवर में, अभी भी कह रहा हूं, the best rural play is available at a 52-week low, और जैसे जैसे सरकार की spending rural activities पर बढ़ेगी, income आएगी और ये जो आपकी गिरावट आई है, pulses और inflation में, I think लीवर is the best price ever at this price, तो बाइसो का stop loss है, लीवर में निवेश कीजिए, साड़े 2400 का भाव दिखता है, उसके सामने मैंने ये भी भी sell call की थी, मैं अभी भी बोलता हूं, take some money off capital goods, medals are rising, which is negative for margin of capital goods, तो capital goods में मैं negative हूं, और मैंने SBA Life और वेदानता भाई किये, आज फिर मैं दो रहाता हूं, वेदानता में अब आप stop loss बढ़ाईए, और बढ़ाईए, 300, 65 और 70 में मिले तो वेदानता लीजिए, 400 से 420 का टार्गेट है, और अब stop loss हो गया है, 359, तो वेदानता is a must have in your portfolio, because aluminium, silver, zinc, सारी जो non-ferrous basket है, वो वेदानता की बात है, दूसरा, आज मेरा बाय है, ONGC, आपको इसकी simple reasoning दे दूँ के हमने last साल में कभी नहीं देखा, जो change और reform NGC की will be at an all-time high, दूसरा, इसकी जो production growth है और margins है, they will be at the highest, साथ में we are underlining के gas में इनकी बहुत ज़्यादा reach है, तो मुझे 300, 4500 का बहुत दिखता है, slightly longer term, आज के लिए आप 57 रुपे का stock close रखिये, 285 का target, and last but not कीजिए, L&D, Siemens, यहीं भी इनमें profit लीजिए, DIMBY जी क्या है, Middle East की tension रही, तो इनका काफी business वहाँ कूलिंग टावर अगेरा से आता है, वो इनके लिए negative है, and rising commodities is also negative for them, so this would be my summary by ONGC, by Vedanta and sell Siemens. ओके तो आज की recommendations clearly, ONGC यहाँ पे खरिदारी करनी है, साथी विदानता पे अभी भरोसा कायम है, बहुत ही निशलिस तरों से भसीन जी इस पे recommendation दे रहे हैं, अब stop loss ट्रेल करने की बारी है, और capital goods, हमने देखा था कि ABB इंडिया पे भी sell recommendation थी, आज सिमेंस पे sell की call आती हुई, भसीन जी की तरफ से, बहुत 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 शुक्रिया भसीन जी, आज हमारे साथ जुनने के लिए और बसाकी की बहुत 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 शुकामना है आपको भी, और साथ ही, अगर हम देखे, तो आज आपकी calls भी हमने note-down कर ली है, पर चलिए, आगे बढ़ते हैं, और फिर से हमारे experts की तरफ चलेंगे, अब हमने जान लिये हैं कि खबरो वाले शेस कौन से हैं, साथ ही साथ, brokerages के radar पे कौन से stocks हैं, तो उन पे चर्चा जादी रखते हैं, और आयूश एक काउंटर जिस पर आपसे राय लेनी है, वो है Excite Industries, यहां पर हम देख रहे हैं कि जबरतास रन-अप इस काउंटर में हमने देखा, जब कंपनी ने Hyundai किया के साथ, अपने EV बैटरी के करार का अनाउंस्मेंट किया, बहुत positively ले रहे हैं brokerages और markets भी, 400 के सथर तो Excite Industries दिखा चुका है, आज कौन से लेवल्स दिहान में रखें? एक्साइट की बात करें तो Excite के stock में multi-year breakout दिया है, प्राइडे की profit booking भी stock में अपना आपको वेल्टेज लगा है, 398 के असपर की closing दिया है stock में अगर किसी की पास stock है तो मुझे लगता है डेपिनिकल को यहां से बूल्ट करना चाहिए, इसमें जो stop loss maintain करना चाहिए, 375 का a stock buy and dips की मेरी राय रहेगी क्योंकि यह बिस जैसे global marketers और फोड़े जबीक पर है तो मुझे लगता है कि निचे में अगर नीचे के लेवल्स में 350 के असपा से stock मिलता तो इसमें वापस re-enter करना अची है आज एक मोदिलाल उस्वाल के wires and cables पे भी रिपोर्ट है और कई सारे काउंटर उनके रेडार पे है Polycap, KEI Industries, RR Kabil यहाँ पे उन्होंने कवरेज शुरू की है, तीनों पे ही खरेदारी की राय है और मौजवदा सतरों से तीस से चालिस पिसेंट की अपसाइड देख रहे हैं एक बार राहूल क्विकली यह तीनों ही काउंटर में से अगर टेकनिकल फ्रंट पे कोई ट्रेड लेना हो तो कौन सा सबसे जादा पसंदिदा stock होगा आपका, Polycap, KEI Industries या फिर RR Kabil तो Polycap और तीनों stocks में से KEI सबसे प्रेफ़र बेट होगा purely because price action बहुत स्ट्रॉंग है, stock all time high पे है इतना बड़ा fall जो हुआ था Friday उसके बावजूद आप नोटिस करेंगे stock 5% उपर था तो अगर buy करना है fresh level पे मैं 4030 के उपर buy suggest करूँगा that is 1% उपर यहां से और stock loss 4000 पे रखके उपर की side पे play कर सकतें Polycap बाच चार्ट comparatively is less better तो थोड़ा सा breakout का situation आया तो Polycap पे long initiate कर सकतें इनों में से KEI is our preferred bet right now ठीक है, KEI बहतर लग रहा है और हमने शांदार तीजी देखी भी शुकरवार के सतर में 5% की 4000 रुपे के सतर को इसने पारवी किया थे इंटरडे में मजबूत update आया है Sinko Gold का, Q4 का जो business update उने जारी किया है वो काफी शांदार है, revenue growth है 49% का year on year अगर हम बात करें तो और same store sales growth जो है, वो है 19% का, चार नए शोरूम खोले है Sinko Gold गौरांग सर आप से वियू जाना चाहेंगी Listing को अभी साल भर हुए नहीं और listing के भाव से ये share almost double, double से ज़्यादा बलकी हो गया है, 805 रुपे का भाव है Sinko Gold आपको कंपनी कैसी लगती है और इसमें क्या सला देंगे आप दुन्यवाद अभीशेक, आपको भी शुपरबात हमारे करब से देखे, आपका, आपका, आपकी सोच और विचारदारा क्या है कि आप Gold Loan Company में निविश क्यों करते हैं अगर आप सोने के दाम को देख करके निविश करते हैं, जो कि अक्सर लोग करते हैं अपिशेक तो मेरा कहने का मतलब है कि आपको फिर Gold Loan Company में क्यों जाना है आप सोने में क्यों निविश करते हैं और हमेशा हमने यही राई दिये, जब भी हम निविशकों को जागूर्ट करने का एक अभियान चलाते हैं तो हम एक अनुसाशन के रूप में जब आप निविश करते हैं तो यह निवार्य होता है कि आप अपनी पुंजी सिर्फ एक ही जगह पर निविश न करे लेकिन अपना निविश फैला दे, थोड़ा बहुत शेर बादार में करे, इंशुरंस में करे, डेट मार्केट में करे, पीपीएफ में करे और थोड़ा बहुत सुने में भी करे उसी तरके आधार पर आपके पास विकल बहुत सारे हैं, आप सीधे सीधे सुना खरीच सकते हैं, या फिर आप Gold Sovereign Bonds खरीच सकते हैं, या फिर कम से कम 12 Gold ETFs लिस्टेड है, NSEO और BSE पर, वहाँ पर आप निविश कर सकते हैं, तो ये डाइवर्सिफिकेशन हो जाता है, जिस कोई दूसरा asset class में हमारी रूची रही हैं, तो वो सोने में रही हैं, और मैंने निरंतर ये प्रयास किया है, कि अगर आपके पास 100 रुपय है निवेश करने के लिए, तो निवेशक की उम्र और जोखम जिनली की शमता को ध्यान में रखते हुए, 10%, 15%, 20% या उससे थोड़ बहुत जादा, गोल्ड-related asset class में निवेश की रही दिया, और मेरे ख्याल से ये सुझाव काफी बहतरीन तरीके से उबरा है, क्योंकि एक्विटी के साथ-साथ सोने में भी जो इजाफे हुए, उसका लाब निवेशक को अवश्य मिला है, तो अगर आप ये विचार धारा रखते हैं कि सोने के दाम उपर जाएंगे, तो गोल्ड लोन से जादा अच्छी है, अच्छी बात होगी कि आप डाइवर्सिफाइख करें और गोल्ड-DTFs या गोल्ड-sovereign bonds में निवेश करें, ठीक है, चलिए, यह आपके लिए बेशकिम्ती सला, सोने को लेकर, एक आपने ही वोट से बने हैं बड़े-बड़े पुल देश भर में हमारी लाइफ तो निकल गई बेटा, हमारे टाइम तो अटकाना, भटकाना, लटकाना, यही कल्चर होता था, पर तूम लोगों के लिए बड़े काम करने वाला बैठा, सिर्फ दस साल की स्पीड देख लो, अटल सेतू से, अटल टनल देख लो, चिना ब्रीज से, बोगी हमारे सपने पूरा करने की गैरंटी मोधी जी की, तो उनको उजताने की गैरंटी किस की, हम बाब बेटी की, हाँ, कमल का बटन दबाए, भाजपा को जताने, पापा जी, कामरा उल्टा है अपका, शरिशासन कहते हैं इसे, इस्टान, पापा स्ट्रेस कम कर रहे हैं, घर न ताको बायस से, ताकि प्रोपटी जली बिके, बेटर प्राइस के लिए, अब आप सीधे हो जाए है, कुछ लोगो के ली में तिर्णा ही रोंगा, फ्यूँ रिलेटर डॉकिमेंट्स कैफली, रावल गोश्टे कुछ और शेयर्स पता कर लेते हैं, ऐसे शेयर्स जो कि ब्रेक आउट की कैटिगरी में भी जाते हैं, नो बच चुक हैं, थोड़ दिर में आपको स्टॉक्सिन नीउस वगरा तो वापीस से पता लगी जाएगा, कुछ मनिफेस्टो वाले शेयर्स भी हम आपके सामने आज रखेंगे, लेकिन इस बिच जो आज ही आज में चल सकते हैं, ब्रेक आउट कैंडिएट्स हैं, उनके बारे में बचरा आइडिया लेते हैं, रावल जी एक बार जड़ा है, एक बार जड़ा है, इसमें क्या करना चाहि है, गुरांक सारी, मेट्रोपॉलिसिस पर आपका टेक क्या है? तो डिपी, देखें, ये डाइगनोसिश शेत्र में हमने जब ये कोविड वगरा की जब शुरुवात होई थी, तब हमने उस दर्म्यान निवेश की राई दे थी, और फिर लक्षांग आने के बाद अनिवा ये कहती है, आपको हॉस्पिटल को चुनना चाहिए, और अगर यहांच पर आपको ध्यान देना है, दिंपी तो मैं मानता हूँ, क्योंकि हॉस्पिटल के कास भी ये सभी सुविदाएं होती हैं, जो आपको डाइगनोसिश वाले उपलप कराते हैं, तो मेरे ख्याल से अप पिर से कोई महामारी या ऐसा कुछ आ गया, तो हेल्थ केर जादा आपको फाइदा दे सकता है, बनसपत डाइगनोसिश, इवन फार्मासोटिकल कंपनीज पर आप ध्यान देसे, ठीक है, क्योंकि मार्केट्स में टिक आना शुरू हो गया है, हाला कि मैं आपको पहले-पहल नहीं चाहता, लेकिन फिर भी आपको दिखा लेता हूं, 600 पॉइंट तक का कट दिख रहा है, 700 पॉइंट तक का कट इंफेक्ट निफ्टी पे लेकिन सेटल हो जाने दीजिए, बैंक गिफ्ट निफ्टी के साफ़ सिर्फ 500 पॉइंट का कट लगता है, आप देख पा रहे ह हैं, HDFC और Reliance Industries को और दिखाएगा, जरा दोनों बड़े शेयर्स हैं, वो क्या कर रहे हैं इस समय, आप देखेंगे, Reliance और HDFC दोनों के अंदर गिरावट करीब करीब 3-3% तक कि यह शुरुआ तो अपर्चुनिटी एक मिल सकते है, TCS भी दिखा तो एक बार लगया है, उसक सबके सब ओपनिंग टिक्स हैं, अब यह सेटल नहीं हुआ है, इसको सेटल होने में 6-7 मिनट अभी और लगेंगे, मैं फिर से रिवीजिन डलवाँगा आपको, यह सारी चीजे वापिस से दिखाऊंगा आपको, ठीक है, बसा आप इसको नोटीस करते जाना, आप देखते फार्म और केमिकल स्पेस से, आथी इंडस्ट्रीज, इसको अच्छी बाइग किया जा सकता है, जो ओपनिंग प्राइस रहेगा उस प्राइस पे, स्टॉप लॉस रहेगा 700 का, और टारगेट रहेगा मेरा 797, ओवराल मेरा नजरिया केमिकल स्पेस पे काफी पॉजिटिव है, मुझे लगता है कि वहाँ पे एक अच्छी बाइंग अपॉचिनिटी बन रही है, अक्रॉस दे स्पेस, मिट कैप, लाज कैप, तो इसलिए मेरा नजरिया आज के दिन पॉजिटिव है देन सर, आपका ट्रेड हमने नोटिस कर दिया सर, लेकिन इस बिच मैं आज वेट कर रहा हूँ, अपने अपने नवरतन शेयर्स का, एक्चलिए नवरतन में हमने ना नया फ्लेवर डाल दिया एक, आप काफी बार उसको देखते देखते थोड़ा बोर भी होगें, तो आज एक ऐसी चीज हम उसके अंदर डाल रहे हैं, ताकि उससे थोड़ा आपको और क्लेरिडी मिल जाएगी, जो कल के घटना करम हुआ है, वो घटना करम था बीजेपी के मनफेस्टों का, अगर सरकार रिपीट करते हो किस चीज़ पर जादा फोकस करेगी, उनके मनफेस्टों म हैं, आज जो संकल पत्र है, जो बीजेपी की मैनिफेस्टों है, उसके अनौंस्मेंस के ऊपर है, और इंटरेस्टिंगली उनमें स्टॉक्स में क्या इंपक्ट होगा, उस पे फोकस करेंगे, सबसे पहला आता है, गरीबों के लिए तीन करोड घर बनाने की योजना और उस में जो स्टॉक्स इंपक्टेड होंगे, बैंकिंग में जो है, हुड को रहेगा, मेटल्स के भी नाम रहेंगे, स्टील के प्लेयर्ज, इन बीएफसी, और सिमेंट में जैसे की अल्राटेक सिमेंट, अमूजा सिमेंट वा, यह सारे स्टॉक्स में रहेंगे, दूसरा संकल है कि देश की टूरिजम में विस्तार की जोर होगी तो जैसे की स्टॉक्स जैसे की आई सीएल ले लिजिए इसमाई ट्रिप ले लिजिए इन स्टॉक्स में जो है फोकस रहने वाला है अब टूरिजम के अगर हम बात करें तो उस पे जो है रेलवे पे विस्तार पर जोर लगने वाली है और इस पे जो है लगबग 5,000 km प्रतिस साल की जो है लाइन उन्हों जोड़े जाएंगे तो जो एंसिलरी होते हैं जो स्टेनले स्टील ट्यूब्स लगते अंदर में वह आले स्टॉक्स पर जादा हम फोकस करेंगे स्पेशली जैसे के एपियल अपोलो जेटील हुआ सूरिया हुआ हाई टेक पाइप तो यह जो है आपके स्टेनलाइस पाइप बनाते जो आप टच करते हैं जो प्रोडक्स रहते हैं जो अंदर में होते रेलवे के बोगी में हमारा पांचवा थीम वो रहेगा एवी नेटवर्क के विस्तार करेंगे जहां पे चार्जिंग इंफ्रा पे जो है फोकस रहने वाला है चार्जिंग इंफ्रा के अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपकोस टार्टा मोटर्स आता है टीवेस मोटर्स आता है और कुछ बड़े MNC प्लेयर्स जैस प्लेयोदे हुआ इन पे भी जो है फोकस रहेगी अब एक और इंपॉर्टन अनॉंस्मेंट आया है जो है हर घर पाइप से रसोई गैस पहुचाने की जो नैशनल ग्रेट पाइपलाई ने उस पे फोकस रहेगा अफकॉस गेल पी एंजी तो रहेगा ही लेकिन जो महानगर गैस हुआ, गुजराद गैस हुआ, आईजी एल हुआ, इन में भी जो है स्टॉक्स में तेजी आज देखने मिल सकती है और ओवरल जो मेटल्स लेते हैं गैस को सप्लाई करने के लिए वो भी महाराश्ट्रा सीमलेस, रतनमनी, मेटल्स जैसे स्टॉक्स भी हैं, आठवा सं सर्च और मैनिफैक्ट्रिंग के बात कर लेता हूँ, यहां पर बढ़ावा देने के लिए जो स्टॉक्स आते हैं, वो इंक्लूड करते हैं, डिविस लाब्स, सिंजीन, सुवेन फार्मा और आमी और्गैनिक, जहां पर जो आर एंडी होती है, फार्मा को रिरेटेड, उस पर पूरी फोकस रहने वाली है, तो यह सारे स्टॉक्स हैं, और यह एहम नौनिर्ने हैं, जो बीजेपी के मैनिफेस्टो में आयां, जहां पर आज इंपक्ट देखने मुल सकता है, ठीक है तो ये तमाम स्टॉक्स जो बीजेपी के मैनिफेस्टो यानि की संकल्प पत्र के चलते फोकस में रहेंगे तो इन पर आप पर नजर जरूर रखेगा क्योंकि जो कल ऐलान किये हैं संकल्प पत्र में हलांकि ये वादा है कि सरकार बनी हम क्या क्या चीज़ें डेलिवर करेंगी और सरकार ऑपनी पर काम शूरूं के जैंट कर दिया है और यह जटातरनलों मान के चलाई एक ग की श्रकार बार्क्रावस कह वादे हैं वहाँ उग पर आपको आफ वे असर देखने को मिलेगा प्यमुदी ने कहा कि इंडस्टी के सपोर्ट के लिए महौल अच्छा होना चाहिए एक व्यू इस पर लेते हैं आदेते आप जरा डेल्टा कॉर्प जरा चेक कीजिए क्योंकि निचे तौर पर ये स्टेट्मेंट तो पॉस्टिव है हलांकि ये शेर तोड़ा सा नीचे खु अंतावत दिख रहा है इविन हमने पहली एप्रिल को देखा कि स्टॉक में बड़ा स्पाइक देखने को मिला विद गूड वॉल्यूम तो इसमें एक डिसाइसिव ब्रेक आउट मुझे दिख रहा है अब ऑव वन ट्वेंटिनाइन और टेक्निकली अगर बात करें तो मु 120 रुपे का स्टॉप फ्लोस 140-150 रुपे का टार्गेट आतली डिल्टा कॉप 128 रुपे के उपर जाए तो आपको इसको खरीदना है डिल्टा कॉर्प को चलिए एक और एक्सपर्ट शिवांगी शारदा का हम स्वागत कर लेते हैं शिवांगी जी बहुत शुक्री आपका स कोड़ा बहुत किंसर्ण जरूर देखने को मिलेगा हमारे मार्केट में तो इन डिफेंसिव के साथ जाने की राय रहेगी पहला स्टॉप जो है मेरे रटार पर वो है H.A.L. स्टॉप ने जो है पोलन फ्लाग पार्टन फॉमेशन का ब्रीक आउट दिया है वॉल्यूम्स क किया है कोई भी चोटे डिकलाइंस में खरदारी के मौके रूंडे गए है तो यहां पर खरदारी की सरा रहेगी 37.85 के टागेट पनते वे दिखेंगे 35.65 के एक स्टॉप के साथ दूसरा पिक जो है वो मेरा रहेगा IRCTC पे यह पूरे स्पेस में भी हमने देखा है कि यह प क्लोजिंग में हमने देखा है कि प्राइस वॉल्यूम सर्ज जो है वो एक काफी अच्छी रूप से हायर सोंस पे टिका हुआ है एवन अगर हम बात करें तो यह पिछले कई महीनों से आउट परफॉर्म किया है यह स्टॉप तो यहां पे मिली रहे रहेगी कि हम घरदारी क के मौके ढूंडे ग्यारा सों के तागिट्स पंते हुए दिखेंगे थाउजन थरी फाइफ के एक स्टॉप के साथ चीक है आयर सीटी सी हमने बढ़ियां तीजी देखी थी शुक्रवार के सतर में इस पर आपके लिए ग्यारा सो रुपए का लाश्य हो और एचेल एचेल भी रडार पर है शिवांगी के राहुल घोश्ट ने भी इसको अपनी खरदारी के पिक के तौर पर दिया था तो बाजार के प्री ओपन के लिविस जो हैं सेटल हो गये हैं और निफ्टी हालांकि जो शुरुआत में दिखा उससे तो वहतर आपको देखेगा एक सो असी अंक नीचे सेटल हुआ है निफ्टी बाईजार तीन सो चालिस पर और अगर हम से इसकी बात करें तो वहां पर उनका और उनका यामें लैंड करते उसको ऊपए तो बार दोस्तों के ईरिया में लैंड करते उसको सपोर्ट करते हैं तो फिलाल आज मार्किट का आफ लैस्पास क करिए सुबह हमने आपको बदा थे बाइंक निफटी 28,000 का सिरीज का स्ठोपलोस लगेगा तो सिरीज के स्टापलोस के पास ही खुल रहा है यह बहुत अच्छी बात है कि आपको गैप डाउन उसी लेवल्स पे खुल रहा है जहां पर मेजर सपोर्ट से एरिया है तो और तालिच जार के आसपस का एक बेस बना हुआ है इस बेस का फायदा आज उठा भी सकते हैं आप चाहें तो ट निफ्टी पे आते हैं निफ्टी भी बाइज़ाद 300 के आसपस खोल रहा है हमने सुबह भी आपको आपकी यही बात बताया था कि बाइज़ाद 300 का एक सपोर्ट एरिया यहां पे आपको प्लस कर लेना चाहिए 222 का स्टॉप्लस डाल देना इसके अंदर भी आप एक यह गिरावट और नहीं हो सकती इसलिए मैं आपसे एक लाट दो लॉट की बात बोल रहां दस में से यह रेश्यों बता रहां ओट आफ 10 तो आप 20 परसंट 10 परसंट 20 परसंट जरूर इस बार के पॉजिशन के अंदर थोड़ा पार्टिसिपेट करो अभी तक का इतिहास य या दूसरे दिन तक डिसकाउंट होती हुजाती है और उसके मार्केट एक छोटा मुटा पूल बैक दे देता है इन दोनों के फॉल के बाद PCR भी ठीक है और वैसे भी अभी बाहर नहीं गया और में को लगता नहीं भार से बाहर जाएंगे भी तो वैसे तो ठीक ही लग रह है डाटा के वेसिस पर ही आपके सामने सारी चीज़े रख रहे हैं एक से सब्सक्राइब बात बादार खुल जाएगा मैं आपको वही तीन चेर वापी से दिखाऊंगा रिलाइंस दिखाऊंगा और एच डिएफसी शुरुआत में दिखाऊंगा और उसके बाद फिरम और शेर उस पर भी नज़र डाल देंगे कि हम बादार में आज बढ़ने गिरने वाले शेर कोंकों से हैं स्क्रीन पर वाले वो तीनों शेर लेके आईए एरिलाइंस इंडिस्ट्रिस की गिरावट सिर्फ बारा रुपे की तब मैंने आपको दिखाए था यह पांच परसेंट तीन में से मैं मैंसे मैं मेरे से पूचेंगे मैं मेरे मेरे फेवर में आकर खड़े हूआ हैं एक तो रेलाइंस कर अदर जाना कांबी मारकेट के तोर पर काम करेंगे HDFC है इसलिए बैंक निफ्टी आपको थोड़ा परसंटेज में जादा जा नीचे दिख रहा है लेकिन HDFC बैंक का रिवर्सल आती मेरा काम बन जाएगा तो मैं बैंक निफ्टी भी चेक कर लूँगा इस पीच करेंगा 50 मैंसे 3 शेर ऐसे जो आज बढ़कर खुलने जा रहे हैं लेकिन 47 शेर ऐसे जो नुकसान के साथ खुलेंगे टाटा के दोनों शेर टाटा कंज्यूमर और टाटा मोटर्स आज आपको कमजोरी के साथ शुरुआत में दिखेंगे तो अब तो समय हो गया मारकेट खुलने का चेक करेंगे देखें क्या होता है आज IT का बहुत बड़ा रोल होगा इस पूरे फॉल को रोकने के लिए वो नोन आप क्रूड वाला हिस्सा भी है 200 पॉइंट की गिरावट और 22-300 के उपर हमने ओपन किया 22-300 को मेंटेन करने की करने कोशिश 48,000 का एक सपोर्ट एरिया है बैंक निफ्टी का बैंक निफ्टी उसको जल्दी अल्दी नहीं तोड़ेगा ऐसा लगता है डाटा देखकर इसलिए 48,000 दो सो हो गया खुलते ही अगर आपने प्लस किया तो 40 पॉइंट आपने निफ्टी के अंदर जोड़ लिए और खुलते ही आपने बैंक निफ्टी प्लस किया है तो करीब डेर सो पॉइंट आपने बैंक निफ्टी की पी जोड़ लिए ये मैंने आपके सामने खुल लम-खुल आज अमने डंकी की छोट पे का कि खुलते ही एक बार पॉजिशन्स लेने में समझदार है क्योंकि दोनों सपोर्ट एरियास पे खुल रहे हैं आप देखेंगे अडवा बड़े शेयर्स को चेक करूंगा और उसी में अपनी पुजिशन्स देखना चाहूंगा पहले में टॉप गेनर्स आपको फिर से स्क्रीन पर दिखाता हूं हिंडाल को दिखाए जरा ओंगी सी दिखाए शिर्राम फानेंस दिखाए टीस एस रिलाइंस इंडस्टीज और इ ठीक जी अब आपने अपनी बाइंग का ही स्टॉप लोस लगाना एंटरी करते समय इस चीज का ध्यान दखना स्टिकली आपको स्टॉप लोस को फोलो करना चाहिए और वॉल्यूम कब करना बस और कुछ भी नहीं करना मार्केट में ऐस सच कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं च इस आप देख पारें सिर्फ 13 रुपे नीचे दिखाएं इंफोसिस दिखाएं विप्रो दिखाएं एस सब में गिरावट एक परसेंट से ज्यादा की नहीं होनी चाहिए और रिवर्सल में सबसे पहले इंफोसिस और टीस का नाम आना चाहिए अगर आज आता है तो आप सो चाहिए थोड़ा कूड़ा फेक्टर चेक कर लेते हैं कि बाजार में इस समय के सिचुशन क्या कह रही है दो ही तीन चीजी है बस इस से अरह में को जादा दिमाग नहीं लगाना आज मार्केट के अंदर मैं शांती से बैठूंगा और अगर कोई लेवल्स में को मिलेंगे म एंटरी करूँगा नितवा रुका रहा हुगा ठीक जी एक राउंड की मैं अलड़ी एक इक दो दो लॉट पोजिशन ले चुका हूँ आपके सामने ही आपको बोल के आपके साथ ही कहके और मैंने बता दू फिर से हमने तो पोजिशन लेनी बड़े वर्चुली आपके साम है और कुछ भी नहीं है ठीक 128 शेरों का अडवांस डिकलाइन अभी भी आपको बता रहा होगा और 19 शेर हैं मैं जरहां इस लीक से हटके थोड़ा सापको 100 शेर भी बता रहेता हूं निफ्ती के उसमें आप नैसले इंडिया को भी दिखा सकते हैं स्टार्टिंग में ही उसमें एक रेलवे काउंटर आई रेसी जो मैटो दो परसेंट नीचे है और जियो फिन भी आज आपको तीन परसेंट नीचे दिखेगा मैं थोड़ी एक और नोच के उपर चला जाता हूं मैं 200 वाली के डिगरी में जाकर चेक कर रहा हूं तो मेरे को वहां पर 40 हिंडूस् सब्सक्राइब कर रहा था तॉर्ण गुप करिकारी विदानता में आज 50 विक हाई टेस्ट किया है और उसमें फॉल ज्यादा नहीं है सुवह भसीन साब आपको बता रहे थे दिखाए ज़रा पीसेश और इंफोसिस जो मेरा कॉन्फिदेंस था कि टीसेश और इंफोसिस के ये इंफोसिस आ गया हारे निशान में एक बड़े टीसेश भी दिखाए ये टीसेश भी आ गया हारे निशान में तो ये आपको सिरफ पकड़ना है पॉकिट टो पॉकिट की कहां पे स्टेंथ है कहां पूरा बजार खरीदा नहीं जाएगा बोस बहुत ध्यान से आज ट्र इस तरों से एक अब तिक जरूर आया है जैसके डिंटी जी बताया थे कि टीसेश भारे निशान में आगया परसिस्टन सिस्टम्स भी निशलिस तरों से अच्छी बाई वहां पे आई है पर मिड और स्मॉल काप इंडेक्स की बात करें तो वहां पे लाजमिया के गिरावत काफी जादा है दो-दो पसेंट जो है गिरते वे नजर आए है स्मॉल काप और मिट काप के इंडेक्स और कई सारे स्टॉक्स भी है जो की अक्शन में है गिरावत वाले शेयर्ज आपके सामने रख देते हैं तो खास तोर से स्पार्क यहां पे हम लगातार इसकी गिरावत हाइलाइट कर रहे है आज कमसी की एक कॉन कॉल भी है उसको लेकर क्या कुछ अपडेट्स है मों नजर रखेंगे सुजलान एनरजी 5% का लोर सरकेट वेल्स पॉन कॉपरेशन यहां पे 5% का लोर सरकेट 5% का गिरावत इंडो काउंट यहां पे लगबग 6% की गिरावत हम तो कई सारे PSU जहां पे बहुत जादा भरूसा नहीं था वालुएशन के रिगार्डिंग वहां पे थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग जरूर हो रही है पर कुछ बढ़ने वाले शेज में ध्यान रखिए Excide Industries यहां पे हमने आपको बताया था कि Morgan Stanley की काफी बुलिश रिपो सौर पेसे जादा के भी डिविडेंज का एलान किया है कंपनी ने यहां पे भी लगभग 10% की हम तेजी देख रहे हैं कुछ और काउंटर्स CSB बैंक क्योंकि गोल लोन रिलेड़ कंपनी है 1% की यहां पे तेजी है ONGC में लगभग 1% का उचाल है चोला फाइनाशल होल्ड यहां पे भी लगभग 1.5% की हम तेजी देख रहे हैं मुड़ा मुटी कहें तो गिरावट वाले शेयस काफी जादा है पर जी हां कुछ सेलेक्टिव काउंटर्स खबरों के दम पे तेजी भी आज़ जरूर दिखा रहे हैं अभी शेख गोल्ड भी आप जोल लिजी अपडेट इनके अच्छा है थे और उसके चलते हम देख रहे हैं कि शेयर में 4-5% के आसपास की तीजी है लेकिन अब 200 अंकों से ज़्यादा की गिरावट हो गई है निफ्टी में क्योंकि मिड केप और स्मॉल केप की तरफ से प्रेशर आज अब डिकलान रिशो कर आप देखेंगे नसी के शेयरों पर तो 2000 जो शेयर हैं वो लाल निशान में हैं और सिर्फ 119 शेयर इस वक्त फरे निशान में कारुबार कर रहे हैं 22,300 को बचाने की कुशिश करता हुआ निफ्टी और निफ्टी बैंक की बात करें तो 48,000 के नीची हो गया इन्फूसिस हो गया वहां पर रिकवरी अच्छी हो और जो बढ़ने वाले शेयरों की संख्या है वो कहीं कि बड़ी है शुरुआत दोस्ट शेयरों के साथ हुई थी अब पांस शेयर बकाइदा हर निशान में आकर ट्रेड कर रहे हैं तो आईटी से थोड़ा साब बार में ट्रेड के मौके कहां पर बन रहे हैं लेकर आएंगे ओपनिंग ट्रेड आदिते शुरुआत आपसे करना चाहेंगे बताईए आपकी ओपनिंग ट्रेड कौन से हैं कौन से शेयर आप खरीदेंगे अभी देखे अभिशेक जी मेरे हिसाब से एकसाइड इंडस्ट्री एक अच्छा कैंडिडेट है बुलिश पैटरन बन रहे हैं स्टॉक में और इस दमदाल मंदी में भी ये स्टॉक आउट परफॉर्म कर रहे हैं तो एकसाइड के साथ जाएंगे 410, 411 में बाय करेंगे स्टॉप लॉस रहेगा 397 का और टार्गेट रहेगा 420 से लेकर 430 का 420 से लेकर 430 के टार्गेट 430 रुपे के टार्गेट आपको एकसाइड इंडस्ट्रीज में मिलते हुए दिखेंगे बहतरीन 3.5% के आसपास की तीज़ी है वाइदा बाजार का ये टॉप गिनर रेशियर आदेती के रडार पर शिवांगी जी आपके कन्विक्शन कहां पर है आपने क्या स्पॉट किया ओपनिंग ट्रेड के लिए जी पिलकुल ओपनिंग ट्रेड के लिए मैंने चुना है KEI इन फाक्ट हमारे रडार पे भी था लास्ट वीक से इस टॉक में काफी अच्छा प्राइस वॉल्यूम एक ब्रेकाउट दिखाया है और हायर सोंस पे होल्ड भी कर रहा है पूरे मार्केट वीकनेस के बावचूत भी ये स्टॉक जो है काफी स्ट्रेंड दिखाते वे नजर आ रहा है हम देख रहे हैं कि लॉंगर टाइम फ्रेंड में भी मंतली बेसिस पे एक अपड़ स्लोपिंग चैनल में काम कर रहा है तो स्टॉक ओवरॉल काफी अच्छा है और जो नेक्स्ट लेवल्स बंती वे दिख रहा है वो है अराम 4070 के बड़ी ए 30 के एक स्टॉक के साथ चार हजार सत्ता रुपे के टार्गेट के याई इंडस्टीज के लिए आपको अभी नीचे की तरफ थोड़ा जा कंफर्ट भी दे रहा है दो परसंट फिलाल यह शेर नीचे हैं लेकिन आपको इस पर खरदारी करके चलनी है के याई इंडस्टीज यह मोमेंटम वाला शे अधर भी आपके पास हैं अधर मेरा भी फोकस बाइंग पर रहेगा वेला वी ऐसे मेरा भी फोकस एक्साइड पर था क्योंकि एफेंड़ बैंसे बाहर आया तो और तेजी बंती है स्के लाब मेंगे टेकनोलोजी पर इटी इस टोटी आई तो आई एक पोल बैक के बाद के यहां पर टागेट रहेगा 578 पाउंड़ी का ने कौन सा शेयर बताया ऐस यहां पर टागेट रहेगा आपका 578 और थिक एंटी अथे तेकनोलोजी यहें यह संतूश जी की रडार पर शेयर तो आपको तीन के तीन ओपनिंग ट्रेड्स मिल गए और तीनों के तीनों खरद करने की ही सला दी जा रही है आपके पास आएंगे और हम देख रहे हैं कि आज न मतलब जहां पर शुरुबात हुई है वहां से बहुत जादा करने करने के लिए निवेश की लिहास से पूछे एक शियर अगर इस गैप में जो नीचे की तरफ आज थोड़ा सा लग रहा है और इसमें शुक्रवार को भी अगर जोड़ने तो फिर थोड़ा सा और कुशन बढ़ जाता है आपके इसाब से खरदारी कहां पर करनी चाहिए बजार में आपको बहुत सारे विकल्प मिल जाते हैं खाली एक ही है कि आपके पास आपकी विचार धारा क्या होती है और आपके पास जोखम जिलने की शमता कितनी है और यह जो नीचे के तरफ के दायरे से शुरुवात हुई मेरे ख्याल से मौका है आज नहीं तो कल कल नहीं तो परसो हम उबरेंगे यहां से और निर्णा एक तरीके से ऊपर के तरफ के स्थर भी हम देख सकते हैं और यह भी याद रखे हमने कुछी समय पहले इस्रेल और हमास को ले करके एक जियो पोलिटिकल सिचुवेशन देखी थ तो मैं यह समझता हूं कि मेरे ख्याल से इस परकार की गिरावट आती तो आपको खरीदारी करनी चाहिए और अगर विकल्प के रूप में कहीं एक स्टॉक में निवेश करना है यह गिरावट को देखते हुए मेरे ख्याल से टाटा मोटर एक बहतर विकल्प होगा इसके ब बाइजाद 300 को प्रोटेक्ट अच्छे से कर रहा है और आगा आपको मैं निफ्टी का लोग बता हूं आज का लोग है 302 का अर्मनी अब सुभी आपके लिए बाइजाद 300 ही एक पॉइंट बताया था कि यहां पर आके बाय जोन है और 200 पर आके रुख जाने चाहिए और अडवांस टिकलाइन वह भी दिखाना जा रहा है फंडो वाली भी उसके अंदर में थोड़ा भी बतलाव हो जाता है काम हो जाएगा और मैं आपसे बोलू आज निफ्टी थोड़ा कम डर लग रहा है मैं को बैंक निफ्टी में थोड़ा बहुत क्रिटिकल है इस समय सि यहीं एक चोटी सी प्रॉबलम मेरी आके रुकी हुई है अदर्वाइस नहीं तो मेरे को कोई दिक्कत नहीं है मैं तो आप्शन के ट्रेडर को भी भी खुल के आप कॉल्स चेक करो और तालिश जार की और बाइस जार बाइस जार तीन सो की हो सकता आपको महां पे अच्छे आपको और सिर्फ बारहां शेरोक अडवांसेज है यह ना एक्स्ट्रीम है आप मेजूरिटी हिस्सा तोड़के बैठे हो इस समय थोड़ी भी ठीक हुआ ना तो यह बारहां शेर अगर मानने उससे 50 भी होगे तो बेस का काम बनेगा और कुछ नहीं चलेगा नहीं चलेगा गलत बात अलग बात ठीक जी लेकिन बेस बन जाया गा जिसकी आपको बहुत शरूरत है आग्सबाने म ku मैं कुछ-कुछ और स्टॉक्स पता करता हूं मार्किट के जो फ्लीवर में कई बार बोलते हैं अब की गिरा एक चीज में आपको और नूटिस कर रहता हूं यह जो चार हजार वाली स्ट्राइक थी ना टीसीएस की पर्डूसर साब दिखा पाओगे टीसीएस लिखना चार हजार लिखना अपने आपके पास आपके टर्मिनल पर उसका रेट आजएगा क्लिक करना रेट दिख जाएगा नहीं दिखाऊ पाओगे तो चलो मैं यहीं से बता लेता हूं 111-112 को उसका हाई लगा हुआ है और आज लो था 200 रुपे खुला था 100 रुपे तो खुलने के बाद उसने नया हाई बनाया हरे निशान में भी चल रही थी वह चारहजारवली कॉल तो जिसके पास भी प्रॉफिट्स होना कॉल्स के वह चाहे तो ट्रेलिंग स्टॉप्लस लगा दे या तो बुक करना चाहे तो बुक भी कर सकता है यह वह चारहजारवली कॉल है आठ परसंट उपर आई हुई है यह आज खुली ऐसे नहीं थी खुली टीसे भी नीचे ही था ठीक न बॉस यह मने आपको हरे निशान में नोटिस करवा दिया मैं कोई भी इदर उदर का ट्रेड आपके सामने ने रखूंगा मैं सारे वह ट्रेड रखूंगा जिस पे मेरा कन्विक्शन हाई और जो मैं पहले भी आपको नोटिस करवा रहा था बड़े निहाँ आगे आज आते हैं कुछ एक और शीर जरह में चेक करवारता हूं आज के में मानों से शीवांगी हमार साथ है शीवांगी एक दोछेर जरह मैं आपसे पता करता हूं जरह देखीगा उसको आज जहां पर कन्विक्शन हाई दिख रहा है ना मेरेको एक ज़ पिछले 17-18 दिनों से consolidate किया है at one zone और you know slightly एक upward sloping channel में है पर overall momentum slightly missing है बट अच्छी बात ये है कि ऐसे बाजार में ये stock strength दिखा रहा है तो इसका यही indication है कि फोड़े बहुत stableness के बाद ये stock 280 तक के levels के लिए तियारी कर रहा है 265 का एक crucial support है जो कि इसका एक band का lower zones है जिसको ध्यान रखने लाएक है दोनों के अंदर जो divergence है मैं आपको बता चुक हूँ bank nifty थोड़ा ज़ादा critical है ज़ादा टूट भी रहा है कोई supportive edge नहीं है लेकिन nifty का supportive edge है इसलिए ये चीज़ आप notice करते जाना हाँ बहुत से divergence भी है आज थोड़ा ना multiple fold बे काम करना पड़ेगा आपको आज अगर आपको आज ही आज मार्केट में ट्रेडर लेना अगर नहीं लेना तो बैट जाओ शानती से फिर कोई problem नहीं है ठीक जी आगे आजाएं ये जो टाटा केमिकल्स है ये 5% नीचे आ गया ये बढ़िया शेयर था लेकिन किसी वज़े से global turbulence की वज़े से ये फिर से 5% नीचे है आपके रिकमेंडेशन जी कुनाल परार भी मरसा जुड़ गया है उन्हीं से पता करते हैं कुनाल जी जाना चेक करना ये शेयर तो 1180 का है अगर थोड़ा सा यहां से करेक्शन और आता है 1060 तक तो मैं कहूंगा यह बहुत ही बड़ी opportunity है मुझे लगता है कि वापस ये श्टॉक हमें 1200 तक के level दिखा सकता है तो वेट करने की सलाह है 1060 पे एक सही support counter को मिल सकता है और वहीं से अच्छा का सा bounce break भी हमें देखने को होने सकता है तो खनीदारी करके ही चलने की सलाह है 1060 तो इस बिच बाइस जात 300 के level को तोड़ने की attempt ले रहा है निफ्टी यह मैं आपको फिर से इसले नोटिस करा रहा हूं को कि इसकी dragging की बड़ी वज़े बैंक निफ्टी बन रहा है अब करीब 600 पॉइंट है मैं फिर भी वेट एंड वाच करने के लिए रुका हूं कि ठीक है कि उस लेवल हमको stability दिखा दे एक बज़रा स्मॉल है और मिट कैप भी दिखाईएगा आप से स्क्रीन पर ना वह भी देखना बहुत जरूरी है कि सेंटिमेंटली इंपक्ट वहीं से आता है सेंटिमेंटली जो इंपक कर रहा है मैंने अभी आपको अड्वांस डिक्लाइन भी दिखाया था है फिंडो का जैसे सिर्फ बारहीं शेयर उपर थे तो मिच्रोटी हिस्सा ना जैम पक्ट तूटा हुआ है आज सपोर्ट इवेंड ढूना पड़ रहा है थोड़ा सा देखते हैं वह कब तक हमारी कौ को लिए आता है सामने आई टी का आई टी इंडेक्स दिखाऊ गए अलग अलग शेयर मत दिखाना निफ्टी का आई टी इंडेक्स दिखाऊ तो उससे से आपको आइडिया लगेगा कि सभी पार्टिसेपेट कर रहे हैं या सिर्फ टीस और इंफोसिस के हाथ में बाजी है सभी पार्टिसेपेट नहीं कर रहे हैं जो 126 पॉइंट की गिरावट है थोड़ा वेट करते हैं थोड़ी और चीजों के लिए मैं कोई जल्दवाजी उठाऊंगा मार्केट के अंदर बट मैं थोड़ा वेट करके इस ऑपरचुनिटी का फायदा जरूर लेना चाहूंग तैजी के मिले गिरावट है हैं अगर बाजर मैं गिरावट बढ़ती है तो ॉप्यस्सक बात तोड़े नीचे के लेविल बन सकते है बट स्टॉक पे ओवराल नजरिया पॉजिटिव है इसका अक्युमिलेशन रेंज रहेगा 150 से लेके 140 का इसमें स्टॉक अच्छा लगता है मुझे लगता है कि थोड़ा समय दे बजार को स्टेविलिटी का समय दे तो वापस अपने य आए जाना चाहूंगी क्योंकि कई सारे अनाउंस्मेंट्स रीसेंट्ली इस पे आ रहे हैं एक बड़ा एफप्यों ठारा हजार करोड का कंपनी लेकर आ रहे हैं और साथ ही पिछले सत्र में देखा था कि ऐसी रिपोर्ट सा रहे थी कि बड़े इन्वेस्टर्स अब जो है इस एफप्यों में पार्टिसपेट करने की त्यारी कर रहे हैं जैसे कि जी क्यूजी कैपिटल और साथी SBI Mutual Fund आपकी क्या राय है क्या इस एफप्यों के बाद कुछ तस्वीर बदलती भी देख सकती है Vodafone आइडिया के लिए और क्या ये 12-13 के भाव पे आपको अट्रा और बना है मैं आप हमारे ही चैनल एटिना उस्वदेश पर था और मैंने सपस्ट रूप से किया था कि ये पहली बार नहीं है श्रिष्टी इसके पहले भी 20,000 करोड 10,000 करोड पूंजी जुटाने की बात की है ऐसी पूंजी से होगा क्या श्रिष्टी जब आपके दूसरी बात आप अभी भी 4G में जी रहे हो जबके दुनिया 5G और आने वाले समय में 6G की बात कर रही है तीसरी बात आप निरंतर महीने दर महीने उपभुखताओं की संख्या में कमी हो रही है घटाती हो रही है क्योंकि आप भेट के रूप में भारती और जियों को चौथी और बहुत मरत्वकुण बात ऐसी कंपनियों पर हम हमारा समय व्यर्थ नहीं करते हैं क्योंकि हमें बुनियारी तर्क पर कोई आसार नजर नहीं आते और अगर आपको सेलिलर सर्विस प्रॉइडर कंपनी में निविश करना ही है तो भारती एटेल और जियो बहतर विकल्फ है मैं एक चीज और भी कहना चाहूंगा ऐसे तो मैं आगे बढ़ते हुए टिपनी करता नहीं हूं लेकिन बहुत जल्द आपको आप और हम जो टैरिफ्स बढ़ते हैं इन सब कंपनियों को उसमें 10-15% का इजाफा होने की पूरी-पूरी सभावना है अब भी भी यहाँ पर भरूसा नहीं आ रहा है गौरांग जी का और साथ ही टारिफ हाइक जल्द ही होने वाला है ऐसा सभी कंपनीज और ब्रोक्रीजिस का भी मानना है गौरांग जी भी कहरें कि 10-15% अब टारिफ बढ़ सकते हैं पोस्ट इलेक्शन इसकी संभावना आ र गिरावट है निफ्टी 50 में करीब 2500 अंकों की गिरावट है पर ब्रेफ ऑफ दो मार्केट आप जरूर ध्यान रखे क्योंकि NSE में 100 से भी कम स्टॉक्स हैं जहां पर फिलहाल आप तेजी देख रहे हैं गिरने वालों की संक्या 2000 से भी जादा है वहीं BSE की बात करें तो मात 400 शेयर जो की फिलहाल हरे निशान में अपने आपको होल्ट करने में कायम हैं वही 2700 से जादा काउंटर जहां पे गिरावट हावी हो रही है कई सारे स्टॉक्स हैं क्रॉस्ट बोर्ड हम सेलिंग होते वे देख रहे हैं और जो सुभा हमने बढ़त देखी थी जैसे के एक स स्टेन नहीं हो रही है एक बार आदित्या आप से जानना चाहेंगे ऑटो काउंटर में कोई स्टॉक्स जो कि आपको फिलहाल लग रहा हो के जहां पे ट्रेडिंग के लिहाज से शॉटिंग के ऑपर चुनिटीज है क्योंकि ताता मोटर्स वन ओफ टॉप लूजर इन इफ लिए जियो पॉलिटिकल नीउस आ रही है तो जो भी सेक्टर रावत इन इंडेक्स का ट्रेंड्म उसके साथ शेक्टर के आज की स्मॉल कैप इंडेक्स की गिरावट के हिसाब से में मानता हूं कि शायद सेलिंग थोड़ी सी पर्सिस्ट कर सकती है तो थोड़ा सा कन्विक्शन सेल नहीं है बट एक सेल व्यू बना सकते हम टार्टा मोटर्स पे एड करेंट लेविल्स अफ 985 स्टॉप लोस रहेगा 1025 का और टागेट रहेगा 950 से लेके 930 गा ठीक है 950 930 के टागेट जो है टार्टा मोटर्स में आते हुए दिख सकते हैं यहाँ पे हजार के स्थर फिर से एक बार सस्टेन नहीं कर रहा है यह काउंटर इस पे एक बार आप नजर जरूर रखे पर संतोश एक बार आप रियॉल इस्टेट काउंटर पे भी राई दीजे क्योंकि कई सारे ऐसे पॉकिट्स जहां पे फंडमेंटल रीजन के चलते एक अच्छा रानप हमने देखा पर क्या टेकनिकल पारमीटर पे कुछ कमजोर देखने है कोई रियॉल इस्टेट काउंटर क्यूंकि देलेफ में देख रही थी यहां पे 3% की कमजोरी है गोदरेश प्रॉपरटीज जबरदास रानाप इसमें भी हमने देखा यहां पे भी 2% की कमजोरी है कोई सटॉक देखे देखे देख्योंग चार परसंट की कमजोरी हो चुकिए जम मैंने चेक किया था तो 3% ती गोदरेश सब्सक्राइब करना चाहता है तो उसके लिए 880 का सब्सक्राइब नीचे अगर आता है तो शायर 840 तक के लेवल देखने को मिल सकते है सिमिलरली और रियल्टी की बात करें तो ये भी अपने टॉंटिक गारेज की नीचे फिसे नीचे शायर वन फोर टू जी जो तक की डाउनसाइड देखने को मिल सकती है उपर में 1475 का स्टॉप लोस रहेगा और अगर आपको इस कमजोरी में बाइंगी स्टॉक डूनगा तो म कि गिरावट बढ़ गई है निफ्टी में कमजोरी हो गई है 200 अंकों की और एक परसंट से ज्यादा की कमजोरी है निफ्टी बैंक की बात करें तो सवा 600 नीचे है निफ्टी बैंक 47,900 के पास आकर कारवार करतावा दिख रहा है से 800 अंक नीचे लेकिन ब्रॉडर मार्केट पास की बढ़त के साथ कारवार हो रहा है और निफ्टी के बढ़ने वाले शेयरों की संक्या भी घट रही है अब मामूली तेज़ी के साथ नस्तिहारे निचान में किसी वक्त वो भी लाल निचान में आ सकता है तो हिंडाल को O.N.G.C. और T.C.S. ये शेयर आज थोड़ी से मजबूती के संकेत हमें दे रहे हैं लेकिन बाजार का जो माहौल है थोड़ा से कमज़ूर है लेकिन इस कमज़ूरी वाले माहौल में जरा कुछ ऐसे शेयरों को देखते ही जहां पर fundamentally या फिर हम ये कहें कि मौके के हिसाब से ज़्यादा कमज़ूरी नहीं आनी चाहिए यहां से उसमें है ये पावर वाले जो शेयर्स हैं एक बार ज़रा आप से शिवांगी व्यू चाहेंगे क्योंकि हम देख रहे हैं कि आई एक्स में करीब 4% का आसपास इगरावट है टाटा पावर का भी शेयर कमज़ूर है 3,5% का आसपास क्या आप मौके के तोर पर देख रही हैं क्या कांट्रा बाइं कहीं पावर स्पेस में आपके इसाब से बनती हैं पावर स्पेस काफी एक मोमेंटम में रहा है और हम देख रहे हैं कि अफकोस आज मार्केट के थोड़े बहुत बलाटलिटी के वज़े से स्टॉक्स जो है वो थोड़े बहुत डाउन है पर ओवर आल ये पूरा सेक्टर जो है वो लाइम लाइट में रहने वाला है तो यहाँ पर बिलकुल हम बागेनिंग हंटिंग के मौके ठोड़े ठीक है निफ्टी स्मॉल के पिंडिक्स में तीन परशन्ट से जादा की गिरावट है तीन परशन्ट की आस पास की और मिड के पिंडिक्स में हजार अंकों से जादा की गिरावट हमें देखने को मिल रही है कुछ और शेयर जरा उसके बारे में जरा व्यू लेते हैं पॉली कैब जरा आप चेक कीजिए आदित्थे क्या आपको लगता है कि यह यहां से थोड़े सी और तेजी दिखा सकता है इसको भी हम पावर के साथ ही जोड़ के बात करते हैं कई बार यह आपने काफी बहतरी इन स्टॉक चुना है आई थिंक पूरा वायर और केबिल स्पेस बाजार को आउट परफॉर्म कर रहा है और पॉली कैब ने बहुत शांदार रिकवरी बताई है एक समय पे स्टॉक अट टाइम अफ पैनिक यह स्टॉक अल्मोस तीन हजा साथ सो तीन हजा आट सो आगया आज स्टॉक पांच हजा तीन सो पचास पे ट्रेड कर रहा है तो जो भी बैड न्यूस है इसने डाइजेस्ट कर लिए और एक नेक्स लेग ओफ रैली के लिए भी तयार है तो मुझे लगता है शांदार बाइ है यह इसको बाइ किया जा सकता है पाई थरी फाई जीरो में स्टॉप लोस लगाना चाहिए इसमें पांच हजार एक सो का और टार्गेट रहेंगे इसमें पांच हजार पांच सो से लेके पांच हजार आट सो पाँजार पांचो से लेकर पांचार आजसो तखे टार्गेट्स आपकी लिए पॉली कैब के शेयर में अब arna BGP के संकल पत्र की फिर से बाध्चीत कर लेते हैं कूँकि BGP के संकल पत्र पर वितमंतरी निर्मला सीता रमन सी टाइमस नेटवर की ग्रूप एडिटर नविका कुमार नहीं खास बाध्चीत की है बातचीत में निर्मणा सितर्मन ने राहूल गांधी और कॉंग्रेश पुनिसाना साथे वे कहा कि कॉंग्रेश पिछले सतर सालों से गरीवी हटाओ का नारा लगाती रहे लेकिन गरीवी हटाया नहीं गरीवी हटाओ गरीबी हटाया नहीं मगर गरीब के बारे में बार बार बोलते हुए खोट वोट कमाने के लिए हर चुनाव में कॉंग्रिस का प्रैतन रह रहा और इस बार भी राहुल गांदी जी वही कर रहे हैं मगर इसके कॉंट्रास्ट आप प्रदान मंतरी मोदी जी का अटेम्ट देखिए घरीब के घर में मुफ्त में अन्न मिल रही है गहू मिल रही है उनके घर में सोचाले बना कर दिये हैं उनके घर में नल से पानी जा रही है जिससे महिला दूर दरास इलाके में से पानी ले आन चोटे ग्रूप में महिलाओं के ग्रूप में काम करने के लिए कुछ आवसर के लिए पैसा भी दिया जाता है आज लगपती दीदी उन गरों में से बना रहे हैं और इन दीदियों को हम ड्रोन चलाने के लिए भी आज ट्रेनिंग भी दे रहे हैं जब गरीबी का इतने सारे पहलू हैं उन सबी पहलू को हम अटेंड करते हुए एक गर के लिए और गर में लाडले लक्ष्मी के दुआरा जब जनम से ही महिला के लिए बचत का आवसर दे रहे हैं और महिला बचत पत्र जो हमने दो बजट पहले अनॉंस किया उसमें जो रेक अफ इंट्रेस्ट मार्केट में प्रिवेल होता है उसे जदा इंट्रेस्ट दे करके महिला के लिए स्पेशली उनको चांस दे रहें तो ऐसे करके गर में और आयुशमान भारत से उनको उनके हातों से पैसा ना जाते हुए पांच लाग तक उस परिवार को ट्रीटमेंट मुफ्त में इलाज मिलता है ये भी गरीबी के लिए ही गरीबी मिटाने के लिए ही प्रदान मत्री मोदी जी करने तो मुफ्त राशन इसके लवा इंशूरिंस स्कीम का भी आईशमान भारत का भी दारा बढ़ा है बढ़ाने का एलान किया है सरकार ने अपनी संकल पत्र में बीजी पी ने शामिल किया है तो ये वितमत्री निरमणा सीता रमुन का ये खास इंटर्व्यू हमने किया था वो आपको सुना रहे है तो उसका चोटा सा एक हिसा लेकिन बाजार में हम निचले सोर से हलकी सी रिकवरी देख रहे हैं हलकी सी 22,300 के आसपा से फिर से निफ्टी निफ्टी वेंकी बात करे तो वहां से थोड़ी सी कमजोरी जादा ही है 600 अंकों से जादा की ग्रावठ महां पर लगातार देख रहे हैं लेकिन कुछ टॉक्स पर हम व्यू लगातार ले रहे हैं शिवांगी आप जड़ा मनपुरम पर एक जड़ा व्यू शियर कीजिए मनपुरम फानेंस क्या आपक पर लेक्स में इस टॉक्ट जो है काफी स्ट्रॉंग रहा है पिछले 20 महीनों से वीकली अफकॉस थोड़े बहुत सॉपने को मिल रहे हैं प्रॉपिट बुकिंग है पर उपर अल्स टॉक्टर जो है वो अभी भी इंपक्ट है होल्ट कर रहा है अपने लोगर सोन को सपोर् कि धूंडे जाए यूनों के लिए और जो नेक्स्ट पढ़ाओ हम स्टॉक में देख रहे हैं वो है दो सो तक के लिए ठीक है शिवांगी बहुत शुक्रिया थैंक्यों वेरी मच्च आज समय देने के लिए बताने के लिए कि समय क्या किया जाए एक छोड़ी सी चीज में आपको और दिखा देता हूं वैसे मैं बताना चाहता हूं तो एक बार इंडिया विक्स है थोड़ी में अपने चार्ट के बहुत शुक्रिया आपका आज करका मजूडने के लिए कुनाल परार जड़ा त्यार हो यहीगा आपसे मैं शेयर पता करता हूं एक दो ओन जिसी में तो जड़ा दमने दिख रहा ठीक है टीसेसी लेता हूं कुनाल एक बार जड़ा मैं को टीसेस की कॉल वापिस से प्लस कर आपके लिए और यहां प्लस करूं या भी नहीं करूं यह रिजल्ट का इंपैक्ट खतम हो गया इस जो जो ग्लोबल लिवल पर इसमें इतना करता हूं कि रिजल्ट की जो इंपैक्ट खतम हो चुकी है नाव अगर टेक्निकल वेस पर अगर मैं कहूं तो आप 4100 का कॉल लेकर चल सकते हैं क्योंकि मुझे रिजल्ट लेवल से 4100 की मोमेंटम दिखरी है और जैसे ब्रेक होता है उपर में तो मैं इतना क्रियर ली कहूंगा कि टीसी एस आप चाजाए की कॉल लेकर भी चल सकते हो तीसी आप कैस में भी लेकर चल सकते हो अच्छी खासी मोमें आने वाजे दिनों में यह स्टॉक दिखा सकता है आजिते आप चरह एक शेर चेक कीजेगा मैं आपके सामने रखता हूं उस शेर का नाम है हिंडाल को तो नहीं कर पाएंगे काम उसमें एक लूपिन जड़ा चेक करना लूपिन आपको लूपिन ठीक लग रहा है क्या जी डिमपी जी मुझे लूपिन अच्छा लग रहा है काफी आउट पर्फॉर्मर है बजार का आज और पैटन्स वॉल्यूंस बहतरी है तो लूपिन को एक्चली बाई कह सकते 1630 में स्टॉप लस लगाना चाहिए 1610 और टागेट रहेंगे इसमें 1650 से लेके 1670 तो अच्छी डिखाना चाहिए और उसका आरली बेसिस पर दिखाओंगा अपको मेरी स्क्रीन को जरा आप शेयर कीजिए गा मेरी स्क्रीन को शेयर कीजिए गाइंडिया विक्स्की मैं अश्की आपको सिर्फ नोटिस करवाना चाहता हूं और कुछ भी नहीं है ठीक है इन धने प्रेट करवां आपको जर hop Chirц के बारेमेर बताते हैं अगला सवाल मेलूंगा आ Hankerson Aeronauticals पर एक बार जड़ा कुN judgment Landetted com के बारें में een point बता तो यह खंड है ना आरली बेसिस पर है निए हर एक गंटे की कल्कुलेशिंज folders इसके अधर आप देख पा हैँ 200 दिनों की & वरज से टकरा है वापसब्स एक बार इसका ब्रेक डाउन हुआ हुआ है लरijkडाओं यह ब्रेक पूरा पूरा कोई ग्लोबल मारकेट का फियर का सुचे के यह जो बड़ा है आज बस इससे ज्यादा नहीं बढ़ना चाहिए इसको आप अपने स्क्रीन के जस्त नीचे लगा के रखो यह मैंने आपको एक पॉइंट बढ़ा इंटरस्टिंग पॉइंट आप जरूर देखना अपर के नहीं मारा अगर नहीं मारा तो फिर रोकेगा बजार अपने आपको ठीक है अब जरह हिंदुस्तन अइरोनार्टिकल्स पी आ जाती है एक पर बता ना कुनाल जी आपका इस पर रिकमेंडेशन वेल निपी एचल की बात करें तो ब्रेकाउट भी देखने को मिला है यानि हम कह सकते हैं कि फ्लैक फॉर्मेशन रिकाउट लास्ट इडिंग सेसम में देखने को मिला है और जिस हिसाफ से कंप्टी को बहुत बड़ा ओडर मिला है इंडियन गवर्मेंट से इंडियन एर्फोस से मुझे लग रहा है कि यह स्टॉक आने वाले जिनों में बहुत ही बड़िया लेवल पर पर्फॉर्म कर सकता है अभी फिलाल 3645 के लेवल पर स्टॉक चिड़ कर रहा है मेरा मना है कि ब्रेशन लेवल से इस टॉक में खड़िदारी करके चलना चाहिए अभी 3645 है लोग लेवल पर हम जो ऐसे मेंटेन करके चलेंगे डिंपी जी वो रहेग 3500 का बार्गेट की बात कर लेते हैं तो 3755 पहला तागट आएगा 3755 जैसे ही वो क्रॉस करेगा यह हमें चार्जार तक की भी लिवल दिखा सकता है यानि की 8-9% की भी मुमेंटम यह स्टॉक हमें दिखा सकता है तो खड़िदारी करके चलने की सिलाए 3500 के साथ मैं एक आपको और नंबर भी बताता हूं जब जब भी मार्केट के अंदर ऊपर नीचे होता है वह नंबर यह कि कितने लोग अपर की तरफ दिखेल रहे हैं वह आपको नहीं दिखा सकता है इस जगे से पीसे आपको दिखा पाएगा को दूसरे टर्मिनल पे लगा हुआ मेरे लेकिन मैं आपको नंबर्स पता देता हूं ताकि थोड़ा आपको आइडिया लग जाएगा काउंटिंग से पता लग जाएगा 150 लोग करीब करीब निफ्टी को नीचे करना चाहते हैं 57 लोग ऐसे हैं जो बजार को उपर करना चाहते हैं पहला पॉइंट दूसरा पॉइंट बैंक निफ्टी को 108 लोग नीचे करना चाह रहे हैं और 51 शेर उपर करना चाह रहे हैं रेशो के साब से बैंक निफ्टी का वन इस्टू बनता है और ratio के साब से Nifty का 1 is to 3 बनता है यह तो तब है जब Nifty में IT की आज participation है थोड़ी बहुत यानि कि severe problem थी लेकिन इस severe problem को बजार रोकने की attempt ले रहा है आप ratio देखो 1 is to 2, 1 is to 3 का है लेकिन बजार अपने 22,300 के मौने पर आके खड़ा हुआ है तो इसलिए मेरा confidence थोड़ा सा है कि आज बजार अपने आपको रोक लेना तो आपकी achievement है आज मत बढ़ाओ आज सिर्फ रोक लो बजार को अगर रुक गया तो आपका काम बन जाएगा इसलिए मैंने आपको इंडिया विक्स भी आज आरली बेसिस पर नोटिस करा है नहीं तो मैं इंडिया विक्स को कभी भी आ दिख रही होगी जो मैं आपके सामने पॉइंट्स रखना चाह रहा हूं कहरे निहाओ आज अपने कुछ एक और स्टॉक्स पर जहां पर आज पर अन्वंडिंग का प्रेशर है वो शियर भी पता करना बहुत जरूरी है जरह आपको दिखाता हूं कहां कहां पर आज अन्व मैंनिंग का प्रेशर है जादा तर सिमेंट कंपनी पर कोई प्रॉब्लम तो नहीं है न सर इस इंडिया सिमेंट की बात करें तो वैसे भी अन्डविंग में स्टॉक रहा है लेकिन मुझे लगता नहीं यहां से और ग्रावट आनी चाहिए क्योंकि जो 215 का लेवले इसका 20 को एक सपोर्ट का काम करेगा तो मुझे लगता है कि मौनिंग का पैनिक अप 10 बचे के आसपस खतम हो जाना चाहिए इस टॉक्स में पर फिरसे एक तेजी से रिकवरी आ सकती है और कुछ काउंटर्स लाइक सेमेंट जैसे स्टॉक में रिकवरी की उम्मीद है तो यहां से क रिगें कर लिया है और इसके उपर आके ट्रेड कर रहे हैं और 47,590 को हम रिगें कर चुके हैं बैंक निफ्टी के अंदर बैंक निफ्टी बेर बैंक निफ्टी बेर 40,000 आ आ जाए तो आपका कॉंफिडेंस वड़ा हो रहा ही हो जाएगा और यही बात में आपको नोटिस कुरार हो सुबे से आप देख रहोंगे पताने निफ्टी जी का हो गया हर पांच मिनटबे आखे इंडेक्स और इंडेक्स जुड़ी चीज़ें बार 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 बता रहें मैं इसलिए आपको बता रहा हूं क्योंकि स्टॉक्स का ना पहले जादा पैसे से देखते हैं कई सिच्वेशन को देखें कि इंडेक्स से पहले पका करवा ले और आडिट करवा ले आप प्रॉब्लम में तो नहीं हो ना अगर प्रॉब्लम में नहीं हो तो फिर हम स्टॉक्स देखना शुरू करें जैसे अभी संटोस सर्ने बताया कि मैटल्स उपर आ सकते स्पीड से तो अब मेरी नज़ना मेटल्स पर भी जाएगी अच्छा मेटल्स का बुलरन शुरू हुआ था भी तक एक काम और करते हैं का चैंपिन भी आपको बताते हैं लक्षमिश्री इंवस्मेंट्स के अंशुल जैन हम अरसा जुड़ गए उन से जरह का ट्रेड भी आप करोगे काम कि स्टॉक्स पे करोगे काम कॉल लोगे के पुट नमश्कार इंपी जी नमश्कार आपके सभी दाश्कों को दिम्पी जी शुरू करूँगा निफ्टी से निफ्टी में अगर 75 मिनिट के चार्ट पर देखें तो जो स्विंग लो बना हुआ था चार अप्रेल क कैंडल में 22303 हम अब उसको प्रोटेक्ट कर रहे हैं 15 मिट के चार्ट पर वर्टिकल रिकावरी है आउटसाइड बार रिवरसल है तो ऐसा लग रहा है कि 22303 होगा और इसको सिस्टेन कराने में दो सेक्तर का हांट रहेगा एक होगा मेटल्स का और दूसरा होगा आईटी तो आईटी में बाइंग दूँगा इंफोसिस में दूँगा इंफोसिस अगर आप देखेंगे तो 18 मार्च वाले हकते में बड़ी तेजी से गिरा था साड़े साथ परशन की फॉल दी उसके बाद 3 हकते बहुत छोटी चोटी बार बनी दी करेंट वी की स्टार्टिंग भ तो ये प्रिबियस वीक लो के नीचे तो एड़ दा मनी का कॉल बाइ करना है 1480 रुपे का 44 रुपीज में तॉप लॉस इसमें 34 रुपीज का आएगा और टागेट इसमें 64 के आसपास का आएगा तो 1 इस्टू 2 का रिस्क रिवार्ड होगा यहां से इंफोसिस बाइ करके चाहिए रिजल्ट भी सामने है तो असा लग रहा है 1530, 1550 तक के टागेट मिलेंगे लेकिन अगर कॉल ट्रेट करना है तो 1480 का कॉल चावालिस में बाइ करना है कॉल ऑप्शिन के जरिया आप यह ट्रेड ले सकते हैं अंचली आपको बहुत बहुत शुक्रिया जुडने के लिए और साथ ही आज की ऑप्शिन की रनीती बताने के लिए तो इन्फोसिस यहां पर है उनका भरोसा निशलिस तरों से उपर भी आया है यह काउंटर पर आप को बता दें कि 10 में से 9 लोगों को F&O सेग्मेंट में नुकसान ही होता है और यह अवरेज नुकसान जो है लगबग 50,000 रुपए का होता है साथ ही टैक्स भी लगते हैं तो काफी सोच कर और समझ कर ही आप इस ट्रेड में लीजे का स्टॉप लॉस का खास ध्यान रखें प काउंटर और कैसा दिख रहा है आपको चार्ट पर और यहां पर कौन से लेवल्स ध्यान में रखें यह सिए काउंटर काफी स्टॉंग रहा और इस साल हम देखे तो और एक इंपॉर्टेंट जंक्चर पर है यह 3.30 से 3.35 का जो एरिया यहां पर इसमें 2-3 बार रजिस्ट देखने को मिल सकते हैं तो नजार रखिए इस करेंट लेवल पर अगर सस्टेंट कर जाता है तो और तेजी बनेगी नीचे अगर किसी को स्टॉप लोस रख सकता है 315 रुपे का 315 रुपे का स्टॉप लॉस और इंडिस्ट आवर्ज में आप अभी भी खरेदारी कर सकते हैं पर इस बीच एक बार मार्केट पे नजर डाली है निश्लिस तरों से अच्छी रेकवरी आई है खास स्टॉर से निफ्टी 50 में क्योंकि हम देख रहे थे कि 230 अंकों तक की गि पिरावर्ट रह गई है तो मोटा मोटी 50 पॉइंट्स की रिकवरी हमने देखी है पिछले 10 से 15 मिन्टों में और साथी निफ्टी बैंक भी यहां पर थोड़ी सी रिकवरी कम है पर HDFC बैंक पर नजर रखे क्योंकि निफ्टी की जो बड़त है उसको उपर ले जाने में दो हेवी वेट्स का योगदान भी दिख रहा है HDFC बैंक और रिलाइंस इंडास्ट्री यहां पर निशलिस तरों से थोड़ा सा एक अप्टिक जरूर आया है तो देखना काफी इंट्रेस्टिंग होगा कि इस रिकवरी को हम कितना सस्टेन कर पाते हैं फिलाद पर चलिए अब दस वजे दस मेट में आपका स्वागत है शुरूरात कर लेते हैं हमेशा की तरह एगरी मार्केट की दस बड़ी खबरों के साथ किस तरह का एक्शन पिछले हपते का आखरी कारवारी दिन शुक्रबार को हुआ और आज किस तरह की शुरूरात हुए सबसे पहले मसालों के स सुरूरात कर लेते हैं हल्दी जीरा और धनिया यहां पर किस तरह का कारवार हो रहा है तो लगतार तीनों मसालों में अब इकवाली दिख रही है माई का वाइदा 22,300 रूपे के नीचे आ चुका है जीरा का आवक लगतार बर रहे हैं उमीद अब इंडर्स्ट्रियल डिमा हफते बर में 3,5% की गिरावट यहां पर आई है 7,500 के नीचे माई का वाइदा यहां पर ट्रेड कर रहा है गवार सीड और गवार गम यहां पर खरीदारी बढ़ी है फ्राइडे के साथ में हमने देखा था जबरदस्त तेजी थी आज हलकी तेजी की साथ शुरू आत हैं और डिमांड से काफी उम्मीदे बन गई है कैस्टर के अगर हम बात करें तो कैस्टर में वापस से थोड़ी बहुत खरीदारी दिख रही है अब 5,900 के आसपास कैस्टर का वाइदा है इसके अलावा कपास देखे 1600 के नीचे है अपरेल 2025 अगले साल अपरेल का यह होती है इसके बाद संफ्लावर वायल यहाँ पर मामुली गिरावट है 870 रुपए के नीचे इंसीडी एक्सपर क्रूड संफ्लावर वायल का फ्यूचर स्ट्रेट कर रहा है आखरी काउंटर मिंता वायल 905 रुपए के नीचे हमारे साथ दिनेश सुमानी है प्रो इंटेल प्रो इंटरी करने की कोशिश नहीं इसमें हजर आने की प्रयास कर रहा है जो की मार्केट में खरीदारी करने का कुछ एक अऊसर देखे जो सेलिंग प्रेशर देख रहा है उसको देखते हो लगता है कि 23 हजिरा अब भारी पढ़ने लगा है मुझ लगता है आने वाले समय में 25,000-25,000-25,000 के लेवल हम देख सकते है 23,000 के आसवास में दोबारे इसमें विक्वाली का हिरुच बन सकता है अगर धन्ये के मैं बात करो तो मुझ लगता है 24,000-25,000 के आसवास का मई का कौन्ट्राक एक बेस बना सकता है यहां से दोबारा 88,000-28,000 तो जा सकता है लेकि तो धनिया और हल्दी में लग रहा है कि यहां से रिकवरी आएगी धनिया यहां पर गिरावट पे खरीदे हल्दी भी खरीज सकते हैं वापस से 17,000 के उपर हल्दी जा सकती है वेकिन जीरा अभी 21,500-21,000 रुपए तक भी फिसलने की संभावना यहां पर दिख रही है सो मा जी को गुवारतीर गुवारगम सर अच्छी तेजी अब लोटी है क्या यह तेजी टिकाओ है जी बिल्कु फ्राइडे थर्सडे वेडनल्स दे इनका मैं वॉल्यूम्स देख रहा था विश्व मोहन जी करीब करीब 45 जियाटन का गुवार में काम हुआ करीब करीब 15 जिया गुवार गाम एक 10 कमोडिडी एंसी डी एकसी उबर कर आते में नदर आती हैं 11 800 के आखवास खरीदे दोबारा 11 200 के आखवास करीदे 11 2500 के लेज़ हमें देखने मिल सकते हैं साथी साथ गुवार खीड अगर 5425 मुलता एक तो बैतरी लेज़ है बाई करने का 3500 के 100 कपास खली पर अपनी राय दे एक रेंग बांड एक्टिविटी है नीचे में साड़े 2500 बंती उपर में 2650 के आखवास के बंती है मुलता है जो करन्ट लेवल है अगर इसमें कई 2570-2550 के लेज़ मिलते हैं माई कॉंट्राक्ट तो भाई किया जाना की ये दोबारा 2635 के ले पिदारी की सला है चली अब आगे बढ़ते नौन आगी मार्केट में जिस तरह के जियो पॉलिटिकल डेवलप्मेंट हो रहा है क्या लग रहा है वापस से फिर से उसी रफ्तार के साथ गोल्ड फिर से बढ़ेगा आपका टेक क्या है गोल्ड को लेकर सुमानी जी शुमान जो सर है मुझे लगता है ये मिड लेवल है उसका नीजे का जो सपोर्ट है ये है 71,650, 71,670 का लेवल है ये सपोर्ट होने यहाँ पर अगर आगर आता है तो ही बाइन का एक आउसर बन सकता है दोबारा हम 12,000, 1280 के लेवल तो उपर देखने मिल सकते है लेकिन अगर इससे पहले उपर में अगर ये 22,600 जाता है तो मुझे लगता है इंटराडे के लियास इसको सेल किया जा सकता है नीजे में दुबारा इकत करें 600 का लेवल हमें देखने मिल सकता है तो ये वी है गोल को लेकर चांदी में बताईए क्या चांदी वापस से फिर से तेज रफतार प पुझे लगता है थोड़ा सा खरीदारी का उसर रहेगा लेकिन फिर भी मेरी चला रहेगी इंडिंग के सेशन तक पुझे वेट करें फोड़ा सा नीचे आने दे मार्केट को मेरे इसाफ ते 282,200 ये दाइरा जाड़ा सही है बाय करने के इसाफ ते नीटे में जब तक के 81 केसी पासो होल्ड करता है मुझे रखता है अफसाइड इसमें फिर भी इंटेक्ट है बिरासी 880 का टार्गेट यहां पर डिख सकता है लेकिन आब वेट करें गिरावर्ट का वेट करें शाम के सातर तक कुशिश करें तब इंट्री करें आप कच्छे तेल में बताईए सर क अच्छे तेल को क्या फायदा मिलेगा जिस तरह से तनाओ बड़े हैं या बहुत ज़्यादा तनाओ की संभाबना में हाँ से नहीं लग रही है क्या लग रहा है आपको किस तरह से चीज़े यहां से बदलेंगे अगर सूट की बात करो तो मिलेगता है सेवन जिरो पाई पाई पास बाई किया जा सकता है एक बार बरतर सो के लेवल हमें दुबारा जेके मिल सकते हैं तो क्रूड भी खरिदारी की सला यहां पर 7200 के टार्गिट के लिए अब नैच्रल गैस में बताई नैच्रल गैस में क्य जाती है एक रेइंबांड एक्टिविटी है मेरे इसाफ से दोबार 145 के आसपास इसमें बाइंग कर सकते हैं 140 के स्टॉप लॉट से दोबार 155 के लेवल हम देख सकते हैं आखरी काउंटर बेस मेटल्स में बताईए क्या लग रहा है उहां पर जिस तरह की तेजी पिछले कोपर हम देखते हैं तो निशले स्टर से 700 रुपए देख चुका है जबके जिंग सिर्फ बिस और ऐलिमुनियम 25 रुपए देख है तो मुझे लगता है जो बैतर बाइंग की और जिंग और ऐलिमुनियम में है लेकिन कोपर जो है अब उपरी सर पर सेलिंग का मौका बनना जीए मेरे साफ से 828 सारे 28 का अफ़ा सेलिंग कीगे 821-713 के निश्टे लेवर 833 का टॉप लोग में कर सकते हैं तो जिंग अलमुनियम में बाइंग के मौके देखने चाहिए गिरावट पे और कौपर बेचने की सला सोमानी जी की तरफ से शुक्रिया सर आपने वक्त निक आप पर कितना असर वेपार जगत से जुड़े हुए हर मुद्दे का विशलेशन समझे मेरे साथ असान भाशा में ग्रोथ बहुत अच्छी चल रहे है अनाई अपने ट्रेडिंग डे की वहतर अनी ती शॉट्ट करिंग से लॉंग मैने में समय लगेगा इसलिए एक बेक ब्रेक लेवल है 200 दिन की एवरेज की ऊपर आपके वह में ट्रेड करने लगे है एडिंपी काल रहा जुड़ी है मेरे साथ सिरफ एटीनाव सवदेश का है आपके पर आपके लगे लाए लुड़ी है च्राव relative के अच्छावना हो अच्छेशिक और जिए अच्छेंगे आचेशंटेशल पर निपन, अच्छें, मुटूल ठीकुना ट्रיחक welcome dad के दिए टूम्ति चरेफ़े हमको समाला वो है अपने हमाले लाखो की संख्या में शत्हालू पहचे अयोटों गालाखों की संख्या में शत्हालू पहचे आयोटों परसों की प्रतिक्षा के बाद हमारे अयोत्या का गौरव लोटा है नहीं तो पहले टेंग, टूटे घाट, गंदिगी, कोई फेसिलिटी नहीं और अब काशी देखो, केदारनाथ देखो, जैन देखो, सोमनाथ देखो, सभव्य, डिव्य और मोदी जी कहते हैं, ये तो बस प्रेलर है, आस्था का पड़्चम लेराता रहे, ये है मोदी की गैरेंटी, इसलिए अमारा पहला वोट मोदी को, ये है अमारी भी गैरेंटी कमल का बटन दबाए, भाजपा को जिताए ब्रेक के बाद आपका स्वागत है एटीना स्वदेश में और आज कॉपरेट चाट में हमारे साथ जिर चुके हैं राज आपका बहुत-बहुत स्वागत है एटीना स्वदेश पे, सबसे पहले तो आपसे हाल ही के कुछ जो बड़े ओर्डर्स हैं उनके बारे में जाना चाहेंगे क्योंकि हम समझते हैं कि आपको Eversub और Yokohama से expense management software segment में आपने एक order पाया है क्या माइने है इस order के और साथ ही जितने भी हाल-फिलाल नए order wins आए हैं FY25 और 26 में इससे क्या कुछ revenue potential दिख रहा है आपको तेंक्यू तेंक्यू नमस्कार अकभिता जीब आपके दर्शकों को और आपको जैगल ने लगा था अगर आप देखें पिछले पूरे सप्टेंबर में हम लिस्ट हुए थे उससे पहले का बागरी यर ले हम पूरे साल में हमने 600-600 contract के बीच में जीते हैं और लास्ट कोटर हमारा 200 contracts हमने लास्ट कोटर में जीते हैं एक बहुत बड़ा अपने आप में record contract deal हमें कहनी चाहिए जो जैसे clients like Yokohama और Eversa भैंका हम expense management solution देखते हैं और expense management solution basically उनकी travel related expenses जो होते हैं hotel related और और अजने अधर business development and entertainment expenditure होता है उस पूरे software में हम उसको encapsulate करते हैं और उसको एक dashboard की तरह provide करते हैं so that you know उन लोग जो भी company उसको एक single dashboard में समझ में आ जाए कि उनके सारे खर्चे कैसे हुए हैं और इन खर्चे से उनको किस-किस चीच पे उनके employees क्या-क्या खर्चा कर रहे हैं राजी नमस्कार अविश्यक बोला हूँ अगर management software segment की बात करें तो आपके revenue में इसका contribution फिलहाल अभी कितना है तो देखिए अगर मतलब इसमें न दो चीज़े हमारे हैं एक हमारी तीन total revenue lines है एक है SaaS software revenue line second is जो interchange जब हम कोई भी card को चाहे वो credit card हो चाहे prepaid card हो अब जब उस card को use करते हैं इसी भी जगा तो जो उससे interchange generate होता है वो हमारी second income है third income हमारी होती है जो profile points है जहां पर companies अपने employees को channel partners को और बाकी जिनको reward करना चाहते हैं incentivize करना चाहते हैं ये सारे expenditure के अंदर हमारे cards यूज होते हैं प्लस हमारा software यूज होता है अगर आप इस साल देखें अभी तो ये year close हुआ है numbers जो हमने बोला था कि हमारी growth 40-50% के बीच में रहेगी more or less we are there and आगे आने वाले time में भी हमें लगता है कि जो growth है वो 40% से उपर ही होनी चाहिए तो कि बहुत जबरदस tailwinds हैं market के अंदर digitization का scope बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है you know India is going to become a 10 trillion dollar you know economy जो बहुत सारी companies जो बहार की companies हैं वो इंडिया में आरी हैं और set up कर रही हैं उनके लिए एक दिक्कत क्या होती है कि जो वो software बहार use करते हैं उसी software को Indian conditions में use करना उनके लिए थोड़ा बहुत दिक्कत मंद होता है and वोही जगा में हम आके अपने आपको use कर रहे हैं जहां हमारा software यूज हो रहा है और we are able to connect API integration जिससे कहते हैं हमने उन साले software के साथ API integration कर रहा है और जिसकी वज़ा से हम extremely useful हो जाते हैं company के लिए राज जी मेरे ने दो सवाल है पहला सवाल है कि आपने सेप्टेंबर में अपनी आपके लिस्टिंग करवाई थी जो fund raise किया था IPO से वो सारा का सारा use हो गया या फिर भी use करना बाकिया जो purpose के साथ आपाए थे क्योंकि उसको करीब करीब अब 6 मेने हो चुके है तो पैसा जैसे सेभी के तहट जो हमें conditions हैं उसी के हिसाब से हम उसको use कर रहे है अभी तक काफी पैसा बढ़ा हुआ है उसको utilize करना है क्योंकि अभी सिरफ 6 मेने हैं हुए हैं और हमारे पास अभी तीन साल है उस पैसे को use करने के लिए बट हम बहुत aggressive growth पाज चाहते हैं इस साल क्योंकि दो तीन चीज़े हो रही हैं एक तो FinTech सेक्टर के अंदर opportunities बहुत open up हो रही है दूसरी दूसरा बहुत बड़ा benefit है कि जो economy की economy की जो growth है वो एक बहुत बड़ा tail wind है हमारे लिए और similarly क्या होगा आप देखें हर जगा digitization का जो door है वो ये पूरा decadal door है मतलब ये एक दशक का door है और इस दशक के door के अंदर हमें लगता है कि नेक्स्ट आने वाले तीन चार पांच साल जागल के लिए बहुत ही महत्पून और बहुत ही अच्छे रहेंगे की अच्छे रहने की संभाधना हमको बहुत ज़्यादा लगती है राजी थैंक यू वेरी मच आई आपने टाइम निकाला मैं पर सो और भी questions थे लेकिन थोड़े ये समय की दिक्कत है आपसे ज़रा मैं पूछने पाया लेकिन अगली बार जब भी आपसे मुलाकात होगी तो अच्छे नूट पे होगी सर और बढ़ी हाथ तरीके से हम आपसे बाच्चित कर पाएंगे बहुत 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 शुप्रे सर हम के बाइजा 300 को अभी भी मैंटेन कर रहा है बलकि 300 मैंटेन नहीं करा 345 45 350 के आसवसा के रोके हुए हैं किस ने हल्प किया है एक बदढ़ान निफ्टि आई टी का डगमगाया हुआ नहीं है और मैं तो आई टी पे भी बुलिश हो के चल रहा हूं टीसेस पकादा साथ पंट दे रहा है और एक रिप होना एक परसंट उपर है ठीक कौन गिरा रहा है यह ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गिरा रहा है आपका आई से बैंक ज्यादा प्रॉब पाइन एफर्ट्स बैंक की तरफ से नहीं मिल रहा अदरवाइस वैसी कोई प्रॉबलम नहीं है और एक और जानकारी देदू कि बारा के बारा शेर इस समय लाल निशान में अब तक एक भी शेर ऐसा नहीं है कि जो निफ्टी की या बैंक निफ्टी की हेल्प करने के लिए सामने आए इसलिए मैं सेकंड हाफ में उम्मीद करता हूं कि बैंकिंग काउंटर के कोई शेर अगा छटक के इस तरफ आ जाते हैं तो यह भी एक बढ़िया स्मार्ट रिकवरी देगा हमने ना नीचे रिकवरी चलाई है देखिया आप निफ्टी से तो डेज लो से करीब 90 सब्सक्राइब पॉइंट है मेरा समानिया आपके उस नहीं आए आपके पास 50 पॉइंट या वह भी नहीं आए 20 पॉइंट आए अरे जीरो तो आया है आपने इसी रेट पर लिया होगा होल्ड करके बैड जो थोड़ा सा होल्ड करो और आज मार्किट मैं फिर से रिपीट क करो यह तपस्या अगर आप कर लो गए और पास हो गए नहीं से तो रिवार्ड भी अच्छा मिलेगा आज बजार सिर्फ रोकने का दिन है चलाने का दिन नहीं है और हो सकता चले भी नहीं बहुत सपार्ट लेकिन आज रुक गया ना तो आप जी जाओगे क्योंकि आज पहली की ऑप्शन वाला वाई वाई आपीस से 4000 वाली कॉल दिखाई यह तो जरा मैं आपको वह भी नोटिस करायता हूँ 96 रुपे चल रही है हरे निशान में आपको दिखेगी फ्लाइट है एक बजर अडानी और अंबानी ग्रूप के शियर और मैं एक चीज़ और होगा क्योंकि दस बच्चों के वहां भावाना शुरू हो गया है तो वहां पर कोई बहुत मेजर अलार्मिंग सिच्वेशन नहीं है कुरूड के अंदर और हिरान आपको पता है सबसे बड़ा गल्फ का प्लेयर है कुरूड का जो होल्डिंग कर रखता है कैपिसिटी तो म कुछ प्रॉब्लम नहीं दिख रही है बाजार के अंदर और अगर आप कुरूड को नहीं वी चला रहे तो उसके अगेस्ट उसके बैनिफिशरी शियर्स दिखाता हूं आपको इंटर गलोब एवेशन दिखाए एक बढ़ जरा स्क्रीन पर इंटर गलोब एविशन इंडि करने की कोशिश तो कर रहे हैं लेकिन उसमें अगर ना भी हो तब भी को दिक्कत नहीं क्योंकि बाजार के अंदर आप नहीं भी ज्यादा ट्रेड लेंगे तो काम चलेगा मैं फिर से रिपीट कर दू लास्ट मॉमेंट के साब से कि जो भी शेयर आपके पास हैं आप पैनलेसिस था कि बाजार के अंदर बहुत तेज गिरावत नहीं आएगी वह अभी तक तो नहीं आई है यह एक रुटीन गिरावत है जो कि ग्लोबल मारकेट से सभी बाजारों में आई है हमारे मारकेट में भी आई है बस मेरे को शरिष्टी को और अभिशिक को फिलाल के आप इजानत दे सकते अगला कारेकरम कॉलर शो का है आपके कोई भी सवाल है तो जुरूर पूछेगा और पूछने भी चाहिए मैं फिर से बोलोंगे ओपीडी में आएंगे तो जल्दी दवाई से ठीक हो जाएंगे फिर निजो सर्जरी करने पढ़ती है शेरों की तो इस आपको मिलेगा हर पांच मिनट में कमाई का पका मॉका इतिना सोदेश पर हर पांच मिनट कमाई का एडिया In the jungle of investments, there are companies which move slow and go nowhere. Only a few companies become rare, dominant, unchallenged and long-lasting. Presenting TrustMF FlexiCap Fund. Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme-related documents carefully. Attention Startups, reach 25 crore people. Well within your budget. And the guys on 10 TV channels. In one shot. No DVC required. Brand Startup Pack starting from just 1 lakh rupees. Brand Surge, the special marketing starter pack for startup brands. For more details, visit our website brandsurge.co.in or write to us at brandsurgeattimesgroup.com. Times Network, now or nothing. कि बार्षो की संख्या में शर्धालू पहुचे अयोध्या. पर्सो की प्रतिक्षा के बाद हमारे अयोध्या का गौरव लोटा है. नहीं तो पहले टेंड, तूटे घाठ, गंदगी, कोई फैसिलीटी नहीं. और अब काशी देखो, केदारनाद देखो, जैन देखो, सोमन को यह हैं अमारी भी गैरंटी कमल का बटन दबाएं भाजपा को जिताएं टेक्निकल चार्ट हो या फिर एफेंड हो किस खबर का होगा आप पर कितना असर वैपार जगर से जुड़े हुए हर मुद्दे का विश्लेशन समझे मेरे साथ असान भाशा में ग्रोथ बहुत अच्छी चल रही है अनाई अपने ट्रेडिंग डे की वहतर अनीती इटीनाउ स्वदेश पर अब है ना सिर्फ मार्केट की बारी कियां बल्कि है कमाई का भी अच्छा मौका हम आपको देंगे एक शांदार आईडिया हर पांच मिनिट में टेक्निकल हो या फंडमेंटल शॉट टर्म हो या फिर नॉंग टर्म अब सब कुछ मिलेगा आपको तो देखिए हर ट्रेडिंग डे सुबह आट बजे से शाम चार सिर्फ एटीनाउ स्वदेश पर बढ़ो देश के साथ सर्कारी बैंकों में सबसे ज़्यादा घिरावच सेंट्रल बैंक, आयो बी, यूको बैंक में तीन परसंट से ज़्यादा की कमजोरी, दिगज, SBI, PNB और यूनियन बैंक दो-दो परसंट नीचे दूसरी सरकारी कंपनियों के शेरों में भी बिक्वाली हावी, SGVN, NLC, इंडिया, NBCC में 5% तकी कमजोरी, आईटियाई कोचिन शिप्यार राइट्स भी 3-4% नीचे अच्छे नतीजों के बाद, TCS में मजबूती, कमजोर बाजार में भी करीब 1% उपर शेर, कमपनी का मुनाफ़ा और मार्जिन उम्मीद से बेतर, नतीजों के बाद, JP Morgan ने लक्ष बढ़ा कर किया 4500 रुपे जेफ्रीज की रिपोर्ट के बाद, O.N.G.C. में खरिदारी शेर 4% की मजबूती के साथ, बना निफ्टी का टॉप गेनर, जेफ्रीज ने खरिदारी किराए के साथ, कवरे शुरू की लक्ष 390 रुपे L.M.E. के रूस के मेटल्स की ट्रेडिंग पर बेन लगाने से चुनिंदा मेटल शेरों में चमक, हिंडाल को में करीब 3% की बढ़त वेदान था, और नाल को भी 1-2% उपर ब्रोकरेज के मजबूत आउटलुक से एकसाइड में 3% से जादा की बढ़त, मौगन स्टैनली के ओवरवेट रेटिंग लक्ष 333 रुपे से बढ़ा कर 480 रुपे बड़े डिविडेन के अलान से एस्टर डियम में करीब 7% का उज़ाल, कमपनी ने 118 रुपे के स्पेशल डिविडेन का अलान किया नमस्कार स्वागत है आपको आई धी नाव स्वदेश पर मैं हूँ आपके साथ पूजातर पार्टी और आप देख रहे हैं यॉर्स टॉक्स और मुंबई स्टूडियो से प्रशाग भी हमारे साथ मौजूद है अब अगले एक घंटे हम फोकस करेंगे आपके सवालों को अगर आपकी कुछ सवाल हैं तो सबसे पहले तरीका आपको समझा देते हैं तरीका बहुत ही आसान है अगर आप हमारे साथ जुड़ रहे हैं तो आपके स्क्रीम पर लगातार एक नमबर फ्लाश होगा उस पर आप हमें कॉल कीजिए या फिर अपने सवाल वाटसाइब कर सकते हैं और इसके अलावा सोशल मीडिया पर भी हम मौजूद हैं फेस्बुक, इंस्टाग्राम और एक्स याने के ट्विटर पर भी आप अपने सवाल हम तक पहुचा सकते हैं यूट्यूब पर भी आप हमें लाइब देख रहे होंगे तो वहाँ पर भी अपने सवाल हमें लगाता भीज सकते हैं कोशिश हमारी होगी जादा से जादा सवालों को शामिल करने की चलिए अब मार्केट परीबार नजर डाल लेते हैं और उसके बाद हम महमानों को भी शामिल करेंगे अपने साथ बाजार में आज कमजोरी है और यहां पर जो ग्लोबल टेंशन बढ़ता जा रहा है आज हमने देखा था कि शुरुवाती संकेथ जो मिल रहे थे ग्लोबल मार्केट से वो भी काफी नेगेटिव थे और जिस तरह से तनाव बढ़ रहा है जियो पॉलिटिकल टेंशन बढ़ रहा है उसका पूरा असर आज बाजार पर दिखाई दे रहा है शुरुवात भी कमजोरी के साथ हुई थी और अभी भी करीब 151 अंक नीचे है वैसे निशले सतरों से एक रिकावरी आई है बाजार में लेकिन अभी भी 1500 अंकों की कमजोरी है निफ्टी में और सबसे जादा वीकनेस है बैंक निफ्टी में आज हम भारी बिक्वाली देख रहे हैं थोड़ा बहुत जो सहरा मिल रहा है वो ओलेंग गैस से क्योंकि चुनिंदा स्टॉक्स ओपर है कच्चे तेल में जो तेजी आ रही है उसका थोड़ा सपोर्ट मिल रहा है इस वज़े से हम देखने कि ONGC जैसे स्टॉक्स आज उपर है और निफ्टी के टॉप गेनर मेटल स्टॉक्स में तेजी है और इसे जुड़ी ख़बर हमने आपको सुबह ही बता दी थी एलमी में रशियन जो मेटल्स हैं वहाँ पर बैन लगने की कुछ ख़बर निकल करा रही है जिसके चलते हम देख रहे हैं कि टॉप लूजर की अगर बात करें तो सबस्यादा वीक्नेस है टाटा मोटर्स में टाटा कंज्यूमर आज नीचे है हुल अदानी एंटर्प्राइज़ आईसी एसी बैंक, SBI ये सभी हेवी वेट काउंटर कमजोरी के साथ कारोबार कर रहे हैं और मार्केट की गिरने वाले बढ़ने वाले शेयर के सामने लगभग 10 टॉक्स ऐसे हैं जो की लान निशार में आश कारोबार कर रहे हैं तो चौतरफ़ा विक्वाली का महौल है इस वक्त बाजार में ऐसे में क्या करें बाजार पर और आपके सवालों को भी शामिल करेंगे अगर कुछ कंसर्स हैं आपके मार्केट से जुड़े तो उसके लिए भी आप हमसे जूड़ सकते हैं एक्सपर्ट को शामिल करने का वक्त है हमारे साथ आपके सवालों का जवाब देने के लिए एंजर वन से राजेश भोसले जी और SMC Global Security से सौरुग जैन जी मौजूद है आप दोनों अब दोने के लिए जैसे है हाला कि रहा है कि रहा है लेकि अभी भी बाइस हजार तीन सो पचास के असपास खारोबार कर रहा है तो जिस तरह से ग्लोबल टेंशन बढ़ रही है वाले तीलिटी हम आगे भी देखेंगे क्योंकि इसमें नतीजे भी है चुनाव भी शुरू टेंशन से जिसके वज़े से हमने एक ओपनिंग में एक नीजक रियाक्शन देखा है बट कहीं न कहीं हमारे मार्केट जो है लोर लेवल्स पे सस्टेन होने की कोशिश कर रहे है बट जैसे का कि वॉलेटिलिटी तो मार्केट में रहेगी क्योंकि रिजर्ट्स है जो पॉल लेवल्स पे 22,450 और 22,500 इस रिंज में सेलिंग करने की कोशिश कीज़े तो मार्केट थोड़ा सा ट्रिकी रहेगा थोड़ा सा वॉलेटाल रहेगा बट यह संडर्टोन अभी भी पॉजिटिव है तो डिप्स में बाई करने की कोशिश कीज़े ठीक है तो ये रणनीती फ नमसकार पूछे क्या जाना चाहते हैं नमसकार साब ये एक तो रिलाइंस पावर का है अंडरेट शेयर लिये हैं 31,30 पैसे के रेट हैं और दूसरा जियो फाइनस है जो 272 के रेट में लिये हैं 100 शेयर ठीक है तो जियो फिनांस में तो आपको फायदा होता हुआ नजर आ है कॉलिटी स्टॉक्स भी है आपको अच्छा मुनाफा हो रहा है उसके लिए तो आपको बधाई हो लेकिन यहां पर रिलाइंस पावर में आपको नुकसान हो रहा है उपर इस तरों पे आपने खरीदारी की है त्रिवेदी साब एक चीज़ और बताईए कि कितना समय और दे सकते हैं आप स्टॉक को जहां घाटा हो रहा है त्रिवेदी साब को क्या राए होगी रिलाइंस पावर 31 रुपए के उपर की खरीद है और वहीं दूसरी और जियो फिनांस जो है वो काफी अच्छे भाव पे इन्होंने लिया है और 272 के इस तर पे इन्होंने रिलाइ देखें रिलाइंस पावर के अगर हम नतीजों की बात करें तो कंपनी घाटे में ही है और बिजनस अच्छा नहीं दिखता हमें पार शेतर में ये बहुत अच्छी कंपनी ने दिखती वालोईशन उससे तोड़ी जादा ही लगती है जिस तरह से बिजनस चल रहा है मैं बिजनस में आना चाहती है और उन कंपनी की पूरी तयारी है अर्लाइंस ग्रुप के सनू से है तो अवर अल मुझे लगता है कि वह बहुत जल्दी अपने बिजनस को विस्तार कर पाएंगे और रही स्टॉक प्राइस भी दर्शा रहे हैं मैं समझत हूं एक दू साल के लि नमस्कार शारिक सवाल पूछे अपना मैं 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 एक टीस्सो बीज शेर रखन पावर कर लिया हुआ है नौ रुपे बिज पैसे से तो तिन चाह महने का अमने उम्मी से लिया था लेकिन यह क्यों लिया है अपने क्या जी जी क्यों लिया था नहीं किस नजरीय से लिया था किसी की सला पे लिया है हाँ मैंने दोस्ट भी काफी अच्छी पावर कंपनिया है जिन पर क्या आप नजर रखे है हमारे एक्सपर्ट्स लगातार उस पर अपना सला भी दे रहे हैं रतन इंडिया पावर थोड़ा अगर फैनाशल देखें और कंपनी का ओवराल नजरिया देखें तो काफी पिटा हुआ स्टॉक है यह जादा कुछ व्यू हमारे एक्सपर्ट हम समझनी की कोशिश करेंगे दे पाएंगे या नहीं लेकिन लगातार तू नुकसान नहीं हो रहा है नहीं लेकिन नुकसान में तो हैं निकल जाएं स्टॉक से बिल्कु ठीक हुजा जी मेरे हिसाब से निकल जाना चाहिए क्योंकि अगर आप कंपनी के बैलनेशिट को देखें के तो नेक्वर्ट नेगिडिक है मुझे लगता है कि पार सेक्टर के साथ और जिस तरह से छोड़े माइक्रो कैप और स्मॉल कैप में चाला ही तो इसमें भी अच्छी चाला भी और अब सेलिंग भी देखने को मिल रही है क्योंकि फैनेशल्स जो फंडमेंडल्स है जो स्टिफाई नहीं कर रहे हैं बिल्कुल सही रहेगा कि आप निकल हुई रोहित श्रवास्तव हमारे साथ जौनपूर से जुड़े हुए हैं रोहित नमस्कार पूछिए क्या जानना चाहते हैं हमने सुजलोन का लिया है 930 है पर हमने 36 पे भी लिया है 42 पे भी लिया है 44 पे लिया है तो इस समय से घट गया है 42 के नीचे 40 आगया है और इस समय जो युद्ध चला है उसकी वज़े से कल सूचना मिले थी भाई स्टेर गिरेगा तो यहीं जनकारी चाहते हैं क्या आगे हो गलोबल जो चिंताएं हैं उसकी वज़े से तो पूरे मारकेट पे ही हम दबाब देख रहे हैं और यही वज़े है कि सभी स्टॉक पर वो असर नजर आ रहा है और सुजलान भी आज हम देख रहे हैं कि लगबग साड़े तीन परसें के करीब यहां पर दबाब बनता हुआ इस वक्त स्टॉक में चलिए एक बेहतर राय देने की कोशिश करते हैं कई लेवल पर आपने खरीदारी किया 36 से लेकर 44 तक के बीच में राजेश बताईए सुजलान पर क्या व्यू बन रहा है इन्होंने स्टॉक में अलग-अलग स्टरों पर खरीदारी कई बार की है 36 इस व्यू बन रहे गार वह फ्रेंट लाइन स्टॉक में रहेगा तो सुजला में उतना ही पॉजिटिव ट्रैक्शन आमें देखने को नहीं मिलेगा तो साला होगी कि जो भी बाउंस मिलता है और और 43-45 के असपास तो वहापे एक बार वापस चेक करना होगा कि कैसे रियक सकते हैं तो इसके मताबिक आपको होड़ करने की सलहा सुजलान में दी जा रही है हम आगे बढ़ेंगे और लखनों से आरती का सवाल लेंगे वाटसाप के जरिए सौरब आपके पास आउंगी मेरे पास हाला कि नजरिया क्या है उसका अंदाजा नहीं है पर इन्होंने टी है ये पूर्फोलियो में पर आपकी क्या राय होगी फिलहाल जो मुनाफ़ा भी इनको हो रहा है उसमें और वृद्धी करने के लिए कितना रुखना चाहिए और तरह से आईटी का लग रहा है तो मुझे लगता है कि अगले दो साल में बहुत अच्छा बिजनस आते हुए देखेंगे कि बढ़ जाएगा अगले दो-चार साल मैं समझता हूँ यही जो इंटीक्रेशन है और जो इंफ्रोसेटर रेजर सर्विस्ट जो कारोबार है कामपनी का वो काफी विस्तार करेंगे अगर आप दो साल का नजरिया रखते हैं तो यहां से आप बहुत अच्छे पैसे बना सकते हैं मेरे इसाब से यह बोल डेरा चलिए ठीक है तो यह है नजरिया टीसीएस पर आगे बढ़ते हैं और यूट्यूब पर हमें काफी सारे सवाल आ रहे हैं और इस वक्त जो महौल है बाजार का गिरावट आ रही है उसमें अब काफी सारे जो निवेशक हैं वो सवाल पूछ रहे हैं नहीं खरिदारी करने पर कि इ कुछ स्टॉक्स और यह सवाल हम शामल कर लेते हैं राजेश जी आप सला दीजे अशोक लेलेंड पर एक सवाल आया है एंडी घोष जी का और इंका कहना है क्या करेंट प्राइस पर खरीज सकते हैं एक सवाल काकु सिंग जी ने भी पूचा है आइडिया फोर्च पर यह अ तो अशोगलेलंड मार्केट के पॉल के साथ आज करेक्ट हुआ है और अल ट्रेंड जो है इसका काफी स्ट्रॉंग है और मैं सजेस्ट करूबगा कोई भी डिप आता है फॉर्द तो तो अज का लोथ आरांड 173 तो 170-172 के रेंज में आता है तो डेफिनिटल वापर बाइ कर सकते है दूसरा जो स्टॉक है आइडिया फोर्ज है आइडिया फोर्ज अगर आप देखे तो एक अंडर पर्फॉर्मर रहा है डेफिनिटली एक सपोर्ट बेस बन रहा है अरूंड 680 के लेवल्स पर बाट साला होगी कि अवाइड कीजे कोई मेजर ट्रैक्शन और वॉ कर सकते हैं थीसा स्टॉक अगर आप बताएंगे तो अच्छा है अगर फॉर्दर एक कर्रेक्शन हमें अगर मिलता है आरूंड 110-120 के रेंज में तो वहाँ पे स्टॉक काफी अच्छा बेस बन रहा है और कोई भी डिप वहाँ पर आ रही है तो वहाँ पर एक बांस बांस का रहा है तो 110 और 120 के रेंज में डेफिनिटली बाय कर सकते हैं मीडियम टर्म परस्पेक्टिव के सबसे पॉजिटिव लग रहा है तो यह आपके स्टॉक पर एहम रड़नीती अलग-अलग स्टॉक पर अलग-अलग रहा है आपके सामने आई बढ़ते आगे हरी आपके पास जी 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 ठीक है एक बार मैं लेवल आपको बता देता हूं आई यार्बी इंफरा आपने 86 रुपए 69 पैसे पर खरीदा है जी और मदसन सुमी 65 रुपए की बाइंग जी ठीक है नजरिया बताईए लंबी अवधी का है या शॉट टर्म नजरिया तर लंबी लंबी अवधी का नजरिया तीन से चार साल तक होल्ड कर सकते हैं सौरब जी बताईए आई यार्बी इंफरा इनों ने खरीदा हुआ है 66 रुपए साड़े 66 रुपए पर फिलाल इनके भाव के आसपासी है ये स्टॉक और मदसन सुमी भी 65 रुपए के खरीद है यहां पर हलका मुनाफ़ा यहां पर इनको होता हुआ बताईयां दोनों स्टॉक पर क्या रहा होगी दीकि इंफ्रसेक्ट्चर सेक्टर काफी बुलिश लगता है आई यार्बी भी इन्होंने इंफ्रसेक्टर प्रे के लिए लिया है मैं समझता हूं स्टॉक तो ठीक है लेकिन अगर दोनों काउंटर्स में आपको नजरिया रखना है लंबा और होल करने की सलहा दी जा रही है ज़रप की तरफ से लेकिन यॉर्स्टॉक में वक्त हो गया है हमारे बेहत खास सेग्मेंट ऑप्शिन्स के चैंपियन्स का और हमारे साथ जुड़ गई है फिन्वसिफाइ की ध्वानी पतेल हाई ध्वानी गुड मॉर्निंग बताइए क्या है आपके चैंपियन्स की सूची में आज गुड मॉर्निंग आज का हमारा ओप्शिन का टांपियन जो है वो बी एल में है बी एल में ओवरॉल चांप से बाइंग भी देखने को मिल रही है इंटाडे चांप के अंदर 235 का कॉल अप्शिन आपको यहां पर खरीद के चलना है च्छे रुपे से च्छे रुपे जो है second target यहां पर लेके चलेंगे इसका lot size बड़ा है 5700 का है तो आपका अधिक्तम नुक्सान जो है वो 8000 का हो सकता है अधिक्तम फाइदा जो है यहां पर 22,800 का हो सकता है second target अजीव होने पे तो उस हैप से इसको trade करें lot size बड़ा है volatility ज्यादा है तो अपने targets और stop loss को यहा की सलहा दी जा रही है 6 रुपए पर लक्ष यहां पर आज से 10 stop loss लगाना है 4,5 रुपए का और लगे हातों आपको एक risk disclosure भी हम दिये देते हैं क्योंकि F&O trading में बहुत जादा risk भी involved होता है समझदारी से आप इसमें पैसे लगाए आर्थिक सलहकार से सलह मशौरा करके ही आ राजेश जी इन्होंने IFCI में खरदारी कर रखी है 145 की इनकी बाइंग प्राइस है इन्वेस्मेंट डूरेशन को लेकर जानकारी तो नहीं दी है इन्होंने लेकिन IFCI अगर आपके track list में है तो बताईएगा ज़रा डेफिनिटली IFCI जो है एक strong uptrend में है रिसेंटली एक dip देखने को मिला है बाइंग प्राइस से थोड़ा सा नीचे आ चुका है 145 का बाइंग है राइट? जी तो डेफिनिटली होल रख सकते है बेस बन रहा है आरूंड 40 के ऐस पास डेफिनिटली होल रखिया है हाई लेवल्स पे वापस ट्रेंड रिजूम होता है अबसाइट तो 48 एंदन 52 के लेवल जो है वो एक्सपेट कर सकते है तो यह है साला आई फसी आई पर फ़रिदाबाद से अशोक कुमार हमार साथ जुड़े हैं फोन लाइं पर अशोक जी नमस्कार सवाल पूछे अपना अशोक जी आपको आवास आठी अपना सवाल पूछे चलिए उनसे संपर्क नहीं हो पा रहा है लेकिन उनका सवाल है हमारे पास इसमाइ ट्रिप तीन सो शेर तरपन रुपए के भाव पर लिया हुआ है नुकसान हो रहा है इंको करीब करीब 10 रुपए प्रती शेर का इसे स्टॉक में सवाल जी क्या करना चाहिए दो परसेंट नीचे है आज तो यह स्टॉक और अगर स्टॉक का ट्रेंड देखेंगे तो पिछले काफी समय से एक दाइरे में ही स्टॉक कारोबार कर रहा है अगले टागेट्स आप क्या देख रहे हैं इसमाइट ट्रिप में बने रहने की राय देंगे इसमाइट ट्रिप वालुएशन के लिहां से काफी नहींगा लगता है तकरीवन कुटी टाइंट चुब वालुपे चल रहा है और मैं समझता हूं कि जो नंबर्स हैं वो उस तरह से नहीं आ रहे हैं कि इतने वालुएशन को जस्टिफाइब कर सकी ओवरॉल पुरिजम हॉस्पटैलिटी सेक्टर काफी अच्छा रगता है इनमें जो कांपनिया लेमें ट्री शैले या इंडियनोटन जैसी कांपनी में पैसा डालेंगे तो बैता रहेगा मिरी सला यहां निकलने की रहेगी और पैसे को सिचोगर करने की रहेगी ठीक है तो यह राय स्टॉक पे बढ़ते हैं कि प्रकाश है हमारे अगले दर्शक जो की मुंबई से जुड़े हैं प्रकाश पूछिए क्या जाना चाहते हैं मुझे यह जानना है सर कि मैंने रतन इंडिया में 850 शेयर लिये हैं तो अज पर मार्केट मैंने 76 में लिया था तो इस पूइंड डाउन आइजिक सो और वोडाफोन का भी है वोडाफोन के डाई एजर शेयर लिये थे मैंने 1295 में तो इस वक्त हलके मुनाफ़े में हैं रतन इंडिया और वोडाफोन आइडिया स्वरब जी बताईए इन दोने इस टॉक पर क्या राए होगी रतन इंडिया में 76 रुपए ऐसी पैसे की प्रफिटेबल अगर आप लंबे समय के लिए तो आप बने रह सकते हैं ने थाप निकल जाएंगे दूसरा स्टॉक आपने बात किया वोड़ा फोर आइडिया का मैंने समझता कि कामपनी का जो काप्लो रेजिंग का प्रैन है उसके बाद भी कुछ बहुत बड़ा चेंज आने वाला है क्योंकि गर आप देखेंगे तो लोन बहुत बड़ा है नेगटिव नेट वर्थ है जो इनके सर्कल्स है जो इनके सब्सक्राइबर है वो कम हो रहे हैं इनके सर्कल्स में इनका आर्पूस भी कापी कम है मैं समझता हूं कि शायद नए पैसे रेस करने के पास टॉक में हो सकता है गिरावट भी आजाए इनकलने की रही है यूसुफ सिद्धिकी का सवाल मैं अगर कोई भी लॉंग सहय तो एक रिसंट एक स्विंग लो बना था औरन फॉरेटी के आस पास तो 480 के stop loss है hold कीज़े, volumes काफी dried down है, तो bounce में 545, 550 के असपास exit कीज़े. Okay, ठीक है, तो ये है Salah, Sterling and Winston पर, कुछ और भी सवाल आ रहे हैं हमें, अभिशेक डांगी जी ने सवाल पूछा है, इंडिया बुल्स रेल एस्टेट पर 100 शेर्ज हैं, 141 पर इन्होंने लिया हुआ है, इंडिया बुल्स रेल एस्टेट के, YouTube पर भी जो viewers हमें देख रहे हैं, उनसे request होगी, कि वो अपने सवाल हमें भेज दे, अभिशेक डांगी जी ने सवाल भीज़ा है, इंडिया बुल्स रेल एस्टेट पर 100 शेर्स, 141 पर इन्होंने लिया हुआ है, सौरब जी सला दीजिए, क्या करें इंडिया बुल्स रेल एस्टेट में? इस तरह की कंपनियों में भी आप पैसे दो डाल सकते हैं, अन्यथा आप इसमें बने रहे हैं. तो इंडिया बुल्स रेल एस्टेट फेशलाल हलका नुकसान हो रहा है आपको, लेकिन ये सलाब के लिए. बाजार पर नज़र डालें, तो फिलाल निफ्टी में एक रिकावरी आई है, दिशलिस तरों से, और 22,400 के ऊपर अपर निफ्टी निकल चुका है, और अभी भी हाला की नीचे है, वीटनेस है, लेकिन रिकावरी यहाँ पर देखने को मिल रही है, तो 22,400 पर आचुका है, दिरे-दिरे समलने की कोशिश कर रहा है, यहाँ पर बाजार, लेकिन बैंग निफ्टी पर नज़र डालेंगे, तो वहाँ पर वीटनेस अभी भी बनी हुई है, 524 अंको की बिखवाली यहाँ पर देखने को मिल रही है, और जब तक हम देखेंगे, बैंग निफ्टी में रिकवरी निफ्टी में बहुत तेजी से रिकवरी देखने को ने मिलेगी, हाला कि एक स्मार्ट रिकवरी आई जरूर है, लेकिन देखना हुआ कि इतना होल कर पाती है यह मार्केट को, इस बीच हम देख रहे हैं कि मेटल शेर ही इसको लीड कर रहे हैं, हिंडाल को उपर ह चार परसेंट ओएंजीसी में मजबूती देखने को मिल रही है और चुनिंदा ओटो स्टॉक्स भी हैं, जिसमें कि हम देखना है रिकवरी है, रिलाइनस निशलिस तरों से रिकवर हुआ है, तो उससे भी एक साहारा देखने को मिल रहा है, मेटल इंडेक्स देखे, इस व मैं एक्सिस सेकृरिटी से राजेश पालविया, मैं दूँगा आपको एसे ट्रेडिंग आइडियास जो कराएंगे आपको धमाकेदार मुनाफ़ा, तो देखिए पालविया के पठाके शहर सिर्फ इटीनाव स्वदेश पर हम इटेश पर दो पालविया के छोष्टार मुनाफ़ा अपक्षास करेक्टाज़ करपक्याव सम्स्टाव जएक्पाराउ अपक्षास करेंगे इस पालविया अबहुज़ करने इस मैंड़िया स्वेश्टाव निपना़निया मुछ्वज़ कर दिखे टाराएंगु एज प्रापटी की पूरी इन्फरमिशन पर्फूरी एपूंज कि मिले थे और हमारी पिडिको बस गरी भी हटाओ के पानी धोती थी इज़त दाव पर लगाकर अंधेरे में शौच को जाती थी दुए में आखे जलाती थी और फिर हमें मिले मोदी जी कामदार हमारा दर्द महसूस किया है मोदी जी ने तभी तो जट से भेज दिए बिजली पानी गैस शौचाले अब घर में बीमारिया कम हो ग घटा है और धेर सारा समय बचा है हमारे जैसे कडूरों निकले हैं गरीवी से पाहर पर मम्मी भावी मोदी जी कहते हैं कि यह तो बस ट्रेलर है आगे पूरे भारत से गरीवी हटाने की गारंटी और मोदी को जिताना है हमारी गैरंटी है गोल्ड के बिना आपका investment portfolio कैसा लगता है? अधूरा क्योंकि गोल्ड के साथ आपके पास power होती है बड़े फैसले लेने की risks और returns को balance करने की power आसानी से खरीदने और बेचने की इसलिए गोल्ड है आपका strategic advantage जिसके बिना आपका portfolio है अधूरा अपने portfolio को दें गोल्ड की power वर्ल्ड गोल्ड कांसिल नमस्कार और आप देख रहे हैं शेयर बाजार सबका अधिकार एटी नाव सुदेश की एक ऐसी मुहिम जिसका मकसद है आम इन्वेस्टर छोटे शेहरों के उन निवेशकों को शेहर बाजार से जोड़ना जिनकी जानकारी अभी कम है या वो मार्क दर्शन चाहते हैं कोशिश है ही है कि जो पूरा एकुटी मारकेट है उसके बारे में आपको इन्फॉर्म करें और इसके साथ ही आपको जागरूप करें जाया और इस शोड़ने का तरीका बहुत आसान है आप स्क्रीन के खिसे में क्यू आर कोड देख रहे हैं इस क्यू आर कोड को सकैन और इसके जरीए आप हमसे WhatsApp के जरीए जुड़ पाएंगे और उसके बाद हम आपसे संपर करेंगे आप अपना सवाल जो है वो WhatsApp पर भीज सकते हैं और उसके बाद हमारी टीम आपको कॉल करेंगी और आपके सवालों को हम शामिल करेंगे फिलाल कुछ लाइव सवाल भी हमारे दर्शक लगातार पूछ रहे हैं और उनका सवाल ले लेते हैं नेहा शर्मा का यहां पर सवाल है नेच पीसी पे और वो और कुछ एहम सवाल लेते हैं नेच पीसी पे नहीं है इनका सवाल कई अहम सवाल यहां पर लगातार सामने आ रहे है और इन में एक सवाल है एक दर्शक का हला कि उनका हैंडल थोड़ा अलग है उनका सवाल है कि शेयर बाजार में वो शुरुवात करना चाहते हैं कौन से स्टॉक सही होंगे शुरुवात के लिए हला कि उन्होंने कोई अमाउ होगी शेयर बाजार के नए निवेशक हैं और जाना चाहते हैं कि किन शेयरों में इंवेस्टमेंट बहतर रहेगा शुरुवात के तौर पे अज़ इंवेस्टर और काफी बीगिनर है तो वो निफ्टी एटी अफ बीस में एंडर कर सकते हैं क्योंकि ओर और मार्केट में ही उनका इंवेस्टमेंट हो जाएगा मार्केट में स्टाइगर मैने से वो निफ्टी एटी इफ बीस में वो आड कर सकते हैं जैसे मार्केट में इटी पाता है वैसे वो आड कर सकते हैं overall अगर आप compounding देखें तो काफ़े अच्छा returns उनको यहां पर मिल सकता है। along with that अगर आप देखें तो अगर fresh investment देखा तो metal space और IT space हमें काफी काफी अच्छा लग रहा है। metal space last month से ही काफी अच्छे momentum में है और यह जो momentum में है एक्सपेक्ट करें यह नया cycle चालू हुआ है metal space में तो metal space में अच्छी रहली continue उते पर देख सकते हैं। along with that IT जो है काफी bittern down है और यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि एक रिवाइबल आ सकता IT space में तो यह जो एक दू पाक्स है एक kontra bet रहेगा metal और IT पर यहाँ से एक अच्छा कासा तेजी इंडू space में हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और प्रतीक जोशी हमारे साथ फोन लाइन पर है जोशी साब नमस्कार गुड मॉर्निंग स्वागत है आपका शाह बाजा सब कादिकार में कहां से बोल रहे हैं सर बताईए आपने किस टॉक पर सलहा मांगनी है आज हम से मुझे इंफोसिस के बारे में 1085 पर है आपके पास इंफोसिस अच्छा ठीक है तो इसको आपने लंबा रखने के लिए रखा है पोर्टफोलियो में बहुत बढ़िया चलिए दो साल आप और होल्ड कर सकते हैं सौरब 1085 तीन साल होल्ड कर चुके हैं दो साल और रुकना चाहते हैं मैं समझता हूँ कि आपने एक अच्छा शेर लिया है लेकिन आपने तब लिया जब आईटी सेक्टर अच्छा नहीं चल रहा था इंट्रोस्रेट उपर जाने की वज़े से और निष्टाओं की वज़े से आईटी सेक्टर में पिटाई भी लेकिन अब इस तरह से लग रह अगर आपके तीन साल इस चौप को रखते हैं तो यहां से भी आप पैसे डबल कर सकते हैं तो यह समझ से आप बिलकुल होड़ करें ठीक है तो यह सला इंफुसिस पर होड़ करने की राया अग्ला सवाल लेते हैं और सोहिल मीमन जी का सवाल आया है हमें वह हमारा साफ ओन पर जुड़े हैं सोहिल जी नमस्कार सवाल पूछे अपना नमस्कार है अलो मैंने नालको के दाशों लिये वन थर्टी नाइन पॉन थर्टी शिक्स के बाव पर क्या करूं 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 या बेज दूं ओके ठीक है अच्छे समय पर आपने ये सवाल पूछा है नालको थोड़ा प्राइस हम आपको दिखा देते हैं अभी फिलाल तीम परसंट उपर है और आज हम देख भी रहें कि तमाम जितने भी मेटल और अलुमिनियम स्टॉक्स हैं वहां पर काफी अच्छी तीजी देख अच्छी लेवल पर एंट्री भी की थी तो मुनाफा लेकर निकल जाना चाहिए या फिर बने रहें नालको में आने वाले सेशन्स में हम एक्सपेक्ट करें कि यह पर्फॉर्मेंस कंटीनू रहेगा तो डेफिनेटली होल रखे हम एक्सपेक्ट करें कि नालको जो है आने वाले वीक्स में 200 के लेवल्स क्रॉस कर सकते तो डेफिनेटली बने रही है ठीक है, तो यहाँ पर आपको बने रहने की सला, अच्छे लेवल पर आपने एंट्री की है, अच्छा मुनाफ़ा यहाँ पर आपको होता हुआ प्रिंस हमारे साथ इस वक्त जुट चुके हैं, प्रिंस गुड मॉनिंग कहां से बात कर रहे हैं? जी पूछे क्या जाना चाहते हैं? तो फिलाल व्यू अगर है तो साइडवेज है, नेक्स 3-4 में इतना कोई मेजर ट्रैक्शन देखनी को ना मिले, नीचे में आराउंड 2.90 के असपास सपोर्ट है, और उपर में आराउंड 3.55 के इनके बाइंग लेवल्स के असपास रिजिस्टन्स है, तो 3-4 मेंस के सबसे कोई मेजर ट्रैक्शन नहीं दिख रहा है, बट ओवररल हायर टाइम फ्रेम काफी पॉजिटिव है, फोल्ड रख सकते हैं, पट जैसे उनका जो फोलिंग अवदी है, उसमें उनको कोई मेजर ट्रैक्शन नहीं मिलेगा, लंबी अवदी के सबसे अब से अब रख सकते हैं हमारे एक दर्शक है, सौरब, पेज इंडिया पर ये आप से जो है सवाल पूछना चाहते हैं, पेज इंडिया में इन्होंने अगर पैसे नहीं लगाए हैं या लगाए हैं, उसकी जानकारी तो नहीं दी है, पर पूछ रहे हैं कि रणनीती के लिहाज से फिलहाल क्या करना चाहिए, पेज इंडिस्ट्री या लाइसेंसी है, जौकी के कारोबाद, जौकी के जो इनर्वियर साते हैं, और भी काफी चीज़ा आती है, उसके लिए लाइसेंसी कंपनी है, बहुत पुरानी कंपनी है, एक स्केबल सेट ऑफ ग्रोथ आ रहा है, पर मैंने ही समझता पर आप एक्सपोनेशिल ग्रोथ आप बड़ा पैसा बना सकें, जो शेत्र हमें अच्छे लगते हैं, वह है आईटी, अच्छा लगता है, ऑटो कंपनी अच्छी लगते हैं, होटल्स अच्छे लगते हैं, अगर इन शेत्रों में पैसे लगाएंके तो ज्यादा बहते हैं तो यह सलापेज इंडस्ट्री पर आपके लिए, योगेश जी हमारे साथ जोड़े हैं फोन लाइम पर, योगेश जी नमस्कार, सवाल पूछे अपना मुझे, मैं इना IDFC First Bank लिया है, 82 में, तो मैं इसको होल्ड करना चाहिए या, मनलब छेल कर देना चाहिए अब कितने समय के लिए लिया और आपने कम लिया यह स्टॉक मैं मैं अभी दो एक मेने हुआ इसको लेने को और इसको एक अध साल के लिए होल्ड करना था सब्सक्राइब сторон ना फायदे में है अगर एक साल का समय आप अच्छा फायदा हो सकता है, अकिक शेदर काफी अच्छा रगता है पूझाजी, काफी अच्छे से री रेटिंग हुए क्योंकि बैंक ने काफी अच्छा पर्फॉर्मेंस दिखाया है हर कोटर में हमें समझतों पूछ अपने से स्टॉप नहीं जा रहा है लिकिन क्योंकि इनका एक साल का परस्पेक्टिव है तो बिल्कुल ज़रूर बने रहे से तो यहां पर बने रहने की आपको सलाह मिलती हुई और इन सब के बीच में कई सारे सवाल यूट्यूब पर हमारे सामने आ रहे हैं और इनी में से एक सवाल SBI पर एक दर्शक ने पूछा हुआ है हाला कि उन्होंने बाइंग प्राइस का मेंशन नहीं किया हुआ है लेकिन SBI पर आगे का नजरिया चाहते हैं हम इमान के चल रहे हैं फिलहाल की हाल फिलहाल की खरीद है SBI पर क्या राय होगी राजर जी फिलहाल अगर हम इन स्तरों पर आगे का नजरिया देखें तो डेफिनिटली बाइंट डिप है स्टेट बैंक काफी अभी रिसनली थोड़ा सा वीटनेस आया है बट डेफिनिटली बाइंट डिप है अगर उनकी अगर कोई बाइंग पोजिशन है तो डेफिनिटली गोड़ रख सकते हैं नियर टर्म में वापस 800 लेवल जो है वो जो इसका अल्टाइम है या वो रिटेस्ट होते वो देख सकते है तो डेफिनिटली बाइंट अच्छी है सौरब यूपील पर एक सवाल है इनका हैंडल का नाम है नेचर साउंड तो मेरे पास इनका असली नाम नहीं है बट बीस शेयर लिये हैं यूपील के 496 के बहाव पर और आड किया जा सकता है क्या ठीक है तो यह है सलाय स्टॉक पर अब के लिए चलिए अब आगे बढ़ते हूं कुछ और स्टॉक्स पर सवाल भी आ रहे हैं शिखा कुमाली जी ने सवाल भीजा हुआ है माफ कीज़ेगा एहसान जी ने हमें हमें फोन किया है वो इस वर्थ हमारे साथ फोन लाइन पर है नमस्कार एहसान जी सवाल पूछे अपना चलिए एहसान जी मुबारक बात पहले तो आपके लिए विदानता 3% उपर है आज भी और बहुत ही बड़ी आ लेवल पर आपने एंट्री की है तीन लाइक बहतर हजार से जादा का मुनाफ़ा इनको हो रहा इस टॉक में राजेश जी और मुनाफ़े के लिए क्या है यह होल्ड करें विदानता में या फिर थोड़ा बाद प्रॉफिट इन्हें बुक कर लेना चाहिए देखे मैं साला दूगा काफी आच्छे प्रॉफिट्स में है 400 के आसपास एक रेट्रेस्मेंट का एक रेजिस्टन्स है और थोड़ा सा ओवरबॉट हो चुका है और इस मन्त में तो यहां पर आपको खास रणनीती सुझाते हुए राजेश जी बढ़ते आगे नरेश गूगिया जो है वो हमारे साथ वाटसेप के जरीए उन्होंने अपना सवाल हम तक अचा चलिए फिलाल फोन लाइन पर भी जूड़ चुके है हमारे साथ नरेश जी नमसकार क्या जाना चाहते है नमसकार सर मैं नरेश गूगिया बुलना हूँ सर मैंने यहस बैंक लिया हुआ है दो साल हो गए अराउंड 20 रुपीज पे ठीक है तो अभी 24 पे है तो लाइक आए वांट तो नो वाट इस वियू पर शॉट टर्म और मीडियम टर्म शॉट तो मीडियम टर्म बीस रुपे के लेवल पे इन्होंने तब से यह स्टॉक होल्ड करके रखा हुआ है तो सला में यही रही कि इसमें से आप निकल जाएं क्योंकि वैलुइशन यहां पर जादा लगती है बैंकिल सेक्टर के हिसाब से जिसतना एवरेज ग्रोथ आ रहे है तो सला यही देगी यहां पर निकल जाएं इससे पैसे निकालकर आप IACI, ECI बैंक या एक्सिस बैंक में पैसे दाएं पिश वाट्साप पर सवाल है हमारी दर्शक का शिखा कुमारी और ESAF Small Finance Bank 64 पे लिया है 7000 शेरेन के पास Stock recently listed है तो इसमें technical data जादा नहीं तो इसमें technical view नहीं दे पाऊ इस पूरे शेत्र को लेकर और अगर आपका कोई व्यू है देखे ओवरों टांकिल शेत्र अच्छा लगता है यह नहीं लिस्टिंग है तो गपेश में नहीं है पर जिस तरह से भी हमने बताया ICAC Bank, Axis Bank, SBI, Union Bank, Camera Bank यह अच्छे Stocks हैं पैसा लगता है तो यह है सराय Stock पर निरा जी का सवाल आया है हमें Facebook पर और यह Centrum Capital के शेर पर राए लेना चाह रहे है राजेश जी क्या सला होगी Centrum Capital में मौजूद असर में खरिदारी करें अगर कोई further dip आता है काफी volatile counter है बट बीच में काफी अच्छा positive traction दिखादा वॉलिम्स के साथ तो dip में मिलता है around 31 के असपास तो वहाँ पर buy कर सकते है तो strict stop loss रहेगा 30 का और bounce में 38-39 का resistance रहेगा ठीक है बहुत सारे सवाल YouTube पे भी लगातार हम तक पहुँच रहे हैं और मयंग कराजपूत का सवाल अदानी enterprises पे है 20 शेयर इनके पास है और इन्होंने 3000 के भाव पे अदानी enterprises में entry की हुई है और 12 महीने यानि आगे भी एक साल का नजरिया इनके पास है बताएं सौरब जी क्या करना चाहिए अदानी enterprises में 3000 की खरीद है अगले एक साल का नजरिया पहले company को काफी problem आ रहा था क्योंकि company जो हम edible oil के business में है वहाँ पर margin compression देखने को मिला और profitability में काफी गिरावत देखने को मिली पर क्योंकि इनका एक साल का आगे का नजरिया तो मैं समचता हूँ यह बिल्कुल food कर सकते हैं क्योंकि यह volatility रहती है, seasonality रहती है विजनस में तो लगता नहीं कि इस साल भी वैसा ही चलेगा तो उसी साब से आप एक साल के लिए मने रहे सकते हैं Facebook से सवाल है अजमेर से हमारे दर्शक सुरेश का और राजेश बंधन बैंक की 225 शेर खरीदें हैं और इनका नजरिया लंबा है इस particular stock में काफी अंडर पर्फॉर्मिंग स्टॉक है यह और अपने अल्टाइम लोज को रिटेस्ट करने की कगार पे है रिसंटली न्यूस में भी रहा है अंडर प्रेशर है तो फिलाल तो अवाइट का ही मैं सजेस्ट करूंगा कोई भी बाउंस आता है आरण 190-195 के रिंज में तो वह पर एक्जिट करने की साला होगी दूसरे जो स्टॉंग काउंटर्स है जैसे की जैसे सायोगी पार्टिसेमिंट ने बदा है वह HDFC, XC, ICS है तो उनमें वह एंडर कर सकते हैं निवेश करने की हम रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए और शेयर बाजा सबका दिकार हमारी पेशकर जारी है इस बीच अगर आप भी कोई सवाल हमसे पूछना चाहते हैं तो QR कोड जो आपकी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है उसे आप स्कैन कर दीजिए और यहां से आप एक नंबर पर जोड़ जाएंगे जो कि वाट्साप नंबर होगा उसके जरीए आपके सवाल हम तक पहुच जाएंगे इसके लावा यूट्यूब पर अगर लाइव देख र in association with State Bank of India, the banker to every Indian मैं हूँ कुष, मताऊंगा शेर्स ऐसे, जो करेंगे आपको खुष, चानिये मेरे साथ, कड़क शेर्स, रोज, E.T.N.A.W. Swadesh Par In the jungle of investments, there are companies which move slow and go nowhere, only a few companies become rare, dominant, unchallenged and long lasting, presenting TrustMF FlexiCap Fund. Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme-related documents carefully. Yes, see, Jeebar, it's our own and our own votes are made in a big, big country. Our lives have gone out, son. Our time was a big, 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 big. This is a culture. But you are going to be a big job for the people. Just look at the speed of 10 years, look at the Atal Setu, look at the Atal Tunnel, look at the Chinab Bridge, look at the Bogey Bill Bridge. And so much as Modi Ji says, this is now a trailer. We all have to complete the guarantee of Modi Ji. So who's the guarantee of them? We're the son-in-law. कमल का बटन दबाएं, भाजपा को जिताएं. स्वारिय के सब्स, उसकी दुनिया, उसकी दुनिया ये खेले, वो खेले. उसकी दुनिया किसे हमाले helpful किरो स्व Estado कर दीनिया कि खेले. कि टीनिया ने हमको समाळाएं, वो है अपने हमाले में। कि ब्रेक के बाद आपका सुवागत है हो जैसे मेरे से कैलाज जी हमेरे साथ जुड़े हैं फोन लाइन पर कैलाज जी नमस्कार सवाल पूछे अपना नमस्कार मैं मैं मेरे पास स्वाइज जेट रहे 87 रूपीज वाव में उसको भी रखों या बेज दो कब लिया था आपने यह आप तीन साल हो गया मैं तीन साल से होल कर रहे हैं ओ निकलने का मौका भी नहीं आया होगा अभी तक आप तो नुकसान में यह पिछली एक साल से सौरब जी स्वाइज जेट पर क्या व्यू बन रहा है आपका हाला कि हाल फिलाल में खबरों में काफी रहा है यह स्टॉक और तेजी से रिकावरी की बात हो रही है मैनेजमेंट की तरफ से लेकिन 87 इनकी खरेद बहुत पहले किया बहुत उप्री लेवल पर इनों नहीं ले लिया है तो क्या यह लेवल आने तक वेट करें आल्रेडी काफी समय दे चुके हैं च्छह हजार के नुकसान हो रहे हैं उप्रेड को चैसाथ हजार कर नुकसान भी हो रहे हैं तो होल्ड करना चाहिए कोई गुझाइश है अगर थोड़ार समय दो परना या फिर निकल जाने स्टॉक से स्पाइस जेट से तो उस लिहास से मैं समझता हूं कि कुछ दीन चार नहीं नहीं और कुछ महीने आपको और होल्ड करने की सला चले बढ़ते हैं आगे यूट्यूब पर अलगातार सवाल आ रहे हैं और स्पीच हमारे पास वैभव का सवाल है और वैभव ने सालासर टेक पर अपना सवाल पूछा है पांस ओठार शेयर हैं इनके पास 24 रुपे से उपर की बाइंग है इनकी राजेश सालासर टेक बताईए क्या राय होगी 24 रुपे से उपर की बाइंग है सालासर टेक जो अभी 21 रुपे के आसपास ट्रेड कर रहा है इल्लिक्विट काउंटर है वॉल्म्स भी काफी ड्राइड डाउन है अभी लास्ट कपल ऑफ वीक से 20 के आसपास एक बेस बन रहा है तो 20 का एक स्टॉप लोस रखे हार एंड पे आराउंड पचीस और साड़े पचीस का एक रेजिस्टंस है तो वहाँ पे एक्जिट करने की साला होगी प्यूकि बीच में ये लोवर सर्केट्स में ट्रेड करादा तो ऐसे काउंटर्स हायर लग्स पे एक्जिट करने की साला होगी अजय हमारी दर्श्रक दिल्ली सिफ ओन लाइन पर जुड़े हैं हमारे साथ नमस्कार अजय नमस्कार मेडम बताईए क्या स्टॉक खरीदा है मेरे पस अडानी इनर्डी स्टॉशन है 5000 कॉन की जी 960 की परचेस है सारब अदानी एनर्जी 960 की वाइंग है देखिए ओड़ोंग एनर्जी सेक्टर का आउट्लू का अपली है इतने भी शेयरों हमें पहले भी शोग में बात करी JSW Energy, NBPC, NHBC, SDB इन सारे ही स्टॉप से लगते हैं अगला सवाल लेते हैं और हमें यूट्यूब पर सवाल आया है HAL पर एक दर्शक ने हमें सवाल भीजा है इनके पास 55 शेयर्स हैं 331 पर इन्होंने ये स्टॉक लिया हुआ है अभी फिलाल मुनाफ़े में है राजिश जी और होल्ड करे क्या स्टॉक को मुनाफ़े के लिए डेफिनिटली होल्ड रखे फ्राइड़े के दिन एक फ्लाइक पैटर्न ब्रिक आउट भी देखने को मिला था और लास्ट दो दिन से हम देख रहे कि वॉल्यूम एक्टिविटी भी काफी स्टॉंग है तो आने वाले सेशन में हम एक्सपेक्ट करे कि 3800-3850 एक्सपेक्ट कर सकते है और उसके भी उपर के लेवल से हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं तो डेफिनिटली होल्ड रखे वो भी आपके सामने राजेश जीन रखा जारखंट से हमारे अगले दर्शक राजेश जुड़े हुए है राजेश नमस्कार पूछे क्या जाना चाहते है राजेश अब तक आवाज पहुंच रही है जी पूछे क्या जाना चाहते है जी पूछे क्या जाना चाहते है जी पूछे क्या जाना चाहते है जी पूछे क्य यहां पर होता हुआ बहुत हुपरी इस तरों पर IRFC में इन्होंने खरीदारी की हुई है और इस वज़ा से क्वांटिटी चुकी शेयर हो की जादा है इसलिए नुकसान भी काफी जादा होता हुआ फिलहाल हम देख रहे हैं कि प्रेशर स्टॉक पर आज है फैर पूरे आज एक्विटी मार्केट पर ही प्रेशर हमें नजर आ रहा है लेकिन सौरब जी क्या राए होगी 190 की खरीद है IRFC में एक साल तक रुख सकते हैं प्रेशन यहां पर मेंगे हैं कंपरी में कोई परिशानी नहीं है और आने वाली समय भी अच्छी रहेगी पस यही है कि इन्होंने काफी जादा मेंगा ले लिए हैं ग्यानिमेशन अभी भी फो टाइम श्यों गुगा रूटे हैं इन्हें काफी समय रखना पड़ेगा आयर में बोल रहे हैं कि करन्ट भाव पर अगर खरेदारी करनी हो तो क्या ठीक रहेगा शॉट टर्म, मीडियूम टर्म, लॉंग टर्म का अंदाजा नहीं दिया है लेकिन आप चार्ज देखकर बताए कि अगर करन्ट लेवल्स पर कोई पोजिशन ली भी जा सकती है तो कि इतने का नजरिया रखना चाहिए तो आगे जाके 380-370 के रेंज में स्टॉक को सपोर्ट है तो 380-370 के रेंज में आता है तो वहाँ पर डेफिनिटली बाई कर सकते हैं बट अभी इन लेवल्स पर टेक्निकली स्टॉक्चर वीक है तो अभी फिलाल अवाइड किये जाए तो यह है जे की टायर पर सला अगला सवाल ले लेते हैं रिलाइंस पावर पर हमें सवाल भीजा है दर्शक में पंजाब से गौरव जी ने 692 शेर हैं और 29 रुपए पर इन्होंने बाइंग की हुई है पावर शेरों में आज हम देख रहें पावर स्टॉक्स पर काफी सार की नज़र नहीं आ रही है जैसे की अभी थोदे पहले हम ब्रातर इंडिया पावर के बारें बात करें थे रिलाइंस पावर जैसे स्टॉक्स में भी लोगों की एंट्री है क्या सला देंगे आप और पावर शेत्र में कुछ ऐसे चुनिंदा स्टॉक्स भी बताईगे हमार इन कंपनेों में आप इंवेश्मेंट कर सकते हैं लेकिन अभी सारे के सारे शेयर बड़े हुए हैं तो अब धीरे-धीरे इंवेश्मेंट करना शनु करें इसे मार्के करेक्शन चल रहा है हो सकता है कि यहां पर भी तोड़ी गिरावर देखने को मिलें अब दीरे-दीर ए तो यह है सलार रिलाइंस पावर पर चरिए फिलाल इतने ही सवालों को हम शामिल कर पाएंगे सवाल अभी बहुत है लेकिन समय के थोड़ी कमें तो इस शो में फिलाल इतना ही सौरब जी राजीश जी आप दोनों कई बहुत धन्यवाद हमाई साथ जुनने के लिए और हर खबर अब आपकी भाषा हिंदी में बनिये चुटकी में चतुर जिससे आप बना सकेंगे अपना पोर्टफोलियो मजबूत जल्द लॉग इन करें एतनावस्वदेश.com पर बढ़ो बदलो देश के साथ झाल झाल खब लॉग भाष लॉग टौकीज़क निपक्ट सेंगेख लगण विए स्वेज आपकी भाष झाल इन क्रॉग्ट. इन लॉग्षोन क्रॉट मश्सेस और ए्मिष्क मनेघमेंट Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully. सीधे हो जाईए. कुछ लोगों के लिए मैं टिड़े ही रहूँगा. फियू. मुझे लगता है कि हम दुनिया की कोई भी टीम को आरा सकते हैं. टेक्निकल चार्ट हो या फिर एफेंड हो, किस खबर का होगा आप पर कितना असर? वैपार जगत से जुड़े हुए हर मुद्दे का विश्वेशन. समझे मेरे साथ असान भाशा में. ग्रोथ बहुत अच्छी चल रही है. अनाई अपने ट्रेडिंग डे की बहतर अनीती. शॉर्ट कोवरिंग से लॉंग माने में समय लगेगा. यह एक मेक ब्रेक लेवल है. 200 दिन की एवरेज की ऊपर आके हमें ट्रेड करने लगे हैं. पैडिंग भी काल रहा. जुड़ी है मेरे साथ. सिरफ एटीनाव स्वदेश पर. अब है ना सिर्फ मार्केट की बारी कियां, बल्कि है कमाई का भी अच्छा मौका. हम आपको देंगे एक शानदार आइडिया हर पांच मिनिट में. टेक्निकल हो या फंडमेंटल, शॉर्ट टर्म हो या फिर लॉंग टर्म. अब सब कुछ मिलेगा आपको. तो देखिये धार ट्रेडिंग टेल, सुभा आट बजे से शाम चार, सिर्फ एटीनाव स्वदेश पर, पढ़ो देश के साथ. मैं हूँ कुछ, बताओंगा शेर्ज ऐसे, जो करेंगे आप तो खुश. चानिए मेरे साथ कड़क शेर्ज. रोज, एटीनाव स्वदेश पर. आज दायरे में दिक रहा है कच्छा तेल, बेरेंट कूड कभाव नबे डॉलर के करीब, लेगी नेम से एक्स पर करीब एक परसिन की गिरावट, इरान के इजरायल पर हमले से बाजार को चिंता, इजरायल के अगले आक्शन पर अब बाजार की रहेगी नजर. पिछले हफ्ते की रिकॉर्ड रैली के बाद, आज सोने में सीमी दायरे में हो रहा है करवार, MCX पर 72,000 रूपए के नीचे सोना, कॉमिक्स पर सोना, 2370 डॉलर के पास. 83,000 रूपए के ऊपर चांदी, आज फिर से दिख रही है, 300 रूपए से जादा की मजबूती कॉमिक्स पर चांदी, 28.25 डॉलर के पास. अलमूनियम में जोरदार उचाल, 4.5% की मजबूती के साथ, 236 रूपए के ऊपर पहुँचा भाओ, जिंग 248 रूपए के करीब, कॉपर 825 रूपए के ऊपर. 22,000 रूपए के नीचे लुड़का, जीरा का मई वायदा, 5.5% से जादा की गिरावर, धनिया का वायदा, 7,400 रूपए तक लुड़का, फल्दी में लेकिन आज दिख रही है, तेजी, 16,400 रूपए के करीब भाओ. पिछले हपती की शांदार तेजी के बाद, गौर में आज दायरे में हो रहा कारवार, गौर गम का वायदा, 11,000 रूपए के नीचे, गौर सीर का वायदा, 5,500 रूपए के बहत करीब. नमस्कार, स्वागत हैं आपका मुनापए की मंडी में, जहां हम आपको कमुडिटी मार्केर की तमाम बड़ी खबरे, और साथ ही आपके लिए इंट्राडे, पोजिशनल और लॉंग टर्म के हिसाफ से आपके लिए बेतरीन कॉल्स लेकर आते हैं, साथ ही हाजे बाजार की साथ देश बर के मंडीयों का अपडेट भी हम लेकर आते हैं, आज हमारे साथ चार मेहमान होंगे, अगले आदे घंटे में डिपेंड शाह हैं, इस्टेवेन.com से, बिरेन वकील हैं, हमारे साथ पैराडाइम कमुडिटी से, और आगे राजेश रोक रहे होंगे, जो जीज से, इंटरनाशनल मार्केट में, यह उन से पता करेंगे, लेकिन चलिए, सुरूआत कच्छे तेल के साथ कर लेते हैं, क्योंकि तरह की चिंता थी, की जियो पॉलिटिकल चिंता थी, वो उस तरह से यहां पर दिखने ही रही है, बेरे इन सर, क्या हो रहा है कच्छे तेल में कच्छा तेल आज कमजोर दिख रहा है, संभावना है बन रही थी, कि बहुत तेज तो नहीं होगा, क्या इरान के तरफ से जो अटैक हमले हुए, क्या एक फेस सेविंग थी, या कुछ और नहीं, कुछ बड़ा होने की संभावना कम है। हमारा भी सक्सेस्फुल ऑपरेशन है, वोर बेसिकली वर में तो ऐसे बयान आते रहते हैं, बट जो पैनिक प्रिमियम डेवलप हुआ था, वो फुली मुटरलाइज नहीं हुआ, शाहिद मार्केट ने एडवास में डिसकाउंट कर दिया, सभी रिसक एसेट में, बिट इसकाउंड हो गया है, अब कोई नई इवेंट बजार को चाहिए, अगर कोई नई इवेंट नहीं आती है, तो मार्केट में भी थोड़ा डाउंसाइट भी जा सकता है, अगर कुछ बड़े एक्शन है आप पर नहीं होते हैं, इस तरह की सिर बयान बाजी ही रही, कुछ ब जोपर बुलाने के लिए आपका धनिवाद, ट्रेडर के लिए सबसे पहले तो एक मोस्ट इंपोर्टन रनीती यह है, कि जभी भी ऐसे जियो पॉलिटिकल टेंजन होते हैं, या जभी भी ऐसे वार की सिनारियो होता है, तो कोई भी कंट्री अपने अक्शन अनौंस करके न करते हैं, और जभी भी ऐसे उपर्टिनेटी लगी है, कि एक्जिक करना चाहिए, तो उन्होंने एक्जिक कर लेना चाहिए, और ट्रेडिंग वोल्यूम्स थिन लगने चाहिए, अब अगर आते हैं स्ट्रेजी की बात करने, तो हमारा मानना है ऐसा है, कि 7,000 जब सक इंटक या फिर 7,000 दोसों के असपास जब भी आते हैं, अपना रिस्क आप ही मैनेज कर सकते हैं, डिजाइन भी कर सकते हैं, मिनी कॉंट्रेक्स है, लेकिन शॉर्ट सेली के एक्सपर्टीज रखते हैं, तो यह ट्रेड में इंटर कीजेगा, और वॉल्यूम कम रखेगा, क्योंकि अगर 7,000 के नीचे फिसलता है, तो 6,800, 6,700 के लेबल भी दिख सकते हैं, आपकी साइट करना पसंद करेंगे, बिरेन से एक ट्रेडिंग रन नीती बता दीजिए, ट्रेडर्स के लिए, क्रूड में, क्रूड में ऑप्शन्स काफी है, बट वो इंडिविडियल रिस्क एविटेड के हिसाब से करना जी, इसमें कोई जेनरिक ट्रेड ने मिल सकता, करन्ट और वोलेटिलिटी को, और अभी भी डाइनेमिक सिचूशन ने, काफी फ्लूर सिचूशन है, अभी हमने इरान का एक् ट्रेड आप नहीं देना चाहा रहे हैं, तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि ये महौल अभी रिस्की है, तो इसलिए बिरेन सर के पास में दुबारा गया था क्रूड पर, ताकि उनकी ट्रेडिंग रती जानने के लिए, चलिए आगे बढ़ते हैं, अब गोल्ड सिल्वर की खरीद रहा है, इतना महेंगा सोना कौन खरीद रहा है? आपके जो ग्राहक है, क्या उनको ये भाव अट्रैक्टिव लग रहा है, आपके स्टोर्स की क्या रिपोर्ट है, क्या ओखरीद रहें, सरकार की बात छोड़ दीजे, उनके पास तो डीप पॉकेट्स हैं, लेकिन आपके ग्राहकों के पास क्या उतना पॉकेट्स है, जो इस भाव पर खरीदने आ रहे हैं। यह कही न कहीं गोल्ड को अभी 70,000 का एक बेस बना लिया है। इस वज़े से काफी शादियों का सीजन अभी सामने होने के कारण, गुड़ी पाड़वा से लेके तो अक्षेत रूतिया तक के काफी डिमांड होती है तो दो-चार दिन के लिए कस्टमर रुपता है। लेकिन उसके जस्ट बाग गरहा की शुरू हो जा रही है और अभी हम लोग देख रहे हैं भी दो-दिन थोड़ा सा लगा कस्टमर को की यह रेट एकदम ज्यादा बढ़ गया है। लेकिन सव डॉलर की जो करेक्शन है उसके वज़े से फिर से 75 से लेके 72, 72, 500 के आसपास अगर रेट आ जाते हैं तो लोग समझते इस इस अ गूड अपॉर्चनिटी तू बाय और लोगों ने अभी फिर से आना शुरू कर दिया है। थोड़ी मुश्किल होती है बट क्या करें हमारे हाथ में नहीं है तो हम भी इसके लिए लाचार होते हैं बस इतना है कि सोना आलवेज गेन करके देता है इस वज़े से आज की तकलिफ में मान सकता हूं कि सोना महेंगा समझके खरिदना पड़ता है बट खरिदने के बाद तो सस्ता लगता है ओके सर अभी डिमांड की बात अगर आप मेंबर्स की तरफ से करें तो कई सारे आप लोगों ने भी जीजेसी में शो किया था अभी बॉंबे में आगे भी करने वाले हैं क्या वहां से किस तरह की रिपोर्ट है वहां के कई सारे स्टॉल्स पे मैं गया उनका कहना था कि अचानक आई तेजी से डिमांड काफी हिट हुआ है बिलकुल डिमांड नहीं है आपकी रिपोर्ट क्या है आपके मेंबर्स क्या कह रहे हैं सर नई बिलकुल हमारे जितनी भी एग्जीबिटर है All India James and Jolly domestic council का जो शोव हुआ था अभी हाली में आप जिसमे खुद आप भी आये थे उसमें शिर्गत की थे आपने सभी एक्जीबिटर हमारे काफी ज़्यादा खुश थे उत्साहित थे और उनको जितनी अनुमान था उससे ज़्यादा उनका सेल हुआ है ये इसके पीछे मैंने कहा ना कि दो-तिन कारण है एक तो गुड़ी पाड़व कि रीटेलर होलसेलर से लेने के लिए वो सही समय रहता और उस समय में रीटेलर जब खरीदारी करता है तो उनको भी पता होता है कि आने वाला जो सभा मेना है ये अक्षेत रूतिया और अक्षेत रूतिया के बाद में भी तो काफी ज़्यादा खरीदारी होगी और मुझे मुझे लगता है कि उसके तुरंद बार थोड़ा सा 2 और 3,000 रुपे की तेजी आई है तो थोड़ा सा कस्टमर रुका है बट मुझे लगता है रीटेलर ने काफी अच्छी बाइंग करके रखी है और वो शो भी काफी हीट हुआ और मुझे लगता है इसके बाद जो रीटेल अगर मैं कंपेरिजन में देखू तो चांदी थोड़ी कम चमकी है जितना सोना चमका है आपने देखा होगा हाय बनाया है 2448 डॉलर का वो अभी सिल्वर का जो हाय इसके पहले 48 डॉलर का था वो अभी तक के सिल्वर ने तोड़ा नहीं है अपना रेकॉर्ड तो सिल्वर मे मुझे काफी अभी भी तेजी दीख रही है अगर एक लाग रुपया प्रती किलो अगर हो जाता है तो कोई बढ़ी बात नहीं है ऐसा मुझे लग रहा है चांदी में काफी अभी तेजी के अपेक्षा है जो एक डॉलर के अगर मैं देखू 48 डॉलर का जो हाय बनाया था च इस क्या है यहाँ पर क्या करना चाहिए 72 रुपय के नीचे खईदारी बनती है या रुके क्या करें मिरेन सर अगर का सा डिप पर सिल्वर भाई किया जा सकता है टाइट स्टपलोस के साथ हमने जो फ्राइडे में जो एक्षिन देखा था वो मेरी साब से इंडरिम टॉप बन चुका है क्योंकि टॉप के समय डैली स्विंग काफी बढ़े रहते हैं तो ना में अल्मस्ट डोलर का इंटरेशिक था चांदी में अल्मस्ट दोसों सिंट का इंटरेशिक था इंडरेम टॉप साहिद इस्टाबलिश्ट हो चुका है आँ जिसे हमने कहा कि हिंट दिया तो मुझे ऐसा लग रहे कि ऐसा सप्लाइशाइद बढ़ेगा डिटेल डेवलप कंट्री में से में सिरोप और अमरीका से आब बताए ये गोल को लेकर आपका व्यू क्या बन रहा है दीपेंजी क्या करना चाहिए यहां से गोल में मुंबे के पॉलिटिकल लिडर है संजय निरुपम जी उनको कोट करना चाहिए उन्होंने कहा कि भारत में तीन चीज के दाम या तीन चीज में हमेशा बढ़ाती ही हो रही है सबसे पहले है नड़्ची की उमर बेटी की उमर और दूसरा है सोने के भाव तीसरा का जरूत नहीं है भी पॉलिटिकल स्टेटमेंट होगा लेकिन सेकेंड जो सोने का भाव है वो डेफिनिटली बढ़ रहा है और आप ये समझना चाहिए कि इंडियन में जिसके भी घर प के हैं लेकिन आपको फिर भी जो भी डिप साती है उसमें स्टाइगर मैंने में प्लाइन करके खरीदारी करनी ही पड़ती है विकास इसका कंजंशन अगले दस साल पाच साल पंदा साल मी जैते आपके घर का माहल हो आपको लगता है तो हमारा मानना है कि और डिप्स कि लगजी चांदी में बतारे दिपेंड जी क्या करना चाहिए चांदी में यहां से आजे कि सिल्वर की पात करेंगे तो अगें 73,000, 72,800 काफी अच्छा सप्पोर्ट आया है अभी हमने देखा है कि मॉर्निंग से 700,800 की तेजी आ चुगी और लगी तो थोड़ा फ्रॉथ कम होने दे, थोड़ी एक प्रॉफिट बुखी लाने दे इसके बाद 72,800 के आसपास आप मीनी या माइक्रोब कॉंटेक्स में सरीधारी करने की पुछी चुछी चुछी को बिरेन सर आप क्या कहेंगे चांदी में, चांदी में क्या करना चाहिए 83,000 के आसपास 82 के आसपास बाई कर सकते है 82,000 के आसपास इस्टॉप लोस के साथ यहां से 500,000 रुपे की गिरावट है, तब आप यहां पर खरिदारी की सला बिरेंसर दे रहा है चले वक्त है, ब्रेक का, ब्रेक के बाद जब लोटेंगे तो मेटल्स पर सबसे पहले चर्चा करेंगे क्योंकि मिटल्स में, अल्मूनियम में आज जबरदा स्टेजी दिख रहे है, इस्टेजी के बाद क्या करना चाहिए आपको जल्द बताते है In association with State Bank of India, the banker to every Indian In the jungle of investments, there are companies which move slow and go nowhere. Only a few companies become rare, dominant, unchallenged and long-lasting. Presenting TrustMF FlexiCap Fund. Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully. और हमारी पिड़ी को बस गरीबी हटाओ के नारे, पानी ढोती थी, इज़त दाव पर लगाकर अंधेरे में शौच को जाती थी, धूए में आखे जलाती थी, और फिर हमें मिले मोदी जी कामदार. हमारा दर्द मेहसूस किया है मोदी जी ने. तभी तो जट से भेज दिये, बिजली, पानी, गैस, शौचाले, अब घर भी बीमारिया कम हो गई है ना अमा. दवा का खर्चा घटा है और धेर सारा समय बचा है. हमारे जैसे कडोरों निकले है गरीवी से पाहर. पर मम्मी, भावी, मोदी जी कहते हैं कि ये तो बस टेलर है. आगे पूरे भारत से गरीवी हटाने की गारंटी है मोदी जी की. और मोदी को जिताना है हमारी गारंटी है. कमल का बटन दबाएं, भाजपा को जिताएं. तो बताईए, क्या चा लगा? रेंट तो ठीक है, खरीदना हो तो. मादम, होम लोट में बहुत टाइम लगता है. निकल जाएगा घर. नहीं जाएगा सर. अब जानते हो इनका बैंक कौन है? कौन है? स्बी आई. इसे कहते हैं, सॉलिड पैंक की सॉलिड बैंक. और आपके तमाम टार्गेट हिट हुए है. अब क्या करना चाहिए? अब यहां से बताईए, अब काफी कुरूशिल हो गया है, क्योंकि भाव काफी तेज है अभी. अब करने के लिए अगर आप देखेंगे तो आजए अनलिस्ट हमारी कोशिश यही रहती है, कैसे आइडेंटिफाइट को आइडेंटिफाइक करें, जिसमें आपको तेजी देखने मिलेगी और कंपरेटिव भी ज्यादा तेजी देखने मिलेगी. बेस में अगर आप देखेंगे तो कॉपर और जिंग दोनों में हमें 7-8-10 परसंट भी तेजी देखने मिली है, लेकिन नीचे से अलुमिनियम के प्राइज़ 20 परसंट बढ़ तुके है, आपको ये भी धियान देना होता है कि कौनसी कमरेटी कितनी जादा बढ़ सकती है, तकि दर्शक बित्रों को उतना ज्यादा लाब हो सके उतने ही पैसे इन्वेस्मेंट्स में, तो ये काफी अच्छा ट्रेड गाया है तचुल, लेकिन अभी आपको इंतेजार करना होगा तोड़े प्रॉफिट बुकिंग का, विकास हमने देखा है कि आज 4-5 परसंट का ग खरीदारी करने के कोशिश करें, देखिए, प्रॉफिट बुक करके, साइड में फिर से भाई करना इक अलग बात होथीwen, ये अमरी क्योओ सला हो Yeah! पिर से सलाह देखते रहे हैं कहां पर आपको एंट्री करनी है मौझूदास तरों पर खईदारी की सलाह नहीं दे रहे हैं लेकिन शौर्ट सेल की भी सलाह दीपेंजी की तरफ से रहन नहीं है बिरेंसर आप बताईए मिटल्स में जिस तरह की तेजी आई इसके बाद आप अपर पर अलुमुनियम पर तीनों पर बताईगा बिरेंसर यहां पॉलिसी बेस काफी अर्विटेश के काफी अच्छे ट्रेड उबर आए है क्योंकि अल्मी ने बान किया है कि 13 अपरिल के पहले जो भी अलुमुनियम पर है बना आप वो अल्मी में डिपोसित नहीं हो सकत अब डिमेट में ओलरेडी 95% मटरेल है वो रशियन ओरिजिन का है तो कोई न कोई समय पे यहां क्रावडेट जिसको केते है कि कंसेंट्रेशन आएगा मैटल का तो यहां एक ट्रेड ऐसा है कि जीक लॉंग करके अलुमिनियम को शॉट किया जाए क्योंकि सप्लाइशाइड अलुमिनियम की सप्लाइब बेहत ज्यादा है और चाइना की अलुमिनियम एक्सपोर्ड भी काफी स्ट्रोंग है क्योंकि वहां डिमांड बेहत कमजोर है तो एक पर्टिक्लर ट्रेड है लॉंग जीक शॉट अलुमिनियम करेंट बेजिस जो है दोनों के बीच का वो लेकिन अलुमूनियम विरेंसर की तरफ से जो कॉल है अलुमूनियम को शॉट करने की सला है तो यह वियू यहां पर बन रही है अलुमूनियम यहां पे 249 पे बेचे जो करेंट लेबल है इसे एक दो रूपया ऊपर आने पे बेचे और नीचे 226 रुपय तक फिसल सकता है तो अगर 226 तक आए तब खड़िदारी बनती है क्या बिरेंसर अलमूनियम अगर 226 के नीचे आने पर? मैं फंडावंटरल के साथ भी जाता हूँ, क्योंकि मेरा काम फिजिकल साइट से भी ज्यादा है, तो मैं बाई साइड ट्रिफर नहीं करूँगा इसमें. तो अभी बाई साइड यहाँ पर नहीं जाने की सला भी रेंसर की तरफ से है. चलिए बात कर लेते हैं नैच्वल गैस की, नैच्वल गैस में अभी बड़ा एक्शन तो नहीं दिख रहा है, और अगर ऐसी कोई konsolidation के समय profit booking आती है और prices 125, 126 के आसपर आते हैं तो नैच्वल गैस मिनी कॉंट्रेक्स को आप खरीदारी करके चले, जो season आने वाली है, winter season अगले 5-6 मैने में हमारा target 190 से 195 का है, तो थोड़ा konsolidation रहाएगा, थोड़ा wait period रहाएगा, लेकिन नैच्वल गैस जो टेक्निकली जो konsolidation कहते हैं वो undergoing है अभी, time wise correction, तो I think 195 के लिए आप डिप्स में नैच्वल गैस के mini contract को accumulate कर सकते हैं, निकाला, सबसे पहले बात demand को लेकर करते हैं, क्या हो रहा है sir, demand की क्या इस्तिती है, आप global, अभी भी अपने clients के साथ है, Chinese client के साथ, वहाँ से क्या report आ रही है, अभी ऐसा है विश्व महांजीट, जो demand थी, जाथते एक वीक दस दिन पहले के जो वैपार होए थे, वह अभी loading हो रहे हैं, उसी की खरीदारी अभी market में दिखाई दे रही है, नया demand जो है, वह hand to mouth है, क्योंकि पूरे world के market के अंदर वो लोगों का भी सोहीं हो चुका है, जीरा, तो वो लोग उनके जीरे की वेट कर रहे हैं, तो अभी क्या है, उनकी demand थोड़ी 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 तो gradually slow हो रही है, उनकी जितनी खपद है, उतनी ही वो purchase कर रहे हैं, नीरा जी, लास्ट टाइम आपसे बात हुई थी, फिस्क के सेमिनार के दोरान, तो आपने कहा था, क्यों विदेशी बाजारों में जीरा आने में जो एक gap मिलेगा, जून के आसपास उनकी arrivals होते हैं, उस दोरान भारत के लिए एक मौका एक्सपोर्ट बढ़ाने का, तो क् सिटमेंट और लोडिंग वगरा चल रहा है, सर भाव को लेकर क्या लग रहा है, लगातार भाव नीचे आ रहा है, आपका अनुमान क्या है, कहां तक भाव नीचे गिर सकता है जीरे का, अभी ये जो भिलाल अभी आज के दिन में जो भाव चल रहा है, उसमें मुझे लग अभी 300-400 रुपे पर 20 केजी की मंदी हो सकती है, यहां से और गिरावट आ सकती है, आपको लग रहा है, ठीज, शुकरिया नीरा जी, आपने वक्त निकाला, जीरे की जो रिपोर्ट है, आपने सामने में रखी है, बिरेन सर, आपको क्या लग रहा है, जीरे में क्या हो रहा है, मैं भी हम 20-500 तक इसको दिखेंगे, इस डांसाइट को एक्स्टेंड होते हुए, बहुत सारे फ्रेंट में डिसरप्शन है, पैंटम डिमांड लो कापी है, बट सप्लाइचें डिसरप्शन है, वो थोड़ी नेगिटिव निउस है, आप बताईए आपका व्यू, जीर आपके प्राइज़ में आपको नर्मी देखने मिलेगी, और हम बॉटम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, 20-19,000 के आसपास, फस्ट और रिस्क रिवाड रेशियो अगर आप देखेंगे, तो यहां से हम अभी सिफ 2-3 परसंट दूर हैं बॉटम से, और बेस बिल्डिंग से, और उसके बाद आपको यहां से एक अच्छा कासा उचाना देखने मिल सकता है, जिसमें हम यहां से टेक्निकली फिर से अट्टाइज से 32,000 के बाहु देख सकते हैं, तो काफी अच्छी ऑपर्चुनिटी हमें लग रही है टेक्निकली, अगर आपको 20,000 से 19,000 के बीच में आते जीरा में काफी अच्छी ट्रेडिंग अपर्चिनिटी और ट्रेडिंग मूब अगले 15-20 दिन में आपको देखने मिल सकते हैं, तो अच्छी तेजी आपको यहां से दिख सकती है, गिरावट का थोड़ी और गिरावट आने दे, फिर आप यहां पे खरीदारी करने की सला दिपेन जी की तरफ से आ रही है, लेकिन रिस्की बेट है, ये भी आप ध्यान रखेगा, अब धनिया में बताइए, बिरेन सर क्या धनिया खरीदे क्या 7400 के आसपास माई वाइदा? जो फिजिकल साइड है वो इस वाउस से बाई कर सकते हैं, या तो जिनका लंबा नजरिया है इस दो-तीन मेने का, वो भी करनेट लिवट पे बाई कर सकते हैं, क्योंकि एक-दो विक ये वोर का प्रिमियम या डिसकाउंट जो भी डिस्काउंट रहेगा, बट दो-तीन विक में शायद ये भी डिसकाउंट हो जाएगा, जैसे बुलियर में डिसकाउंट हो गया है, तो मेडियम टर्म अबजिक्टिव काफी अबिट है, क्योंकि इसमें फंडामेंटल सपोर्टिव है, मीडियम टर्म अगर आपका थोड़ा लंबा नजरिया है, तो जरूर आप यहा आसपास पहुंच चुका है, ग्यारा हजार के आसपास गवारगम भी आ चुका है, विरेन सर क्या हो रहा है गवार्सीर गवारगम, और तेजी दिख रही है, मैं इनिशिली एक्सपेक्ट करता था कि इसराइल का अगर फोड़ा प्रोड़ा नहीं होता तो यह फ्टान सो त है, तो टेक्निकली दस जार आट्सो और नौसो का सपास गवार्म शॉट करके दस जार काटा प्रेट रख सकते हैं, स्टबलोस ग्यारा तिन सो का होना चाहिए, शुक्रिया, बिरेन सर आपका, डिपेंजी आपका, आप लोगों ने वक्त निकाला, मुनाफेकी मंडी में इ दस मिनट में आपका खाना डिलिवर हो नहूँ, पर यहां आपको मिलेगा हर पांच मिनट में, कमाई का पक्का मौका, इटीनाफ वोदेश बर हर पांच मिनट कमाई का इडिया, गोड, इतना पानी आगया है, पापा, पापजी बारिश हो रही है, वा, चत टपक रही है, अलो, यू, घर है, इसकी शादी नहीं, कि बिना एड़ाइस के डिसीजन ले थिया, इसलिए तो घर मैचिक मिक्स पर देखे, प्रॉपर्टी की पूरी इंफर्मिशन, वित एक्सपर्ट एडवाइस, और पंद्रा लाग से जादा प्रॉपर्टी ऑप्शन्स है, गूड, तो अटलीस्ट बेरा खर तो लाखों में एक होगा, तो अटलीस्ट बेरा खर तो लाखों में एक होगा. Nippon India Mutual Fund, Wealth Sets You Free. Mutual Fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully. इसलिए एक make-break level है, 200 दिन की एवरेज की ऊपर आके हमें ट्रेड करने लगे हैं, मैं एडिम भी काल रहा, जुड़ी है मेरे साथ, सिरफ 89 सवदेश का है. Stock market में portfolio बनाना हो सकता है, मुश्किलों से भरा. Market का उतार चड़ाव आपको कर सकता है, Confused. Market match नीचे के level से करीब-करीब 200 point की recovery आई. मैं अजेश शर्मा आपको दूगा सीधी और सठीक सला, जिससे आप बना सकेंगे अपना पोर्टफोलियो मजबूत. 89 स्वदेश बढ़ो देश के साथ. मैं Access Securities से राजेश पाल्विया, मैं दूँगा आपको एसे ट्रेडिंग आइडियाज जो कराएंगे आपको धमाकेदार मुनाफ़ा. तो देखिए पाल्विया के पठाके शेयर्स सिर्फ इटीनाव स्वदेश पर. मिडल इस्ट में तनाव और यूएस में महिंगाई के चिंता से बाजार में चौथ तरफा गिरावट है. निफ्टी एक सो साथ हंग गिरकर अभी बाईज़ा तीन सु पचास के पास है. बैंक निफ्टी में साड़े तीन सु पॉइंट की गिरावट है. मिड और स्मॉल कैप शेरों में आज ज़्यादा दबाव है. निफ्टी स्मॉल कैप इंडेक्स करीब एक परसंट फिसला तो मिड कैप इंडेक्स में गिरावट एक परसंट से ज़्यादा है. सरकारी बैंकों में आज सबसे ज़्यादा गिरावट सेंट्रल बैंक, आयोबी, यूको बैंक आज 3% से ज़्यादा कमजोर हुआ है दिगज, SBIV आज 2% टूटा, PNB और Union Bank भी 2-2% नीचे दूसरी सरकारी कंपरिस के शेरों में भी आज बिक्वाली देखने को मिल रही है SGVN, NLC, इंडिया, NBCC में 5% टक की कमजोरी है तो वहीं ITI, कोचिंज, शिप्या, डिट्स भी आज 3-4% नीचे हुए है जैफरिस की रिपोर्ट के बाद, O-NGC में आज हुई है हलकी खरीदारी शेर्स करीब 4% की मजबूती के साथ, निफ्टी का टॉप केनर है जैफरिस ने खरीदारी की राय के साथ कवरेज दिया है 390 रुपे का LME के रूस के मेटर्स की ट्रेडिंग पर बैन लगाने से चुनिंदा मेटर्स में आज चमक दिखने को मिली है हिंडाल को में करीब 4% तक की बढ़त है, विदानता नाल को भी आज 2-3% डुप पर है मजबूत बिजनस अपडेट से सैंको गोल्ड में जोरदार तेजी, शेर 17% बढ़कर रिकॉर्ड उचाई पर पहुंचा चौती तिमाही में आई करीब 40% बढ़ी है ब्रोकरेज के मजबूत आउटलुक से एकसाइड में आज 4% से ज़्यादा की बढ़त है मौगन स्टैली की ओवर्विड रेटिंग है लक्ष तीन सो तेहर तर्फ से बढ़ा कर 445 रुपे कर दिया गया बड़े डिविडेंट के ऐलान से एस्टर डियम में आज करी 7% का उचा लाए कंपनी ने 118 रुपे की स्पेशल डिविडेंट के ऐलान किया कि कैस्ट को ने यह सब्सक्राइब का स्वागत है मांकेट एक काम अच्छा कर रहा हुआ है 2230 को बचाने की कौशिश सुबह भी हमने आपको यह बात बताई थी कि 300 के आसपास जो भी आपका माल खरिजा हुआ आप प्रॉफिट में हैं करीब 100 पॉइंट की गेन में बहले बाजार के अंदर 500 पॉइंट तक का नुकसान दिख रहा होगा लेकिन आपको फायदा ही दिख रहा होगा वजह अच्छे अनलिसिस करके हम आपके सामने रख रहे हैं कोशिश की पूरी कर रहे हैं कि भी तरह से रोकने में कामयाब हो रहा है निफ्टी और बैंक निफ्टी के मकाबले अच निफ्टी थोड़ा ज़्यादा स्टेंथ है विकाउज आफ इस यह दोनों आज निफ्टी को थोड़ी ज़्यादा है बाज़ दिखाना चाहें तो आप रिलाइंस का शेर भी दिखा सकत रहा है तो इस वज़े से हम देख पारें कि थोड़ा डैवरिजिंस आपको साफसाफ देखने को मिल रहा है लेकिन फिर भी कोई बात निए अगर मार्केट यहां पे 22-300 को बचा लेता है तो एक अच्छी ऑपरज़नोड़ी आपको मिलेगी 500-600 तक आने की ऐसा डाटा बता रहा है लेकिन नहीं जल्दबाजी कीजेगा नहीं बहुत तीजी से एवरेज कीजेगा नहीं बहुत जादा माल लेना है रुक रुक के काम करना है चोटे चोटे प्रॉफिट्स अगर आपको मिलते हैं तो ठीक है अभी भी मार्केट बाइं हैं तो यह डिप काम होगा ठीक जी तो आज कि हम मेहमान के हम आपका परीचे करा दे अजीत मिश्रा होंगे आज हमारे साथ रेलिगर सीगरोडी से उनसे बातशित करेंगे निफ्टी बैंक निफ्टी के बारे में अलग-अलग स्टॉक्स भी उनसे पूछेंगे साथी उनस समय को आप्शन का ट्रेड बनता तो जरा वह भी बता दीजिएगा तो अजी सरसे दुबाचित होगी होगी लेकिन उससे पहले आपको दिखाते है रिपूर्ट कार्ट चंदन ता पढ़िया शुक्रवार को मारे मैमान थे कुछ ट्रेडर उनका रिपूर्ट कार्ट दिखा था कि हिंदुस्ता नेरो नॉर्टिकल्स की 36-50 वाली कॉल अपर प्लस करना चाहें तो प्लस कर सकते हैं उसका मैनेफिट आपको मिलेगा सामने आपके 24 परसंट का गेन है टीस की 4000 की कॉल थी आपको ध्याने 75 पर प्लस करवाई थी आज उसका हाई लगा हुए 110 तो वहां से आईयारसी टीसी चल सकता है जो नहीं चला उनका माना था कि यह испन चलेगा नहीं चला उनका मानना था कि कंडिशन के बाद M.C.X चलेगा वह नहीं चला तो चले नहीं है लेकिन उनके स्टॉप लोस भी हिट नहीं है इसलिए हमने उनको छोड़ दिया आप उसको लॉस मानना चाहिए लॉस भी मान सकते तो इसलिए अगर मैं इस टोटल पॉर्टफोलियो को जोड़ दूँ आपके सामने अब इसमें क्या घटा हूं और क्या भी लगे हुएं तो लेकिन मैं आपको यह बात क्लिर करेता हूं यह 3650 का जो भाव लिखा है थोड़ा गलत लिखा है एक्चुली में 3650 की कॉल है ऐसे टीसेस का शुकरवार का भाव नहीं है यह टीसेस की 4000 की कॉल है उसमें इसका रेट 75 पे था ठीक है तो यह शुकरवार क आगे 365 का प्राइस था वो तो ठीक है ठीक कोई बात नहीं हम तोड़ा आगे बढ़ जाते हैं अब इस रिपोर्ट कार से मोटा मोटी आपको आइडिया लग गया होगा बस हम आइडिया लगवाना चाहते हैं आपको बताना है चाहते हैं कि देखिए जो हम काम कर रहे हैं ज के लांग पॉजिशन अभी भी 50% से ज्यादा है पुट कोल रेशो आज की गिरावट से पहले ही एक के नीचे पहुंचा हुआ था पीसिया निफ्टी का बाजार के अंदर चर्निंग हो रही है एक का एक सेक्टर कोई ना कोई निकल कि आ जाता है तो बाजार की हेल्प करता है जैसे आज सुबह थुबह आई टी ने फोड़ी बहुत हैल्प की बाद में होते होते मैटल जा गया तो बजार को गिरने ने जिरे चेक अंड बैलेंस करवा रहे हैं सर अगर आज की क्लोजिंग 22-300 के नीचे नहीं होती है तो आपको लगता है कि एरान वाला मैटर और मा सर एक बार अन्मूट कर लिजिए अजीज सर अगरा सब्सक्राइब कर लिए कि यह जो मूग है मार्केट का रियाक्शन है मैं यह कोई नए जी नहीं है पिछले चार महिनों से आप देख रहे हैं मार्केट में कि जो यह मार्केट में राइस है 21,000 से 22,600 का बहुत आप देख रहे हैं जहां पर कि कुछ नए कुछ इनए फेक्टर्स इंपेक्ट कर रहे थे मार्केट के सेंटिमेंट्स को बट टोन पॉजिटिव रहा है इस पूरे मूग में इस किसले चार महिनों में पॉजिटिव चीज क्या है कि अभी भी कोई डिसाइसिव डिकलाइन देख रहे हैं जैसे कि gap down खोले और उसके बाद extend करें और move को आज भी वही same scenario है कि आपने negative खोला initially आप गये negative आप दुबारा से आप recovery देख रहे हैं selective sectors and stocks definitely अभी यहाँ पर ज़्यादा help कर रहे हैं मेरा मानना यह है कि 20 EMA जो की करीब 22-300-350 का zone जो आप भी कह रहे थे जब तक आप इसको hold कर रहे हैं तब तक एक possibility बनेगी एक rebound की but एक बहुत strong up move भी शायर यहाँ पर ना हो तो कहीं न कहीं एक range bound bias मुझे लगता है कि यह market में रहे आने वाले time में जहां पर कि 500-550 upper band और नीचे पर आपका वही कि वो better structure है earning season की शुबवाद हो चुकी है HDFC bank के इसी week में नतीजे है तो obviously वो सारी चीजे और होंगी किस तरीके से आगी चीजे पहना होती है तो as of now मेरे इसाब से अगर आप fresh position देख रहे हैं index में थोड़ा time wait करना चाहिए एक rebound पे आपको जो आपकी longs हैं उनको hedge करने के लिए आप कोई put buy कर सकते हैं जैसे 22-300 वाली put month end की करीब 119 के पास trade कर दी है जैसे इंडेक्स अगर आपका ये 400 के जोन में लिखाता है एक बार को तो उस position को hedge करने के लिए आप इस put को आप buy कर सकते हैं month end की put को otherwise for a time being मेरे साब से indices को आपको wait करना चाहिए थोड़ा stability का wait करिए clarity का wait करिए किस तरीके से close आ रहा है किस तरीके से next day open हो रहा है उसके बाद देखेंगे की situation क्या है अभी तक मार्केटिंग कोई major dent नजब नहीं आ रहा है ठीक है तो अजीज सर मैं इसको अगर sum up करना चाहूं आप से तुम्हां फिलाल के लिए निफ्टी और बैंक निफ्टी पे avoid का ठपा लगा दो या buying on dips का लगाओ देखें मेरे हिसाब से अभी आपको avoid का ही टपा लगाना चाहिए कि जब uncertainty है तो levels आपको ज़्यादा बेटर बिल सकते हैं तो buy on dips में जैसे कि मैं अभी तक जीच करके चल रहा था कि 20 E.A. में कोई आपको hold कर रहा है तक आपको buy on dips करना है आज अपने उसको challenge किया है आज अप close कहा होते हैं वो important लोग ठीक है तो फिलहाल के लिए हम सर अवाइड की category में डाल देते हैं दोनों में कोई trade नहीं लेते हमें कोई जल्दी भी नहीं हमें कहीं फसना भी नहीं है हमारा कोई motive भी नहीं है कि हम फालतों के risk लेके घुमते फिर और अपने पैसे को फसादें मैं आपके इस conviction के साथ जाने के लिए त्यारों की बजार को सेटल होने के लिए थोड़ा समय लगेगा बजार के एक range में फसा रहेगा इस range के lower end को हम टेस्ट कर रहे हैं आपर end को भी टेस्ट करने जा सकते हैं बट फिलाल के लिए कोई सो अब हम आजाते हैं सीधा सीधा शेयर्स पे तो पहले आएंगे ताजा खरिदारी वाले शेयर्स हम जड़ा पहले हो आपकी स्क्रीन पर लेखे आते हैं आज गैंस के स्टॉक्स आप देख रहे हों कि सभी बढ़िया चल रहे हैं तो आई जील उपर है गेल उपर है एम जीए उपर है हमने उसमें से एक चांटा है वह है आई जील दूसरा हमने जो शेयर चांटा है सर वह है लाए सी हाउजिंग का आप इन दोनों में ट्रेड बता रिजे कोई ट्रेड बनता तो फिर बताईए ने तो फिर हम आगे बढ़ेंगे आदेखे आईजी अंड डिम्पी काफी टाइम से मैं भी इसको बहुत लोगी ड्रैक कर रहा हूं और मंतली चाट कर अगर आप देखेंगे तो आपको एक ट्राइंगल बैटन नज़र आएगा जिसके अपर बैंट को आप टेस्स कर रहे हैं करीब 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 चार्साइश के पास तो आज की नेगिटिविंग यह बावजूद भी आप यहां के पॉजिटिव टोम देख रहे है मुझे लगता है कि यह अटेम्ट रहेगा इस बाग कि यह स्ट्राइंगल बैटन को ब्रेक आउट करें और करीब करीब दोबारा से अपने नए हाइस के पास पॉजिशनल नी जाते हुए नजर आए आपको पांसो पचास प्लस तो अभी फॉर देख टरम भी मेरे साब से करना चाहिए चारसो पैसट यह आपका स्टॉपलस रहेगा और फॉर एटी फाइव से फॉर नाइंटी का आपका इमिने टार्गिट है पॉजिशनल जैसे हम अनुपता है कि दुबारा से पांसो पचास एलाइसी में भी काफी यादा स्ट्रेंथ है बट पिछले करीब एक सब्सक्राइब करना चाहिए कंसिडरिंग की मार्केट अपना सपोर्टिव नहीं है तो 460 के उपर निकले डेफिनिट्ली आपको लॉंग करना चाहिए उसकेश में 648 आपका स्टॉपलस रहेगा और करीब 680 तक के टार्गिट होंगे लाइसी के एक प्लेट में बनवाता सब्सक्राइब लिखेगा उपर लिखे लाइसी एड़ डारेट 460 ठीक है आगे आपको जो स्टॉपलस डालना हो डालना चार्सुआरटालीस रुपे का और आपको जो स्टॉपलस जो आपको टार्गेट रखना है वो रखना है छेसुएसी रुपे का आई रिपीट 248 का स्टॉपलस और और आपको जो है 660 के ऊपर आपके इसको बाय करना है ठीक जी सर यही है ना एलाइसी का यही करें ना फिर ठीक है डान सर एक बार ना मेरे को आप हमने सारे लेवल्स लिख दिए बर आप भी चेक कर लेना कि गल्ती हो तो हमको बताईएगा आई रिपीट सब्सक्राइब करना है यही है या चेंज करना है कुछ इसको 490 में सब्सक्राइब होने चाहिए इसमें पर दो ना इंटी कर देते हैं टार्गेट में चेंज लिया आते हैं फोर नाइंटी कर दो भाई इसका टार्गेट इसका आईजियल का और एलाएजी हाउसिंग अंदर कोई इसी कंडिशन है वैसे देखाया तो आई जल में कोई कंडिशन निये 475 चल रहा है 475 के उपर आपको प्लस करने के लिए हैं डाला गया है लेकिन फिर भी एलाएजी हाउसिंग आप थोड़ा देख लेना उसमें है कंडिशन 660 वाली और 660 के उपर आने पर ही सोड़ा प्ल अधिए सब्सक्राइब मेरे साफ से आपको पूकस में रहने चाहिए जैसे की नेशनल अल्मुनियम हो गया सेल हो गया टार स्टील में तब एक रॉसी बोल्ड मुझे नहीं कोई ध्यान नारा नाम जो कि आज अज अगर कर रहा है तो नेशनल अल्मुनियम डेफिनिटली ब करने की कुछ रेकमेंड कर रहा हूं बट ऊपर वे आपको 210 तक की लेवल मिल सकते हैं तो इसमें थोड़ा सा कॉंटिटी कम रखिएगा क्योंकि थोड़ा बॉलेटा ही काउंटर है बट यस टोन पॉजिटिव है तो यहां 175 के स्टॉप लॉस करिजार 210 तक के टार्गेट के आपने आइडिया बे कुछ नहीं बोला आइडिया का अभी चैलेंजिंग फेज मेरे साथ से विक तक अवरकम नहीं किया है आपने भी हार फिलाद में दुबारा से अपने लांटर में टेस्ट किया और कहीं आप डेली पे इक स्ट्रॉक्चर देखेंगे तो आपको एक आपने डिकलाइंड को अभी आप लांटर मेवरिजिस के पास घूम रहे हैं तो यह तो यह रिंज बाउंड रहागा या निगिटिव रहागा तो बारा के नीचे तो दुबारा से मेरे को लगता है कि दस तक के लेवल्स या शायद इससे में नीचे स्टॉक में कुल जाए तो अभी मेरे इसाब से आइडिया को फ्रेश के लिए देफिनिटी अवाइड काना चाहिए ठीक है आइडिया पे लगा दीजिए अवाइड का ठपा नाल को यहां से और निकल किया है कुल मिला कि अब तक तीन शेर हमने आपके सामने रख दी हैं इस सेग्मेंट में हमारे लाइड और आवाइड निफ्ति पे अवाइड है इंडाइड सी के अदर किसी तरह का कुछ ट्रेड नहीं है लेकिन जो नौन इंडाइस का ट्रेड है यह कैश के स्टॉक्स फूट्रे में उसपे आपको स्टॉप लस टार्गेट मिल तीन ट्रेड निकाले हैं जिसमें ज्य के सामने रखेंगे अजीर सर की कॉल्स भी है मेरा नाम अशीस सदेवा है ताइम सना भारत मेरे तो बहुत अच्छा चनल है दिलीव एट रखेंगे पापा वो थुड़ा सा लग रहा था की सच में मिल रही है ना मैंने का नहीं पापा अभ ये गाडी सच में हमारी है यो कि ताइम सना भारत से मिली है देखो खेलो जीतो कॉंटेस्ट खेल कर मैंने तो जीत लिया, अब आप कब जीत रहे हो? देखेगा नव भारत जीतेगा भारत कॉंटेस्ट, देखो खेलो जीतो, टाइम्स नाव नव भारत पर हमारा दर्द महसूस किया है मोदी जी ने, तभी तो जट से भेज दिये, बिजली, पानी, गैस, शोचाले, अब घर में बीमारिया कम हो गई है ना अम्मा, हां, दवा का खचा घटा है और धेर सारा समय बचा है, हमारे जैसे कडोरो निकले है गरीवी से पाहर, पर मम्मी, भा भाजपा को जटाएं, सोच रहा हूं, छोटी बहन को लाप टॉप गिफ कर दूँ, लाप टॉप? फर पैसे कहां से आएंगे? आएंगे, तु जानता है इसका बहन कौन है? कौन है? कौन है? SBI, get pre-approved personal loans in just a few clicks, इसे कहते हैं, Solid Bank की solid backing. ब्रेक में एक पर फिर आपका स्वागात है, अब तक हमने तेजी वाले तीन शेर आपके सामने रखें, एक तो IGL रखा, दूसरा रखा LIC housing, तीसरा रखा नाल को, इसके लबावा आइडिया को आवाइड कर दिया, कि आइडिया के अंदर कोई trade नी बनता, निफ्टी, बैं जो शेर हमने निकाले एक तो बंधन बैंक है, बंधन बैंक हमको तफसिय और जारा खराब ने लगे लगा जब से मिस्टर गोश ने इस्तीफा दे दिया इनका, ये शेर कमजोर भी है, पहले भी कमजोर था भी और हो गया, इसके लावा इंफो एच, जिसका कोड है नोकरी, ये शेर भी 2% नीचे है, अजीज सर कोई ट्रेड बनता है तो बताईए, बंधन बैंक में और नोकरी में? अगर आपको एक fresh position धून रहे हैं ये शॉटिंग के लिए, डेफिनेटली आपको यहाँ पर शॉट पोशिशन मेंटिंगर सकते हैं, 184 के stop loss के साथ, 170 के टागेट के लिए, नोकरी मुझे लगता है कि अभी तोड़ा जल्दी होगा, considering कि इसने आउट परफॉर्म किया है व काफी strong traction देखने को मिला था, अभी हाल पर लाग में करीब 5000 से 62 सो अपर, तो ये एक retracement जरूर है, और उस पर शायद रहा बहुत प्रॉफिट टेकिंग और extreme करें, बट टोन अभी भी negative नहीं हुआ है, इसमें आप करीब मान के चलिए कि 56 50, 57 100 के राउंड पर यहाँ पर देख सकते हैं, इसको शॉटिंग के लिए अवाइड करने चाहिए, ठीक है, तो हमें एक नौकरी छोड़ देते हैं, फिर लॉंग भी नहीं करते हैं, इसको थोड़ा पकने देते हैं, इस पर लगा दीजे, इन्फो एच पे एक बाज़ा ठपा अवाइड का, इसको हम अव इकरम को शुरू हो है, करीब करीब 20 मिनिट हो है, 20 मिनिट केंदर सिर्फ 400 अब तक हम को मिले हैं, मैं फिर से रिक्वेस्ट करूँगा इन 400 में से अगर आपको एक, दो, तीन, चारों के चारों ठीक लगे तो लो, एक लगे तो ठीक हैं, दो लगे तो ठीक हैं, आप देख लिचेगा, हमारा मानना है कि कम ट्रेड कीजिए, कम वॉल्यूम के साथ ट्रेड कीजिए, लेकिन जो कीजिए और पक्का कीजिए, ताकि पैसा आना सुनिश्चित हो जाए, और लोड कम हो, फ्तनाव कम हो जाए, ठीक जी, तब तक हमने चारों शेर आपके स्क्रीन पर वार बीबी, ये दो शेर भी चेक कर लो, कोई ट्रेड इन में बनता है तो फिर बता दो, मंदी का, जी एन एफसी और एबीबी, अभी आज इसने जिस तरीकर से इनिशल डिप के बाद जिक अभी दिखा रहा है, करीब 1% कट्स अभी भी रहे गए, बट ओर आल मिज लगता है कि इसने जाएफ रहेगा, जहां पर की 680, 675 का जोन, जहां पर की मल्टिपल अबरेजेस का सपोर्ट भी है इसको, वो बेस रहेगा 720, 725 का जो अपर बैंड, ब्रॉडली आपको ये रेंज बाउंड रहेगा, मुझे लगता है कि यहां पर आपको फ्रेश शॉट्स यहां पर आपको प्रॉफिट ले लेना है चाहिए एक बार और दुबारा से रिएंट्री के लिए को अच्छा जोन जो होगा, वो करीब 6300 के पास अब कोई मिलता है दुबारा से तब आपको देखना चाहिए ठीक है, दो अलग-अलग स्टेंप लगाईए, एभी भी भी लगाईए, बाइंग ऑन डिप्स का, ठीक है, या इस पे एक और स्टेंप भी आप लगा सकते हैं, जिनके पास पोजीशन है ना, वो भी प्रॉफिट बुकिंग भी कर लें, तो दोनों स्टेंप लगाओ, अलग-अलग स्टेंपिंग है, दोनों के लिए अलग-अलग काम है, ठीक है, जी एन एफसी अवाइड लगा दो, जी एन एफसी पे हम कोई ट्रेड नहीं ले रहें, ना ही लॉंग का ना ही शॉट का इसको छोड़ देती है, रेंज का ट्रेड है, फिलाल अभी कोई ने रखें, उन्होंने हमको तीन शेर लॉंग के दिये, और एक शेर अब तक हमको शॉट का मिला है, वह बंदन बैंक जो कोईंसेरिंटली उनकी कॉल भी है, अजीज सर अब आपके जो ट्रेडिंग कॉल है, वो और बता दो, ताकि मारी लिस्ट थोड़ी बड़ी हो जाए, यहां पर बहुत सारे स्टॉक्स है, जहां पर कि आपको अची स्ट्रेंट नज़र आ रही है, और ओंजी सिरुट में से एक ऐसा नाम है, जहां पर कि आज कापी स्ट्रॉंग वाल लिंग के साथ प्राइज एक्शन देखने को मिल रहा है, दो महीने का कंसॉलिडेशन जो कर के लिए 272 के स्टॉक्स के साथ, ओके ठीक है, एक आपने ट्रेड हम को ONGC और दिया है, कुल मिलाके मैं फिर से रिबीट कर देता हूँ, IGL है हमारे पास, LIC हाउजिंग हमारे पास है, नालको हमारे पास लांग पोजिशन से सभी कुछ दिखाते हैं, यह फटा-फट से नालको और एक ONGC, चार शेयर तो यह तेजी के हैं, बंधन बैंक इकलाओता एक शॉटिंग का है, और सब भूल जाओ, इस कारकर में सिर्फ यही शेयर निकल के आए हैं, चार शेयर लांग के, एक शेयर शॉट का, बंधन शॉट है, और चार शेयर आपके पास लांग के है ठीक है जी, मैं जड़ा एकस्प्लोर कर गरूँगा नहीं आज सर को, और मैं नहीं जड़ा ऑप्शन, ऑप्शन कर ढूंड़ूँगा आपके लिए, वो इसलिए क्योंकि अभी मार्केट के अंदर वो समय नहीं आया है, थोड़ा सा देख भाल के आराम से काम कीजेगा, हमा जीक है जाल काम कीजेगा आपके लिए। स्टॉक मार्केट में पॉर्टफोलियो बनाना हो सकता है मुश्किलों से भरा मार्केट का उतार चड़हाव आपको कर सकता है कन्फ्यूज मार्केट में आच नीचे के लेवल से करीब करीब 200 पॉइंट की रिकवरी आई मैं अजय शर्मा आपको दूगा सीधी और सठीक सला जिससे आप बना सकेंगे अपना पॉर्टफोलियो मजबूत इची ना स्वदेश बढ़ो देश के साथ simple strong processes and risk management help you achieve your goals steadily and sustainably nippon india mutual fund wealth sets you free mutual fund investments are subject to market risks read all scheme related documents carefully no buck buck non-stop dhag dhag non-stop music on Sunrise Hates रोजसुबा आठ से दस सिर्फ जूम पर अधे लगता है कि हम दुन्या की कोई भी टीम को आरा सकते हैं चट टपक रहे हैं अज़ शिप्ट करने वाले हैं ना पापा? अस घर मिल लेकी दे रहे हैं इसलिए तो घर मैजिक मिक्स पे देखे इसलिए प्रॉपटी की पूरी इंफरमिशन थे एक्सपर्ट एडवाइस और बंदरा लाग से जादा प्रॉपटी ऑप्शिंज एक्ट लिस्वेरा घर तो लाखों में होगा टेक्निकल चार्ट हो या फिर एफेंडो किस खबर का होगा आप पर कितना असर वेपार जगत से जुड़े हुए हर मुद्दे का विश्वेशन समझे मेरे साथ असान भाशा में ग्रॉथ बहुत अच्छी चल रही है अनाई अपने ट्रेडिंग डे की वहतर अनीती शॉर्ट को निंग से लॉंग डाने में समय लगेगा इसलिए एक मेक ब्रेक लेवल है अच्छा मौका हम आपको देंगे एक शांदार आइडिया हर पांच मिनिट में टेकनिकल हो या फंडमेंटल शॉर्ट टर्म हो या फिर लॉंग टर्म अब सब कुछ मिलेगा आपको तो देखिए हर ट्रेडिंग डे सुभा आट बजे से शाम चार सिर्फ एटीनाव स्वद पढ़ो देश के साथ परसेंट फिसला, मिटकैप इंडेक्स में भी एक परसेंट की गिरावट सरकारी बैंकों में सबसे ज्यादा गिरावट सेंट्रल बैंक, आयो बी, यूको बैंक में तीन परसेंट से जादा की कमजोरी, दिगज, SBI, PNB और यूनियन बैंक, दो-दो परसेंट नीचे दूसरी सरकारी कंपनियों के शेर में भी बिकवाली हावी, SGBN, NLC, इंडिया, NBCC में 5% अकी कमजोरी, ITI, कोचिंशिप यार राइट्स भी 3-4% नीचे कच्चे तेल में मजबूती से, ONGC में खरिदारी, शेर 4% की मजबूती के साथ, Nifty का टॉप गेनर, जेफ्रीज ने खरिदारी की राइट के साथ कवरेज किया शुरू, लक्ष्य 390 रुपे LME के रूस के मेटल्स की ट्रेडिंग पर बैन लगाने से, चुनिंदा मेटल्स शेरों में चमक, हिंडाकों में करीब 4% की बढ़त, वेदान था और नारकों में भी 2-3% की तेजी मजबूत बिजनिस अपडेट से, सेंको गोल्ड में जोड़दार तेजी शेर 17% चड़कर रेकॉर्ड उचाई पर, चौथी रिमाही में आए में 39% की ग्रोथ साढ़े 4% की तेजी के साथ, एकसाइट 52 हफते की उचाई पर पहुचा, मौगन स्टैनली के ओवरवीट रेटिंग लक्षे 37 से बढ़ा कर किया 480 रुपे बड़े डिविडेंट के एलान से एस्टे डिये में करीब 7% का उच्छाल, कम्पनी ने 108 रुपे के स्पेशल डिविडेंट का किया एलान और टेसला ग्लोबल ऑपरेशन्स के लिए टाटा एलेक्ट्रोनिक्स से खरीदेगा सेमी कंड़क्टर, दोनों कम्पनियों ने साइन किया स्ट्राटेजी करार, एकॉनमिक टाइम्स के स्तुरों के हवाले से खबर नमस्कार स्वागत है आपका इटीना उस्वदेश पर मैं हूँ आपके साथ पूजातर पार्टी और आप देख रहे हैं मिट कैप मसाला इस शो में हमारा फूकस रहेगा मिट कैप स्टॉक्स पर, कहां पर action है, कहां बिक्वाली है, कहां पर क्रिदारी है, इन सब पर हमारे चर्चा करेंगे और साथ ही मिट कैप स्टॉक्स में रन नीती क्या होनी चाहिए, इस पर हमारा फोकस अगले आधे घंटे रहेगा चलिए शो के शुरुआत करते हैं और सबसे पहले नज़र डालेते हैं बाजार की बड़ी बातों पर और इस फक्त निफ्टी को देखें तो 22,400 के पास कर रहा है कारोबार करीब 500 अंकों की रिकावरी निशले स्तरों से निफ्टी में देखने को मिल रही है वहीं बैंक निफ्टी की बात करें तो 48,050 के पास करीब 500 अंकों की गिरावर्ट है बैंक निफ्टी में मिट कैप और स्मॉल कैप शेरों पर भी दबाव है मिट कैप इंडेक्स 1% नीचे कर रहा है कारोबार और आज ये सबसे ज़ादा तूट रहे हैं सरकारी बैंक वहाँ पर ज़ादा गिरावट है आयोबी यूको बैंक 3% नीचे कारोबार कर रहे है चुरिंदा मेटल शेरों में भी खरदारी है और आज ये का टॉप गेनर है हिंडाल को 4% की मजबूती के साथ हिंडाल को आज कर रहा है ट्रेड और निफ्टी के टॉप गेनर्स में भी ये स्टॉक शामिल है तो ये है बाजार की इस वक्त की बड़ी बाटते सरकारी बैंक बना रहे हैं दवाव लेकिन मेटल शेरों में अच्छी चमक इस वक्त देखने को मिल रही है चलिए ये तो बात हुई बाजार की लेकिन आब आपको तीन विंडो के जरी रिखाते हैं कि मिट कैप में सबसे ज़़ादा एक्शिन किन शेरों पर है तो आज हम देख रहे हैं सेंको गोल्ड 18% की शांदार तेजी के साथ कारोबाल कर रहा है कुछ दिन पहले हम इस सौक के बारे में चर्चा भी कर रहे थे कि सोने में जिस तरह से तेजी आ रही है रुजहार पढ़ रहा है निवेशकों का ऐसे में कौन से स्टॉक्स फोकस में रहेंगे तो इस पैसे में सेंको गोल्ड पर नज़र रखी 18% की शांदार तेजी है आज और चौते दिमाही के जो अपडेट आए है वो भी काफी मजबूत है तो इसके चलते सेंको गोल्ड आज उपर है ISMTE के शेर में भी 9% का उच्छाल ONGC से करीब 340 करोर का ओर्डर मिला है कंपणी को और इसके अलावा Aster DM में 8% की शांदार तेजी 118 रुपे पती शेर के स्पेशल डिविडेंट का कंपणी ने ऐलाम किया जिसके चलते आज हम इस स्टॉक में भी तेजी देख रहे हैं यह कुछ ऐसे Mid Cap Stocks हैं जो कि आज कमजोर बाजार में भी कर रहे हैं तेजी में कारोवार Stocks में क्या करना चाहिए आगे हम चार्चा करेंगे लेकिन आजलिए अब शामिल करते हैं Expert को हमारे साथ निर्मल बांक के नीरव छिड़ा जुड़ चुके हैं और उसे हम सबसे पहले समझ लेते हैं तीन घंटे के ट्रेड नीरजी थांकियो सो मच इचीना उस पदेश को समय देने के लिए तो क्या वियू बन रहा है आपका बाजार पर वैसे तो रिकावरी आई है शुरुआत काफी कमजोरी के साथ हुई ती इस महौल में जब आगे और उतार चड़ाव एक्सपेक्टेड है अभी किन शेरों पर किन स्टॉक्स पर नज़र अखें आज का जो सेशन रहा है आज की जो ओपनिंग रही है और जो चार्ट पैटर्न है थोड़ा लॉंगर टर्म चार्ट देखें विकली और उसमें नेगेटिवनेस क्लियर मजर आ रहा है इवनिंग स्टार कांड़ पाटन बनी है बोर निफ्टी और बैंक निफ्टी में जो की एक नेगेटिव पैटर्न है और हम देखें इंपोर्टेंटली अधर डेरिवेटिवस देटा तो बाइस पान्सों का जो पुट था उसना हाइस ओए बिल्ट अप रहता था था निफ्टी में वो अब शिफ्टों के बाइस हजार पर चले गया है तो यहां से नीचे आ सकते हैं तो ऐसे में अगर आपके पास कोई पोजिशन है इन टम्स अफ इंडेक्स तो यहां पर लॉंग पोजिशन देख बार के लिए नीचे में ऐसा लगता है कि 2200 यह लेवल निफ्टी में आ सकते हैं तो आपके टार्गेट रहेंगे इनकेस आपको शॉट जाना हो तो और अगले तीन गंडे में थोड़ी बहुत और अगले तीन गंडे के लिए भी आप शॉट करके चल सकते हैं इस टॉप लॉसर और नीचे में आराँ 222 वान्डेट आपके दो टार्गेट बनेंगे निफ्टी में बैंक निफ्टी में भी एक इवनिंग स्टार गैंद अंड़ ठीक है तो निफ्टी बैंक में तो कोई ट्रेड फिलाल दिखाई ने दे रहा है क्योंकि कमजोरी यहां पर बनी विया हाला कि कमजोर खुलाता लेकिन उसके बाद सुबह से एक दाएरे में यहीं कारोबार हो रहा है ना रिकावरी आई है ना बहुत जादा करेक्शन वहां जो मोमेंटम है वो थोड़ा वीक साइड पर ही दिखाई दे रहा है तो एक शौर्ट ट्रेड लेकि जाना चाहिए एक करेक्शन और आ सकता है 22,200 से 22,300 उपर की तरह stop loss जो आपको होगा वो 22,500 के उपर का होगा तो यह है सला निफ्टी पर अगले तीन घंटे के लिए निर का फाइदा अपने यहां पे मेटल्स को है तो मेरे इसाब से आपको मेटल्स में लॉंग जाना चाहिए तो यहां पर मुझे दो स्टॉक काफी बढ़िया लगते हैं एक है नैशनल आयूमीनियू तो करेंट लवल से नैशनल आयूमीनियू ज़रूर बाय कर सकते हैं टागे है उसको भी सीधा फाइदा यूमीनियू उपर जाता है तो यहां से डेफिनेटल यह स्टॉक में भी अब शंता है कि उपर में सिक्सुफ्टी तक के टार्गेट लेके आ सकती है तो करेंट लेवल से आप बाय कर सकते हैं 605 का स्टॉक लगाई तो मार्केट की मूर के साथ यह ट्रेंड के साथ जाई है और इसवक मेंटल स्टॉक्स ट्रेंड कर रहे हैं एक परसेंट ऊपर है कमजोर बाजार में भी आज हम देख रहे हैं आपर तेजियो खबर भी आई है यह रूस के मेंटल की ट्रेडिंग पर बैन लग चुका है जिसके चलते हम भारतिय बाजा होगा 179 का मेटल स्टॉक्स पर आप नजर आ सकते हैं चलिए अब कुछ और भी स्टॉक्स पर चर्चा कर लेते हैं जहां पर कि आज कमजोर बाजार में भी आक्शन है और सेंको गोल्ड के बारे में हमने बात भी की थी आज शेयर पर नजर डाले सेंको गोल्ड के तो करीब 18% की मजबूती ये स्टॉक दिखा रहा है 138 अंक उपर है ये शेयर निरव जी हालकि चार्ट तो बहुत ज़्यादा अवेलेबल नहीं होंगे आपके पास बट क्या वियू बन रहा है आपका सेंको गोल्ड पर शांदार तेजी देखने को मिल रही है मौजूद अस्तर पर पॉसिबल है कि यहां से एक हजार पचास के लेवल है वो यह रीटेश कर ले तो करेंट लेवल से जरूर इसमें बाइंग कर सकते हैं इवन थोड़ा दिप्स मिले दिपर बाइ करें इसमें एक ब्रेकाउट लेवल जो है वह 850 का है और आपका अगर स्टॉप लॉस है वो 880 तब का आएगा 880 के स्टॉप लॉस से आप जरूर बाइ करके होल्ड कर सकते हैं और टागेट अबरन 1050 ओके तो 1050 के लेवल दिखाई दे रहे हैं चार्ट पर आप तेजी करके चल सकते हैं मौजूदा सर में भी खरदारी करने की सलाह है सेंको गुल्ड पर 18% की शानदार तेजी अच्छी बात यह है कि जो क्वाटरली अपडेट आ रहे हैं कंपनी के वो भी काफी मजबूत है आए में करीब करीब 49% की बढ़त देखने को मिली है तो इस स्टॉक पर आप नज़र रखिए अगला स्टॉक है ISMT इस शेर में भी 9% का उच्छाल है ONGC के तरफ से कंपनी को एक बड़ा ओर्डर मिला है करीब 340 करोर का ओर्डर मिला है और पिशले एक महीने का अगर आप आपकी निरवा ISMT पर अपने 52 एक हाई के पास इस वक्त कारोबार कर रहा है मौझूदा लेविल्स पर यह स्टॉक कैसा लग रहा है अपको देखे पुझा दी कापी बढ़िया लग रहा है मगर यह थोड़ा सा स्लो है तो इस सी यह स्टॉक में एक हाई बनता है उसके बा 120-125 तक आएगा तो वो लेवल्स के लिए बाइन करके चल सकते हैं यह स्टॉक में और यहां से एक अच्छा अप्ट्रेंड मिल सकता है आप 95 का स्टॉप लगा यह पॉर्ड टागेड़ अरां 120 ठीक है इस बीच वोड़ा आइडिया से जुड़ी खबर आ रही है एफपियो पर वोड़ा फोन आइडिया की प्रेस कॉंफरेंस चल रही है हम कोशिश करेंगे वहां पर आपको ले जाने की लेकिन जो कॉमेंट्स आ रहे हैं वो आपको एक की करके दिखा देते हैं स्टॉ बड़ा आइफपियो वो लेकर आ रहे हैं और इस फंडिंग से कंपनी को 5G के विस्तार में आगे काफी मदद मिलेगी वोड़ा आइडिया भी करीब 10% ऊपर यह स्टॉक कारोबार कर रहा है चलिए इस पर आगे आएंगे और यह देखिया आपके स्क्रीन पर प्रेस और क्योंकि स्टॉक प्राइस कम है इस वजह से हर लेवल पर एंट्री लेने की कोशिश करते हैं उमीद से की एक बड़ी तेजी यहां पर दिखेगी तो मौझूदास्तर पर फिलहाल अगर टेखनीकली बात करें तो वोड़ा आइडिया का स्टॉक्चर कैसा लग रहा है आ अराउंड 18-18.5W लेवल तो वह इसाब से एक ब्रेकदाउन भी आ चुका है साड़े तेरा के नीचे अब यहां पर लगता है कि यहां से थोड़ी बहुत और सेलीं गहरा सकती है नो डाउट शायद 13.5 वी टेस्ट हो सकता है करन्ट लेवल से मगर उसके बाद थोड़ी बह सब्सक्राइब टlyст कोई पी तेजी पर निकलने की कोशिश करें सब्सक्राइब टो फ्रेश खेरदारी की अगे खेर से लिए डकी मिले निकलनीकी कोशिश कीजिए के शिर से चिलिकाल UP and गुद पूरा अपडेट लेकर गुड़ गुड़ आफ्टरनू बताइए जी हां अगर आज एक्षिन की बात करें तो एक हमने देखा था कि स्टार्टिंग में हमने देखा कि एक सेल आफ देखने को मिला था मार्किट में पर इसके बार एक अच्छी रिकावरी भी देखने को मिले तो सबसे अगर हम बात करें तो सेंको गोल्ड है जो की काफी अच्छे से रिकावर हुआ है 15% से भी जादा अप है क्योंकि अगर कमपनी के रेविन्यू की बात करें तो उसमें हमें 39% का ग्रोध देखने को मिला है वाय वाय बेसिस फे 4Q के कॉर्टर में और इसी के साथ सा पर ग्रोध जो है वह भी Fy24 का 19% से रहा है और इसलिए एक तेजी देखने को मिली थी स्टॉक में अगली बात करते है एस्टर दीम की बारे में जहां पर कमपनी ने स्पेशल डिविडेंट डियर किया था एक सो अठारा रुपए का पर शेर के हिसाब से जो की 20% डिविड करोश से भी जादा होने वाली है और इसी के चलते हैं अपने स्टॉक पे भी देखा एक तेजी देखने को मिली थी उसके अलावा मेटल स्टॉक्स में रहने वाले है क्योंकि अगर हम बात करें हिंदाल को नाल को विदानता ये सब स्टॉक्स में एक तेजी देखने को मिली और आखिर में बात करते हैं आर की फोरजिंगी क्योंकि इसमें भी एक तेजी देखने को मिली थी क्योंकि ने फिलहाल में ही वंदे भारत का एक ओर्डर मिला है कंपनी को जिसका वैलीव 270 गरोज का होने वाला है और यह जो ओर्डर मिला है वो भेल के साथ जो कंसरोशियम है उसके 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 बीच में मिला है और इसी की चलते वह हमने इस टॉक में भी तेजी देखने को मिली थी तो अगर हम बात करें इस टॉक्स की तो फिलहाल में ही तो काफी अच्छी सी एक recovery देखने को मिली है और आगे जाके मिड़ कैप में कैसे रिकावरी प्लेयाउट करते हैं वो काफी इंपोर्डेंट रहेगा बहुत बाता शुक्तिया गौरव आपका ये पूरा अपडेट देने के लिए तो ये कुछ काफी सारे स्टॉक्स में स्पेस में हम रिकावरी भी देख रहे हैं तो इस पर आम हांगे चर्चा करेंगे लेकिन उसके पहले जान लेते हैं कि के जरीए कमाई के मौके कहा हैं और वो बताने के लिए हमारे साथ कोटक सेक्योरिटीज की के अमोल आठवले जूर चुके हैं अमोल जी थांकियो सो मच इजीना उस्वदेश को समय देने के लिए बताइए क्या रनमीती सुझाएंगे आप आज जी नमस्ते मुझे भारती एरिटेल का 1250 का एप्रिल का कॉल ओप्शन अच्छा लग रहा है एट रूपीज के असपास चल रहा है पोजिशनल पॉइंट आफ यू से मुझे लग रहा है 16 और 18 ये दो टार्गेट्स निकल किया रहे है और स्टोप लॉस उसका रहेगा 4 रूपीज का मैक्स प्रॉफिट उसमें हो सकता है 9500 का और मैक्स लॉस उसमें हो सकता है 3800 का पॉजिटिव कॉंसरेडेशन है और 20 डे सिंपल मुविन एवरिज के असपास ट्रेड हो रहा है तो कहीं न कहीं लग रहा है अगर मार्केट बाउंज बैक होता है तो ये स्टॉक में भी फ्रेश अप्ट्रेंड रैली आ सकता है तो आज के इस बाजार में हमारे एक्सपर्ट्स जो हैं वह आपको यह भी बताने की कुशिश कर रहे हैं कि इस मौके में कहां इस मार्केट में मौके कहां बन रहे हैं इंट्री लेने के लिए और ऑप्शन के लिए हाथ से भी देखेंगे तो भारती एटल इस वह अच्छा लग रहा है अगर तेजी आई बाजार में तो यह स्टॉक पर आप जरूर नजर रखे और ऑप्शन के जरिया बारा सो पचासी कौल खरीच सकते हैं जो कि आठ रुप क्योंकि जारतर लोगों को इसमें नुकसान होता है अमोल जी बावबा धन्यवाद आपका समय देनी के लिए एक छोटे से ब्रेक के लिए रुकेगे हम यहाँ पर आब अनेरी हमारे साथ सब्सक्राइब। प्रक्राइब प्रक्राइब प्रकाइब Brandsearch, the special marketing starter pack for startup brands. For more details, visit our website brandsearch.co.in or write to us at brandsearch.timesgroup.com Times Network, now or nothing. Strong processes and risk management help you achieve your goals steadily and sustainably. Nippon India Mutual Fund, wealth sets you free. Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully. Risks or Returns को balance करने की Power, आसानी से खरीदने और बेचने की इसे लिए Gold है आपका strategic advantage जिसके बिना आपका portfolio है अधूरा अपने portfolio को दे Gold की Power World Gold Council व्रेकी बाद आपका स्वागत है और लगातार हम Metal Sharedo पर focus किये हुए हैं और आज हम देख रहे हैं आज के कमजोर बाजार में भी चुनेंदा Metal Sharedo में अच्छी चमक देखने को मिल रही है दरसल LME ने रूस के Metals की ट्रेडिंग पर रोक लगा दी है और इसका असर घरेलू Metal Sharedo पर दिखाई दे रहा है इस पर और अपडेट के साथ आशीशा जोट चुकी है आशीशा बताईए इस खबर का Metal Sharedo पर क्या असर पड़ रहा है जी हाँ Domestic Aluminium Stocks पर आज काफी तेजी देखने को मिल रही है Hindal को, Vedanta, Nalco तीनोही काउंटर्स पर करीब करीब 2-4% का उचाल आज की ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिल रहा है और इसकी वजह ये है कि Global Aluminium Prices बढ़ रहे है London Metal Exchange पर Aluminium और Nickel Prices में करीब करीब 6-9% का उचाल आज सुबह दिखाई दिया था और इसकी में वजह ये है कि UK और US ने कुछ sanctions लगाये है Russian Metals पर जिसके चलते Global Metal Exchanges यानि London Metal Exchange पर इन Commodities के Prices बढ़े तीन Metal पर restrictions लगाये है, band लगाया है complete, nickel, aluminium और उसके साथी साथ copper इसके चलते इन तीनोही Metal Related Stocks आज भारतिय बासारों में भी focus में है इसके अलावा कुछ और याद रखे कि कुछ inventory position की बात कर लेते हैं 31st March के हिसाब से total inventory के percentage की बात करें तो Russian Aluminium करीब करीब 91% के आसपास था copper में 62% की inventory position थी और 36% nickel की लेकिन Goldman Sachs की एक report आई है और उनका मानना है कि immediately कोई action देखने को नहीं मिलेगा because ये केवल Russian metal UK और US वाले traders नहीं खरीद सकते लेकिन non UK और US के traders ये Russian metal फिर भी खरीद सकते हैं और इसके चलते analyst का मानना है कि impact शायद limited रह सकता है लेकिन फिर भी London Metal Exchange पर aluminium के prices बड़े, nickel के prices बड़े और इसके चलते domestic aluminium players पर भी positive impact देखने को मिला बिल्कुल तो ये पूरा analysis अभी अशेशा ने आपको क्रिकर बताए इस खबर का आज चुनंदा metal शेरों पर हम असर देख रहे हैं और थोड़े पहले हम इस पर बात भी कर रहे थे हिंडालको और नालको पर नीरव जी की खरदारी करने की विसला थी अब आईए रूक करते हैं हमारे अगले segment का midcap के महारती हमारे साथ हैं Ventura Securities से विनीत बोलिंचकर जी विनी जी थैंक्यू समय देने के लिए बताएं कौन सा GIGAWATS की manufacturing करेंगे by FY27 और हमें लगता है कि यह stock जो आज 600 रूपे पर trade कर रहा है इसका target हमारा 705 रूपया है over the next 12 months हमें लगता है कि जैसे गर्मी दिख रही है और जैसे international markets में जो geopolitical वजों से जो टनाव आ रहा है और हमने देखा कि मोदी जी के manifesto में भी कितना emphasis है on the EV side तो हमें लगता है कि power demand अपने country में काफी aggressively boom करेगा और इसमें अडानी power 7% इंडिया का thermal generation capacity generate करता है अडानी power के acquisition plans भी काफी aggressive है तो हमें लगता है कि जैसे जैसे वक्त चलता जाएगा acquisitions की वज़े से भी capacities बढ़ेंगी और हमें लगता है कि यह stock आपको एक साल के निवेश से अगर देखेंगे तो आपको 16-17 टका percent return दे सकता है तो अडानी power पर नज़र रखे अगली एक साल में 705 तक के यहां पर return के targets आ सकते हैं सब्कार का जिस तरीके से focus है power company पर अदानी power एक बड़ा बेनिफिशरी होगा इसमें तो इस टॉप पर नज़र रखे थैंकि विनी जी आपका समय देने के लिए और यह रनी टीवी सुझाने के लिए अब आगे कुछ और भी stocks पर quickly चेचा कर लेते हैं जो कि आज के market में focus में हैं इसमें हम देख रहे हैं कि oil and gas company में भी अच्छी तेज़ी है अगर mid cap space पर नज़र डाले तो इस पेस से IGL, oil India, गुजराद गैस जैसी कंपनियां हलकी मजबूती के साथ कारोबार कर रही है अनिनर जी, mid cap space से क्या इन में से कोई company है जो आपको अच्छी लग रही है oil marketing company में या oil and gas company में से किसी में I think oil India और ONGC ये दोनों पर आपका ध्यान होना चाहिए basis being, oil उपर जान रहा है crude oil और इनको सिधा-सिधा फाइदा है और इनका जो chart भी है काफी positive है no doubt oil India और ONGC थोड़ा बहुत you know a flag kind of a formation in the longer term chart वागर near term wise काफी बढ़िया लगते हैं और I think on the word of breakout है on the longer term as well so in company you में अगर आप निवेश करते हैं तो आपको definitely at least you know 5-7% in the next few days मिल सकता है और ONGC में मुझे लगता है कि 295-300 यह level दा सकते हैं जबकि oil India में around 700 तक के levels लग रहे हैं तो इन दोनों में आप ज़रूर निवेश कर सकते हैं stop loss रहेगा oil India में around the 605 levels और ONGC में 268 का stop loss रहेगा तो ज़रूर रखेगा stop losses के साथ यहां पर तेजी करने की सला ऑइल इंडिया अच्छा लग रहा है यहां पर पांच परसेंट ऊपर आज कारोबार कर रहे तो इस टौक पर भी नज़र रखिए इसके अलबाब सरकार की तरफ से जो कवच इंस्टॉलेशन एक्सपैंशन की घूशना की है उसके चलते हैं जन देखने कुछ वायरिंग केवल कंप्रियों में भी अच्छी तेजी है और इस पेस में पॉलिकाब में भी काफी तेजी देखने को मिल रही है एक बार आपको पॉलिकाब का चार्ट दिखा दे पॉलिकाब में आइटी रेट गिरी ती तभी वो जोर से नीचे आया का फॉन 55-100 अप्टू अगर वहां से बहुत टिरिफिक का रिकवरी की है यह स्टॉप ने स्लोली एक स्टेडिली हाइट और बॉटम फॉर्मिशन करके जहां से गिरा ता वहां पॉच गया है अब एक रेजिस्टेंस के पास पॉचा है बड़ा बिलीव के जो इसाब से इसना पैटर्ण है यह लेवल भी ब्रेक कर दे तो अगर आपका निवेश इसमें है तो आप होल्ड रखें इसमें स्टॉपलोस लगा दीजिए 5150 का अगर उसके नीचे जाता है तो ही खराब रहेगा वारना इटिंग स्लोली एं स्टेडिली 6000 तेगे जा सकता है ओके ठीक है तो यह सारा पॉली कैब इंडिया पर नीरव बहुत धन्यवाद आपका आज समय देने के लिए और तमां स्टॉक्स पर अपनी रड़नी तीवी सुझाने के लिए तो फिलाल इस शो में इतना ही बाजार पर नजर डाले तो हलकी रिकावरी आई है और उसके बा अब कुछ स्टॉक्स हरे निशान में आ चुके हैं तो एक रिकावरी के संकेत महां से भी नजर आ रहे हैं चलिए फिलाल इस शो में इतना ही एक छोटे से ब्रेक के लिए रुकेंगे आपर और ब्रेक के बाद आप यह लिकाराएंगे कार्परेट कनेक्शन आप बने दी हम नमस्कार इटी नाव स्वदेश पर अब है ना सिर्फ मार्केट की बारी कियां बलकि है कमाई का भी अच्छा मौका हम आपको देंगे एक शानदार आइडिया हर पांच मिनिट में टेक्निकल हो या फंडमेंटल शॉट टर्म हो या फिर लॉंग टर्म अब सब कुछ मिलेगा आपको तो देखिये धार ट्रेडिंग टेग सुभा आट बजे से शाम चार सिर्फ एटी नाव स्वदेश पर पढ़ो देश के साथ लाखो की संख्या में शधालू पहचे अयोध्या पर्सों की प्रतिक्षा के बाद हमारे अयोध्या गौरव लॉटा है नहीं तो पहले टेंड टूटे घार्ट गंदगी कोई फेसिलिटी नहीं और अब काशी देखो केदारनाथ देखो जैन देखो सोमनाथ देखो सब करेंडी कमल का बतन दबाएं भाजपा को जिताएं In the jungle of investments, there are companies which move slow and go nowhere. Only a few companies become rare, dominant, unchallenged and long-lasting. Presenting TrustMF FlexiCap Fund. Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully. This is our last chance! It's now or never! Go, go, go. You better get moving. Yeah, on that way. Because this is your last chance. I want you to join us. To win big. Lots have played and lots have won. This is gonna be great. And now, it's your turn. This is 100 Mania. And you'll get what I promised. 100 days, 100 blockbusters, 100 prizes. This is all I've ever wanted. Get watching, get playing, get winning! Enjoy your reward. 100 Mania Season 11, every night at 8.45, only on Movies Now and Movies Now HD. This is my first time. This is my first time. This is my first time. निचले सरसे रिकवरी की कोशिश में बाजार निफ्टी नीचे से करीब एक सो अंक सुधरने के बाद 22,375 के पास उलाइंस ओवेंट्री सी हिंडाल को से सपोर्ट बैंक निफ्टी में 540 अंकों की गिरावट सरकारी बैंकों में सबसे ज़्यादा गिरावट सेंट्रल बैंक, आयोवी, यूको बैंक में 2-3% की कमजोरी दिगज, SBI, PNB और यूनिन बैंक 1-2% नीचे दूसरी सरकारी कंपनियों के शेरों में भी बिकवाली हावी, SJVN, NLC, इंडिया, NBCC में 3-5% तक कमजोरी ITI कोचिंचिप याड राइट्स पी 3-4% नीचे कच्छे तेल में मस्बूती सिगों, NGC में खरिदारी शेर 5% की मस्बूती के साथ निफ्टी का टॉप गेनर जेफरीज ने खरिदारी की राइट के साथ कबर शुरू की लक्षे 390 रुपे LME के रूस के मेटल्स की ट्रेडिंग पर बैन लगाने से चुनिंदा मेटल्स शेरों में चमक हिंडारकों में करीब 4% की बढ़हत विदाता और नारकों भी 2-3% उपर पस्पूद बिसनस अपडेट से सानको गोल्ड में जोरदार तेजी शेर 17% चड़कर रिकॉर्ड उचाई पर चौतित माही में आई में 49% की ग्रोथ सारे 3% की तेजी के साथ एकसाइट 52 हफ़ते की उचाई पर पहुँचा मौगन स्टैनली की ओवरवेट रेटिंग लक्षर 373 से बढ़ा कर किया 485 रुपए बड़े डिविडेंट के ऐलान से आस्टे डियम में करीब 9% का उचाल कंपनी ने 118 रुपए के स्पेशल डिविडेंट का ऐलान किया टेसला ग्लोबल ऑपरेशन्स के लिए टाट एलेक्ट्रोनिक से खरीदेगी सेमी कंड़क्टर दोनों कंपनियों ने साइन किया स्ट्राटेजिक करार एकनॉमिक टाइम्स के सूत्रों के हवाले से खबर और आज जारी होगा मौनसून का अधिकारिक पूर्वा नुमान दुपहर धाई बजे मौसम विभाग की प्रेस कॉन्फरेंस निजी मौसम एजनसी स्काइमिट का सामान्य मौनसून का नुमान नमस्कार स्वागत है आप सभी का कॉपिट कनेक्शन में मैं हूँ आपके साथ कविता थपलियाल और इस शो में हमारी कोशिश होती है कि देश की दिगज कंपनियों के मानेश्मेंट से हम बातचीत करें ताकि अगर आप उन कंपनियों में पैसे लगाना चाहते हैं तो आपके पास उससे जुड़ी तमाम जानकारिया हो जो हम बातचीत करते हैं मानेश्मेंट से वो तमाम पहलिवों पर होती है तमाम मुद्दों पर होती है कंपनिय के वित्तिस थिति उनकी ओर्डर बोक विस् साथ मार्केट एक्सपर्ट भी होंगे लेकिन उससे पहले जट पर बाजार का एक हाल हम चेक कर लेते हैं जहां पर फिलहाल 22,300 के आसपास कारोबार होता हुआ एकंसाथ अंको की कमजोरी यहां पर हम देख रहे हैं और फिलहाल के लेवल्ट अगर हम देखे तो सेंसेक्स 73,670 के लेवल्ट पर पान्सो सत्तर अंको की Byंन इस्टी आप देखिये पान्सो पत्चेतर अंको की कमजोरी के साथ 44,918 पर कारोबार करता हुआ देखलाइन और एडवानसेज में क्लियरली उनिस सो अरसर डेखलाइन चार सो तेईस यहां पर एडवानसेज है तो फेवर्स यहां पर कमजोरी की ओर दिखाई दे रहे हैं थोड़ी सी हाला कि बाजार में रिकावरी, मिट कैप, स्मॉल कैप की बात करें तो यहां एक बैंक लगातार जो है तीन परसंट के आसपास की कमजोरी के साथ कारोबार कर रहे हैं उसके अलावा ओंजी सी लगवग 5% उपर है अभी भी हिंडाल को में हम देख रहे हैं साड़े तीन परसंट की तेजी है चुनिंदा मेटल शियर अगर हम देखें तो यहां पर खरिदारी का रुज़ानाता हुआ दिखाई दे रहा है नेसले में 1% की तेजी है लेकिन UPL, टार्टर कंजूमर्स, आइसाइसाय बैंक, अधानी पोच में हम देख रहे हैं 2% की कमजोरी के साथ कारोबार होता हुआ दिखाई दे रहा है तो clearly बाजार में यहां पर momentum जो है वो थोड़ जबलकर हमारे साथ जुड़ गए है तो गौरव मेरे खाल से यहां पर metal शेक्ट्र धातु शेक्ट्र जो action में है और एक ऐसा sector जहां पर थोड़ा सा हर्याली दिखाई दे रही है जी हाँ अगर हम आज actions की बात करें तो जैसे हमने देखा था कि gap down opening हमें देखने को मिला था पर उसके बाद एक अच्छी खासी recovery भी देखने को मिले है और इसमें अगर हम metals की बात करें तो काफी अच्छी से shine भी करें तो जैसे अगर company के नाम ले तो नाल को हो गया, हिंदाल को हो गया, इन companies है 3% से भी जाधा upside देखने को मिला है आज के दिन में और उसके साथ-साथ NMDC और वेदानता अगर हम बात करें तो इसमें भी हमें 1-2% से भी जाधा upside देखने को मिला था, बट इसी के दौरान अगर हम IT stocks की बात करें तो जिससे GoForge हो गया, LTTS हो गया, यह जो stocks है वो थोड़े डाउन देखने को मिले है, GoForge अज 3% से डाउन है, LTTS अज 2% से डाउन उसी के साथ साथ अगर HEG की बात करें तो उसमें भी हमें 52 weeks high देखने को मिला था, Thermax में भी एक काफी तेजी देखने को मिली थी और stock ने आज नया उच्चांक 52 weeks high का वो रीच किया है, बट अगर 52 weeks low में देखें तो एक कोई अगर consumer companies जो है, उसमें हमें कई पे यह जो companies दे अगर हम बात करें तो फिलहाल के लिए metals होगे या फिर oil and gas होगे यह काफी strong sectors है और जबकि IT sector और PSU banks में कहीं पे हमें गिरावट देखने को मिल रही है, बट आगे जाके इन sectors में हमारी नजर बनी रहेगी, क्योंकि काफी अच्छा momentum हमें आगे जाके इन sectors में देखने को मिल सकता है गौरफ धन्यवाद आपका मिट्र मार्केट आक्शन की तमाम हाईलाइट बताने के लिए और बाजार के दिगज या बाजार के एक्सपर्ट का भी एक टेक लेना बनता ही है बाजार की आज की चाल पर हमारे साथ जुर गए हाइफल सेक्यॉरिटीज के गिरिश सुदानी गिरिश आफटनून स्वागत थे आपका कॉपेट कनेक्शन में और चलिए बाजार का पहला कारूबारी दिन खतम होने की और बढ़ चुका है ठीक है मद्य दिन हो चुका है अब ऐसे में बाजार में ज जितनी कमजोरी कि हमने कारोबाई सत्र में उम्मीद की थी गिरिश उतना हम जादा नहीं जो है वो गिरे हैं काफी हद तक लोगों में बहुत पैनिक था और सब इंतजार कर रहे थे कि बाजार आज कैसे पैन आउट करेंगे तो ओवर आज की चाल को आप कैसे देखते हैं और आज अगर हम किसी भी तरह से बढ़िया रिकवरी कर लेते हैं कुछ अंतिम घंटों में तो क्या बाजार की करवट बदलेगी कल के सत्र में देखें कहीं पे बिना हम एक चरकफिकली टेंशन से गुज़र गए हैं और उसकी क्लारिटी अभी 100% है नहीं तो अगर बाजा जो एक लेवल है 22,000 का जो ब्रेंज है 22,000 कहीं पे भी में लिए बहुत स्टॉंग सपोर्ट के तौर पे काम कर रहा है जब तक यह नीचे नहीं आता इसके तब तक मुझे नहीं लगता है कि हमें बहुत समलके रहना पड़ेगा बहुत सेक्टर इंड स्टॉक स्पेसिफिक बट अगर देखें तो हेवी प्रेश हैं हमको बैंकिंग पीस उस इन सब में डेफिनेटली देखने के लिए मिला क्योंकि जो अलएडी काफी लेवल पर चल चुके थे तो उनका थोड़ा सा हमें एक पॉफिट बॉकिंग देख रहे हैं बट यह तो जो दो तीन सेक्टर से जिसने हमें समाला है इसकी वज़े से हम शायद नहीं गिरें जितना हमें गिरना चाहिए था क्योंकि ओवराल आगे देखें तो इंटरेशनल मार्केट काफी डाउन रहे तो में सुबह भी यही था कि हम एक रींज में वापिस ओपन जहू होंगे पर उसके बाद हम तीन सो सब्सक्राइब कि जाएगा अगर बागी सेक्टर के लिए अब हम फिल्हाल वाजा को खुंता वा अगर मेरे लिए निप्ति का एक स्टॉंग सपोर्ट है जैसे कि मैंने बताया कि 22,220 का जो लेळल है ये में लिए बहुत strong support के तौर पे काम करेगा क्योंकि अगर हम देखें कि एक range में हमने पिछले चापाक से 6 महीने के अंदर मार्च में भी हमने देखा था कि 25,100 का एक जो level आया था उससे वो 25,600 का एक range definitely चला तो कहीं पे भी यही रेक range है जो हम expect करें अगले एक से सबा महीने के टाइम पे देखें अंड हमें ये भी नहीं बोलना चाहिए कि हमाले लिए domestic का भी बहुत बड़ा event आने वाला है जो election तो until unless नए numbers भी है quarter numbers भी आना शुरू हो चुके हैं companies के तो factor यही है कि इसी एक range के अंदर बजा को चलना चाहिए इसी duration करता है चलिए हमारे साथ अब corporate connection में आज का management भी जो है वो जुड़ गया है सीधा हम इनी से सवाल जबाब का सिलसलाब शुरू करते हैं corporate connection में आज हमारे साथ अनराथी wealth के management से बाचीत होगी और 1994 में स्थापित हुई ये firm wealth management नतीजों पर दबाब देखने को मिला है revenue की बात करें तो लगबख 1% की बढ़हत देखी है लेकिन मुनाफ़ 2% और EBITDA की बात करें 9% कम हुआ है बाजार में जारी उताचरहाफ का नतीजों पर असर और F.I.25 के लिए AUM revenue growth guidance पर भी हम बात करेंगे है हमारे साथ जुड़के अननराथी wealth के chairman अननराथी और company के CEO राकेश रावल आप दोनों का स्वागत है हमारी इस बहुत खास पेशकरश में और चलिए यहाँ पर सवालों का सिलसला हम शुरू करते हैं और राटी सर आपके पास आएंगे तो FI24 का जो guidance है उसको clearly सपास किया गया है Q3 में लेकिन overall outlook अगर हम समझना चाहें company की strategies को लेकर और next 2-3 सालों की रणनीती को लेकर तो आप क्या कहेंगे देखिया outlook company का बहुत अच्छा है जैसे आपने देखा पिछले जब से हमने पॉब्लेक रिजर्स देना चालू करें हैं आप ताइपियों के बाद हर्स वर्ष हर पॉर्टर में 30 से 35 परसेंट की हमारी बड़ोत्री हो रही है पॉफिट में और हमारे मानना के अगले दो तिन सालों में हमने जैसे पहले का कि भी हमारा एवियम रेवन्यू बेस करी 20 परसेंट 25 परसेंट बढ़ना चीए और इसे आप से प्रफिट भी उसी लाइन में यह है कि हम लोग का जो बिजनस है वो कैश जनरेटिंग बिजनस है और उसके अंदर रिक्वार्मेंट ओव कैश फॉर कैपेक्स और उस प्रगार की चीजों की रिक्वार्मेंट बड़ी काम होती है उसलिए हम shareholders को reward करते हैं dividends के थूँ और उसी you know line में चलते हुए shareholders को reward buybacks के थूँ भी वो logical step है और जो हमने हमको लगा कि इस समय हम कुछ buybacks से भी offer कर सकते हैं इसलिए हम ने किया यह बताए हमें overall अगर हम sequentially देखें तो जो numbers आए है revenue के लिहाज से वो काफी flat दिखाए दिये हैं volatility रही है वाजार में यह भी हम कह सकते हैं लेकिन muted growth हमें पहली तमाही में नए वित्रवश की दिखाए देगी सी हमारा हम लोग हमारा concentration होता है year on year growth पर राइट और हमारा company का नियम है कि हम पहले quarter में अपने साल का more than proportionate business करना चाबते हैं and therefore पूरे साल में हम जो guidance है उसको meet करना चाहते हैं और पहले quarter में हो सके तो proportionately जादा जैसे कि अगर 25% है तो हम 26-27% करने की कोशिश करते हैं जिससे कि हमारा जो साल का guidance है उसकी solidity बढ़ जाती है and therefore quarter and quarter का जो rational है वो हम लोग इतना जादा उस पे तबज्जों नहीं देते राटी सार अगर हम wealth management की बात करें तो यहां पर एचनाई segment में काफी अच्छी performance आती भी दिखाई दी है एजाफा हुआ है numbers को लेकर large deals को लेकर भी लेकिन क्या यही same growth rate fi 24 के बाद अब हमें fi 25 में भी दिखाई देगी या आपको लगता है कि थोड़ा सा moderate हो जाएगा यह आखड़ा और यह चलन मेरे हिसाब से तो moderation नहीं आके ब्रद्धी आएगी क्योंकि दो चीज़ें आप देखिए एक तो wealth बड़ी रही है wealthy लोग बड़ी रहे हैं और सबसे बड़ी अभी भी बहुत कम लोगों को एक सही advice मिल रही है जिनके अपास अच्छे wealth manager हों तो मेरा इमाना है कि इसका growth जो है wealth जितनी बड़ेगी उससे ज्यादा proportionately business की growth हमारे ज्यादा होगी और जो कि आपने पिछले काई सालों देखा है कि हम जब सोचते हैं कि इतनी व्रद्धी होगी उससे ज्यादा guidance से ज्यादा हम व्रद्धी कर पा रहे हैं उसका कारणी यह प्रद्धी के market में इसकी बहुत अच्छी वह एक potential है और particularly व्याद मैंजमेंट कंपनी जो हमारी है मेरा मानना कि हमारी कंपनी जो प्यॉर व्याद मैंजमेंट कंपनी जिसमें और कोई काम नहीं है हम ना तो कोई इसमें लेंडिंग का बिजनस है ब्रोकिंग का कोई अधर बिजनस नहीं है तो ट्रूली स्पिकिंग एक प्यॉर वेल्ट मैंजमेंट कंपनी जो है होने के नाते हमारी ब्रद्धी और तेजी से हो रही है अगर मैं एक्सपेक्टेशन समझना चाहूं FI 25 से तो क्या होगी ग्रोथ ट्रिगर इसको लेकर आप क्या आँखेंगे सर्व हमारा AUM गाइडनस है कि हम 72,000 क्रोड तक पहुंचें जो 21% के करीब है उसी लाइन में 910 क्रोड का टॉप लाइन का है जो भी 21% है and I think the growth triggers lie in the new monies that we are going to be getting of course there will be some market increase which is there but substantially वो जो हम नए पैसा लेके आने वाले हैं उससे हमारी ये ग्रोथ होई जैसे पिछले साल हमने 7,000 क्रोड के करीबन नए पैसा लाइ थे हमारी उमीद है कि उससे हम कई जादा इस साल हम ला सके राठी सर ये बताएं कि फिलहाल अगर हम नई opportunities की बात करें और क्यूंकि बहुत जादा focus अब भी 30 टाउंस पर है छोटे मज़ौले शेरों में है तो वहां अपनी पहुंच बढ़ाने को लेकर किस तरह की strategy बनाई जा रही है response इन छोटे मज़ौ शेरों से क्या निकल कर आ रहा है response बहुत अच्छा है बलकि क्या है उन छोटे सेरों में अभी भी प्रॉपर वेल्ट एडवाइजर्स है नहीं और जा भी हम जा रहे हैं वहां बहुत तेजी से हमको growth मिल रही है पिछले दो साल में जितने नए centers हमने खोले हैं तेजी से बढ़ते जा रहे हैं और हर साल कम से कम तीन चार नहीं जो है center हम चालू करने का plan कर रहे हैं और वहां growth मिलेगी क्योंकि देखिए हर जगे पांच क्रोड के उपर के जो है वेल्दी लोग तो हर टाउन में मिल जाएंगे हर फोर्ट से हर सिर्थी में मिल जाएंगे इसने मेरे मनना है कि जहां जहां भी हम जाएंगे वहां तेजी से वहां भी growth हो है राकेश ये बताएं कि margins और profitability difference जो है private wealth में और digital wealth में किस तरह से उसको scale up करने की आपका इरादा है डिजिटल सेंग्मेंट को खासतरों से आप कैसे focus मिले रहे हैं सी हमारा overall जो margin है about 40% के आसपास का है और हम उस direction में जाना चाहते हैं और कई बारी जैसे हम बात करते हैं operating leverage वगारा की तो अगर हमारे को कुछ operating leverage से फाइदा होता है तो उसको हम business में वापिस invest करना चाहते हैं क्योंकि जैसे-जैसे business बढ़ेगा हमारे various functionalities को हम स्ट्रेंथन करना पड़ेगा क्योंकि foundation strong होगी तो वो बड़ा scale को झेल पाएगा and therefore our long term vision is that we should get we should maintain the 40% margin in our business so that we adequately reward the shareholders and as far as you know the digital wealth and other areas are concerned these are areas of great promise and we have reached a stage where they were you know burning cash to a stage where they are making marginal cash right however it's too early in the game to say as to which direction they will go वो किस direction में जाएगे हमें वो वकत बताएगा तो इसलिए हमारी हमारी निश्टा है कि हम उनको और बेहतर करने की कोशिश करें बट जो अगले तीन चार पांच सालों का हम इस company में ग्रोथ देखते हैं वो हम प्रोजेक्ट सिर्फ हमारे में बिजनेस के बेसिस पर कर रहा है फिल्कुल चलिए हमारे पास समय फिलहाल इस चल्चा के लिए समाप्थ हो चुका है राटी सर आपका और राकेश्ट्री आपका धन्यवाद समय निकाला और विस्तार से हमसे बात चीत की और हम भी फिलहाल एक ब्रेक के लिए रुकेंगे लेकिन ब्रेक के उस पार चुनिदा सेक्टर स्पेसिफिक बाते होंगी धातु शेत्रे की चमक बढ़ रही है इस पर बात करेंगे और साथ ही हमारे साथ ग्री सोदानी हमारे मारकेट एक्स पर चुड़े हुए है स्पेसिफिक स्टॉक पर भी इंसे बात्चीत होगी इस चोटे से ब्रेक के बाद इन अशोचिएशन विट सेट बैंक अफ इंडिया थे बैंकर तो अवरी इंडियन टेक्निकल चार्ट हो या फिर एफेंड हो किस ख़बर का होगा आप पर कितना असर वैपार जगर से जुड़े हुए हर मुद्दे का विशलेशन समझे मेरे साथ असान भाशा में प्रूथ बहुत अच्छी चल रही है अनाई अपने ट्रेडिंग डे की बहता रणी थी शॉर्ट कपरिंग से लॉंग माले में समय लगेगा यह एक मेक ब्रेक लबल है 200 दिंगी अवरेज के ऊपर आके हम ट्रेड करने लगे हैं बादिब भी काल रहा जोड़ी है मेरे साथ सिर्फ एटिनाव सब्डेश कर In the jungle of investments there are companies which move slow and go nowhere only a few companies become rare dominant, unchallenged and long-lasting presenting TrustMF FlexiCap Fund Mutual fund investments are subject to market risks read all scheme related documents carefully in the heartbeat of India's pulse comes a voice that resonates with the nation Padmaja Joshi Hi, I'm Padmaja Joshi and this is India Upfront Every evening on the show my aim is to come straight to the point you have supported me because you know I have a clear view you will know where I stand on each issue and I will also tell you why इस वीन आपनाष sorry when we have the all of this is done with a smile because you see and I know that myths speak the loudest and only fats and on my view I have no hesitation in being a front India upfront week nights at 8 p.m. वल्कम बाक आप देख रहे हैं कॉपर कनेक्शन और चलिए मेटल शेत्र की बात करते हैं जहां चमक आज अच्छी देखने को मिल रही है और एलमी ने रूस के मेटल की ट्रेडिंग पर दरसल रोक लगा दी है और इसका असर घरेलू मेटल शेरों पर भी दिखाए दे रहा है पूरा मामला समझते हैं हमारी सयोगी अशिशा से बताएं अशिशा जी हां डोमेस्टिक अलूमीनियम स्टॉक्स पे आज काफी तेजी देखने को मिल रही है हिंडाल को वेदान ता नैल को तीनोही काउंटर्स पे करीब करीब 2-4% का उच्छाल आज की ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिल रहा है और इसकी वज़ह ये है कि क्लोबल अलूम पर रिस्रिक्शन लगाया है रश्यन में अलूमीनियम और उसके साथ ही साथ कॉपर इसके चलते इन तीनोही मेटल रिलेटेट श्टॉक्स आज भारतिय बासारों में भी फोकस में है इसके अलावा कुछ और याद रखे कि कुछ इनवेंटरी पॉजिशन की बात कर लेते ह 31st March के हिसाब से total inventory के percentage की बात करें तो Russian aluminum करीब करीब 91% के आसपास था copper में 62% की inventory position थी और 36% nickel की लेकिन Goldman Sachs की एक report आई है और उनका मानना है कि immediately कोई action देखने को नहीं मिलेगा बिकुज ये केवल Russian metal UK और US वाले traders नहीं खरीद सकते लेकिन non-UK और US के traders ये Russian metal फिर भी खरीद सकते हैं और इसी के चलते analyst का मानना है कि impact शायद limited रह सकता है लेकिन फिर भी London metal exchange पर aluminum के prices बड़े, nickel के prices बड़े और इसी के चलते domestic aluminum players पर भी positive impact देखने को मिला शुक्रिया शेशा जटपर गिरीश सरा लेते हैं गिरेश अब ये बताए धातु शेत्र में फिलहाल कोई मौका बनतावा दिखाए दे रहा है आज तो यहाँ पर चमक है लेकिन ओवराल जो trend हमें अब दिखाए दे रहा है यहाँ पर थोड़ा सा इशारा और momentum अच्छी पकड़ की ओर ही है अब यह जो नया न्यूस है यह कहीं पर थोड़ा सा positive trend दे रही है हमारा फोकस अभी भी कंटीन हुई है हम इंडाल को विदानता गेल या पर एनमडी सी आप यह सभी सबी स्टॉक्स को देख सकते हैं इनका कहीं न कहीं पोजेक्शन हम लेके चली रहें अगले पिछले साथ से आठ दिनों के अंदर तो हम positive है है मेटल सेक्टर को लेके बट मेटल में इमीजेटली को पोजिशन बनाने के लिए तो डेफिनिटली हम सजेस्ट नहीं करेंगे क्योंकि ओवरल स्ट्च्चर मार्गेट का थोड़ा जगवेगरी conditions की विए से थोड़ा सा unstable ही है बढ़ हाँ जिनके पास भी positions है वो अपनी positions को hold करके रख सकते हैं अगर मेटल सेक्टर में बात करे जा है तो हिंडॉल को लेका हम थोड़ा सा बोलेश है जिसका target proposition हमने यहां से करेंगे 20% 25% का रे रखाए अगले एक साल के time के लिए जो कईबन 700 से 700 उपे के रेज के मिल रहा है युद के खत्रे को देखते हुए एरिंजा वस्तारा समित कई विदेशी एरलाइन्स एरान के हवाई शेतर से यहां पर इस्तिमाल से बच रही है और दूसरे वेकल्पिक रूट अपनाने से एर फैर पर अखिर क्या असर पर सकता है मारे सैयोगी सुमच इत्रव हो सकती है आगे जाते हुए इसलिए काफी एरलाइन्स ने जो अपनी फ्लाइट्स हैं वेस्ट पार अफ़ यूरॉप के लिए खास तोर पर उनको रिरूट कर दिया है विस्तारा ने जैसे अपनी फ्लाइट है उसको रिरूट किया है इंडिको ने इस्तानबुल की इसलिए ते बढ़ती जाएंगी उन्हें लगेगा कि ये लॉंग टर्म सुलूशन जो है वो इरान के उपर जाने का नहीं है तब ये फेर बढ़ सकते हैं 10 से 15 प्रतिशत की बड़ोतरी हो सकती है एक और फेक्टियर हो सकता है कि क्रूड प्राइस तेल के दाम उपर जा सकत हैं उससे भी एरलाइन जो है वो अपने फेर बढ़ा सकती हैं तो आने वाले कुछ महीनों में जब छुट्टियों का महौल रहेगा और लोग जाएंगे यूरप की तरफ और अमेरिका की तरफ तब शायद उनको जादा पे करना पड़ेगा जादा किराया देना पड़ेग चलिए इसी के साथ अगरीश आपका धनेवाद समय निकाला दशुका मादर्शुन किया और कॉपर कनेक्शन में मुझे भी इजाज़त ने ब्रेक के बात लेकर आएंगे स्टॉक पटाफ़र नमस्कार मैं हु कुष बताऊंगा शेर्ज ऐसे जो करेंगे आप तो खुष चानिये मेरे साथ कड़क शेर्ज रोज एटीनाव स्वदेश पर अगाएंगे लेकिन स्टेरिंग आपके हाथ हो में हो नेता से जनता तक गाओं गाओं शहर शहर सवालों के रास्ते तै करेंगे जबाबों का सब्सक्राइब लीजिए चुनावी खबरों की भरपूर मात्रा देखिए इलेक्शन यात्रा तर्फ टाइम्स नाव भरत बर गोल्ड के बिना आपका investment portfolio कैसा लगता है अधूरा क्योंकि गोल्ड के साथ आपके पास पावत होती है बड़े फैसले लेने की रिस्क्स और रिटर्न्स को बैलन्स करने की पावर आसानी से खरीदने और बेचने की इसलिए गोल्ड है आपका strategic advantage जिसके बिना आपका portfolio है अधूरा अपने portfolio को दे गोल्ड की पावर वर्ल्ड गोल्ड कांसिल मिडल एस्ट में तनाव और यूएस में महंगाई की चिंता से बाजार में चोतरफा गिरावट निफ्टी 170 रंग गिरकर 22,350 के पास बैंक निफ्टी 570 रंग टूटा सरकारी बैंकों में सबसे ज़ादा गिरावट सेंट्रिल बैंक आयोबी, यूको बैंक में भी 2-3% की कमजोरी दिगज, SBI, PNB और यूनियन बैंक में भी गिरावट दूसरी सरकारी कंपनियों के शेरों में भी बिक्वाली हावी, SJVN, NLC, इंडिया, NBCC में 3-5% की कमजोरी ITI, कोचिन शिप्याड और राइड्स भी 3-4% नीचे कच्चे तेल में मजबूती से, ONGC में खरिदारी शेर 5% की मजबूती के साथ आज निफ्टी का टॉप गेनर जेफ्रीज ने खरिदारी की राइड के साथ कावरेज शुरू की लक्षिर दिया 390 रुपे LME के रूस के मेटल्स की ट्रेडिंग पर बैन लगाने से चुनिंदा मेटल्स शेरों में चमक, हिंडाल को में 3% की बढ़ात वेदान था और नाल को भी 2-3% उपर मजबूत बिजनिस अपडेट से, सेंको गोल्ड में जोड़दार तेजी शेर 17% चड़कर रिकॉर्ड उचाई पर, चौथी दिमाही में आयमे 49% की ग्रोड 4% की तेजी के साथ, एकसाइट 52 हफते की उचाई पर पहुंचा मौर्गन स्टैनली की ओवरवेट की रेटिंग लक्षर 373 से बढ़ा कर किया 480 रुपे बड़े डिविडिन्ट के ऐलान से आस्टे डिये में करीब 9% का उच्छाल, कंपनी ने 118 रुपे के स्पेशल डिविडिन्ट का किया एराथ टेसला ग्लोबल आउपरेशन्स के लिए टाटा इलेक्ट्रोनिक से खरीदेगा सेमी कंड़क्टर, दोनों कंपनियों ने साइन किया, स्टेटिजिक करा, एकॉनिमिक टाइम्स के सूपरों के हवाले से खबर और आज जारी होगा मौनसून का अधिकारिक पूर्वा नुमान, दोपहर धाई बजे मौसम विभाग की होगी प्रेस कॉन्टरेंस, नीजी मौसम एजेंसी स्काइमेट का सामाने मौनसून का अनुमान नमस्गार, स्टॉक्स फटा फट देख रहे हैं आप, मैं हूँ आपके साथ प्रशान्त पांडे और मेरे साथ हैं मेरी सहियोगी पूजात्रिपाटी हो जाएए तयार अगले गंटे मारकेट के दुआधार अक्शन के लिए क्योंकि फटा फटा अंदाज में सेक्टर और स्टॉक्स को स्कैन कर हम लाएंगे आपके लिए कमाई के बहतरीन मौके अपने एक्सपर्ट के जरिये से बहुत सारे खास सेग्मेंट भी आपके सामने होंगे तो वो कौन कौन से सेग्मेंट हैं जरा उस पर निकाह डाल दीजे अपसे थोड़ी दिर में यानि एक बज़ कर 35 मिनट पर हमारे तमाम एक्सपर्ट आपको बैटरीन ट्रेडिंग आइडियास देंगे इसके बाद एक एक्सपर्ट आखरी घंटे में कहां ट्रेडिंग के मौके बन सकते हैं ये आपको जानकारी देंगे और चले बाजार की बड़ी बातों पर घौर कर लेते हैं तो मिड़ी लिस्ट में तनाव और यूएस में महंगाई से गिरावट जो है वो बाजार पर हावी होती नजर आ रही है एक वक्त प्याना की रिकावरी हमें नजर आई थी 400 के उपर भी गया था निफ्टी लेकिन दबाव निफ्टी बैंक पे भी 48,000 के पास 570 अंकों की करीब गिरावट यहां पर हमें नजर आती हुई बैंक निफ्टी में इसके अलावा मिड स्मॉल कैप पर भी दबाव बना है मिड कैप इंडेक्स एक परसंट नीचे हैं दबाव वैसे सरकारी बैंकों में भी नजर पियस यू बैंकों में जादा गिरावट देखी जा रही है आप देखिए आयो बी हो यू को बैंकों यह सभी 2-5% इस वक्त लुड़कते हुए नजर आ रहे हैं वैसे एक अपडेट जो था उसकी वज़े से मेटल शेरों में आज अच्छी खरीदारी देखने को मिल रही ह चुनिंदा मेटल शेरों में हम आज चमक साफ तोर पर देख पा रहे हैं जिसमें हिंडाल को जो है वो 3% उपर नजर आता हुआ तो चुनिंदा मेटल शेरों में भी खरीदारी है यह बाजार की एहम बाते चलिए अब आपको बताएंगे कि आज बाजार में यह जो गिरावट नजर आ रही है उसके पीछे की बड़ी वज़ा क्या है पहले तो ओवर दे वीकेंड हमने देखा कि इरान ने इसराइल पर हमला कर दिया चनिवार के दिन ड्रोन मिसाइल से हमला किया जिसके चलते भारी गिरावट हमने ग्लोबल बाजारों में देखी और उसी बढ़ते ग्लोबल टेंशन की कारण उसका असर हम आज इंडियन मारकेट पर भी देख रहे हैं क्योंकि अब ये जो टेंशन बढ़ रही है उसका असर सीधे सीधे कच्छे तेल पर पढ़ता हुआ दिखाए देगा और कच्छे तेल हम देख रहे हैं कि ब्रेंट क्रूट का भाव 90 डॉलर के उपर बरकरार है हाला कि अभी आगे देखना होगा कि इसराइल की तरफ से इसके बाद क्या जवाबी करवाई होती है अगले कुछ दिनों में क्या अपडेट वहां से आता है ये काफी इंपॉर्टन होगा देखना लागे उसके पहले हम देख रहे हैं कि ब्रेंट क्रूट अभी भी 90 डॉलर के उपर बरकरार है अगर टेंशन बढ़ी तो ये लेवल्स और भी उपर जा सकते हैं इसके अलावा अच्छे नतीजों के बाद अबावजूद आज टी सीएस में कमजोरी और इसके चलते कहीं अब संभावना कम होते हुए नजर आ रही है इसके अलावा डॉलर के मुकाबले रुपया भी फिसला रुपय में कमजोरी डॉलर इंडेक्स अब 606 की करीब आ चुका है और शुकरवार के दिन हमने देखा कि कैश मार्केट में एफाइस की तरह से भारी बिक्वाली भी हुई करीब 8,027 करोड की बिक्वाली एफाइस की शुकरवार के सेशन में भी देखने को मिली और आज भी वह वीक्नेस कंटीनू होते हुए नजर आ रही है अगर निफ्टी की बात करेंगे तो इस वक्त हम देखें तो 588 नीचे निफ्टी कारोबार कर रहा है और बैंक निफ्टी में भी कमजोरी बढ़ी है हलकी 590 अंकों की वीक्नेस के साथ निफ्टी भी कारोबार कर रहा है आज हमने देखा था कि गाप डाउन ओपनिंग हुई थी उसके बाद हलकी रिकावरी आई बाजार में और उसके 588 निफ्टी इस वक्त और बैंक निफ्टी में करीब करीब 600 अंकों की वीक्नेस अब देखने को मिल रहें दिंग के निश्ले स्तर पर कारोबार कर रहा है बैंक निफ्टी चुरिंदा मेटल और ओंजी सी ओलिंग गास कंपनियों से सपोर्ट जरूर है लिकिंबा की सभी से जेम फिनाशनल से कुछी देर में आएमके ग्लोबल के कपिलशा भी मौझूद होंगे उनको भी हम इंट्रिड्यूस करेंगे लेकिन अक्षे सबसे पहले आपके पास आएंगे क्या व्यू बन रहा बाजार पर आपका एम सपोर्ट लेवल सब क्या निकल कर आ रहे हैं मार् क्लेरिटी नहीं मिल पा रही है कि यहां पर अच्छा का सा रिकावरी कर पाएगा कि नहीं कि इसके आगे जो भी है ग्लोबल न्यूस डॉमिनेट करेंगे शॉट टर्म सेंटिमेंट्स को तो उसके चलते सपोर्ट अगर आपको देखना है तो आज अगर शॉट टर्म ट्रे तो क्लियरली एक कौशियस या डिफेंसिव स्टांस देखने को मिल रहा है निफ्टी पुट राइटर्स में तो थोड़ा सा कौशिन एडवाईस करूंगा जिनके पास है निफ्टी तो उनको 22-300 के नीचे स्ट्रिक स्टॉप लोस बना के चलना है थोड़ा उतार है फॉलिडे शॉर्टेंड वीक है तो उसके चलते उपर उपरी स्टर में हमेशा थोड़ा सा दबाव बना ही रहेगा और फिलाल जिस तरीके का सेट अप है 22-300 अगर ब्रेक करा तो 22,000 टेस्ट होने का डर है तो एक कौशिस व्यू मैंटेन कीजिए निफ्टी में स्ट्रि हमारे साथ इस वक्त एक और खास एक्सपर्ट जुड़ चुके हैं कपिल शाह भी हमारे साथ इस वक्त बने हुए हैं चलिए शुरू करते हैं अपना पहला खास सेग्मेंट और ये है ट्रेट का चौका तो कपिल आप से ही शुरुवात करते हैं बताइए आज ट्रेडिंग आइडियास के तौर पर आपको क्या पसंद आ रहा है तो यहां पर मेरा सबसे पहला चुनाओ M.G.L. कर रहा है क्योंकि गैस सेकर में आज के दिनों में आमने तीनों के दिनों स्टॉक्स ने काफी अच्छा ऊपर में मूव दिया हुआ है और यह मूव आगे जागे continue रहने की possibility बनती है तो 1437 के लेवल पे M.G.L. चल रहा है तो 1440 के stop loss से उसको बाइ किया जा सकता है और उपर में 1560 का लेवल से देखने मिल सकते है गैस सेकर्स में टेक्निकल स्ट्चर भी अच्छा बैट रहा है और उसमें कुछ फंडामेंटल ट्रिगर्स में हमें आते हुए दिखने मिल रहे है और दूसरा stop मेरा PN भी कर रहेगा कुछ दिनों पहले एक अच्छा सा breakout हुआ था आज के तारिक में रिटेस्ट हुआ है थोरा सा recovery हमें वहाँ पे देखने मिली दी तो 134 के लेवल के यहाँ पे एक बाई का भी बनता है 129 का stop loss रहेगा और उपर में हमें target इसके 145 के देखने मिल सकते हैं और MGL महानगर कैस यह पसंद आता हुआ ट्रेडिंग के तौर पर और बढ़ते आगे अब अक्षे आप पताईए आपकी strategy क्या होगी दो stock चुना है दोनों काफी मजबूत price structure है तो जिस तरीका का volatility आप indices में देख रहे हो तो मेरा मानना है कि शायद यह दो stocks को जादा affect न करे पहला stock को चुनाओ किया है BEL भारत electronics जो 235 के rate पर चल रहा है all time high पर चल रहा है तो इसमें आप 257 और 265 यह दो target area बनाके चले भी the stop loss of 221 और दूसरा trade रहेगा NTPC जो power क्षित्र में है और इसका भी chart structure बहुत ही मजबूत है और 262 के जो तरपे चल रहा है इसका projection बन पा रहा है 387 और 401 short term trading के नजरिये से यह trade में आपका stop loss बनेगा 350 को ठीक है तो यह सरा अक्षे जी की तरफ से NTPC में आप इस तरूपर खैदारी करके चल सकते हैं और इसके अलावा BEL भी अच्छा लग रहा है यहां पर भी आप तेजी करके चलिए और कपिल की में हम देख रहे हैं काफी शांदार तेजी लगातार देखने को मिलरे रिकॉर्ड लेवल्स चूरे अब इससे जो जुड़े stocks हैं उस पर एक बार आए ले लेते हैं आपसे जैसे की मनपूरम है मुथूट फैनांस सेनको गोल्ड जैसे stocks सेनको तो आज चल रहा है quarterly update भी आए हैं लेकिन अगर overall market को देखेंगे तो ये जो stocks हैं ये थोड़ा आज कम दबाव में हैं overall market में जिस तरीके का इस सब में उतार चड़ाव बना हुआ है और सोने में जो तेजी है उसको देखते हुए क्या इन कमपनियों को as a defensive play के तोर पर यूज़ करना चाहिए यहां पर नज़र रखें और मदूदास पर entry ले सकते हैं बिल्कुल पुझा जी मैं agree करता हूँ इस बात को कि current market situation में gold एक hedge या defensive bet उबर के आ रहा है तो जिन जिन कमपनियों का gold as a commodity में exposure है जिनकी अपने अभी बात की मुधूट finance चार्ट स्रक्चर भी बहुत मजबूत है और आप देखे तो गए कुछ ट्रेडिंग सेशन में मुधूट finance का 1350 से लेके 1660 यह one way journey रहा है चार्ट स्रक्चर बहुत है momentum strong है और 1750 से आपको जल्दी बनते हुए दिखेंगे तो मुधूट finance जरूर आपके portfolio में या trading bet अगर आप buy की तरफ देख रहे हो तो होना चाहिए मुधूट capital की अगर बात करें तो यह 302 है अभी तक इसमें जादा कुछ action नहीं है पर trading bet के साब से 320 तक यह stock चूँ सकता है और अगर मैं पात करूं मननपूरम finance की तो मननपूरम finance में भी more or less चार्ट structure है बहुत ही मजबूत है एक support area 185 से अच्छा का सा bounce back कर रहा है आज तो यह भी stock 205-210 के trading target बनते हुए दिख रहा है जल्दी तो मननपूरम, मुधूट, capital, मुधूट, finance यह तीनों stocks आप trading के नजरे से buy कर सकते बिल्कुल, तो अगर सोने में नहीं तो इस commodity से जुड़ी ही जो company है उस पर आप नजर रखे, मुधूट, capital, मुधूट, finance, मनपूरम finance, आज की कमजो बाजार में भी आप यहां पर entry ले सकते हैं, बाइंग के अच्छे मौके दिखाई दे रहे हैं, चलिए बागे बढ़ते रतनीश जी मौझूद है माय साथ, ओनलाइं पर रतनीश जी बताईए, क्या strategy हो गया आपकी तरफ से? साथ में 4 रूपे का stop loss रहेगा, 13 रूपे का target बनता है, जो loss हो सकता हो, 13,725 का, जो profit हो सकता है, 27,425 का, गयल का lot size बढ़ा है, तो अपने मेरे दर्श्रों को दे निवे दनेंगी फ़ड़ा सा, अपना risk reward को manage करके ही इसमें काम करें. गयल इंडिया 3% उपर है आज के session में और जो trend चल रहा है फिलहा मार्केट में उसे के साथ जाएगे, 250 की call खरीदे, 7 रूपे के असपास है, 13 रूपे के लक्षी के लिए आप यहाँ पर तेजी करके चाह सकते हैं, इसमें अधिक्ता मुनाफ़ा 27,450 का हो सकता है, एक risk disclosure भी को नुकसान होता है, थांक्यू रतनीश जी समय देने के लिए और यह रणीती सुझाने के लिए, एक छोटे से ब्रेक के लिए रुखेंगे हमिया आप पर आब अनेरिया मारे साथ, हर खबर, अब आपकी भाषा हिंदी में, इसमें मुझे लगता है, डिमांड चाधा सप्लाइक विजिसे क्रूप प्रैसे उपर चाह रहा है, बनिये चुटकी में चतुर, जिससे आप बना सकेंगे अपना पोर्टफोलियो मजबूत, जल्द लॉग इन करें, eTNOWSWADISH.COM बढ़ो, बदलो, देश के साथ Strong processes and risk management help you achieve your goal steadily प्रेज येखरा मेन और या प्रेशों आप्रेश लिए न्यून कार्षाब्स अप्रेंगा करेंदे लिए अब्री आइस्टार्यास करेंगार इदून। चालि के लिए इकलिक लिए इंटिस्पर्टरिय। यह जयार आफ इंदिसेज। कि अपना ही है और अपना ही है। अपने ही वोट से बने हैं बड़े बड़े पुल देश भर में हमारी लाइफ तो निकल गई बेटा हमारे टाइम तो अटकाना लटकाना लटकाना यही कल्चर होता था पर तूम लोगों के लिए बड़े काम करने वाला बैठा शिफ दस साल की स्पीड देख लो अटल सेतू स तुम देख लो चिना ब्रीज से वोगी मिल ब्रीज दे लो और इतना करके भी लुडी जी कहते हैं यह तो अबी ट्रेलर है एट ट्रेलर हमारे शबतने पूरा करनेा की गारेंटी मोदी जी तो उनको उजिताने की गैरेंटी किसकी? हम बाब बेटी की? कमल का बटन दबाएं, भाजपा को उजिताएं पापाजी, क्यामरा उल्टा है अपका? शरिशासन कहते हैं इसे इस ता हैं? पापा स्ट्रेस कम कर रहे हैं, घर नहीं बिकराना इसे बेचके नए घर का पेमेंट करना था लेकिन धंके बाएर से नहीं मिल रहे हैं पापाजी, घर बेचना है तो मैजिक विक्स पर आइए यहाँ पे हजारों सेलर्स मिलते हैं, ताको बायस से ताकि प्रॉपरटी जल्दी बिके, बेटर प्राइस मिले अब आप सीधे हो जाएए कुछ लोगों के लिए मैं टेड़े ही रोगा स्वागत है आपका प्रेक बाद और आप देख रहे हैं स्टॉक्स फटाफ़ट चलिए, अब ज़रा फटाफ़ट से कुछ स्टॉक्स पर चर्चा कर लेते हैं सामने आपके लेकर आएंगे अंबुजा सीमिन्ट जो की फिलहाल हरे निशान में कारुबार इस दबावरे बाजार में करता हुआ नजर आ रहा है इसके अलावा आपके सामने लाएंगे ब्रिगेड एंटरप्राइज़ क्योंकि चिन्नई में कुछ आफिस स्पेस डेवलप करने की खबरें सामने आ रही हैं तो इस पर भी चर्चा करते हैं और इसके साथ ही बात करेंगे हेजी लिमिटेड की जहां पर आज अच्छी तेजी नजर आ रही है लगवग साढ़े चार पॉसेंट की तेजी यहां पर मौचूद तो अमबुजा सीमेंट, ब्रिगेड एंटरप्राइज़ और इसके साथ ही हेजी लिमिटेड इन सभी पर जरा राय दीजी अक्षा जी पहले ब्रिगेड एंटरप्राइज की बात करते हैं 992 का करेंट मार्केट प्राइज है, चार्ट स्रक्चर मजबूत है अच्छा रिकावरी कराये गए कुछ ट्रेडिंग सेशन में एक रेजिस्टेंस पार करने की कैयारी में है जो है अब थाउजंड का, तो थाउजंड का आपको ध्यान रखना है जैसी ब्रेक करेगा बहुत पावरफुल मोमेंटम आएगा और जिस तरीके का चार्ट सेटाप है, मेरा माना है थाउजंड ब्रेक कर जाएगा और ग्यारा सो बी से ग्यारा सो पचास के टारगेट बनेंगे पर ये शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग बेट नहीं रहेगा, आपको होल्ड करना है पुजीशनली बाई करना है, उदी 15 से 20 ट्रेडिंग सेशन तो बाई या होल्ड फॉर टागेट ऑफ 1150, स्टॉप लॉस अपका बनेगा ये ट्रेड में 930 का, तो ब्रिगेड बाई बनेगा, दूसरा बनेगा HEG HEG की बात करें तो डे ट्रेडिंग में बहुत ही अच्छा कासा रिकावरी है पर जिस तर पे अभी HEG ट्रेड हो रहा है वो एक बहुत ही एहम रेजिस्टेंस पे आ रहा है एक बार में देखना चाहता हूं कि वो रेजिस्टेंस क्लियर कर पाता है कि नहीं तो थोड़ा सा कॉशिन है 2530-550 के आसपस आप प्रॉफिट बुकिंग कर ले HEG में और लाश्टले अब अगर अम्बुजा सिमेंट की बात करें तो अम्बुजा सिमेंट का ब्रॉडर चार्ट स्ट्रक्चर अभी भी मजबूत है बस शॉट टर्म ट्रेडिंग में हलकी सी नर्मी है पर वो कुछ जादा टेंचिन वाली बात नहीं लग पा रही है मुझे आप बाई करे पर ब्रोजिशनल से बाई करे या होल्ड करे 670-680 का टागेट बनते हुए जल्दी दिख रहे है मुझे सपोर्ट 580 तख है तो सपोर्ट की नीचे स्टोप्लस और 680 का टागेट अमबुजा सिमेंट में टाइम होराइजन 15 से 20 ट्रेडिंग सेशन की तो अमोबन आम तोर पर होता है कि जब इस तरह से हम तमाम स्टॉक्स की बात करें तो एकाद या जातर स्टॉक्स में जिस तरह दबावरे बाजार में दूर रहने की सला दी जाती है लकिन ये तीनों स्टॉक का इस वक्त पसंद आते हुए पॉजिटिव नजरिया अक्षा जी का इस वक्त आता हुआ चलिए एक इस वक्त की बड़ी खबर आपके सामने लेगर आते हैं खबर ये है कि चीनी शेरों पर आज दबाव देखने को मिल रहा है और चीनी शेरों में जो गिरावट है आखर क्यों नजर आ रही है आखर इस दबाव के पीछे की वज़ें क्या है इस पर जादा जानकारी के साथ विश्मोहन हमारे से होगी एक्स्क्रूसिव जानकारी के साथ जुड़ चुके हैं शुमोहनना बताएं आखर इस दबाव के पीछे का गनित है क्या देखे हमारे जो सोर्सेस बता रहे हैं जो चीनी मिलो से जुड़े हुए असोसेशन के लोग है वो कह रहे हैं कि चीनी मिलो पर आरोफ है कि वो जो डिस्पैच के जो डेटा है वो सही तरीके से सरकार को नहीं बता रहे है नॉमबर से जनवरी के तोरा जो GST के रिटर्न जो फाइल किये गए है उसमें उन्होंने जो बिकरी के नंबर जो दिये थे डिस्पैच नंबर दिये थे और उनकी जो स्टॉक होल्डिंग है उसमें काफी mismatch नजर आया है इस पर सरकार काफी सकत है और सरकार कड़ी चेताबनी भी सरकार की तरफ से जारी की गए है जल्द उस पर कुछ एक्षन भी हो सकते हैं हाला कि हमने तीवी के सामने बोलना नहीं चाह रहे है कुछ हमने मिलों से बाचीद भी की थी तो उनका कहना था कि 85% से 90% तक जो मिल है चीनी मिले वो बहतर तरीके से काम कर रही है उसमें 10-15% कुछ ऐसे लोग हैं जो सही तरीके से काम नहीं कर रही है उससे पूरे इंडर्स्री पर असर हो रहा है लेकिन सरकार की चेताब में सकत है अगर डिस्पैस डेटा में कुछ गड़वरी बिलती है मंतली कोटा जो सरकार की तरफ से जारी किये जाते है अगर उसमें कुछ मिसमैच मिलता है तो सरकार Essential Commodities Act और Sugar Control Act के तहत उन पर सकत कारवाई की जा सकते है तो यह ख़बर है और यही वज़़ हो सकती है कि चीनी मिलो पर आज को दबाब भी दिख रहा है तो यह वो तमाम एक तरह से कह सकते हैं कमिया या जिस तरह से पारदर शिता की कमी जो सामने आ रही है उसकी वज़़ज़ से भी दबाब नज़र आता हुआ अंदर खाने से एक खबर आपके लिए विश्यमोहन लेकर आए बहुत बहुत शुक्रिया करेंगे विश्यमोहन आपका और चलिए इसी के मदे नज़र जरा शुगर शेरों पर एक फ्रेश वियू ले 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 लेते हैं कुछ नाम मैं ले ले लेता हूँ अवद शुगर, बजाद जिंदुस्तान, बलरामपूर चीनी, त्रिवेनी शुगर और डाल्मिया भारत कपिल आपके पास आएंगे शुगर स्टॉक्स कुछ मैंने नाम लिए बताए क्या नजरिया बन रहा है दबाव सभी इस वक्त चीनी मिलों के शेरों पर नजर आ रहा है लेकिन वज़े तो हमने आपको बता दी रणनीती क्या होनी चाहिए ज़े, सब में विश्व मोजे ने जिकर भी किया था कि जो भी डिक्लाइनिंग मोटर में आई हैं तो जो भी इस विश्व के वज़े से मौनिंग में जहां भी सेलिंग बश्रा आ रहा था तो अभी काफी जादे स्टॉक्स में रिकावर होते हुए दिखता हूं तो जो सुबर सेकर का वन उनके लीडिंग स्टॉक है बल्रामपूर चिनी तो स्टॉक्स में सुबह में काफी गिरावर दिखने मिली थी लेकिन वह अभी सिर्फ एक परसंट से इसके गिरावर बनी रही है अलागे सुबर सेकर का ट्रैक्शन मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद नहीं आ रहा है क्योंकि थोड़े से फ्लाटिश मुमिंट में अभी कारोबार कर रहे है और बर्रामपूर चिनी भी एक नोट इंट्राइडी से नीचे में रिकावर कर रहा है लेकिन अभी इसका ट्रैंट और साइडवेज जैसा ही हम उसको गोल भाएंगे लेकिन दूसरा जो स्टॉक के एड पहरी हाद कि ये स्टॉक को दो परसंट के अरॉंड नीचे के लेवल पर है लेकिन टेक्निकल स्ट्रक्टर इसका बहुत ही रहा हुआ है ऐसे कुछ नुचे वज़े से एक बाइंग अपोर्चुनिटी हमें देखने मिलती है तो श्टॉक के लेवल पर चल रहा है श्टॉक नीचे में मैं श्टॉक को देख रहा हूँ तो कि 5.96, 5.95 जो आज के लो है वो काफी अच्छे सपोर्ट लेवल और वहां से हमें रिक्राव के देखने मिल रही है ठीक है तो शुगर स्टॉक में EID पहरी यह स्टॉक है जिस पर आप नज़र रख सकते हैं कुछ और स्टॉक पर एक्शन बन रहा है इस बीच मिटका स्मॉल काफ शेरों पर नज़र डाले तो कैपरी ग्लोबल में कच्छी बाइंग है स्टॉक अब 13% उपर 30 से आया है कपिल जी क्या सला देंगे आप कैपरी ग्लोबल में मौजूद अस्तर पे क्या कोई ट्रेड लेना चाहिए या फिर अभी अवाइड करें जिनके पास है वो क्या करें तो जो अप्साइड मोविटम पैले थी थोड़ी दिन पहले और थी अच्छी कासी मोविटम हो गई है और वहां पे तो मिला गया है तो मैं यहां पर एक momentum chance तो नहीं करना चाहूंगा लेकिन इसके 251 के resistance level है 251 के resistance level को उपर में power हो जाते हैं तो फिर से bullish continuation sign हमें देखने मिल सकती है और 280 level तक ही लेकिन यहां में 251 और closing basis हमें देखना होगा यहां फिर stock price के कुछ कुलोफ हमें देखने मिलता है तो next list इसका potential support level 227 के लेकिन यहां पर देखने मिल रहे हैं ठीक है तो Capri Global पर यह सलाब अब आगे बढ़ते हैं और रूख करते हैं अपने अगले segment का VIP share हमाई साथ आज का VIP share बताने के लिए हैंसेक्स security से महेश ओजाजी मौजूद है महेश जी थैंक इस सो मज समय देने के लिए बताई आज का VIP share क्या होगा गोड़ा प्रनूँ आज का VIP पिक अपना रहेगा वर्म ब्रेवरेज यह लेबल पर अपन 1370 के आजपास अपन खरीच सकते हैं स्टॉप लॉस एक 1328 का लगाई है तो यहां से एक यह वैली पर अच्छा लग रहे है ठीक है वार्म बेवरेज़ में तेजी करके चल सकते हैं अगर 30-6 महीनी के लिए 1450 से 1550 तक के लेवल आ सकते हैं स्टॉप में तो यहां पर आपके लिए खरीदारी करने की सला थांक्यू महीजी समय देने के लिए एक छोटे से ब्रेक लिए रुखेंगे हैं याप पर आप बने रिया मारे साथ इन असोसियेशन विट स्टेट बैंक ऑफ इंडिया थे बैंकर तो एवरी इंडियन मैं एक्सिस सिकुरिटी से राजेश पाल्विया मैं दूंगा आपको ऐसे ट्रेडिंग आइज जो कराएंगे आपको धमाकेदार मुनाफ़ा तो देखिए पाल्विया के पठाके शहर सिर्फ इतिनाव स्वदेश पर Attention startups, reach 25 crore people well within your budget and the guys on 10 TV channels in one shot, no TVC required Brand Startup Pack starting from just 1 lakh rupees Brand Surge, the special marketing startup pack for startup brands For more details, visit our website brandsurge.co.in or write to us at brandsurge at timesgroup.com Times Network, now or nothing Strong processes and risk management help you achieve your goals steadily and sustainably Nippon India Mutual Fund, wealth sets you free Mutual fund investments are subject to market risks Read all scheme related documents carefully Shrishasad says Baba stress is less stress, you don't get home You don't get home, you don't get home You don't get home, you buy a house, you buy magic bricks here Here thousands of sellers get a rose from a lakh of buyers So that the property will get a better price, you get a better price Wow! Now you go straight ahead Thank you My name is God bless you God bless you God bless you God bless you Global Chinatown There will be a story From the front of the street New request New Reck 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 सरकारी बंकों में सबसे ज़ादा घिरावत सेंट्र बांक, आयो भी, युको बैंक में 2-3% की कमजोरी, दिगज, SBI, PNB और यूनियन बैंक में भी कमजोरी दूसरी सरकारी कंपनियों के शेरों में भी बिक्वाली हावी SGVN, NLC, इंडिया, NBCC में 3-5% तक की कमजोरी ITI, कोचिन, शिप्यार, राइड्स भी 3-4% नीचे कच्चे तेर में मजबूती से, ONGC में खरदारी 6-6% की मजबूती के साथ Nifty का टॉप गेनर, जेफ्रीज ने खरदारी के राइड के साथ कवरेज शुरू किया, लक्षे 390 रुपे LME के, रूस के मेटल्स की ट्रेडिंग पर बैन लगाने से चुनिंदा मेटल शेरों में चमक, हिंडालकों और नालकों में 3% की बढ़ा मजबूत बिजनिस अपडेट से, सेंको गोल्ड में जोरदार तेजी, शेर 17% चड़कर रिकॉर्ड उचाई पर, चौथे तिमाही में आए में 49% की गुरूट चार परसिन की तेजी के साथ, एकसाईट 52 हफ़ते की उचाई पर पहुँचा, मॉर्गेन स्टैनली की ओर वेट ट्रेटिंग, लक्ष तीन सो तीहत्तर से बढ़ा कर किया, 480 रुपए बड़े डिविडिन्ट के ऐलान से, आस्टर डिये में करीब 8% का उच्छाल, कंपनी ने 108 रुपए के स्पेशल डिविडिन्ट का किया, एलान टेसला ग्लोबल ऑपरेशन्स के लिए टाटा इलेक्ट्रिक से खरीदेगा सेमी कंड़क्टर, दोनों कंपनियों ने साइन किया, स्टेटिजिक करा, एकॉनिमिक टाइम्स के सूत्रों के हवाले से खबर और आज जारी होगा मौनसून का अधिकारिक पूर्वा अनुमान, दोपहर धाई बजे मौसम विभाद की प्रेस कॉन्फरेंस, दीजी मौसम एजेंसी स्काइमेट का सामाने मौसून का अनुमान तो ये थी इस वक्त की बड़ी खबने हेडलाइन्स की शक्ल में, लेकिन एक खास नजरिया हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं बीजेपी के संकल्प पत्र पर निकुंज डाल्मिया का आखर क्या कहना है, हमारे एडिटर इन चीफ का आखर क्या टेक है, आई आए आपको सुनवाते हैं बीजेपी का जो मैनिफेस्ट वाया है, इसका जो पूरा फोकस है, वो मुदी की गारंटी और एक प्रकार की प्रामिस है, कि दोजार स्यतालिस तक भारत एक विक्सित नेशन कैसे बन सकता है हाला कि हम अंग्रेजी में बोल सकते हैं, कि that it is more of the same, मगर जो emphasis रहेगा, वो इन चीजों पर रहेगा, कि existing economic policies में कहां पर multiplication हो सकता है, कहां पर energy और आ सकती है, और कहां पर इनको बढ़ावा दिया जा सकता है कुछ focus areas, अगर भारत को एक development nation बनना है, तो सबसे important रहेगी growth, बीजेपी का manifesto इस बात की एक promise कर रहा है, कि सरकार या बीजेपी growth पर focus करेगी, और fiscal prudence जिससे हम कहते हैं कि important है market के लिए उसको compromise नहीं करा जाएगा, infrastructure, बीजेपी सरकार ने infrastructure के अंदर काफी बढ़िया काम क जाएगी, नहीं बीजली के plants लगाया जाएगे, नहीं railway के network बनाया जाएगे, इस पर अच्छा खासा focus रहेगा जो की multiplier effect कर सकता है, manufacturing, कोविड के बाद हमने देखा है कि manufacturing बेर रिन्यूट फोकस आ रहा है, यह focus BJP manifesto में खास तोर से दिखाया गया है कि वह इस पर जो focus है वह रिन्यूट फोकस रखेंगे, energy transmission, इंडिया की या भारत की जो energy needs है वह बढ़ेंगी, क्योंकि इंडिया के इंदर basic source of energy जो है वह hydrocarbon है, अर्थात oil या फिर koela, koela import होता है, oil पूरी तरीके से import होता है, BJP सरकार बोल रहे है कि हमें दूसरे sources of energy, solar, wind, green energy, hydrogen, green hydrogen, इन प्रकार से energy dependence कम करनी पड़ेगी और agriculture, BJP manifesto में खास तोर से लिखा गया है कि agriculture के अंदर pulses, oil, इनके अंदर इंडिया की import dependence, या नि हम जो हम भार से मंगाते हैं, उन पी dependence हमें कम करनी है, तो एक बड़ा agriculture के अंदर एक हब बनाने की बात भी करी गई है, तो एक काफी प्रकार से एहम importance है कि agriculture में भारत को self-dependence कैसे करा जा सकता है, अगर आप stock market के लहजे से इसको देखते हैं, तो उन companies जिनके energy transmission का play है, फिर business है, उनको benefit मेलेगा, road, airport, bridges, port, यह एक ongoing theme है, कुछ साल तक चल सकता है, यह, MSME को अगर एक प्रकार से सहुलियत दी जाएगी, credit lines को दी जाएगी, उनको NBFCs और खास करके PSU's बैंक को benefit मिलेगा, और अगर MSP बढ़ाई जाती है, तो short term के अंदर rural sector को भी फरक मिलेगा, अगर agriculture reform जाते हैं, तो पूरी पूरी rural economy को आने वाले सालों में काफे boost मिल सकता है ठेक है, तो आपने सुना हमारे एडिटर इन चीफ निकुंज डालमिया का खास नजरिया, खास विशलेशन, बी जे पी के गोशना पत्र और उनके आगी के तमाम विजन को लेकर कौन कौन से सेक्टर्स हैं, कौन कौन सी थीम हैं, जिस पर नजर रखनी चाहिए, कौन कौन स ऐसे एरियाज हैं, ऐसे से क्षेत रहें, जहां कि स्टॉक्स आगे और ज्यादा बहतर कर सकते हैं, रोड, इंफ्रा, पावर एनरजी, इन सभी पर नजर रहेगी, और चलिए पावर सेक्टर पर इसी नजरिया से जरा एक व्यू लेते हैं, अक्षे जी से, अक्षे अक्षे जो पावर स्टॉक्स हैं, जिन्होंने एक शानदार रैली दिखाई हैं, उनमें लोगों को करेक्शन का इंतजार रहता हैं, हम चुनाव और उसके आगे की थीम के हिसाब से भी इसे एक कह सकते हैं, कि फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट से भी देखें, तो बड़ी नजर रहती ह इस लिहाँ से देखें, तो यह जो आज की करेक्शन है, वो पावर की कौन-कौन से ऐसे स्टॉक्स हैं, या उसके आस-पास जो एहम अक्षेतर हैं, वहाँ मौके बन सकते हैं, ऐसे कौन से स्टॉक्स हैं, जो एक मौका हैं आज के लिए एंट्री लेने का? जी, तो आवर सेक्टर आप देखें, तो ओर आल गए तीन महिने से बहुत ही लाइम लाइट मे रहा है, और बहुत ही मजबूत ही से ट्रेड हो रहा है, तो इसमें सबसे पहले जो सबसे बहतरी इन चार्ट स्टॉक्चर है, वो बनेगा टाटा पावर का, टाटा पावर का क इसमें निवेश करना चाहे, दोनों तरीके से टाटा पावर ये फिट हो रहा है, ट्रेडिंग के नजरिये से, तो आपको बाई करके चलना है, चार्ट स्टॉक्चर प्रोजेट कर रहे है, ट्रेडिंग टागेट करिबन 475 तक, अगर आप थोड़ा और इसमें होल्ड करने चाहते हैं, तो 400 के नीचे बनना ही है, इसके बाद पावर ग्रिड की बात करें, तो पावर ग्रिड ये एक रेंज बाउंड है, स्टॉक्चर पर अगर आप निवेश करना चाहते है, आपका होराइजन तोड़ा 6 महिने के ऊपर हो, तो मैं कहूंगा सबसे बहतरीन स्टॉक है, जबी भी मार्केट गिरेगा, ये स्टॉक को जाधा अफेक्ट नहीं करेगा, वोलाइटल सिच्वेशन में भी ये आपको हेल्प कर जाएगा, और जबी चलेगा बहुत स्ट्रॉंग मोमेंटम पकड़ेगा, तो कि फिलाल अभी पावर ग्रिड अक्युमिलेशन जोन मे है, 260 और 290 ये एक रेंज है, तो ये रेंज में आपको ये ट्रेड करना है, फिलाल आपको एक्क्युमिलेशन में एक्क्युमिलेट करना है इसको, पोजिशनली जो 6 मैने की बात करी, उसमें 330 से 340 के टागिट्स मुझे दिकरेट आ, पावर ग्रिड में, स्टॉप लोस होने का 250 का, और लाश्टली मैंने आपको NTPC का तो मैंने ट्रेडिंग कॉल, आज आपके शो पे मैंने रेकमेंड करा है ट्रेडिंग बेट, तो अगर ट्रेडिंग या शॉट टर्म का नजारिया हो, तो आप NTPC चुन सकते हैं, तो NTPC for short term trading, टाटा पावर आप medium term के लिए और अगर आप बात करें power grid, तो long term निवेश के हिसाब से सोच सकते हैं, तो short term, medium term, long term, तीनों ही तरीके से आपको stocks बता दिये हैं, NTPC पर नज़र रखे power grid long term के लिए और टाटा पावर अगर आपको medium term नज़रिया चाहिए तो, Intellect Design, एक बार कपिल ये stock देखे, 3% उपर आ चुका है, थोड़े पहले खबर भी आई की company ने कुवेट की bank के साथ करार किया है, जिसके चलते एक बाई यहाँ पर नज़र आ रही है, पॉजिटिव खबर है company के लिए, Intellect Design 3% उपर, कोई trade लेना चाहिए इस तर उपर? वो अपने all that high से थोड़ा ही अभी फिसला हुए, जिसको हम corrective declining momentum कह सकते है, कोई major trend अभी भी positive है, उसके भीच में, एक discount sell kind of, एक correction अभी इसमें देख रहा है है, stock price का जो आज का जो low level का वो कहा तक हाफ है, इसके प्रायर support level के 965 के level के यहां पर, वहां से हमें rebound आता हुए दिखने मिल रहे है, लेकिन इस stock को IT sector as a wall अच्छा लहीं कर रहा है अभी, तो इसमें एक बड़े view तो नहीं बना सकते है, लेकिन trading के लिए, आज से stock में थोड़ रखेंगे और दीचे में इसके 1000 के stock loads रहेंगे, और prestige estates में भी काफी अच्छी तेजी आई है, stock में सूपे से ही तेजी थी, अब करीब-करीब 12% उपर आ चुका है, किसी ने trade के लिया हो, अगर अक्षर जी तो क्या करें, अब मुनाफा लेकर निकल जाए, या फिर अभी और तेजी के लिए रूख सकते हैं, prestige estates में, कोई BTST, STB trade लेकी जाना चाहिए इसमें, अगर short term trading के लिए आप धून रहे हो stocks, तो बिलकुल कल परसों के लिए दो दिन का अगर आपका time horizon है, तो prestige estates जो है, एक अच्छे का से trading support से आज bounce back करा है, trading के लिए से 1300 या 1325 ये दो target आपके बनते हों जल्दी दिखेंगे, आज का day low करीबन 1150 है, वो आपका stop loss रहेगा, तो trading के नजरिये से आप prestige buy करें या BTST करें, और अगर थोड़ा लंबा नजरिया भी देखें, जहां पे 3 महने के आउदी आप ये trade में ले सकते हैं, तो अभी भी chart structure बहुत ही मजबूत ह चॉपी है, 1100 और 1300 का range में सीमित है stock पर overall setup project कर रहा है कि शायद 3 महने के बाद, 3-5 months में 1450 से 1500 stock revisit हो सकता है, जो तरीबन इसके all time high level है, तो hold करिए अगर आपके पास share है, trading का तो मैंने आपको target stop loss दे दिया है, तो दोनों trading या long term innovation के लिए prestige stay में recommend करना चाहूँ ठीक है, तो ये नजरिया रहनीती इन stocks पर चली कुछ और stocks को भी अपने radar पर लेकर आते हैं, टाटा स्टील आज हम देख रहे हैं कि लगपक सबापसंद की गिरावट यहाँ पर नजर आ रही है, एक बार आपके लिए concor भी सामने लाएंगे, concor container corp में हम देख रहे हैं कि यहाँ भी लगपक 2% की गिरावट नजर आ रही है, तो concor और टाटा स्टील का पिल क्या विव बन रहा है? पिल की गिरावट ने खर रहा हुआ है, ताटा स्टील एक इंडेसिव जोन में भी ट्रीट कर आएं नीचे में जोसके लगाता है, लिएक सपोर्ट लेवर 160-159 की लेवल की यहाँ पर आता है, और उपर में स्टॉक प्राइस रहे हैं 167-168 की लेवल के यहाँ पर, आज से स्टॉक तो नहीं बनी हुई है, लेकिन अगर कुछ पोजिशन होती है, तो इसको शॉर्ट टम में 159 की ट्रेलिंग स्टॉकों से हूल करें, होपर में 167 तक के अपसे पोर्टेमिशन दिखनें फिर से मिल सकती है, और लूसर जो स्टॉक था पांपोर का, तो पांपोर में अभी इसके जो सपोर्ट लेवल था 926, तो अलमुस्ट वहाँ पर ही चल रहा है, लेकिन अभी तो कोई पायर्स की प्रिजन्स देखनें नहीं मिली हुए, तो यहाँ पर पहले में एक ग्रीन केंडल देखना चाहूँगा, उसके बार में अपकोर्स का अच्छा बैट बने पर अच्छी तेजी नजर आ रही है, और इसकी एक वज़ए है, क्योंकि वंदे भार ट्रेन के लिए 270 करूर का ओर्डर मिला है, रामकृष्णा फाजिन्स को, इसके अलावा अदानी ग्रीन में जो है, इसको भी फोकस में लाएंगे, क्योंकि एफ़ए 24 में ऑपरेशन 35% बढ़कर 10,934 मेगा वाट की बात सामने आई है, एर और इर बेसिस पर अगर हम देखें, हाला कि आज दवाव हम देख रहे हैं स्टॉक पर, तो अदानी ग्रीन और रामा कृष्णा फार्जिन्स, इन दोनों पर जरा भागवत साब राय दीजे, प्रसान जी, रामा बात करें, तो ट्रेडिंग के नजरिये से थोड़ा कमफर्ट नहीं बैट पार है मुझे, हलाकि स्टॉक का चार्ट स्ट्रक्चर बहुत ही मजबूत है, शौट टर्म में थोड़ा वलाटलिटी के शिकार हो सकता है, तो वहाँ पर आपको टार्गेट स्टॉप लॉस क्लिय बन पार है, इसलिए मैं कहूंगा किसी को निवेश करना है, किसी को ये ट्रेड में आप तीन महिना आप दे सकते हैं, तो ही आप ये ट्रेड ले, क्योंकि स्टॉक का स्ट्रक्चर बहुत मजबूत है, 600 का एक बेस बन चुका है, और अभी ये इमेज़ेट में 800 ये आपका है, और जिस तरीके का सेटाप पे 800 भी पार कर जाएगा, ये मेरा मानना है, तो फिलाल अगर थोड़ा सा टाइम दे के आप बाई कर सकते हैं, तो 800 का टार्गेट आपका पहला पड़ा हो रहेगा, उसके बाद 875 तक जल्दी है, आपको रामकृष्ण फॉर्जिंग में टा स्टॉक, रेंज है, 2000 का रेजिस्टेंस और 1650 का सपोर्ट, कोई क्लियर ट्रेड यहाँ पे नहीं बन पा रहा है, तो मैं कहूंगा कि आप इसे अवॉइड कीजिए, फिलाल जिस तर पे ट्रेड हो रहा है, ये कि पूरे रेंज के बीच के लेविल पे है, जब भी भी आपक नो ट्रेडिंग जोन में है, और जो रामकृष्णा फोरजिंग्स है, उसे आप पोजीशनल नजरिये से बाई करके चले, तो ये विस्तरत नजरिया इन दोनों ही स्टॉक पे, चलिए, बढ़ते आगे, अगला सेग्मेंट लेकर आते हैं, आपके लिए मुनाफिका और हमारे साथ आज जुड़ चुके हैं निल्मल बंक के अमिद भुतानी जी, अमिद जी गुड़ आफ्टरनून बताइए, आप्शन की रणीती आज के लिए क्या है? कि दूनों प्रॉंट का सेट अबाट घरा सेट यहां से अधून आज सब्सक्राइव लिए सेटन गुड़ आपड़ आते हैं, तो यहां से चाट प्रेटन में है, रहां से एक प्रेटन पार्मेशन का लिए ब्रेक आँ टेह देखने मिल दीदेब हैं, प्रेटने इस इंक create करेंगे 3700 का call option buy करेंगे जो अभी करेंटली 90 रुपर के असपस चाल वे हैं अपसे हैं में 120-130 का target रहेगा डाउन से हैं में 70 का stop loss रहेगा शुक्रिया करेंगे अमिद जी आपका इस एहम रणनीती के लिए तो HAL पे सेभी का risk disclosure बहुत तसो समझ कर अपने financial advisor की सला पे ही इसमें trading की सला दी जाती है तो ये risk disclosure आपके लिए जरूरी जो हमने आपके सामने रखा फिलाल या रुकेंगे एक छोड़े से break के लिए break के उस पार भी stocks और sectors पर चर्चर जारी रहेगी in association with State Bank of India, the banker to every Indian Stock market में portfolio बनाना हो सकता है मुश्किलों से भरा Market का उतार चड़हाव आपको कर सकता है confused Market match नीचे के level से करीब-करीब 200 point की recovery आई मैं Ajay Sharma आपको दूँगा सीधी और सठीक सला जिससे आप बना सकेंगे अपना पोर्फोलियो मजबूत इची ना स्वादेश, बढ़ो देश के साथ In the jungle of investments, there are companies which move slow and go nowhere Only a few companies become rare, dominant, unchallenged and long-lasting Presenting TrustMF FlexiCap Fund Mutual fund investments are subject to market risks Read all scheme-related documents carefully My name is Jitendra Kumar, I live in good town, private sector I work in Times of Nav Bharat, I'm from 2022 When I was a winner, I was very happy to be the winner of the contest And I told my wife, the first time, she was very happy to be the winner of the contest We will have won, when will you play and win? See, play, win, times now, Nav Bharat Yes, see, Jeevar, you are your own and you are your own votes And you are your own votes, you are in a big, big country हमारी लाइब तो निकल गई बेटा हमारे टाइम तो अटकाना भटकाना लटकाना यही कल्चर होता था पर तूम लोगों के लिए बड़े काम करने वाला बैठा है शिफ दस साल की स्पीड देख लो अटल से तूसे अटल टनल देख लो चिना ब्रीज से बोगी ब्रीज कहते हैं यह तो अभी ट्रेलर है हमारे सपने पूरा करने की गैरंटी मोदी जी की तो उनको जिताने की गैरंटी किसकी हम बाब बेटी की कमल का बटन दबाए भाजपा को जिताए मुझे लगता है कि हम दुनिया की कोई भी टीम को आरा सकते है ब्रेक की बाब आपका स्वागत है और अब चलिए कुछ और भी ट्रेडिंग आइडियास समझ लेते हैं यहाँ पर और रूप करते हैं हमारी अगले सेग्मेंट का पावर प्ले पावर प्ले स्टॉक में सबसे पहले शुरुवात अक्षे आपसे करेंगे बताई अक्षे कौन से दो स्टॉक सारे आपके रेडार पर ट्रेड करने के लिए जी यहाँ पर मार्केट कंडिशन्स देखके में एक ही बाई रखना चाहूंगा क्यूंकि मार्केट थोड़ा कम जोर है और उतार चड़ा हो काफी जादा है तो आपको जो है ओल मार्केटिंग कंपनीज में बीपी सील को देखना है जो आज डे लो के बाद अच्छा कासा डे ट्रेडिंग में रिकावर करा है तो 580 का सपोर्ट बनके दिख रहा है बीपी सील में जो एक 3-4 दिन का ट्रे हम बना के चलेंगे बीपी सील में बिता स्टॉप लॉस ऑफ 572 तो बाइ करें बीपी सील फॉर शॉर्ट ट्रेडिंग तो बीपी सील शॉर्ट ट्रेडिंग के लिए हाज से पसंद आता हुआ अक्षा जी को बढ़ते आगे और कपिल आप बताईए आपके रडार पे कौन स लेकिन उसी नेगेटिव मोमेटर भी और जैसे स्टॉप प्राइज के यहां पर आ रहा है जो तकरीबन एक साल से एजब ट्रेंग निविगेटर की तरह काम कर रही है विछ ने चाट-पांच एपीसोड में इसे मोमें अवरेज के सपोर्ट लेवले के बांस में दिखने मि लिए तो यह मोमेंटम आगे जागे चान्टिव भी हो सकती है 690 का लेवल है और स्टॉप लोज इसका 690 का बठेगा और उपर में टागेट हमें 720 से लेके 730 के लिखने मिल सकते हैं ठीक है तो जेस पील में आप के लिए सला और इसके अलावा एचेस पील बीपी सेल जैसे स्टॉक पर भी आई है और स्टॉक अब दो परसेंट नीचे आच चुका है दिंके निश्टे स्टर पर अलेंट का स्टॉक कारूबार कर रहा है अक्षर जी क्या कोई STBT ट्रेड लेना चाहिए L&T में जी STBT तो मुझे क्लियर नहीं हो पा रहा है क्योंकि रिस्क रिवार्ड का पे आफ जो है लार्सन एंटूब्रों में बनने पा रहा है तो STBT तो अवर्ड कीजिए पर जिस तरीगे का प्राइस सेटाप बन रहा है 3500 तक शायद स्टॉक टेस्ट हो जाए हलका सा और बिकवाली का दबाओ में 3500 चू जाए L&T में ये दिखके आ रहे चार्ट में तो फिलाल तो आप बाय तो न करें अगर बाय करना ही है तो 3500 के लिए बेट करें जिनके पास शेर है वो अपना स्टॉप लॉस 3475 का बना के चले तो ये है सला स्टॉक पर आपके लिए ये सला इस बीच इबार एस्टर डियम के स्टॉक को देखते हैं 8% ऊपर ये स्टॉक आज कारोबार कर रहा है 118 रुपर प्रतीश है कि डिविडेंट की भी कंप्री ने घुशना कि उसके बाद अब देखने है स्टॉक में अच्छी तेजी बनी हुई है कबिल जी इस स्टॉक आज के दिन तो काफी चल चुका है अभी भी मौके हैं क्या एंट्री लेने के लिए या फिर मुनाफ़ा लिकर निकल जाएं स्टॉक से मुझे लगता है कि स्टॉक का स्टॉक्टर भी अच्छा है पूर बाकी के सारे जो पीर्स नॉर्डर है वहां पर भी थोड़े सामें एक्रेक्शन लिख में मिल रहा है लिगिन दो तरी तल्वा अभी इस बड़िव मोटे कि स्टॉक पर इसका पर चल चुका है तो इसमें चंटरी भी नहीं ले जा सकती है और यहां पर को एक मेजर नेगेटिव भी नहीं है कि जिससे वज़े से हम इसमें प्रॉपिट बूग कर लें चल रहा है तो जिसने के पास होता है वो इसको बेशक होल्ड कर सकते हैं 525 के लेवल पे है इंट्रडे में थोड़ा साइक सेलि मानके स्टॉक प्राइस के आगे की मुमेंटर को हम राइट कर सकते हैं और आगे जागे प्योट लेवल के बिजिस में हम दिखते हैं तो 550 से लिखे 570 के लिए अपसाइट बॉटिम इसमें हो सकते हैं ठीक है तो यह नजरिया इन स्टॉक्स पे चर्चा कर लेते हैं चिन्न स्टॉक के इन तेजी का क्या फायदा उठाया जा सकता है तो MRPL और चैन्नाई पेट्रो अक्षर जी क्या रहा होगे चैन्नाई पेट्रो का चार्ट सेटप देखे मुझे ट्रेडिंग के लिए यह सेटप ठीक लग रहा है पोजिशनल के लिए अभी तक ज्यादा क्लेरिट वो रख सकते है क्योंकि 750 का एक बेस है और 1100 यह टार्गेट है फोड़ा टाइम लग जाएगा यह टार्गेट साने में पर आप बने रहे है ओर आल चार्ट स्ट्रक्चर मजबूत है MRPL की बात करें तो MRPL में भी आज अच्छी खासी जो है एक्शन है एक अच्छा कासा बॉटम से डे ट्रेडिंग में उचला है वापस कहूंगा ट्रेडिंग बीटी स्टी शॉट टर्म के लिए से आप बाई करें 240 के टार्गेट बनते होए दिखरें जल्दी 210 का सपोर्ट ह तो दोनों शेरों में जो है पहला शेर जो अपने बताया उसका सेटाप मुझे बेटर लग रहा है ओवर MRPL तो फिलाल ट्रेडिंग के नजरी से दोनों में बाई करने की में राय रखूंगा तो ट्रेडिंग के लिहाज से MRPL और चिन्नाई पेट्रो दोनों पसंद आते हुए चिन्नाई पेट्रो जाद बहतर नजर आता हुआ इस वक्त अक्षा जी को शुक्रिया करेंगे अक्षा जी इसके साथी कपिल आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद चर्चा में जुड़ने के लिए और कमाई के मौके बताने के लिए फिलहाल मुझे और मेरी सहयोगी पूजा त्रिपाठी को आप इजाज़त दीजिये लेकिन एक ब्रेक के बाद धुमाधार एक्षन मारकेट का आखरी घंटे का एक्षन मिस्क मत कीजिए क्लोजिंग कॉल्स में नमस्कार बजार में पैसे से बनता है पैसा सही सला और रन्नीती से बनती है बात मेरे साथ देखिये हर रोज कमाई की सोगात केवल एटीनाव स्वधेश पर वापजी, क्यामरा उल्टा है अपका शरिशासन कहते है इसे इस्ता है पापा स्ट्रेस कम कर रहे हैं घर नहीं भिकराना इसे बेचके नए खर का पेमेंट करना था लगिन धंके बाइर से नहीं मिल रहे है पापाजी घर बेचना है तो मैजिक बिक्स पर यहां पे हजारो सेलेज रोज मिलते हैं ताको बायस से ताकि प्रॉपर्टी जल्दी बिके बेटर प्राइस मिले अब आप सीधे हो जाएए कुछ रोगों के लिए मैं टिड़े ही रोगा प्रॉपर्टी इसके बिस्टेश सेलेजिव जल्स शेती अजलेज प्राइस बा सेथी एल्युट यूंड पो झालीव मिल्द फिर अफिर्ट व्यूंड ग्यूंड इस दिग्टेंड के विलागे सेलेट निवी। चार और वेस्ट start आपर कोसे फिंप इस्साफिक्षन स्यून gee इसों के इसलिंग इस inkं को इसलिशे फिंवल्ट किद tutor ब की इसलिव पांच बचांच टॉस्टछनुंन जिस दुनिया ने हमको समाला वो है अपने हवाले एटी नाउ स्वदेश पर अब है ना सिर्फ मार्केट की बारी कियां बल्कि है कमाई का भी अच्छा मौका हम आपको देंगे एक शांदार आइडिया हर पांच मिनिट में टेकनिकल हो या फंडमेंटल शॉट टर्म हो या फिर लॉंग टर्म अब सब कुछ मिलेगा आपको तो देखिये थार ट्रेडिंग टे सुबह आट बजे से शाम चांद सिर्फ एटी नाउ स्वदेश पर पढ़ो देश के साथ टेकनिकल चार्ट हो या फिर एफंडो किस खबर का होगा आप पर कितना असर कि वैपार जगत से जुड़े हुए हर मुद्दे का विशलेशन समझे मेरे साथ असान भाशा में ग्रोथ बहुत अच्छी चल रही है अनाई अपने ट्रेडिंग डे की वहतर अनीती शॉर्ट कवरिंग से लॉंग माने में समय लगेगा इसलिए एक मेक ब्रिक लेवल है द कोड़ी है मेरे साथ सिर्फ लीटीनाउस तवदेश पहर अच्छी मिडल इस में तनाव और युएस में महंगाई की चिंटा से बाजार मैच और तरफा गिरावट है निफ्टी 200 अंग गिरकर 22300 के पास है बैंक निफ्टी में 6500 अंगों का नुक्सान है दूसरे सरकारी कंपरीज के शेरों में भी आज बिक्वाली हो रही है एस्जी विएन एनलसी इंडिया एनबी सी सी एस्जी विएन में करीब 6% तक की गिरावट है आईटियाई कोचिन शिप्यार भी आज 3-4% नीचे कच्छे तेल में मजबूती से ओवन जी सी में आज हुई खरीदारी शेर करीब 6% मजबूत साथी निफ्टी का टॉप के इनरवी बना जैफ्रीज ने खरीदारी के राय के साथ कवरेज को शुरू किया है लक्ष दिया से सेंको गोल्ड में आज जोरदार तेजी है शेर करीब 18% बढ़कर रिकॉर्ड उचाई पर पहुंच गया चौतिती माई में आए करीब 40% बढ़ी है 4% की तेजी के साथ एकसाइट 52 हफतों के उचाई पर पहुंचा मौगन स्टेली की ओवर्ड रेटिंग है लक्ष 333 बढ़ाकर 485 किया गया कि बढ़े डिविडेंट के ऐलान से एस्टर डियम में करीब 8% तक उचाला है कंपरीन 118 रुपे के स्पेशल डिविडेंट का एलान किया है टेसला ग्लोबल ऑपरेशन के लिए टाटा एलेक्ट्रोनिक से खरीदेगा सेमी कंड़क्टर्स दोनों कंपनीज ने साइन किया स्ट्रेडिजिक करार एकनॉमिक टाइम्स के हवाले से आई एक ख़बर और कुछी देर में जारी होगा मौनसुं का अधिकारिक पूर्व अनुमान चंद मिन्टों में मौनसुं मिभाग की प्रेस कॉन्फरेंस होगी निजी मौसुम एजनसी स्काइबेट ने जारी किया था समाने मौनसुं का अनुमान नमस्कार प्लोजिंग कॉल में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हूँ अभी शेक सत्वर्तम और मेरे साथ है मेरे सेयोगी डिम्ती का अखराब कमजोर ग्लोबल संक्योतों की चलते बाजार में आज हो रही है विकवाली निफ्टी है करीब 200 अंक नीचे 22,500 के आसपास कारवार कर रहा है और सेंसेक्स की बात रहे तो 700 अंकों से जादा की ग्रावट है निफ्टी वैंक में ग्रावट कहीं जादा सीवियर कहेंगे क्योंकि डेड़ परसेंट के आसपास ता की ग्रावट है 700 अंक नीचे है निफ्टी वैंक और 47,900 की नीचे आकर कारवार कर रहा है हम देखने की मिडलिस्ट में तनावत फ़रा सा बड़ा है इस्राइल और इरान के बीचे संघर्ष की आशंका है और उसके चलते क्रूड में उबाल है और ये तमाम सेंटिमेंट आज बाजार के ले नेगेटिवली प्ले कर रहे है आगर आप O.N.G.C. को देखेंगे तो क् खबरों वाले को शेयर तो चल रहे हैं लेकिन बाजार का अगर आप O.N.G. अगर आप सेंटिमेंट देखेंगे तो वो थोड़ा सा कमजोरी है इस वक्त चार सो शेयर है हरे निशान में और उसके मुकाबले 2000 शेयर निशी पर लाल निशान के साथ कर रहे हैं कारुबार क्लोजिंग ट्रेड में आपको हम ये बताएंगे कि आखरी की घंटे में क्या बाजार में रिकावरी आएगी क्योंकि सुबह के सतर में जब आपको सौड़े दस बच छोड़के गए तो आल्मोस्ट यही लेविल थे और उसके बाद थोड़ा बहुत उतार चड़ाओ हमने बाजार में देखा और फिर से वही लेवल आ गये हैं 22,300 वाले आगे बढ़ने से पहले आपको ये बता देते हैं कि इस शो में आगे हम खास क्या करने वाले हैं दो बच के 35 मिनट पर आपके लिए हम लेकर आएंगे closing trades दो बच कर 40 मिनट पर options के champion आपके सामने लेकर आएंगे यानिकि options का एक धवाकेदार trade आपके लिए हम बताएंगे market at 3 यानि कि वाजार खुलने के बाद शेरों को लेकर कौन सी बड़ी खबर आई है और क्या action हो रहा है उससा पूरा का पूरा जाजा हम लेंगे market at 3 में खबर गर्म है हमारे ये खास सेग्मेंट होता है जहां पर हम dealing room का चेक लेते हैं और समझते हैं कि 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 शेर को लेकर किस company को लेकर खबरे चल रही है और BTST, STBT treat होगा 3 बच के 15 मिनट पर 200 के आसपास कारवार कर रहा है मिड़केप पर स्मॉल के पर आज दबाव है मिड़केप इंडेक्स हमने दिखा था कि शुरुवाती कारवार में तक्रीबन हजार अंक फिसला था हलकी सी recovery हालां कि वहां पर हम देख रहे हैं अभी भी एक परसंट नीचे है लेकिन स्मॉल के इंडेक्स के बात करें तो स्मॉल के इंडेक्स में करीब करीब तीन परसंट के आसपास तक की भारी भरकम गिरावट हम देख रहे हैं आज फिर सी प्रेशर के साथ कारवार देख रहे हैं हालां कि एलमी पर रूस के मेटल्स पर पैन लगा है और उसके चलते हम देखने की चुनिंदा जो मेटल्स हैं वहां पर खरदारी हो रही है हिंडालकों में नालकों में वदानता में आज हम अजबूतिक साथ कारवार देख रहे हैं हिंडालकों का शियर है तीन परसंट जे की बाजार में आज कमजोरी है क्यों कुछ पॉइंटर्स हैं उसके जरी आपको हम समझाने की कोशिश करते हैं तो इरान ने शनिवार को इसराइल पर ड्रोन मिसाल से हमला किया है हालां कि इसराइल ने 99% जो अटाक्स हैं उसको विफल कर दिया हालां कि उनके मिलिटरी बेस को निशाना बनाया है इरान ने और ये कहा है कि उनका इंटेंशन इस हमले के पीछे मिलिटरी बेस को ही निशाना बनाने का था और और इस कारवाई को आगे बढ़ाना नहीं चाहते हैं बाजूद इसके बाजार में सिंट्रिमिंट कमजोर होते हुए हम देख रहे हैं कच्चे तेल में उबाल बढ़ा है ब्रेंट क्रूड का भाव 90 डॉलर के उपर कारवार कर रहा है अच्छे नतीजाय थे टीसिस के बावजूद इसके शेयर में हम कमजोरी देख रहे हैं शुरुवात में ऐसा एक बार लगा कि चायद रिकवरी की कोशिश होगी लिखे ना जैसे से दिन बीता है गरावट बढ़ी है और इस वक्ट टीसिस का जो शेयर है करीप दो परसंट की गरावट के साथ कारुबार कर रहा है इसके लावा इनफोसिस में विप्रू में भी हम गरावट के साथ ही कारुबार देख रहे हैं एक से डिएट परसंट तक ये शेयर करना पड़ेगा डॉलर के मुकाबले रुपया फिस्ता है डॉलर इंडिक्स है 106 के करीब इसके लावा शुक्रवार को हमने देखा था कि कैश मार्केट में एफ इसकी जो नेट नेट जो सेलिंग थी वो थी 8000 टॉन रुपय की तो यह कुछ पॉइंटर सें जिससे हम आप की ग्रावट के पीछे की वजहें क्या हैं लेकिन क्या बाजार यहां से समलेगा क्या यहां से थोड़ी से रिकावरी देगा आपको पचास अंकी 75 अंकों की आखरी के घंटे में यह समझते हैं डिंपी से जहां सुबज छोड़ गये थे फिर से लेविल जसके तस 200 अंकों क कि ग्रावट निफ्टी में अगला एक घंटा कैसे होगा आखड़ी क्या संकी दे रहें उस अभी आखड़े भी रिखाएंगे और इस बीच एक प्रेस कोंफरेंस भी दिखाना चाहेंगे आएंडी के प्रेस कोंफरेंस से जादा इंपोर्टेंट है पहले एक बर वहीं चल एक प्रेस्लिम लहां लाएंगे औरिपस एक बाती कि इस हैंपले की ऑला कर् siन में गुला कोंफ हो घंडे को ऊसी इस अज़ी कि तह," अड़ की जाएंगा comma 2 एक जई विन नाएंगे शवन प्रेस ऌने कि वहीं थे ग88 को कूला उतरCS आबस्रू विंजवी मॉंति आएं it is a favorable condition and also you know that this year, maybe the last few years we are able to provide this forecast not only from statistical but also dynamical forecasts so that we are able to give the spatial distribution of rainfall over season. So this is in general and maybe if you want any specific we can have a question and answer later. Before that, I want to have a little more detailed presentation from Dr. Mohabhatra, Director General IMD, so he can present, and then later on we can take up some of the questions from you. Thank you very much. Thank you, sir. Aaj ki press conference in the press and the media friends ko hardik shwagat hai, joh yahaan uposti te, aaj ki press conference me, haam 2026 ka joh long range forecast monsoon season ka hai, woh haam jari kar raha hai, haamare joh forecast ki shahaf se, puri desh mein 2026 jakhnefrasteem monsoon, ritunisht varsak samanye se adhik honne ka smawana hai, jaham samanye bolte hai, woha 96% se 104% tuk hota hai, aur 104% se jab baris long period average se jahadha hoota hai, tab isko above normal, yani samanye se adhik bolha jata hai, quantitatively, mani, maunsoon ke koji dhikkat dhikkat naihi hai, abhi taq ki jitri mei press conference amne suni, joh pointers amne nose ki hai, usi sasafse monsoon 6% bata ryei hai, aaj bazaar chalye na chalye, aaj bazaar ruk bhi jahe na, toh aap ka kam ben jahe ga, 22,300 bhout important hai, 48,000 ke jitna kariib jake hem bend karenge bhout important hai, minne lilye last ka e ghenita bank ki recovery jadha noticeable hooggi, minne nifti se koji dhikkat naihi hai, bank nifti ki recovery dhikkat aaj or minne subhse bank nifti pe jadha critically watch kar raha minne satt joh meeman hai, usmei sqrreen pa ryei hai, saniya agrawal aap ko dhikhen ke pahal upar aap ko subhse mulchandhani dhikhen winndo me, aap dhonoh meeman ho ka baut shukri thank you thank you very much sammih dheni sajara chijay aap se hum lelete hai, phir aap ke intelligence ki to sarah pahala nifty bank nifti ke baare bata aap ko dar koi kisi tere ki dhikkat ya koi problem nazara rye to bata dhikyye ee ka routine girawet hai to us kum jheel lenge lenge leken ek structural problem hai to phir nif paheng phir bata do good afternoon dimpy to dhe bilkul agar is particular nifty kate structure ko dhe to is bar ki joh rally thii woh 21,700 se shuru hoi thii or 22,700 750 kre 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 ha ha pere ha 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 ki abhi joh correction a raha ya to abhi joh sell off a market me yoh corrective nature ka ha 22,222 22,200 ye market kre important support raha agar market in levels kre niche close ho ta hai to phir market me dhikkat te bade ghi phir us wakt ha bade dhanna ba chal niche correction ka mid point hai to mid point pe a chuk hai in fact yaha pere contra view ke saath kuch kuch kharidari ki jaja sakti hai kyunki joh imd se report anna chahi tha woh report a chuk hai bha bha ki jit unsolved issues te bha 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 clarity a chuk ki exactly ane wale 4 5 mne kya ho sakti hai ha bha 22,000 200 ka stop loss rakhye in levels pere contra kharidari ki jaja sakti hai market 22,000 200 se lekar 22,600 ya 700 kareng me trade kareng nazer ae gha bha bank nifty mne thudu si dhikkat hai kya bank nifty 48,000 ke niche trade kareng kareng jaha pere 47,700 dat 8,000 kareng kareng så can bih kareng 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 para confusion clear हो जाए कि हमको इस समय करना क्या है भाव दिखाना बड़ी बात नहीं है तो सब के mobile पे आ रहे हैं लेकिन mobile पे यह नहीं आ रहा है कि इसको खरीदना है बेचना है इसलिए TV दिखा जा रहा है तो इसलिए आप आए के ठप पे जरूर लगाए है गेस्ट को आप भी सुने हम भी सुने और ताकि पता लग पा है हमको करना क्या है आगे बढ़ जाए शरीकान लगे हाथ एक काम आप और कर दो अपनी जरा ट्रेडिंग कॉल्स भी बता दो बिल्कुल तो देखे मुझे लग रहा है कि इन लेवल्स पे फेडरल बैंक को लॉंग किया जा सकता है जो एक सो पचपन के करीब ट्रेड कर रहा है काफी अच्छा टेक्निकल बैटन बना है कई दिनों से एक रेंज के अंदर ये ट्रेड कर रहा था अगर आप देखेंगे तो जनबरी से अभी तक 160 के उपर जाना इसके लिए मुश्किल था और वैसे ही 140 के नीचे भी ये स्टॉक गिर नहीं रहा था अब मुझे लगता है कि based on oscillators ये स्टॉक ready है 160 के लेवल्स को तोड़ते हुए एक बार 170 से लेकर over 80 के लेवल्स दिखा सकता है तो current लेवल्स पे फेडरल बैंक को खरीदे रिस्ट रबार रशो काफी अच्छा है 155 में खरीदे 150 का stop loss रखें targets 170 और 180 के नजर आते हैं साथी साथ मुझे लगता है कि चू के market में अभी भी थोड़ी सी एक mixed activity चल रही है तो current levels पे DVS laboratory क्योंकि pharma stocks, pharma sector में हम कुछ profit booking देख रहे हैं हमें लगता है DVS laboratory को current level से short करें stop loss यहाँ पे रखे 3760 का यानि 60 point का stop loss रतना है target से नजर आते हैं 3550 के यहाँ से lower levels पे खुलते हुए नजर आ रहे हैं तो DVS laboratory को short करना है फेडरल बैंक को long करना है ठीक है फेडरल बैंक long है और DVS lab short है एक long एक short की रणनिती के साथ बाजार में शिकांच जी की आज की strategy शिकांच जी आपको जल्दी जाना है बहुत शुक्रिया आपका आपने समय निकाला और बाजार के साथ साथ अपने शियरों पर भी अपना view हमारे साथ शियर किया है ठीक ही चलिए अपने बागी experts के भी closing trades दे लेते हैं और अंशुल जी आपके पास आएंगे बताइए आपके trades कोन से हैं क्या आपके पास भी एक long एक short pair trade है और फिर आप तीजी वाले सौदे के साथ ही जाना चाहेंगे नमस्कार अप्षिक जी नमस्कार टिंपी जी अप्षिक जी मैं शीकान जी के साथ aligned हूँ निफ्टी में मुझे भी यहां से buying लग रही है सुबह जब options का champion दे रहा था तब भी मैंने कहा था कि 22 या 375 मिट के chart पे swing low था उसको हमने hammer candle के साथ reject किया है और अब उसी hammer candle के mid के आसपास हम आके trade कर रहे हैं तो 22 या 300 जो support है वो अपने आपको prove कर रहा है और यहां से 22, 400, 450 तक की bounce back rally मिलनी चाहिए problem सिर्फ एक है कि bank nifty का support यहां से 200 point नीचे है 47, 700 के आसपास तक तो थोड़ा सा यहां पे bank nifty में bounce back slow हो सकता है बट एक बार जहां bank nifty support टेस्ट कर लेगा दोनो bounce back के लिए जब align होंगे तो nifty में ज्यादा अच्छा trade मरेंगा अंदर long side और last 2 मेने से मैं कहते आ रहा हूँ कि metal stocks बहुत तेज है तो आज पहला buy call मैं metal में ही दूँगा national aluminum buy करके चलना चाहिए अगर daily candle देखें तो तीन दिन के lose के नीचे morning एक field की formation दिया है तो भी long कर सकते है दोनों case में target on the upside 192 rupees कर रहेगा दूसरा mid caps में select mid cap counters में तेजी दिख रही है उन में से एक है आर्किट प्लाई 83 हफतों का बड़ा base बना है carbon handle pattern की formation है last 2 weeks में बहुत अच्छे volumes के साथ base का breakout दिया है 104 रुपए में तो यहां से 110-112 रुपए की range में इसको buy करके चलना चीए 100 रुपए का closing basis का stop loss रहेगा 136 रुपए का pessimistic target रहेगा अगर 4-6 मेने stock को समय देते हैं क्योंकि earnings और sales भी rising है 4-6 मेने का इसको समय देते हैं तो 175-180 तक का भी stock में target मिल सकता है तो 135-136 immediate target है 175-180 थोड़ा सा का time देते हैं तो यह target बनेगा यह दो buy call रहेंगे मेरी तरफ से ठीक है और्किट प्लाइव बहुत ए अग्रेसिव target हम कहेंगे अंशुल जी की तरफ सी फिलहाल के 136 लेकिन 186-185 के भी दारे इसमें खुलते हुए दिख सकते हैं सुमिझ जी आपके share कौन से हैं सर बताइए आप खरदारी करेंगे और फिर विक्वाली को भी कुछ सोदे हैं आपके पास अबिशेक जी बिलकुल हमारा यहाँ पे buy का ही call रहेगा मैं दो portfolio stocks to add करना चाहूंगा for the swing trades delivery base और अगर आप term की बात करें तो approximately three to six months के लिए यहाँ पे रहेगा पहला जो है वो रहेगा capri global देखे stock ने काफी अच्छा है कि अपना base formation किया है 5 से 6 session पहले भी stock ने एक ही दिल पे 13% का movement दिया तो और आज के ऐसे downside session में भी stock अभी भी almost 13% अप है तो यहाँ पे आप dips को utilize कीजिए 245-248 का rate है कभी भी आपको downside मिल रहा है till the levels of 230 आप accumulate कीजिए stock को हमें लग रहा है कि 290 and 315 यह दो target अपने achieve कर सकता है stop loss maintain कीजिए 222 का जो दूसरा है Zydus Wellness Zydus Wellness पे देखिए काफी अच्छा है एक trend line breakout stock को आया हुआ है और अपना एक जो resistance होगा दो दिन से continue यहाँ पे support ले रहा है और closing basis पे भी आ रहे हैं तो हमें लग रहा है कि आप इसे भी accumulate कर सकते हैं for the target of 1735 and 1804 stop loss रहेगा 1544 का ठीक है तो आपके भी दोनों शेर हमने notice कर लिए है सुमिच जी आगे आपसे और भी चर्चा करके कुछ और शेर भी आपसे पता करेंगे पोने 800 पॉइंट की गिरावट है बैंक निफ्टी पे आए अगर आप हमको गंभीरता से सुन रहे हैं तो हमने आपको एक बात कहे थी कि मैं आपको निफ्टी को तो मैं ICU से निकाल के वार्ड में जाने की परमीशन दे सकता हूँ लेकिन बैंक निफ्टी को नहीं दे सकता में लिए ज़्यादा क्रिटिकल बैंक निफ्टी है और आप देखो आप बैंक निफ्टी ने सारा मूड खराब करके रख दिया ना के वल मूड खराब कर रखा बलकि एक चीज़ और खराब कर दी आप्शन्स ट्रेडर्स के सारे के सारे मनोबल को तोड़ के रख दिया इसलिए आप्शन्स के अंदर जो बचा हुआ ट्रेड है बहुत गंभीरता से अराम से कीजिए हमने सुबह मना भी कर दिया था कि आप्शन्स के ट्रेडाज मत लीजेगा आज दोनों तरफ के लोगों को वो कही नगी फसादेगा और कुछ-कुछ वैसा ही हुआ है बाजार के अंदर अब क्या करना है अब कौन से आप्शन्स आपके लिए बहतर है बताने के लिए जीम फानेशल की सोनी पटनायक हमार साच लुड़ रही है आप्शन्स का चेंपिन के साथ अरी ये कहा से फाइर कर रहे है भाई या है सोनी जी बताईए गडाफन बैंपी जी सारे दर्शकों को यहां पर जो हम रेक्मेंड करना चाहते हैं वो है निफ्टी में बैर्फुट स्प्रेड 18th April के एक्स्पाइडी आज जो भी गडाउन हुआ उसके बाद निफ्टी का एक हलका सा रीका भी देखने को मिला था 22,400 तर गया था बच सस्टें भी कर रहा है वो है क्रिटिकल पॉइंट है कि वो सस्टें ने कर पा रहा है और इन फाक अभी डे लो की तरफ वापस जा रहा है निफ्टी और बैंक निफ्टी दो रहो बैंक निफ्टी का भी क्लोजिंग आज काफी वीक आ रहा है 48,000 के नीचे ब्रेक किया है इन फाक 47,800 को भी ब्रेक है तो ओवराल दोडों इंडिसिस में हम देखेंगे इससे थोड़ा सा यहां पर ब्रकरा रहने की कंटीनु कर सकता है निफ्टी पोजिशन मुझे लगता है 22,150, 22,100 को भी एक बड़ टेस कर सकता है As long as 22,400 के ऊपर क्लोजिशन में देपाता है थोड़ा से यहां पर बीपनेश रहेगा इसलिए बेर पुट और स्ट्रेड स्ट्राटेजी यहां पर रेकेमेंड करना चाहते है आपको भाई करना है 22,300 पुट उप्शन भाई कीजिए आप 80, 85 के रेंज पे अभी थोड़ा से ऊपर आगया है अगर आपको प्रीमियम में थोड़ा से डिक्लाइन अजर आते है तोबर्ज 85,88 आप बहां तक बाई कर सकते हैं और सामने हेज करने के आपको 22,200 के पुट उप्शन सेल करना है 50-51 के रेंज पे आप सेल कर सकते हैं आपका दोनों कमबाइन प्रीमियम यहां पे जो बनेगा प्रीमियम आउटफलो है 28 रुपे का असपास आपका प्रीमियम आउटफलो रहेगा जो कि मैक्सिमम रिस्क और मैक्सिमम स्टॉपलोस है यह और टागेट आपको यहां से 60 पॉइंट्स देना है इसलिए आपका मैक्सिमम रिस्क असपर दी प्रीमियम आउटफलो 14 रुपे बैठेगा और मैक्सिमम रिवर्ड तीन हजार होगा तो यह उसी वीव पे भी आ गया है कि यहां से निफ्टी 22,200, 20,100 के रिंश को एक बार टेस्ट कर सकता है इसलिए सेफ है कि आप स्प्रेड में काम कीजे इन केस भी अगर कल मार्केट 22,500 हो भी जाता है विच इस गुड इन पैक्ट अगर हो भी सकता है तो इन पैट केस आपका मैक्सिमम रिस्क सिर्फ यहां पे 28 रुपे का ही जाएगा जितना आपका यहां पे आउट फ्लो है प्रीमियम का तो आप बेर स्प्रेड दे रहे हैं यानि कि जहां पे खड़े हैं वहां की पुट को खरीद लेते हैं वहां से मंदा करेंगे जहां तक जाना है वहां के पुट को बेच देंगे वहां से तेजी कर लेंगे इसलिए पुटे बेचने की रिकमेंडेशन नीची जाके और अगर आपको लगता है कि नहीं बहुत हम ऐसे नहीं कर सकते हैं तो सीधा सीधा बताओ तो फिर इसका एक जवाब है रुक जाओ एक जवाब है नो खृद्दारी नो शौटिंग फिर रुक जाओ अगर आप एक कर सकते हो तो इसका पूरा इस्तेमाल करना इसमें आधा मत करना आधे चक्रवी का इस्तेमाल करोगे तो फिर मारे जाएंगे ठीक जी पूरा करना जब भी आप करना ठीक पूर्ब सब्सक्राइब करने के लिए और इस सारी चीज़ आपने जम को जो नोटिस करवाई है इसको हम जरूर जरूर आगे ध्यान रखेंगे और ट्रेड भी देखेंगे खेर आगे बढ़ते एक दो शेयर जरा और भी पता करने की कोशिश करते हमारे मैमान है सनी अगरवाल उनसे अगर मिडल इस में टेंचन एसकेलेट नहीं होती और पूर्ड आइल कहींने के तुड़ा रिट्रेस कर जाता है तो मुझे लगता है कि एक अच्छी अपर्चुनिटी है बाय ओन बीप की अधर करन जुच्चा सिर्फ थोड़ा सा स्टॉक स्पेसिफिक रहना होगा तो जि जिसमें कंपनी एक मार्केट लीडर है ये एक अच्छा बैट हो सकता है अगर किसी का तीन से छे महने का होराइजन है सिमिलरली अगर किसी का शॉर्ट टम होराइजन है शॉर्ट टू मिडियम टम मुझे लगता है कि कैलकेटा इलेक्ट्रिक CESC जो की वन अब दे लार्जेस्ट पावर कंपनी है इस्थान इंडिया की कैलकेटा में इनका काफी स्ट्राउं प्रेजन से क्लोस तो 1.5 डाइम प्राइस तो बुक चल रहा है मुझे लगता है कि यहां भी तकरिबन 15 से 20 परसेंट रिटन जो आगले तीन से छे मैने में आते हुए देख सकते हैं तो थोड़ा सॉप पैसिविक रहना होगा और जो भी मार्केट में करेक्शन है हलांकि थोड़ा कॉशेसली काम करना होगा लिब्रेज की सला नहीं दूँगा एक अच्छा मौका है कॉलिटी बिजनेस को पोटपोलियों में आड़ करने का और जिस तरह से कल एक रूलिंग पार्टी का जो मैनिफेस्टो आया है ये क्लियरली एक इंडिकेशन है कि इन केस ये गौर्रमेंट कंटिन्यू करती है तो जो एक्जिस्टिंग इतनी भी फ्लैक्शिक स्कीम है उसमें कहीं ने कहीं हम कंटिन्यूटी आते हुए देखेंगे और लॉंग टर्म के लिया से डेफिनेटली काफी स्ट्रॉंग रहेगा काफी सारे सेक्टर के लिए इस्पेशली एक सेक्टर जो मुझे इसमें काफी अट्रेक्टिव लगा हुँ था कि शिप बिल्डिंग सेक्टर जो हम देख रहे हैं कि काफी रोबस्त और बोके कंपनी लेक कोचीन शिपियाड मज़व डॉक आल इस कंपनीज सेक्टर के लिए पावर सेग्मेंट में थोड़ा ध्यान रखने वाला है अगर में रिपीट करते तो इस सेग्मेंट अभी भी बहुत कुछ है देखने लाइक तो आप सीएसी के बारे में नोटिस भी करवा रही है देखिए इसी समय की वेट हो रही होती है आप तो गिरावट आई तो आप अच्छे शेर फंडमेंटल वाले शेर्स भी देखना अच्छा आपको लग रहा है कि सनिय अगरवाल जी का हम रिसर्च को अपना काउंटर चेक करवाना चाहते हैं जरूर काउंटर चेक करो अपने वित्यसलाकारों से भी पूछो और अपना भ के साथ तो कुछ और बहतरीं ट्रेड और कुछ इंपोर्टन रिसर्च है वो भी आपके सामने रखेंगे आपको देंगे एक शांदार आइडिया हर पाँच मिनिट में टेक्निकल हो या फंडमेंटल शॉट टर्म हो या फिर लॉंग टर्म अब सब कुछ मिलेगा आपको तो देखिए हर ट्रेडिंग टे सुभा आट बजे से शांचार सिर्फ एटीनाव स्वदेश पर पढ़ो देश के साथ चिनाव ब्रीज से बोगी ब्रीज देख लेगे और इतना करके भी मोधी जी कहते हैं ये तो अभी ट्रेलर है हमारे सबने पूरा करने की गैरंटी मोधी जी की तो उनको जटाने की गैरंटी किस की? हम बाब बेटी की? कमल का बटन दबाएं भाजपा को जटाएं छट टपक रहे हैं अरे शिप्ट करने वाले है ना पापा तस घर मिल लेकी दे रहे हैं इसलिए तो घर मैजिक मिक्स पे देखे प्रॉपर्टी की पूरी इंफरमिशन भीत एक्सपर्ट एडवाइस और पंदरा लाग से जादा प्रॉपर्टी ऑप्शन्स हैं गुड़ अटलीस मेरा घर तो लाखों में एक होगा बैंकिंग शिरो ने आज बाजार का मोड बिगाड़ के रखा है डेड़ परसंट नीचे स्डेफसी बैंक और अगर हम आई सी सी बैंक की बात करें तो सवाद दो परसंट के आसपास ही गराब अठेते हैं दो हेवी वेट्स निफटी बैंक हैं जो ना सिर्फ निफटी बैंक बलकी बाजार पर भी प्रेशिर बनने का काम कर रहें रेलाएंस हलका सपोर्ट है लेकिंवों सपोर्ट इतना जाता नहीं है कि बाजार को ऊपर लेकर आपाए अभी दो सो अंग नीचे निफटी कारवा है बताने के लिए हमारी सेयोगी पूजा हमारे साथ जुड़ गई है पूजा बताईए ओंजी सी क्यों चलना शेयर आज यह जी ओंजी सी में जो आज तीजी आई है उसके पीछे काफी सारी वज़ा है पहले तो जेफ्रीज की जो रिपोर्ट आई है वो काफी पॉजिटिव है और इसके चलते हैं आज सुबह से ही स्टॉक उपर है जेफ्रीज ने खरिदारी की राय के साथ कवरेज शुरू कर दी है स्टॉक पर और लक्ष 390 का दिया है जेफ्रीज के शेयर के जेफ्रीज ने शेयर पर जो लक्ष दिया है उसके मताबिक जो मौजुदा भाव है उ वेफ्रीज ने फ्री कैश फ्लो बढ़ने और कर्ज घटने की भी उमीद जता ही और वितवर्श 24-26 के दौरा मुनाफे वाली ग्रोथ की उमीद भी इस रिपोर्ट में कहा गया और इसके लावा क्रूड ग्रास प्राइजिंग में रिफॉर्म से भी प्रॉफिटेबिलिटी म आने वाले समय में बढ़त होगी ओएंजिसी आज से नी पिछले काफी समय से चल रहा है अगर इस साल पूरा देखेंगे तो निफ्टी में करीब 2.78% के मुकाबले ओएंजिसी में 37% से जादा की बढ़त देखने को मिली है और 5 मार्च को ओएंजिसी का शेर 52 हफते के अप इसराइल पर हमला के उसके बाद हमने एक तेसी देखी अभी इसराइल के तरफ से क्या कुछ डेवलप्मेंट होते हैं ये भी देखना होगा लेकिन बाजार थोड़ा डरा हुआ है निवेशे थोड़ा चिंता में हैं और इसके चलते हम कच्छे तिल में आने वाले समय में दुजिया भर के बाजारों की नजर अटिकी हुई है नबे डॉलर के पार अभी भी कच्छा तेल कारोबार कर रहा है लेकिन ये ओंजीसी जैसी कंपनियों के लिए फायदे मंद होगा क्योंकि क्रूड में बढ़त से इंग कंपनियों को फायदा मिलता है हाला कि विंट्फ गिनर है करीब 6% के आसपास की तेजी है और जेफ्रीज नहीं ये भी कहाए कि ये जो शेयर है ये डिसकाउंट पर ट्रेट कर रहा है अगर निफ्टी के लॉंटर्म एवरी से गराब तुलना करें तो वैसे भी इस साल करीब-करीब 35-40% के आसपास रेटन दे दिये हैं ओं स्टीम कंपनीज होती हैं वो चाहें ओएंजीसी हो ऑईल इंडिया हो इन कंपनीज को फायदा मिलता है कच्छे तेल में गर्मी का और ये दोनों चीज़ें क्लब होके आज कमजोर बाजार में भी ओएंजीसी को 6% ऊपर ये कर रही हैं सनी आपसे एक बार ओएंजीसी पर व बना था आप भी बताएंजीसी आपके इसाब से अभी भी मौके हैं इसको खरीदना चाहिए अभिशेग जी इसमें कोई दोर आए नहीं है कि ओएंजीसी प्रॉक्सी प्ले ओन प्रूड ओयल प्राइस और जिस तरह से प्रूड ओयल के दाम बड़े हैं उसका सिधा-सिधा बेनेफिट हम O.N.G.C. को आते हुए देखेंगे और अगर मैं वैलूइशन की भी बात करता हूँ तो अगर मुझे आकड़े मेरे सही है तक्रीबान तीन साड़े तीन लाग करोड का मार्केट कैप है O.N.G.C. का आजके डिट में सालाना पचास हजार करोड रुपे कंपन और जब तक क्रूड ओयल के दाम बॉयन्ट रहेंगे 80 डॉलर के उपर रहेंगे मुझे लगता है कि सिदा सिदा बेनिफिचरी O.N.G.C. रहेगा अगर वहाँ भी कहीं दिक्कात आती है तो हम देखेंगे कि गैस प्राइसेस में भी कहीं के एक उच्छाल आते हुए देख सकते हैं इसका भी सिदा सिदा बेनिफिचरी O.N.G.C. रहेगा जब तक क्रूड मजबूत है जब तक कि उबाल है तब तक O.N.G.C. की भी चाल दुरूस्त रहेगी आपके लिए यह सला सनी की लेकिन हमारे से होगी गौरो हमारे साथ जुड़गे हमारा खास सेग्मेंट लेकर मार्केट एड थ्री गौरो बताइए बाजार में कहां पर एक्षन हो रहा है तो जैसे आज हमने देखा कि एक रिकवरी हमें देखने को मिले थी मार्केट में और सबसे पहले आज रिकवरी के बारे में अगर बात करें तो बात करते हैं इंटलेक डिजाइन अरेना की क्या को फेल हाल में ही ुए बैंक efक कुवेत के साथ जो नाशनल बांक के साथ करार था वह अभी एकस्टेंड हो चुका है और अभी ये जो आइशनल बैंक वर्ल्ड के उसको इस कंपनी की टेक्नोलोजी है वो प्रोवाइड हो चुकी है और इसी के चलते हो अगर हम स्टॉक में भी बात करें तो एक तेजी देखने को मिली थी अगली बात करते है आर के फोर्जिंग की क्योंकि कंपनी को फिलहाल में ही वंदे भारत के लिए एक और म करने वाला है और इसी के चलते होए अगर हम स्टॉक में भी देखे तो एक तेजी देखने को मिली थी स्टॉक ने आज 3% से भी ज्यादा परफॉर्म किया है अगली बात करते है थर्मैक्स की क्योंकि कंपनी ने फिलहाल में ही एक मैनुफेक्ट्रिंग फेसिलिटी चालो की है पूने में जो की वाटर वेस्ट वाटर ट्रीट्मेंट सेलूशन के ऊपर रहने वाली है और यह जो फेसिलिटी है वह आगे जाके डबल भी हो सकती है क्यापासिटी में ऐसे कंपनी का मानना है और इसी के चलते हुए अगर हम स्टॉक में भी बात करते हैं एक तेजी दे का कॉंट्रिब्यूट कर सकता है और इसलिए इस स्टॉक में भी हमें आज तेजी देखने को मिली थी और आखिर में बात करते हैं रिलाइंस इंफ्रा की क्योंकि फिलहाल में ही जो SBI और IDBI ने मैंकरिप्सी का क्लेम किया था मुंबई मेट्र वन प्रोजेक के अगेंस जो क पर हमने देखा कि रिलाइंस इंफ्रा देड़ तक्ये से भी जादा ऊपर था तो आगे जाके खबरों के दम पर ये सब स्टॉक्स काफी इंपोर्टेंट रहेंगे क्योंकि एक और भी जादा तीजी हमें आगे जाके देखने को मिल सकती है ठीके गोरों बहुत शुक्रें थैंक्यों वेर्मेज तक का पूरा लेखा जोका देने के लिए तीनों मैमान मेरे साथ त्यार है आज सुमित हैं अंशुल जैन हैं सनी अगरवाल हैं उनसे हम फटावर से कुछ एक स्टॉक्स और पता करते हूं चलते हैं और मैं रिस्क स्टॉक्टर अभी पॉजिटिव है जो लोर आट गैप डाउन हुआ था स्टॉक्स ने काफी अच्छी रिकावरी दी हुई तो मुझे लग रहा है अभी जिनके पास होल्ड है आप बने रही है स्टॉक में न्यू पोजिशन अगर किसी को बनानी है तो 580 का एक स्टॉक्स के उपर क्रॉस कर रहा है तो मुझे लग रहा है कि अपना पिछला हाई भी क्रॉस कर सकता है डेट इस अरूंड 610 20 तो जिनके पास होल्ड है सेम विल बी जटार्गिट तो यहां पर बात हो रही है स्टॉप लोस की स्टॉप लोस आप 552 का यहां पर मेंडिन की लिए एक जन कर रहे आपको और दे रहे पोने 800 पॉइंट की गरावट है बैंक निफ्टी पेर और एकरीश 47,800 के नीचे है निफ्टी के बारे में जन कर दे रहे हैं यह 22,300 के नीचे है आज क्लोजिंग बहुत क्रिटिकल है आज की क्लोजिंग हमको 22,300 के उपर की चाहिए ही चाहिए नहीं तो मूड खराब होगा हलाकि हमने सुभी आपको 22,300 के प्लस करवा के 200 का स्टॉपलोस दिया हुआ है और एक 100-100 पॉइंट की रिकवरी भी आपने इंजुआई की होगी मार्केट में बट फिर भी क्लोजिंग तो क्लोजिंग ही है ना तो हमको तो चाहिए ही चाहिए वह क्लोजिंग अगर नहीं मिलेगे तो फिर दिक्कत बढ़ाएगी एक काम और करते हैं जरा अंशुल जैन से भी एक दूश वोदे जरा पता करवा लेते हैं अंशुल जी कोई आप्शन का ट्रेड है आपके पास कोई भी आप्शन का ट्रेड वालिटिटी तो ह है बड़ी होई है आज विक्स बड़ा हुआ है देखिए डिपी जी एक कोलगेट पामुलिव में तीन निन के लोज के नीचे जाके आज वापिस एक हैमर कैंडल है डेली चार्ट पे मंतली में भी और वीकली में भी देखें तो प्रिविएस वीक लो रिजेक्ट हुआ है यहां हैमर कैंडल की फॉर्मेशन है इसमें एड दमनी का कॉल ले सकते हैं बट अगेन थोड़ी सी वॉलेटलिटी है मार्केट में तो मैं आपने कहा था विक्स बहुत नीचे के स्तर पे है तो मैं आप्शन एवाइड करके चलूँगा अगर करना है तो बेटर है कि फ्यू पता करते हैं यहां पर कोर स्टेंथ यह वीकनेस है पहले मैं जरा स्टेंथ वाले शियर पर आता हूं कि जहां पर आच थोड़ी पावर है मार्केट के अंदर उन में जरा ओवन जी सी तो खेर आपको पता ही है अलग वज़े है एक हिंडाल को और दिखाई दो परसंट पर ह एकसाइड इंडस्ट्री गुजराद गैस के बारे में पता कर लिया एक और शियर है एम जील स्क्रीन पर एम जील लेके आई है सुमिझ जी एम जील जरा चेक करना साथ में प्रडूसर साब इसकी फ्यूचर वाली प्लेट भी दिखाना ओपन इंटरस्ट अच्छा प्राइ इसके लिए डिसकेशन हुआ था तो यहां पर होल्ड की ही सला रहेगी ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मेंटेन कीजिए 1380 का ओंड़ क्लोजिंग बेजिस तो सेम स्ट्रक्चर अकर की बात करें तो प्रीवेस अब ट्रिपल जो रिजिस्टन्स है ट्रिपल टॉप टाइप फॉ का बैंक निफ्टी पर और कडिब 200 पॉइंट को नुकसा निफ्टी पर रहे आ चुका है लास्ट में यह गिरावट को बढ़ता हो ट्रेंड इस बाजार के लिए अच्छा साइन तो नहीं है लेगने इस विच खवरे गरम है काफियत तक डीलिंग गुरूम में जो चर्चा ट्रेंड में जो है अफकोस हमने बहुत उत्थल पुत्थल वॉलाटिलिटी देखी स्पेशली मिट कैप स्मॉल काप और अधर इंडेस यहां पर गिरावट देखने मिली दी शुरुवात के ट्रेडिंग सेशन में फिर एक रिकावरी भी आई लेकिन पांच एहम स्टॉक् में थे सबसे पहला है क्यों फोर अपडेट के बारे में यहां पर संको गोल्ड के जो क्यूफोर अपडेट जो है शांदार देखने को मिले हैं रेविन्यू ग्रोथ की बात करें चौते तिमाई में तो लगबग 40% का ग्रोथ आया वही अगर विच साल 2024 की सेम स्टोर सेल्स ग्रोथ के बारे में बात करें तो वो भी एक इंकरेजिंग नंबर देखने मिली है स्टोर अडिशन लगबग चार स्टोर अड़ेट हुए थे फोर्थ कॉर्टर में तो सेंको गोल्ड जो है वना टॉप गेनस भी था आपके निफ्टी 500 के इंडेक्स में आज के दिन के ट् स्टॉक में आज एक अच्छी तेजी देखने मिली और वान अज टॉप गेनर्स था आपके निफ्टी 50 इंडेक्स में वालुएशन जो है वो कह रहे हैं कि अभी ता क्याप्चर नहीं कि क्योंकि फ्री कैश्प्लो जो है वह इंजी से जाधा जेनरेट करेगा आगे जाते ह यहां पर मॉगन स्टैनली ने टागेट प्राइस बढ़ा दिया 373 से बढ़ा के 485 कर दिया है वहीं अगर बात करें तो जो बैटरी स्टॉक से वहां पर री रेटिंग देखने मिल सकती है और करेंटली जो ट्रेड कर रही है प्राइस टुबुक रेशियो वह 4 तू 6 टाइ यहां पर कंपणी ने एक स्पेशल डिविडेंट अनाउंस की है जिसका वैल्यू जो है लगबग 118 रुपे प्रतिश शेयर का आता है यानि कि करेंट मार्केट प्राइस से लगबग 16 से लेके 20 ठीक है शरत बहुत शुक्रिया पूरी जानकर यह आपने हमको देई दी है एक छोटा सा ब्रेक ब्रेक के बार वापिस लॉटरें तुरंत तेक्निकल चार्ट हो या फिर एफेंडो किस खबर का होगा आप पर कितना असर कि वैपार जगत से जुड़े हुए हर मुद्दे का विश्वेशन समझे मेरे साथ असान भाषा में ग्रोथ बहुत अच्छी चल रही है अनाई अपने ट्रेडिंग डे की वहतर अनीती शॉर्ट करिंग से लॉंग नाने में समय लगेगा इसलिए एक बेक ब्रेक लेवल है दुनिया किसके हवाले जिस दुनिया ने हमको समाला वो है अपने हवाले गोल्ड के बिना आपका investment portfolio कैसा लगता है अधूरा क्योंकि गोल्ड के साथ आपके पास power होती है बड़ी फैसले लेने की risks और returns को balance करने की power आसानी से खरीबने और बीचने की इसलिए गोल्ड है आपका strategic advantage जिसके बिना आपका portfolio है अधूरा अपने portfolio को दें गोल्ड की power वर्ल्ड गोल्ड कांसिल वाजार में गिराबट अप हो गई है निफ्टी में 200 अंकों की और निफ्टी बैंक की बात करें तो 800 अंक नीचे है 47,750 के इस तर के आसपास से निफ्टी बैंक और निफ्टी की बात करें तो 22,250 के आसपास तक के इस तर हैं तो 22,300 को काफी टाइम तक होल्ड करनी कोशिश की है लेकिन अभी पिछले कुछ मिन्टों में प्रेशर थोड़ा से बाजार में और बढ़ा है और बाजार में इस प्रेशर के बीच में देखने के चीनी शेरों के मिठास भी थोड़ी सी कम हुई है आज दवाव है शेरों में देखने की 5-7 परसंट तक की गिरावट देखने को मिल रही है लेकिन गिरावट ठिक क्यों है इसके बारे में जानकारी लेते हैं हमारे CEO की विश्वन जुड़ गए है जो की कमोर्टी इसको बहुत इच्छे से ट्रैक करते हैं विश्वन बताइए क्यों कमजोर है ये शुगर स्टॉक्स देखे हमारे जो सोर्सेस बता रहे हैं जो चिनी मिलों से जुड़े हुए असोसेशन के लोग है वो कह रहे हैं कि चिनी मिलों पर आरोफ है कि वो जो डिस्पैच के जो डेटा है वो सही तरीके से सरकार को नहीं बता रहे हैं नॉंबर से जन्वरी के तोरां जो GST के रिटरंड जो फाइल किये गए हैं उसमें उन्होंने जो विक्री के नमबर जो दिये थे डिस्पैस नमबर दिये थे और उनकी जो श्टॉक होल्डिंग है उसमें काफी mismatch नजराया है इस पर सरकार काफी सकत है और सरकार कड़ी चेताबी भी सरकार की तरफ से जारी की गई है और जल्द उस पर कुछ action भी हो सकते हैं हाला कि हमने TV के सामने बोलना नहीं चाह रहे हैं कुछ हमने मिलों से बाचीद भी की थी तो उनका कहना था कि 85% से 90% तक जो मिल है चीनी मिले व कुछ गड़वरी बिलती है मंतली कोटा जो सरकार की तरफ से जारी किये जाते हैं गर उसमें कुछ mismatch मिलता है तो सरकार Essential Commodities Act और Sugar Control Act के तहत उन पर सकत कारवाई की जा सकते हैं तो यह खबर है और यहीं वजह हो सकती है कि चीनी मिलों पर आज कुछ दबाब भी दिख रहा जी ठीक है तो डेटा छुपाने का आरोप है और इसके चलते हम देख रहे हैं कि शुगर स्टॉक्स में कमजोरी है बलरामपूर चीनी जैसा दिगज भी 3% आज नीचे है और अगर आप बाकी शेयरों को देखेंगे तो 7% तक की गिरावट आज शुगर शुगर में हैं शक देखेंगे अच्छे की मिट कैप और स्माल कैप शुगर स्टॉक्स तो काफी वीक लग रहे हैं बलरामपूर चीनी में भी शॉट साइड में ही ट्रेट दिख रहा है यहां पे स्विंग हाई जो था 385 इसके उपर फेल्ड ब्रीक आउट आया है तो लॉंग स्ट्रैप्ड हैं और नीचे 358 का एक सपोर्ट है प्रोबबली कल के सेशन में 358 का लेवल टेस्ट कर सकते हैं यहां पर एक बार के लिए शॉट करना तो शॉट कर सकते हैं बट बहुत ज्यादा मोमिंटम नहीं मिलेगा बेटर है कि लॉंग साइड के ट्रेट्स ज्यादा देखें बट अ है लेकिन अगर आपको शॉट अगर खूजना है तो बलरामपूर चीनी एक कैंडिडेट हो सकता है शॉट का 358 रुपए के लक्ष के लिए 376 रुपए पर फिलहाल यह ट्रेट कर रहा है यानि कि यहां से 8-9 रुपए नीजे के लिए एक ट्रेट बन सकता है लेकिन उतना क को लेकर ही कनवीशन है आपको उसी साइड के ट्रेट तलाशने चाहिए चलिए अपने इसपर्ट से यह भी जान लेते हैं कि आपके लिए बीटी एस्ट या फिर एस्टी बीटी ट्रेट के मौके कहां पर बन रहे हैं तीन बच के पंद्र मिनिट हो भी गये हैं सुमिझे श का रिजिस्टन्स था वहीं से ही 604 तो यहां पर करन्ट मर्केट प्राइज है 593 सेल कीजिए स्टॉप लॉस मेंटेंड करेंगे 604 का और लग रहा है कि यहां पर बीस एक रुपे का आपको टर्गेट मिल सकता है तो 574 का मेरा टर्गेट रहेगा ठीक है केंडरा बैंक को शॉट करने की सिला 574 रुपे की टार्गेट के लिए 594 रुपे के आसपास फिलहाल यह शेर ट्रेट कर रहा है तो एक ट्रेट निकल के आया है सुमिझी की तरफ से सुमिझी कोई और अगर ट्रेड होगा तो वह भी आ बता दिजेगा फिलहाल परें टीम अंशुल जी आपका ट्रेड क्या है आप लॉंग या शॉट है देखिए अप्षी जी मैंने शो के स्टार्टिंग में अगा था कि बैंक निफ्टी अपने सपोर्ट से 200 पॉइंट दूर है और वहां से 160 पॉइंट की करीब गिरावट लेके सपोर्ट जोन के आस पास आ गया है तो मैं यहां से शॉटिंग में बहुत ज्यादा कमफोटेबल नहीं हूँ गुजरात गैस में बीटी अश्टी कर सकते हैं चार दिन के लोस के नीचे फेल लो की फॉर्मेशन दिया है और वापिस डे हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है और इस सेक्टर के सारे स्टॉक्स जो है तेजी में ट्रेट कर रहा है तो इसमें एक दो से तीन दिन का अगर टागेट पकड़ें तो 597 के आसपास निकल के आता है लेकिन केवल अगर बीटी अश्टी करना चाहते हैं तो 580, 582 तक के टागेट मिलेंगे क्या क्योंकि management की तरफ से बयान आए है कि FPO की तरफ, FPO से जो पैसी जुटाएंगे उसका 5G के रोल आउट पर इस्तिमाल किया जाएगा और FPO funding के बाद ही 5G की जो services हैं हालां कि काफी पिछड गया है बाकी जो तो टेलीकॉम कंपनी जी या फिर एटेल लिखेंने कहीं 5G एक पॉजिटिव चीज होगी वोड़ाफोन आइडिया के अगर रिवाइवल करना है कंपनी को तो अबशी की गोड़ाफोन आइडिया वैसे बैन में है तो फ्यूचर्स में इसको बीटीएश्टी नहीं कर सकते है या नई पॉजिशन नहीं बना सकते है बट कैश में ऐसा लग रहा है क्योंकि फेल्डों की फॉर्मीशन है और आज पॉलो थ्रू मुव मिला है तो चवदा रुपे बीस पैसे से लेके पंदरा रुपे तक का टागेट इस टॉक में मिल सकता है पचतर में चार्ट पे भी एक फ्लाइक का इंड ऑफ पैटन की फॉर्मीशन है तो यहां से पंदरा रुपे तक का मूव मिल सकता है बट उसको प्ले करना होगा फ्यूचर इंड ऑप्षिन में बैन में इस टॉक है अंचल जी आप से ने एक ऑप्षिन चेक करवाते हैं जरा आप देखके बताएगा अपने इंटेलिजेंस के साब से आप कहरें कि धरी जरी करके बॉटम फॉर्मिशन है शॉट के लिए अप है नहीं ए उसके रेट चल रहा है 118 रुपे ठीक जी सर यह ले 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 क्या कॉल में बहुत ज्यादा कॉल में या ऑप्षिन में कंफिडेबल नहीं हूं क्योंकि इंडिया विक्स इतना लोग है वो सकता हम एक दो दिन साइड़ वेज निकल जाएं बट यहां से प्रोबाबिलिटी औ बहुत ज्यादा एट लिस्ट लांग साइड कारी नहीं करूंगा ऑप्षिन एक बार सेलिंग करना हो तो बहले कर सकते हैं बट ऑप्षिन बाइंग में बहुत कंफरटेबल नहीं हूं इस जोन में बाइंब कर देंसर्स और्टेबल और लेना ही नीए माननो किसी को निफटी लेना है तो फिर सीधा फ्यूचर लो अप्ष्ट मतलो माननो साइड़ वेज भी हो गया बाजार को चलना है लेकिन पहले 3 दिन रौक के चलना है तो फिर आपकी ऑप्षिन घल जाएंगी और पतल करना है गुजरात गैस अभी खुद से सर ने दे दिया हमको आंशुल जी ने एक इंडस्ट आवर और चेक कीजिए छोड़ दें इंडस्ट आवर गेल चेक करो सर इसकी जगे पर गेल चेक करो सुमिझ जी गेल दोसो पांच का दोसों का स्टॉपलोस लगा के दो पंदरा का ट सब्सक्राइब नजरिया है तो 194 का भी आप यहां पर स्टॉपलोस मिंटेंड कर सकते हैं 215 का एक स्टॉपलोस मिंटेंड कीजिए अदरवाइस 230 के टरगेट के लिए ठड़े रहे गए ठीक है एक शेयर राप और चेक करो सुमिझ जी आप ही चेक करना मैं बिल्डप के साथ चेक कर रहा हूं ठीक है भारत फोर्ज अभी अभी हरेडिशान में बार देरा दिखाना भारत फोर्ज को और पांच परसंट का एडिशन भी है इसके अंदर ओवाई का भी फ्यूचर भारत फोर्ज की यस डेज हाई पर ठीक है भारत फोर्ज बीटी एस्टी है क्या मैं यहां पर फिलाल अवाइड करूंगा क्योंकि देखिए एक रेंज बनी हुई है नाइंध ऑफ एपरिल का जो केंडल है वहां पर देखिए एक पूरे दिन का जो रेंज अभी भी यहां पर ब्रेक आउट नहीं आ रहा है और तीनों दिन कंटीन्यू सेम हाई है तो वन वन एट फूर के उपर अगर क्लोजिंग है तो बिलकुल आप यहां पर बेटी एस्टी लॉंग करके जा सकते हैं करके एक पॉइंट और है सर पी रएक्ट प्रा सब्सक्राइब कर रहा है जिसका इमीडिया टागेट 814 रुपए और 814 रुपए के नीचे अगर इस टॉक सेस्टेन करता है तो इसमें बड़ी डाउनसाइड ट्रिगर होगी जो प्रिविए स्विंग लो था 610 के आसपास वो टेस्ट होता हुआ देखेगा तो इमीडियेटली अगर शॉट कर रहे हैं तो 810-811 तक का टागेट ले सकते हैं 20-30 रुपए का डाउनसाइड यहां से बनीगा ठीक है पिरामल एंटरप्राइजेज में 20-30 रुपए का के गिरावट के आप उमीद खिरके चल सकते हैं यह डाउनसाइड आपके लिए लेकिन कल कौन से बड़ी इविंट्स होंगी जिस पर हमारा फोकस रहेगा बाजार से जुड़ी हुए या फिर वो इविंट्स जो भली जनरिक होते हैं लेकिन बाजार को इंपेक्ट करनी के शमतार रखते हैं त्रिप्ती हमारे साथ जोड़ गे ही इविंट्स तो वाच लेकर त्रिप्ती बताईए क्या फोकस में होगा क्या ट्रिगर वनेगा बाजार के लिए जी तो कल जिन क्यूज और इविंट्स पर हमारी नजर रहना चाहिए उनकी बात कर लेते हैं सबसे पहले ग्लोबल अपडेट ले लेते हैं तो अमेरिका में कल इंडस्टियल प्रोड़क्शन के आंकड़े आएंगे इसी के साथ चीन में जी डी पी इंडस्टियल प्रोड़क्शन और रीटेल सेल्स के आंकड़े आने वाले हैं अब बात भारती कंपणियों की करते हैं तो नतीजों का सीजन शुरू हो गया है कमपनी क्रिसल और सैटिन क्रेडिट केर अपने क्वाटर फोर के नतीजे कल जारी करेगी जिन पर हमारी नजर रहेगी नतीजों के लिए बोर्ड बैठक जिन कमपनीज में होने वाली है उनमें डेन नेटवर्क एंड इंटेग्रा इजिंश्या में कल नतीजों को लेकर बोर्ड बैठक होगी जिस पर नजर रहेगी दूसरे इवेंट्स की बात करें तो कल आएमेफ वर्ल्ड इकनोमिक आउटलुक जारी करेगा एक्स्टेंड हो सकती है यह बिल्कुल सिफ BTSD में आप इसे अपना पोजिशन में भी बनाए रखे तो बेटर रहेगा स्टॉक में देखिए काफी एच्छा एक फॉर्मेशन है और टाइप आफ री टेस्ट है देखिए पितले पांच दिन का जो सपोर्ट है आज भी वहीं से ही स्टॉक ने बाउंस दिया हुए तो बिल्कुल जिनके पास है होल्ड रखिए 174 का स्टॉप लॉस रहेगा अब साइड में मुझे लग रहा है कि 198 जो है वो पहले एक फिंट्रेट आपका बन सकता है टार्गेट ठीक है नाल को खुल एकर ये व्यू एबी कैपिटल आप जड़ा इसको देखे है एंश्वल जी एबी कैपिटल में कोई ट्रेट बन रहा है क्या एबी कैपिटल में बिल्कुल ट्रेट बन रहा है यहां छे दिन साथ दिन के लोज के नीचे एक फेल्ड हो दिया और रे हाई पर आके क्लोज कर रहा है यानि बॉक्स का लो रिजेक्ट हुआ है और अब बॉक्स के हाई के उपर ब्रिक आउट देगा 208 रुपे का ब्रिक ब्रिक आउट जिस्टाक में बनेगा इसमें 220-2212 रुपे तक की तेजी बनेगी प्रियंप्टि ब्रिय्क पया करते हैं ब्रिक आउट ब्रिक आउट करना है तो 208 रुप壓 कर अबिट किजिए दोनों के इने 220-222 तक अच्छा कर टार्गेट मिलेंगे आप से जरा यह जान लेते हैं कि आज हम देखने कि आई टी में कमजूरी है हालांकि नतीजे अच्छे आए थी टीसिस के बावजूद इसके शियर वो फिसला है दो परसंट के आसपास और उसकी चपेट में कौफूर जा रहा है बाकी भी कुछ स्टॉक्स आज गिरावट के साथ ट्रेट कर रहे हैं कॉंट्रा भाई कुछ करना है कि आई टी में आपके हिसाब से जी नहीं मैं फिलाल थोड़ा सा यहां पर अवोईट को ही सीनरियो देखोंगा देखिए इनफी का काफी टाइम लंबा एक आज ब्रेकडाउन भी देखने मिला है ट्रेंड लाइन अगर आप ड्रॉ करेंगे सेम वे ल्टी आई एम ने भी आज अपना न्यू लो टच किया है तो मैं फिलाल यह सेक्टर को अवोईट करूँ ठीक है अवोईट करने की सलाह है बैंकिंग पर जड़ा एक व्यू दीजिए आप अंश्वल जी आईसी एसी बैंक चेक कीजिए धाई परसन नीचे है यह और गिरेगा या फिर अपर्चुनिटी है आपके हिसाब से तो जब दोनों हेवी वेट्स थोड़ा सा नीचे की तरह इशारा कर रहे है तो बैंक निफ्टी पे जो मेजर सपोर्ट से वो टेस्ट होंगे और आईसी एशे बैंक में भी जो मेजर सपोर्ट बनता है वो यहां से 12 रुपे नीचे है 1064-1065 के आसपास तो एक से दो दिन में लेविल टेस्ट होंगे और बैंक निफ्टी पे भी मेजर सपोर्ट टेस्ट होंगे वहां से हमको बाउंस बैक देखने के लिए मिल सकता है दो पॉइंट है पहला पॉइंट एक तो आपने सपोर्ट पे क्लोज नी किया दूसरा पॉइंट आपके पास फर्स डे था आप क्लोबल मारकेट का डर निकाल सकते थी आपने वो ने निकाला तीसरा पॉइंट आपकी लीडर्शिप आज एपसेंट रही तीसरा पॉइंट है आज लीडर कोई नी बना रिलायंस था लेकिन लायंस भी जाते हैं लाल निशान में जाके बंद हो रहा है तो यह एपसेंटिजम है चौथा पॉइंट आप ने आज आप्शन्स के जो पुट वाली हैं उनको एबनॉर्मल गेन दिया उससे कॉन्फिडेंस हाई हो गया पुट्स वालों का और एक ही दिन में हो गया यह शुकरवार तक नहीं था शुकरवार तक की कंडिशन अलग थी लेकिन सौंबार होते होते यह कॉन्फिडेंस भी हाई हुआ तो चौथा पॉइंट यह था पांचवा पॉइंट आपने साड़े साथ आठ परसंट का विक्स बढ़ाकर साड़े बारा का विक्स कर दिया हाला कि डेंजर जोन में तो नहीं है लेकिन अपने आपने वालेटिटी देने के लिए प्रिया पॉइंट है जो कि आज बाजार के फेवर में नहीं गया आज मल्टीपल प्रॉब्लम से बाजार जूज रहा था लेकिन फिर भी कोई भी एक ऐसा पॉइंट नहीं निकल कि आहां एक दो चीजे ठीक भी हुई है बाजार के अंदर ठीक क्या हुआ है वह वह बजायता हूं सिरफ यह हुआ है कि क्रैक फ्रेंट लाइन शेर्स में बहुत बड़े बड़े नहीं आए हैं ठीक अभी भी हम उस जगह पर खड़े हुए कि जहां से आपको शॉट या फिब मैं मुलोगा ट्रेंड रिवर्सल का कोई सिग्नल नहीं बनता अभी भी आप बाइंग और नहीं पता कि इरान वगेरा में इस समय की क्या होगा जो होगा उसके बाद पता लगता उसे पहले तो असेस्मेंट भी नहीं कर सकते हो आप क्योंकि तो दूर बैठे हुआ फिर आपके वास अजन्सिस लिमिटेड हैं फिर आपको ग्राउंड चेकी नहीं पता होगा भी तो तो मैं बोलूँगा दस में सिर्फ दो ही मार्कस दिया खेंगे अथ मार्कस देख सध्यार मार्के। इसलिए का दिन मार्केट को और चेक कीजेगा अगर यह लैवल्स को बचा आए था कि लुट्र 2500 एक डोन तीन ऎके रिंज को बचा जाए वह नहीं तो फिर जल्द भाजी ना कीजिएगा आश वे हमने आपको एक दो लॉटी प्लस करवाए थे और इंट्राडे में वह अच्छे उपर भी आए थे आपकी मर्जी आपने उसमें बुक किया होगा या उसमें अभी भी लेके बैठें पोजिशन वह जरूर अपने रिस्क रिवार्ड को चेक करके ही काम करना बॉस ठीक तो कुल मिलाके आज का दिन और आज के मार्केट का मोमेंटम काफी हद तक निराश करने वाला है एक और चीज मेरा अपना निजी अब्जर्विशन है कि जब-जब सोंबार या मंगलवार को बजार जो डारेक्शन लेता इसको ड्रैक करता जाता है और ध्य इससे हम होल सकते होल टाइम हाई लगाएं बड़े फेस खतरनाक है इसको थोड़ा पहले पास हो जोनों जाने हैंगे फिर दिखेंगे अंशल जी थैंक यू वर्मच बहुत शुक्रिया सुमित मुली चंजानी शैंक यू वर्मच आपका भी शुक्रिया आज का अरकम का हिस पुर मुली चैंक यूव्योर्म स्टॉक मार्केट में पोर्टफोलियों बनाना हो सकता है मुश्किलों से भरा मार्केट का उतार चड़हाव आपको कर सकता है कन्फ्यूज मार्केट मैं आच नीचे के लेवल से करीब करीब 200 पॉइंट की रिकवरी आई मैं अजय शर्मा आपको दूगा सीधी और सठीक सला जिससे आप बना सकेंगे अपना पोर्टफोलियों मजबूत E.T.NOW स्वदेश बढ़ो देश के साथ E.T.NOW स्वदेश पर अब है ना सिर्फ मार्केट की बारी किया बल्कि है कमाई का भी अच्छा मौका हम आपको देंगे एक शांदार आइडिया हर पाँच मिनिट में टेकनिकल हो या फंडमेंटल शॉट टर्म हो या फिर लॉंग टर्म अब सब कुछ मिलेगा आपको तो देखिए थार ट्रेडिंग टेश सुभा आट बजे से शाम चार्ब सिर्फ एटीनाव स्वदेश पर पढ़ो देश के साथ मिडल इस्ट में तनाव और यूएस में महंगाई की चिंता से बाजार में चौत अरफा गिरावट निफ्टी करीब धाई सॉंग तूट कर 22,300 के नीचे भंद बैंक निफ्टी में करीब 800 अंकों की गिरावट PSU शेरों में भिक्वाली हावी SJVN, NLC इंडिया, NBCC 4-6% की कमजोरी के साथ बंद, ITI, कोचीन शिप्यार्ड राइट्स भी 3-4% लोड़ दे TCS के अच्छे नतीजों के बावजूद, IT शेरों में भिक्वाली Emphasis को Forge और L&T Tech 2-4% तक की कमजोरी के साथ बंद, TCS, Wipro और Infosys भी 1.5-2% नीचे LME के रूस के मेटल्स की ट्रेडिंग पर बैन लगाने से चुनिंदा मेटल शेरों में दिखी चमक हिंडाल को और नाल को डेर से 2% की बढ़त के साथ बंद मजबूत बिजनस अबडेट से Senko Gold 18% चड़कर रिकॉर्ड उंचाई पर बंद Q4 में आए में 49% की ग्रोग बड़े डिविडेंट के ऐलान से Esther DM 7% चड़कर हुआ बंद कमपनी ने 118 रुपे के नमस्कार आप देख रहे हैं कल की तयारी मैं हूँ आपके साथ प्रशान पांडे एक ऐसा शो जिसमें हम आज के बाज़ार के हिसाब से कल आखर आपकी रड़नीती क्या होनी चाहिए इसके बारे में तो आपको राय देते ही इसके साथ ही एक बहुत बड़ा हिस्सा आपके सवालों का इसमें शामिल करते हैं आपको जानकारी देदें कि आप इस शो के जरीए जुड़ सकते हैं और अपने सवाल हम तक पहुँचा सकते हैं तरीका बेहद आसान है और इन सवालों को हम सोमवार से शुक्रवार शाम साड़े तीन बजे और इसके बाद छे बजे आप इसका रिपीट टेलिकास्ट देख सकते हैं जिसमें हम तमाम जो सवाल हैं वो शामिल करते हैं तो करना कुछ नहीं है सोशल मीडिया पर आप हमसे जुड़ सकते हैं हमें फॉलो कीजी और वहाँ पर अपने सवाल पोस्ट कीजी इसके अलावा अगर आप लाइव यूट्यूब के जरीए भी शो देखते हुए अपने सवाल कॉमेंट बॉक्स में भेजना चाते हैं तो वहाँ पर भी आप अपने सवाल भेज सकते हैं हम बहुत सारे ऐसे सवाल हैं जो की पिछले शो में पूछे गया हैं तरशकोनेट पूछे हैं उन सवालों को भी शामिल करते हैं और कोशश हमारी यह होती है कि भले समय कम है लेकिन जादा से जादा सवालों को हम शामिल करें और आज आपकी खास त्यारी कराने के लिए हमारे दो बेहद खास एक्सपर्ट जुड़ रहे हैं वरिदी इन्वेस्टमेंट के विवेक करवा साहब हमारे साथ हैं और जैनम ब्रोकिंग के किरन जानी साहब हमारे साथ जुड़े हैं विवेक और किरन आप दोनों का बहुत-बहुत स्वागत सबसे पहले किरन जी मैं आपके पास आना चाहूँगा बाजार सपोर्ट ढून रहा है लेकिन नजायर सी बात है कि ग्लूबल स्थर पर जो घटनाएं हुई है वो सामाने घटनाएं नहीं है महंगाई की चिंता जो है उसका भी एक असर है लेकिन इन सब के बीच में नजरें अब कल पर रहेंगी आप बाजार को यहां से किस तरह से भाप रहें आपने बहुत अच्छी तरह से हालाइट किया कि इटरनेशनल मार्केट और लॉमिस्टिक की वज़े से हम देख रहे है कि मार्केट में कहीना कहीं एक हाई वल्टाइल सेशन्स है और हमारे लॉमिस्टिक के अगर में बात करूँ तो जिस तरह से इलेक्शन का माहल में दिरे-दिरा मिल्टाप हो रहा है तो यह वल्टलिटी कंटीनीव हो रहा सकती है और रेल ट्रेंड की अगर हम बात करें तो आज निटी ने काफी दिन के बाद अपनी बीस दिन की मुविन आवरेज पो रीटेस्ट किया है साथी सार लास्ट वीक में जो एक बाटम बना था 22,300 के आसपास का उसको भी ब्रेक करके नीचे क्लोजिंग हुआ लेकिन कहीं न कहीं 20 दिन की मुविन आवरेज को बोल करके रखता है उसके सार में अगर आप मैंग निफ्टी का चार्ट देखो तो मैंग निफ्टी में भी 47,700-47,800 का जो लेवल है जो प्रीविश की एक रजिस्टन्स बना हुआ था वो सपोर्ट के नाते एक कर सकता है तो वो दोनों इंडाइस अपने सपोर्ट के आसपास है जो क्यूस है उसके चलते हुए में लग रहा है कि एक दो दिन हमें वेट करना चाहिए लेकिन जो गिरावट है उसमें कहीं न कहीं की ऑपरचुनिटी डोगनी चाहिए क्योंकि निट्टी के पास अपनी राइजिंग ट्रेंड लाइन और 50 जो चल रही है वह 22,150-2200 के असपास है हमें लगता है कि यह गिरावट में आप बाई कीजे 22,100 के आसपास का आप स्टॉप लोगनें कीजे जब तर 22,100 की नीचे मार्केट नहीं जाएगा चांसीज है कि यहां से एक रिवर्सल लेखने को मिलेगा तो बैंक निट्टी में भी 47,300 से 47,200 जब तक कि यह लेवल नहीं पर एक होता है तब तब चांसीज है कि यहां भी रिवर्सल के चांसीज है तो यह नजरिया फिलहाल इंडेक्स पर चलिए फटा फट से आपके सवालों को शामिल करते हैं सबसे पहले यूट्यूब के सवालों को लेते हैं मुकेश कुमार ने अपना सवाल जमैटो पर पूछा है 230 शेयर इनके पास है 107 के भाव पे 107 के लेवल पे इन्होंने खरीदा है अच्छे फायदे में हैं अच्छे लेवल पे एंट्री की हुई है विवेक जमैटो यहां से क्या नजरिया बन रहा है 107 की भाविंग है तो थोड़ा सा एक संकेत दिया है अब इस पे आगे और बहतर तरीके से बात होगी बढ़ते आगे सुर्भी सिंग ने TCS पे सवाल पूछा है 3850 की बाइंग है इनकी 100 शेयर इनके पास है और नतीजे अच्छे रहे हैं उसका असर भी हमने देखा है और इन सब के बीच में आज बाजार बंद होते हमने देखा कि थोड़ा बहुत प्रेशर नजर आया है TCS पे क्या राए होगी किरन जी आपकी 3850 की बाइंग है असरो TCS की अगर हम बात करें तो इंटरे चार्स के उपकर एक कपन हैंडल पैंटर्न ब्रेक आउट में देखने को मिलता है अग जिस तरह का ओरोल मार्केट खराब था उसको चलते हुए 20 दिन और 50 दिन की मुविंग आवरेज का लेकिन 3980 अच्छा का सपोर्ट है और 3870 उसकी 200 दिन की मुविंग आवरेज भी तो काफी अच्छे प्राइस पर इन्होंने एंटरी लिए मेरी साब सिंपो गोल्ड रखना चाहिए एक स्टॉप लोस 3870 जो उसकी 200 दिन की मुविंग आवरेज है उसके इसाब से 3870 का स्टॉप लोस रखें नई खिरिदारी भी आप करणना के प्रेस से कर सकते हो जिसका स्टॉप लोस 3870 रहेगा और और जिस तरह का चाट पैटन है डेली चाट के ओपर जो एक गाप क्रियेटेड है तो 4100 तक के टार्गेट हमें लग रहा है कि TCS में आने चाहिए तो डेफि क्या करना चाहिए विवेक रतन इंडिया पार आपकी कवरेज है क्या इस पर जब पावर सेक्टर अच्छा लगता हो आपको जो बहुत भैतरीन कर रही है कंपनी उसमें ध्यान ज्यादा देना ची अब ऐसी कंपनी तो यह है कि जो बुलते ना ब्लाइंड खेलना वह वाली अगर शेयर खरीदते हो तो उल्टा आपको देने का रहेगा लेटर्स को लेने को कुछ नहीं मिलेगा तो मेरे इसाब से तो आपको निकल जाना चाहिए कोई वर्त नहीं दिख रहा है फिलाल और आगे चलके अगर कंपनी सही में मुनाफ़ा कमाने लग जाती तो उस समय व में महिंद ने खरीदारी की है बताएं गिरन जी क्या करना चाहिए अच्वेल में 2528 इन लेवल्स पर इन्होंने खरीदारी की अगर हम चाहट देखे वीकली और मंतली तो काफी एक डाउनफॉल के अंदर चल रहा है डेली के अंदर भी रिसेंटली एक बाटम बनाया है था इसको भी अभी ब्रेक किया है और लास्ट दो दिन से जिस तरह का कर्रेक्शन्स हम देख रहे हैं और और वॉल्यूम के साथ ये कर्रेक्शन्स आया हुआ है तो चांसे एक है जिन भाव के उन्होंने एंट्री ली है वो भाव आने में तो काफी समय लगेगा बले व्यूचिप कंपनी है बट जिस तरह का ओर रोल चार्ट है जब तक कि स्टॉक अब 2230 के ऊपर नहीं जाएगा तब तक तो मेरे का स्टॉक लोस मिंटेन करना चाहिए क्योंकि 2150 उसका प्रीवियस ली हमने देखा जा कि 2022 का बॉटम था अगर वो लेवल ब्रेक होता है तो चांसे जेकर स्टॉक नीचे में 2000 तक भी फिसल सकता है तो as of now एकिस सो पचास के स्टॉक लोस से उनको स्रिक्ली होड रखना चाह ठीक है तो ये रणनीती आपके स्टॉक पे बढ़ते हैं एक और सवाल लाइव कॉमेंट के जरी जरा ले ले लेते हैं हमारे पास एक सवाल कमलेश गुपता साहब का है वेदानता पे राय जाना चाहते हैं 35 शेरिंग के पास है 286 के भाव पे 286 के भाव पे इन्होंने लेय हुआ है पहले तो जिन लेवल पे इन्होंने लिया है वहां से स्टॉक का काफी ऊपर आ चुका है और अभी मुनाफे में है आज हलका प्रेशर थोड़ा बहुत नजर आया विवेक क्या करना चाहिए वेदानता में 285 की बाइंग है तेके मेटल्स में मार्केट लीडर है औ और जो डेट का वगेरा जो दिक्कते थी कंपनी में अभी मैनेजमेंट भी भी बहुत क्लियर है कि अगले दो-तीन साल में यह लोग जित्ता हो सकता वो डेट पूरा कम करेंगे तो करेमा 17,000 करोड का मैंने मैनेजमेंट से सुना था तो अगर एक अगर क्लियर पात्वे है म बहुत ज़्यादा कौशली नहीं है सस्ता भी नहीं है पता एक फैर वैल्यू पे अभी चल रहा है तो आपको अपसाइड हो सकता है कि लिप्रिट मिले डाउसाइड कम मिले लेकिं जैसे जैसे वैलनशिट स्ट्रॉंग होगी आपको और रिटर्स बिलने की कोई समाव न र बहुत अच्छे लेवल पर आपने इस कंपनी में निवेश किया अच्छी कंपनी है लेकिन यहां से अब किस तरह की तस्वीर बन रही है चार सो की खरीद क्या आगे और ले जाएगी खिरन जी बीपी सील चार सो की बाइंग है तो विपी सील के तरह के दर हम बाट करें तो और जिस तरह के चार्ट बैटन है आज की दोजी कैनल सिक्स बैटन है साथी साथ लास्ट पांच दीन से हम देख रहे के पांच तो असी पांच तरक का एक क्लस्टर सपोर्ट बना हुआ है और डेली चार्ट पर आप देखो कि तो एक राइजिंग ट्रेंड लाइन सपोर्ट भी है तो मेरी साथ से कही ना कहीं इंको गोल रखना चाहिए 570 का एक स्टेक स्टॉप लोज रखे जब तक 570 का लिवग देख नहीं होगा तब तक चांजी से ये स्टॉप वापीस अपने प्रिवेज जो आप ट्रेंड चल बताएं जिसमें वो खरीदारी कर सकते हैं विवेक बताएं कोई क्वालिटी स्टॉप का आकाश ने लाइव पूछा है 500 के नीचे का कोई स्टॉप उनको चाहिए आप थोड़ी देर में VIP शेयस लेने वाले हो तो अब ये एक अजीव सा कंड़े मतलब लाइव शो में आपने ऐसे पूछा है तो अचानक मेरे दिमाग में पूछ स्ट्राइक नहीं कर रहा है कि 500 के निचे ही बोलूँ मैं थोड़ा समय दूँगा आपको मन्थन कीजिए उससे पहले जरा एक व्यू ले लेते हैं एक और धर्शक का सवाल आपसे ले लेते हैं और मनुझ दवन ने डाबर पे सवाल पूछा है 450 की बाइंग हैं की डाबर कैसा लग रहे हैं यहांसे विवेक से पुछ रहे हैं ओके तो देखिए जित्ते भी FMCG कंपनी से ओड़ा सा अंडर परफॉर्म कर रहे थे विकॉस अफ वेरियस फैक्टर्स लेकिन मुझे लगता है कि आगे चलके डाबर है अभी तेर पहले आपने HUL की बात की थी यहां पर अगे चलके कि मौनसून कैसा होता है अगर मौनसून अच्छा होता है तो FMCG भी अच्छा करेगा यहांसे तो डाउंसेट कम लग रहा है इमिएटली अफसेट आएगा क्या यह कहना मुश्किल है क्योंकि यह तो चार्ट ही बता सकेंगे लेकिन जिस आप से अभी यह किरन जी के पास अब चलते हैं किरन जी एक सवाल एप पटिल साब का है अशोका बिल्ट कॉन पे इन्होंने यूट्यूब के जरे लाइफ पूछा है सौ शेयर नहीं के पास 170 के भावव पे अशोका बिल्ट कॉन क्या करना चाहिए अच्छा का सा रिटन देने के बाद स्ट कल के क्लोजिंग के आज पास क्लोज हुआ है स्टॉप देखे तो 20 और 100 देज मुहिं आवेज के सपोर्ट के साथ प्रेड कर रहा है जहां 50 देज मुहिं आवेज का रधिस्टन्स लिया है सो ब्रहल सकत अच्छा है मेरे हिसाब से इनको आज का जो लो है वो एक स्टॉप ल करने की सला आपको अशोका बिल्ट कॉन में मिलती हुई इस वक्त चलिए बढ़ते आगे नितेश पांडे का सवाल लेते हैं और इनका सवाल इरिडा पे है 143 की इनकी बाइंग है इनके भाव से उपर मुनाफ़ा अच्छा होता हुआ क्योंकि कौन्टिटी भी जादा रख देखें मुझे ध्यानी है कि इनके लेने के बाद 200 के उपर गया था नीचे आने के बाद इनोंने वापस लिया है तो मुझे लगता है कि क्योंकि अपनी बात हुई थी जब 200 के उपर था कि इसमें आपको प्रॉफिट को करना चाहिए उसके बाद में करीबन 130 आके या आज 160 चल रहा है इन दामों में मैं थोड़ा स्केप्टिकल रहूँगा वैलेशन वाइस मुझे कॉस्टी लग रहा है और देखें पावर और और पर पे मैं बुलिश हूँ लेकिन जो ये रेनियूबल एनरजी में इतना फोकस श्टॉप को आप अगर करीबन 60 एक का पी देते ह हो तो थोड़ा अंकमफोटेबल लेवल दिखता है मुझे तो अच्छा रहेगा यहां पर आगर आपके पास है तो जैसे जैसे उपर जाता है एक और दर्शक है काकु सिंग अक्सर सवाल पूछते रहते हैं उनका सवाल प्रिसिजन कैम शेफ्ट पर है और इन्होंने ये सवाल पूछा है कि क्या इसे खरीदा जा सकता है इन लेवल पर किरन जी प्रिसिजन कैम शेफ्ट आपको कैसा लग रहा है यहां से सवाल सीधा हमारे दर्शक का यूटूब पर है कि क्या इन लेवल पर खरीदारी करना ठी वोड़ोल इसका आप नीटी चार्ट एक बड़ा सा ब्रिकाउट अमने देखा था और उसका जो सब ब्रिकाउट लेवल है वही अभी सपोर्ट का काम कर रहे है 180 के आसपास का तो अभी दूसरों की आसपास की क्लोजिंग है आज की कोई भी गिरावत आती तो गिरावत में आ करण माकेट प्राइज और वहां से अगर गिरता है तो 180 तक आपना पूरा इंडेस्मेंट कीजिए और 150 का आप स्टॉप लोज रखे और जिस तरह के चार्ट पैटा ने वापिस यह सबाप ऊपर में 250 तक की रेंज आपको दिखा सकता है तो आप एज़न इंवेस्मेंट द और इनका सीधा सवाल है कि अब क्या ये होल्ड करें या फिर सेल करें किस तरह का नजरिया विवेक आप बताईए देखिए ये कैसी कंपनी है जहां पे निउस के अनुसार स्टॉक में वालटिल्टी देखने को मिलती है और अभी जैसे वोड़ा फोन का एफ पी ओ चालू ह ग्रेट स्टॉक है ये लेने लाएक तो सला यही रहेगी कि जैसे जैसे उपर जाता है आप इटलिस्ट इस्टैगर्ड मैनर में वापस यहां पर मुनाफ़ा लेके घर जाते हो तो बेटर आइडिया रहेगा कि अगर पैसा पैसा बहुत आना इस कंपनी को बाकी टेलिकॉं अपने इसे अब वो देरे देरे कब आएगा यह तो मैं तो नहीं जानता तो इसके लिए आवाड यह रहेगा ठीक है ठीक है चलिए बढ़ते आगे जैकब का सवाल मोती संस जूलर्स पे है दो सो शेर इनके पास हैं 187 के भाव पे मोती संस जूलर्स इन्होंने खरीदा हु है 187 के लेवल पर फिलहाला नुकसान इनका होता हुआ क्योंकि इनके भाव से नीचे है यह स्टॉक का बताएं किरन जी क्या करना चाहिए मोती संस वेलर्स के पर हम बात करें तो रिसेंटली आईवियो आया था आईवियो के बाद ही अच्छी खासी रही है हमने देखी ऊपर में 240 तक के लेवल आस्टे स्टॉक चैनल के अंदर ट्रेड कर रहा है जो बने वो 130 के आसपास के अभी 161 के आसपास ट्रेड कर रहा है ठीक है तो यहाँ पर आपको होल्ड करने की सला स्टॉपलस का खास ध्यान रखेंगे बहराल अब सवालों को हम इतना ही शामिल कर पाएंगे लेकिन बढ़ते हैं अपने खास सेग्मेंट की और और यह है वी आईपी शेयर्स का सेग्मेंट जी विवेक जी बताइए वी आईपी शेयर्स और आपने बहुत सारी सीक्रेसी भी रखी थी अब उसका थोड़ा सा पड़क शेप कीजिए तो देखें जब शुरुआत में पहला सवाल यही पूछ लिया था और मैंने उसका क्या मोलते है एक एक तरीके से रफा तफा कर दिया था उस सवाल को जो जिन्होंने कॉल किया था पहले तो माफी चाहूँगा क्योंकि उस समय उनको लगा होगा कि जवाब नहीं दे रहे मुझे लगता है कि यहां से स्ट्रेंट तू स्ट्रेंट अब चलेगा पहली चीज अभी रिसेंटली कुछी कॉर्टर्स पहले इन्होंने हलका सा खाली डेलिवरी चार्जस में थोड़ा सा बढ़त बढ़तरी की थी और कंपणी का रेवन्यू करीवन चार एक हजार के रोड बढ़ गया था तो मुझे लगता है कि आगी चलके यह कंपणी आप मुनाफ़े के ट्रैक में आने वाली है पहली चीज अभी कॉटरी औ हैंगे तब पता चल जाएगा और स्ट्रॉक काफी स्ट्रॉंग लग रहा है और चार्ट्स भी और फंडमेंटल्स भी तो 220 तो यह मेरा शॉट्टम का टार्गेट है उसके बाद में देखेंगे वापस रिव्यू करेंगे लेकिन हाँ 220 के लिए आप लेख सके उसको ठीक है एक बार फिर उस दौर में हम रिव्यू करेंगे कि आखिर यहां से क्या करना चाहिए तो यह सला भी हो गई आपके लिए और आपके लिए एक चोईस भी हो गई और यह एक चोईस जो हमारे एक सज्जन नह 500 के नीचे वाला स्टॉक बद पूछ रहे थे उनके लिए भी तो पहला पावर पावर स्टॉक्स में से टाटा पावर टाटा पावर का डेली चाट देखो के तो वहां पे एक ट्राइंगल पैटन बना हुआ है 425-430 का उसका क्लॉस्टर रजिस्टंस था जिसको क्रॉस करके रिसेंप्ली स्टॉक ने ऊपर में कहीना कहीं 444-445 तक के हैस वहां से आज बले ही एक डाउनफॉल मूड में था लेकिन काफी अच्छा है तो पहला जो ट्रेड रहेगा वो टाटा पावर है दूसरा जो वह है यानिक इंडुस्ता ने और इनटिकर वहां पे भी आपकर देखो के तो एक बुलिस्ट प्लैक पैटन ब्रेक आउट है जिस तरह से फ्लैक पैटन ब्रेक आउट है जिस तरह से मोमेंटम इंडिकेटर बुलिस्टोन के अंदर ट्रेड कर रहा है दरा चांसिस के यहां पे अच्छी खासी तेजी आने वाले समय में देख सकते है तो बीटी एस टी एस एको दिन के नजरिये से थर्टी सिख स्टी के असपास की क्लोजिंगे हम लॉंग करके जाएंगे थाटी सेवन टैम का हमारा टार्गेट रहेगा एंट थर्टी फाइन निवेश्च का मागदर्शन भी किया आपने कमाई के मौके भी बताएं फिलाल कल की तेयारी में मुझे दीजिए इजासत लेक का स्टॉक मार्केट में पोर्टफोलियो बनाना हो सकता है मुश्किलों से भरा मार्केट का उतार चड़ाव आपको कर सकता है कन्फ्यूज मार्केट में आच नीचे के लेवल से करीब करीब 200 पॉइंट की रिकवरी आई मैं अजय शर्मा आपको दूँगा सीधी और सठीक सला जिससे आप बना सकेंगे अपना पोर्टफोलियो मजबूत ET Now स्वदेश बढ़ो देश के साथ ET Now स्वदेश पर अब है ना सिर्फ मार्केट की बारी कियां बल्कि है कमाई का भी अच्छा मौका हम आपको देंगे एक शांदार आईडिया हर पांच मिनिट में टेकनिकल हो या फंडमेंटल शॉट टर्म हो या फिर लॉंग टर्म अब सब कुछ मिलेगा आपको तो देखिए हर ट्रेडिंग टे सुभा आट बजे से शां चांद सिर्फ ET Now स्वदेश पर पढ़ो देश के साथ दस मिनिट में आपका खाना डिलिवर हो नहूँ पर यहां आपको मिलेगा हर पांच मिनिट में कमाई का पक्का मौका ET Now स्वदेश पर हर पांच मिनिट कमाई का आइडिया मैं हूँ कुश बताऊंगा शेर्ज ऐसे जो करेंगे आपको खुश चानिए मेरे साथ कड़क शेर्ज रोज ET Now स्वदेश पर मैं एक्सिस स्वदेश से राजेश पालविया मैं दूँगा आपको ऐसे ट्रेडिंग आइडियाज जो कराएंगे आपको धमाकेदार मुनाफ़ा तो देखिए पालविया के पठाके शेर्ज सिर्फ ET Now स्वदेश पर टेक्निकल चार्ट हो या फिर F&O किस खबर का होगा आप पर कितना असर वैपार जगश से जुड़े हुए हर मुद्दे का विशलेशन समझे मेरे साथ असान भाशा में ग्रोथ बहुत अच्छी चल रही है अनाई अपने ट्रेडिंग डे की वहतर अनीती शॉर्ट कवरिंग से लॉंग मेरे में समय लगेगा इसलिए एक मेक ब्रेक लेवल है 200 दिंगी एवरेज के ऊपर आके वह में ट्रेड करने लगे हैं एडिम भी काल रहा है जुड़ी है मेरे साथ सिरफ एटीनाव सवदेश को है हर खबर अब आपकी भाषा हिंदी में इसमें मुझे लगता है डिमांड साथा सप्लाई के जिसे क्रूट प्रैसे उपर जा रहा है बनिये चुटकी में चतुर जिससे आप बना सकेंगे अपना पोर्टफोलियो मजबूत जल्द लॉग इन करें इटीनाव स्वदेश डॉट कॉम पर बढ़ो बदलो देश के साथ नमस्कार स्वागत आप सबी का बनो अपना फिनांस मिनिस्टर में एक बेहत खास शो जहां पर हमारी कोशिश होती है कि आपकी कमाई हुई कमाई आपको कैसे कमा कर दे इसके नुस्खे हम आपको बताएं इस शो में बात होती है आपके तमाम आर्थिक लक्षों की और कैसे इन लक्षों को आप पूरा कर सकते हैं क्या रणनीती आपको अपनानी चाहेए इस पर बारीकी से अपने एक्सपर्स पराख्पारे का फ्लेक्सी काप फंड, इसके फंड मैनेजर हमारे साथ जुडेंगे और हर फंड की एक स्ट्राटेजी होती है, जानेंगे उन से कि अपने इस फंड के लिए वो किस तरह की स्ट्डाटेजी जो है, वो बना रहे हैं, और साथ ही किस तरह के निवेशिकों को फ पैसे लगाने चाहिए, अगर आप बाजार से परिचित नहीं है, क्या पहला फंड आपका एक फ्लेक्सी क्याप फंड हो सकता है, और ऐसे में आपको परागपारे का फ्लेक्सी क्याप क्या ओफर कर रहा है, हम बात करेंगे फंड मैनेजर के साथ, आगे बढ़ेंगे, क्योंक जोखिम को परकें और उसके मुताबिक अपनी रनीती बनाएं, ये जानना बहुत जरूरी है आपके फिनांचल पोर्टफोलियो में, साथ ही अगर आप किसी चीज में शेयर में निवेश कर रहे हैं, या मुचल फंड में निवेश कर रहे हैं, ओवर डाइवसिफिकेशन य अगर आप किसी डिस्ट्रिब्यूटर से खरीद रहे हैं, किन-किन बातों का ख्याल रखें, SIP के जरीए मुचल फंड में निवेश कर रहे हैं, तो SIP के साथ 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 STP के बारे में भी अगर जानना चाहते हैं, तो ये भी आपको हम बताएंगे हमारे एक्सपर्ट के जर प्लाटफोर्म्स पर पूछना हो, इंशॉरंस पर पूछना हो, टैक से जुड़ा कोई भी पेच आपका अगर हो, क्रेट कार्ट को लेकर कोई भी अगर आपका पेच हो, कोई भी सवाल इस मुद्दे से जुड़ा हुआ पूछना चाहते हैं, तो अपने सवाल हमें वाटस हमारे एक्सपर्ट के सामने रखेंगे, तो चलिए, आज भी पूरे एक घंटे हमारी पेचकश रहने वाली है, और इस पेचकश में हम आप अपने पैसों का ख्याल कैसे रख सकते हैं, आपकी कमाई का ख्याल कैसे रख सकते हैं, इस पर बात करने वाले हैं, इस पर फोकस कर पराखपार एकमारे साथुकों असवाल हैं, कि अब द्धिशुकस में रुपध काइज थाज़िते हैं पराकपार एक यहां ख़ाल पराख में मुशुक्त स्वागतु आर्लेकों पेशका तो जलिए एकेक्ती स्समीट है है बाजार में हमने तेज उतार चड़ाव देखा है लेकिन उसके बावजूद भी आपका फंड और आपकी स्टॉक पिकिंग काफी हद तक आप ही के कैटेगरी के बहुत सारे फंड के मुकाबले बहतर रही है तो चलिए शुरुआत उस रास के खुलासे के साथ ही करते हैं आपकी स्ट्राटीजी की अगर मैं बात करूँ आपकी स्टॉक पिकिंग की अगर मैं बात करूँ क्या राज है बहतरीन और कंसिस्टेंट बहतरीन परफॉर्मेंस का तेंक यू कविता मुझे शो पर इन्वेट करने के लिए दन्यवाद सो हमारा फंड एक तो हमारा फंड फ्लेक्सी कैप है तो हम अक्रॉस मार्केट कैप और अक्रॉस सेक्टर्स जहां पर भी अपॉर्चुनिटी दिखता है हम उसका बेनिफिट ले सकते हैं हमारे फंड के परफॉर्मेंस में दो तीन चीजों ने हमें हेल्प किया है पहला यह है कि हम काफी वैल्यू कॉंशियस रहे हैं हमारे इन्वेस्टमेंट्स में तो जब भी मार्केट्स एक्सपेंसिव रहे हैं तब हमने अपना कैश होल्डिंग्स हमारे जाधा रहे तो जब मार्केट्स क तो हम वो चीप वैलुएशन का फाइदा ले पायते हैं दूसरा यह फंड का एडवांटेज जो रहा है वो यह है कि हम सिर्फ बारत में नहीं इंटरनेशनल स्टॉक में भी इन्वेस्ट मेंट रखते हैं तो काफी बार अगर आप हिस्ट्री देखेंगे तो 10-15 साल में यह करते हैं और यह साइकल चलता रहता है जब आपके फंड में दौनों एक्सपोजर्स हैं तो आपका एक तो वालेटिलिटी थोड़ा काम हो जाता है और दूसरा जब एक सेग्मेंट अच्छा नहीं कर रहा होता है तो वो दूसरा उसको आफसेट कर लेता है तो जैसे प्रकुर्ण अब यह बताएं अक्रॉस मार्केट कैप्स क्यूंकि फ्लेक्सिकाप फंड की बात कर रहे हैं हम जशुकों को बता दें कि यह ऐसी काटिगरी है पहले आपके पास सिफ मल्टी कैप फंड हुआ करते थे जहां पर अलग-अलग एक्सपोजर रेशियों के मुता अब अब अगर रुकुर मुझे समझना हो कि आपके पूरे फंड में किस तरह का एक्सपोजर है अक्रॉस मार्केट कैप तो क्या नंबर होगा रेशियो वाइस? हमारा एक्सपोजर अभी रफली 65 परसंट लाज कैप है 15 परसंट के आसपस हमारे पास स्मॉल और मिड कैप है और 18 परसंट के आसपस कैश डेट और अर्बिट्राज है तो रुकुन अगर फलेक्सी कैप फंड की बात करूँ आप अग्पारे का फलेक्सी कैप की बात करूँ तो दर्शुक को बताना जरूरी होगा कि इनका जो फंड है वो लाजली लाज कैप फोकिस्ट फंड है ठीक है? ऐसे में जैसा आपने रेशियो भी बताया आपका इनको अंडर परफॉर्म करते वो देखा जातक मैं लाज कैप की बात करूँ अब जाके बहुत हम देख रहे हैं कि वैलुएशन्स अट्राक्टिव होते वर दिखाई दे रही हैं आपका क्या मानना है वैलुएशन्स कितने अट्राक्टिव हो गए हैं लाज कैप में और मि अगर आप 10-15 या 15-20 साल का हिस्टी देखेंगे तो लाज कैप्स की बुलना में स्मॉल कैप्स 15 से 20 परसंट या 20 से 25 परसंट डिसकाउंट पे ट्रेड करते हैं ऑन एवरिज बट अभी वो डिसकाउंट 10 परसंट से कम रह गया है काफी सेक्टर में तो स्मॉल एंड मिट कैप्स लाज कैप्स से जाधा प्रीमियम पे ट्रेड कर रहे हैं तो ओवरॉल स्मॉल एंड मिट कैप्स में वैलुएशंज एक्स्पेंसिव हैं काफी स्टॉक जिनकी बैलेंस शीट अच्छी नहीं है या जहां पर रिटरं रेशिय सबसे ज़्यादा करेक्ट भी होते हैं तो इस समय पर हमारा फेवर और हमारा अलोकेशन प्रेफरेंस लाइज कप की तरफ जादा है वहाँ पर हमारे इसाब से वैलुएशन जादा रीजनेबल है और अपॉर्टुनिटी सेट बेटर है तो जैसा कि आपने कहा कि लाजगाप पर मिर रहे हैं और कुछ कुछ जगा पर प्रीमियम भी है तो अगर हम देखे तो कहां आपको लगता है कि डिसकाउंट जो है वो अब कम हो चुके हैं लाजगाप काटिगरी में क्यूंकि एक रिवर्सल भी होता हुआ हम ने देखा है त जो पहले डिसकाउंटेट रेट्स थे वो अब नहीं रह गए होंगे और कहां पर आपको लग रहा है कि प्रीमियम वाल्यूएशन है लाजगाप की कौन-कौन से पॉकेट्स आप यहां पर आइडेंटिफाई हम में करवा के दे सकते हैं मैं यह कह रहा था कि स्मॉल कैप्स जो टिपिकली जादा डिसकाउंट पर ट्रेट करते हैं आज की डेट में वो कम डिसकाउंट पर ट्रेट कर रहे हैं तो लाजगाप जादा अट्रेक्टिव हैं अगर हम सेक्टर्स की बात करें तो प्राइवेट सेक्टर बैंक्स एक सेक comparison में market share gain किया है इनने last cycle में asset quality भी बहुत अच्छा maintain किया है तो NPAs बहुत कम है आज loan growth भी decent रहा है और आगे भी हमें लगता है कि ये banks public sector banks के comparison में market share gain करते रहें तो overall इस segment में हमें valuation reasonable लग थोड़ा सा हमें mid cap और small cap के बारे में बात करनी होगी आपके फंड में exposure है ही लेकिन उसके अलावा mid cap small caps को लेके बहुत सारे सवाल आम निवेशक और दर्शक के में जहन में आते ही है तो उमीद ये थी mid cap small cap से रुकुन के बहुत अच्छा correction देखने को मिलेगा और उसके बाद जो high run up था valuations थे वो थोड़े से कम हो जाएंगे लेकिन अब आपके मुझे ये समझना है कि जिस करेक्शन की उमीद की जा रही थी वो तो आया नहीं है कुछ पॉके जहां पर आपको लग रहा है कि थोड़े comfortable हो गए है mid cap small cap में valuations तो consider किया जा सकता है या आपको लग रहा है कि वो comfortable भले ही हो गए हो लेकिन फिर भी आप जो है थोड़ा सा लाज कैप की और ही अपना जुखा रखिएगा क्या कहें गया तो मुझे लगता है कि रीटेल पार्टिसिपेशन इस सेग्मेंट में काफी स्ट्रॉंग रहा है अगर आप और दूसरा इवन फंड में जो रीटेल फ्लोच हैं वो काफी स्ट्रॉंग रहे है पिछले एक दो महिने में वो थोड़ा सा मॉडरेट हुआ है अगर आप लास्ट एक-दो साल देखेगे तो तो ओवराल small and mid cap mutual funds में retail flows, fund flows काफी strong रहे हैं, तो उस वज़ा से ये segment में हमें कोई major valuation correction दिखा नहीं है अभी तक, fundamentally भी economy अच्छा कर रहा है, जायतर companies के business अच्छे कर रहे हैं, तो valuation correction का कोई reason मिला नहीं है, I think market को अभी, but यह हमने across cycles देखा है, कि जब markets अच्छा करते हैं, economy अच्छा करते हैं, तो यह stocks काफी अच्छा करते हैं, बड़ जब economy यह market weak होता है, तो यह stocks correct भी जादा होते हैं. रुकुन थोड़ा सा हम stock picking की बात करते हैं, क्योंकि हम देख रहे हैं कि बहुत जादा PE levels के अगर हम बात करें तो वह high हो चुके हैं, एक idealistic stock picking अगर mid cap, small cap में मौझूदा समय में risk को mitigate करना, उसको कम करना, mid cap, small cap में as a fund manager बहुत जरूरी हो जाता है आपके लिए, कैसे उसका ख्याल रखा जा रहा है, क्योंकि आप बहुत जादा risky batch भी नहीं ले सकते हैं, भले ही concentrated है आपका ratio, बट फिर भी, तमाम PE levels को देखते वे तो खत्रा बढ़ी जाता है, अगर बह management quality को और corporate governance को समझें, तो जो भी company हम research कर रहे हैं, हम देखते हैं कि उनका capital allocation track record कैसा रहा है, management का 15-20 साल की history में, क्या management ने minority shareholders को fairly treat किया है, क्या management ने ऐसा capital allocation किया है, जहां पर जो core business से बिलकुल अलग हो, तो अगर ऐसे कुछ red flags दिखते हैं, तो हम वो companies avoid करते हैं, हम management bandwidth, company के directors, इससे पर काफी research करते हैं, external sources भी रहते हैं, जैसे company ने over a period time कितना EPF contributions किया है, यह सब channel checks, red flags हम लोग चेक करते हैं, और auditor कौन है company का, और दूसरा है, यहां पर जैसा कि आपने कहा कि valuation को ध्यान में रखना important है, कि कहीं, कहीं, आप history के comparison में, या on a absolute level कहीं, उसको overpay तो नहीं कर रहे हैं, तो just because company अच्छा grow कर रहा है, आप उसको कोई भी valuation नहीं दे सकते हैं, हम एक reasonable valuation estimate करते हैं, और तीसरा factor यह है कि हम इस segment में, हम एक 2% से कम रहेगा, तो portfolio पर उसका ज्यादा impact नहीं आएगा, अगर कहीं पर गलती होती भी है, तो अगर मैं sector specific बात करना चाहूं, mid cap, small cap में, तो यहां कहां पर आपका ध्यान है, तो इस segment में हम sector specific नहीं जाते हैं, हम काफी bottom up हैं, इस segment में नहीं जनरल ही, बट हम लोग काफी bottom हम अब stock picking करते हैं, तो हम लोग इस thought process से नहीं जाते हैं, कि हम इस sector में इतना allocation करेंगे, अगर आप देखेंगे, तो काफी अलग अलग टैक की companies है, capital markets related companies हैं, जैसे IEX है, MCX है, CDSL है, मोतिलालोसवाल है, utility में, gas utilities में हमरे पास इंद्रप्रस्ट गैस है, EID Perry है, जो एक फोल्डिंग कंपनी है, और एकल है, जो एक IT कंपनी है, तो यहां पे कोई specific, sector specific approach नहीं है, हर एक कंपनी को हम लोग deeply analyze करते हैं, देखते हैं कि उनके पास कोई competitive advantage है के नहीं है, और valuation reasonable है के नहीं, management अच्छा है के नहीं, और फिर उसमें allocation लेते हैं, तो कोई sector specific team नहीं मिलेगा इसमें. रुकुन आपके एक fund की बहुत बड़ी USP थी कि अंतराश्च्य बाजार में भी आप निवेशकों को exposure देते थे, कई बार हमने governor साब को बोलते वे सुना है कि currency जब तक पूरी सी stabilize नहीं हो जाएगी, तब तक इस तरह के कदम नहीं उठाये जाएंगे, हाला कि fund houses से, stakeholders से लगातार बातचीत हो रही है, लेकिन अंतराश्च्य एक्सपोजर परागपारिक flexi cap का एक बहुत बड़ा मेरे ख्याल से एक ऐसा aspect था जो निवेशकों को बहुत दिल्चस्प लगा और उसके चलते हमने देखा कि क्यूंकि आपने fund को लेकर प्रचार बहुत कम किया है, जितना भी परागपारिक flexi cap पे निवेश हुआ है, word of mouth के जरीए ही हुआ है, obviously performance भी जो है वो बात करती है, तो अंतराश्च्य निवेश को लेकर फिलहाल क्या स्थिती है, और उकुन ये बताएं. तो जैसा आपने कहा, अभी incremental investment तो international stocks में बंद है, अगर कहीं पर कुछ dividend आता है या buyback होता है, तो वो हम reinvest कर बाते हैं, additionally in stocks में, बट overall incremental investment बंद है, इसके बाद भी हमारा करीबन 15-16% exposure है international stocks में, regulator की बात करें तो RBI governor ने थोड़े समय पहले statement दिया था कि जब उन्हें comfort आएगा कि हमारा external conditions, हमारा current account deficit ये सब stable है और rupee stable रहेगा, तब वो इसको जो limit को बढ़ाएंगे, तो हमें आशाय के होगा जल्दी, बता ने. रुकुन वैसे तो आपने कहा है कि लाजवी large cap की और आपका जुकाव जादा है फंड का, लेकिन क्या आने वाले समय में mid cap, small cap में exposure बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है, क्या ऐसी कोई रणनीती है? आज के समय में तो जैसा मैंने कहा कि यहां पे वैलुएशन्स expensive है, तो हमारा preference large cap stocks में है, आगे जाके market conditions के इसाब से हम लोग evaluate करेंगे, अगर कभी correction आता है, made and small cap stocks में, तो हम हमारा stance वापस evaluate करेंगे, देखेंगे किया वापे increase कर सकते हैं, क्या अच्छे stocks correct हुए है. चलिए, मुझे पता है, आप एक fund manager है, short term बात नहीं करेंगे, लेकिन देखें हमारे दर्शक तो short term भी होते हैं, mid term भी होते हैं, long term भी होते हैं, और अगर मैं एक near term trigger समझना चाहूं बाजार के लिए, घरेलू बाजार के लिए, तो election एक बहुर बढ़ा trigger है, कोई specific, sector specific allocation जो आपके radar पे हो, या आपको लगता है कि आने वाली कुछ तिमाईयों में यहाँ पर कुछ जोर पकड़ा जा सकता है, और यहाँ पर कुछ देखा जा सकता है, देखें, जैसा आपने का, हम लोग long term view लेते हैं, अगर आप कोई भी 5 साल का view लेंगे, या 6 साल का view लेंगे, तो उसमें एक चुनाव तो आने ही वाला है, हमारा, हमारा thought process यह रहता है कि ऐसी companies लें, जो अलग-अलग conditions में, अलग-अलग market environment में, जो अपना business grow कर सकें, जो अपना मुनाफ़ा पढ़ा सकें, तो elections के रहते, कुछ sectors हैं, जहां पर volatility रहेगी, जैसे PSU companies में थोड़ा volatility रहेगा, subsidies से related जो companies होती हैं, OMCs है, इंदर या fertilizer companies है, इन सब में volatility रहे सकता है, depending कि लोग क्या view ले रहे हैं, कि नया government, क्या policies लाएगा, but as a fund house, हम लोग ये short term predictions पे जादा focus करते नहीं है, अगर एक अच्छा business है, जो अच्छे management चला रहा है, तो over the cycle, वो हमें decent returns deliver करें, और राइट, रुकुन मेरे ख्याल से, मेरे पार समय फिलहाल इस चर्चा के लिए ये समाप्त हो गया है, लेकिन बहुत-बहुत धन्यवाद आपका, परागपारी Flexi Cap Fund पे आपने तमाम बारी किया, दर्शुकों के सामने रखी, और अपनी strategies भी साजा की, धन्यवाद, तो फंड का फंड़ा में आज सा परागपारी का Flexi Cap Fund, इस फंड से जुड़े सवाल अगर आप भी हमसे पूछना चाहते हैं, तो बिलकुल अपने सवाल हम तक पहुचा सकते हैं, वाटसाइब के जरीए, या यूट्यूब के कॉमेंट बॉक्स के जरीए, लेकिन फिलहाल म लाइफ बातचीत करेंगे इस छोटे से ब्रेक के बाद. सब्सक्राइब के सब्सक्राइब कर देड़ आपकर वाट्यूथ नहीं, ज़े सब्सक्राइब कर से बातवस, इस बातवसよし ए फ्लीश अपने सब्सक्राइब कर दोस्ताइब। पर्सों की प्रतिक्षा के बाद हमारे अयोथिया का गौरव लोटा है नहीं तो पहले टेंड टूटे घाट गंदगी कोई फेसिलिटी नहीं और अब काशी देखो केदारनाद देखो जैन देखो सोमनाद देखो सब भव्य डिव्य और मोधी जी कहते हैं ये तो बस प्रेलर है आस्था का पड़्चम लेराता रहे ये है मोधी की गैरेंटी इसलिए हमारा पहला वोट मोधी को ये है हमारी भी गैरेंटी कमल का बटन दबाए भाजपा को जिताए वेल्कम बैक आप देखने हैं बनो अपना फिनांस मिनिस्टर और शोका वो पड़ाव जहांपर दर्शकों को बेसब्री से इनतजार होता है इनके सवालों के जबाब का और लाइव दर्शकों को हम जोड़ते हैं फोन लाइन पे जोड़ते हैं दर्शक और साथ ही सोचल मीडिया के ज़रे सवाल जो भेशते हैं वो भी हम शामिल करते हैं खास्ताव से फेस्बुक एक्स और ट्विटर यूट्यूब पर बहुत सवाल आते हैं तो चलिए हम दर्शुकों से बात्ची शुरू करते हैं उससे पहले हमारे जो आज के महमान हैं उनसे मिलवाते हैं आपको पंकश मटपाल, MD, Optimum Money Managers और चक्रिवर्धन, कुपाला, ED और कोफाउंडर, प्राइम वेल्थ फिंसर्व, आप दोनों का ही स्वागत है हमारी इस बेहत खास पेशक में और दर्शुकों की फिनांशल प्लानिंग की चुरूबात करें इस कडी में उमेश मेरे साथ जुड़ गए हैं फोन लाइन पर मेरे पहले दर्शक, उमेश जी नमस्कार, कैसे हैं बोल बहुँ भी चिक्टक चल जए है अओलो कैसे जी है कहां से बोल रहे हैं? कॉलकता से बोल रहे हैं, मादम. कॉलकता से बोल रहे हैं, गर्मी शुरू हो गी वहां पर बहुत जादा? जादा गर्मी है, अभी तो 59 हो गिया, फिलिंग तो 50-53 आरा है. क्या करते हैं आप, अमेश ची? अच्छा, सर आपका पॉर्टफोलियो आपने हमें भेजा, थैंक यू सो मच, आपकी फिनांशल प्लानिंग हम करवाते हैं, कुछ फंस जो आपके पॉर्टफोलियो में हैं, मैं एक बार नाम ले लेती हूं, जो आपने जानकारी हमें दी है, आपके पास, ICICI Nifty 50 Index है, ICICI का मल्ति असेट है, आपके पास, HDFC का मिट काप है, Tata का मल्तिकाप है, परागपारिका फ्लेक्सिकाप है, GM भी फ्लेक्सिकाप है, अपने निवेश को बढ़ाने की कोशिश करें भले ही वो 500 रुपे से ही क्यों ना हो लेकिन जितना हो से के आप बढ़ाने की कोशिश करें आप कहरें 3-4 साल के बाद हो तो 3-4 साल के बाद ही सही लेकिन क्या आभी आप जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वो राशी क्या परियाप्त है step up करना भी होगा तो कितना आपको बढ़ाना पड़ेगा जो fund आपने select किये हैं क्या वो सही है या नहीं है इन सब की पड़ताल करनी होगी और आपका लक्षे भी काफी बढ़ा है अच्छी बात यह है कि बीच में 25 साल का आपके पास समय है 25 साल में आपको investment करनी है disciplined तरीके से regular आपको निवेश करना है अगर आप ये एक अपने गुरु मंत्र बांध ले तो मेरे ख्याल से काफी हद तक जो है आप अपने लक्षिक को पानी की ओर बढ़ सकते हैं इन पाप आएंगे की नहीं पाप आएंगे वो चेक कर लेते हैं पंकर जी तो देखिए हर category का उंदा फंड है इनके पास तो फंड की अगर मैं quality देखूं standalone quality तो वह बहुत अच्छी है लेकिन क्या बढ़िया funds portfolio में डाल देने से बढ़िया return भी मुझे मिलेगा क्या कविता जी नमस्कार बिल्कुल सही कहा आपने देखिए funds बिल्कुल अच्छे हैं लेकिन यहाँ पर दो बातें बहुत ही है एक तो लंबा नजरिया 25 साल के हम बात कर रहे हैं तो उससाब से आपको देखना चाहिए कि किस तहां के funds होने चाहिए suitability of funds तो यह बात है कि funds अच्छे हैं बड़ आपने suitable है कि नहीं जाना जरूरी है दूसरी बात यह है कि यहाँ पर अगर हम देख रहे हैं कि बारे हजार रूपे की S.I.P. हो रही है पर मंद की और उसमें नाइन funds हैं तो मेरे जाब से funds ज्यादा हैं तो उमेश जी अदिए आपने शुरुवाद अभी की है तो थोड़ा सा बदलाव कर सकते हैं आप portfolio में क्योंकि जब multi cap fund में आप निवेश करते हैं तो multi cap के जरिए भी आपका निवेश large cap, mid cap, small cap सभी में होता है और आपके पास अलग से mid cap opportunities fund में उसमें आपके SIP कम है 1000 रुपी की तोड़ा बढ़ जाएगा amount और बाकी में आप जैसे है वैसे रहने दें दूसरी बात यह है कि target जो है यदि आप step up नहीं भी करते हैं तो तीन क्रोड रुपीय खटा करने के लिए 25 साल में करीब 15% का CGR आना चाहिए जो लंबे सम मैं उमीद कर सकते हैं कि ऐसा possible है तो आप target achieve कर सकते हैं लेकिन फिर भी कहूंगा कि 25 साल के हिसाफ से आपको जब भी मौका मिले तब top up जरूर करना चाहिए step up करें या समय समय पर बढ़ाते रहें और उससे एक तो आसान होगा target achieve करना दूसरा amount और भी बढ़ा हो तो बहतर ह होगा क्योंकि inflation की वज़ा से समय के साथ पैसे की value कम होती है तो उससाफ से भी जब समय मिले जब मौका मिले तब आप जरूर amount को बढ़ाएं और बाकी अच्छी होता हुआ आपका portfolio दिखाई दे रहा है all the best to you ओमेश जी कोई सवाल पूछना है आपको नहीं मादम ठीज है all the best all the best पंकर जी एक सवाल आप मुझे यह बताईए एक सवाल मुझे आपसे पूछने आप देखिए flexi cap उन्होंने दो अपने portfolio में डाल रखें है small cap भी दो डाल रखें बर देखिए small cap का जो universe होता है पंकर ज chances हैं कि शायद आपको diversification उस category में मिल जाए क्योंकि इतना जादा fund manager के पास universe होता है selection का अब यह जो जे-एम flexi cap है पराग पार एक flexi cap है क्या यह दोनों ही एक ही market cap पर आधारत मतलब heavy weighted funds हैं किस तरह से यह across market caps divided हैं कितने similar हैं और कितने अलग हैं कुछ बताएं यह दो flexi cap funds क के बारे में यह काफी अलग हैं देखिए flexi cap का जो benchmark होता है तो यहां पर expectation तो होती है कि large cap, mid cap, small cap सभी में exposure लिया जा सकता है लेकिन आप देखें इन दो funds के portfolio को तो पराग पार flexi cap fund का जो exposure है वो majorly large cap में है और 16% के आसपास international exposure भी है लेकिन आप देखेंगे जे-म financial flexi cap fund इसका exposure large cap के साथ-साथ mid cap में भी है थोड़ा small cap में भी है और international exposure यहां पर नहीं है तो काफी हद तक दोनों के जो underlying portfolios हैं वो अलग है एक दूसरे से तो अकसर हम देखते हैं कि जब बात होती है large cap की या mid cap, small cap की तो यहां पर काफी हद तक एक जैसा portfolio देख सकते ह बड़ flexi cap में depend करता है कि fund managers अपने fund को कैसे manage करना चाहते हैं तो दो funds का example आपने दिया यहां पर दोनों के portfolio में काफी अंतर है और यहां पर बहुत ज़रूरी है क्योंकि आप एक ही category के best performing funds portfolio में डाल रहे हैं कई बार ऐसा होता है कि diversification का purpose solve हो जाता है लेकिन कई बार सेम तरहां की उनकी strategy होती है और सेम तरह के funds अगर portfolio में डाल देंगे तो आप मुनाफर शायद उतना नहीं कमा पाएंगे जितना ही diversification के तरीके से आप कमा पाएंगे तो यह कुछ बाते हैं जो समझ में आनी चाहिए दर्शकों को जोती सिंका मैं सवाल लूँगी और चलिए इनका जो सवाल है वो मेरे ख्याल से चक्रिवर्दिन जी के पास है और इनका सवाल इनके पती पूछना चाहते हैं नमस्कार सर क्या नाम है आपका नमस्ते मैं जी सर नमस्ते कहां से बोल रहे हैं मैं हापूर से बोल ला था अच्छा आपकी वाइफ कहां पे रहे हैं सवाल तो उन्होंने भेजा था जोती जी ने मेरे मुबाले से देज दिया था, बात चल लेती हम लोग के आपस में अच्छा, उनों नहीं देज दिया था चलिए बहुत बढ़िया, बढ़ता है दस हजार के साइपी करानी थी परमन्त की ठीक है सर, ओके बता दीजे कोई तो कितने साल तक करेंगे, 15-20 साल तक? हाँ, 20 साल लगबग, 20 साल लगबग, ठीक है सर, आपका नाम नहीं बताया आपने मुझे मेरा नाम संजे सिंग है संजे, संजे जी, तो 20 साल करेंगे तो 20 साल के बाद कुछ कॉर्पिस भी इखटा करना है क्या? कुछ आपको एकमुष्ट रकम हाँ, बच्चे भी छोटे हैं, एक दो साल के तो उनके पढ़ाई के लिए तो उनकी पढ़ाई लिखाई के लिए आपको पैसे जोडने है अच्छा, 10,000 से शुरुवात तो कर रहे हैं, इसको बढ़ाएंगे भी क्या? हाँ, बाद में खुड़ा हैंगे, एक आप 2,000 गर की ठीक है, चलिए, बहुत बढ़िया और पहला निवेश है, आपका एकमुटी बाजार में मूच्छ फंड के जरीए, क्या आप शेर्ज वैस भी खरीदते हैं? ने, ने, बस मूच्छ फंड करना जा रहे था अच्छा, और राइट, चक्रिवर्दन जी, आपके पास ही आऊंगे, आपके पास है इनका सवाल, तो इनकी वाइफ तो नहीं आई फोन पर, संजे जी ने सवाल पूछा है उनके बहाफ पर, 20 साल का समय तो देखिए, बहुत अच्छा है, और पहली बार निवेश कर रहे ह मुचल फंड का रास्ता अपनाया है, वो भी बहुत अच्छी बात है, लेकिन एक टार्गेट नहीं है उनके पास, है ना, बच्चों की पढ़ाई लिखाई के लिए अगर पैसे खटा करने है, तो जरूरी है कि महेंगाई, education, inflation को ध्यान में रखना है, बच्चों को भारत म पढ़ाना है, कुछ बाते हैं जो शायद आप बेसिक बेसिक अगर प्लान कर ले तो शायद investment की journey आपकी आसान हो जाएगी, शुरुवात कर रहे हैं जोती सिंग और संजे सिंग जी तो जरूरी है कि आप मुनको मार्ग दर्शिन दे, बताईए, देखिए, mutual funds में invest करना काफ आप स्टार्ट कर रहे हैं, अगर आप ज्यादा रिस्क नहीं लेना चाहता है, तो लो रिस्क फंड्स जैसे large cap, multi asset और hybrid, balanced funds से आपको investment शुरू कर सकते हैं, अगर आप ज्यादा रिस्क लेने के लिए तयार हैं, तो आप 5,000 every month, flexi cap and multi cap funds में डाल सकते हैं और बचा हुवा 5, 1000 जो है, वो large cap में shift कर सकता हैं, यह combination आपको return के साथ stability भी दे देगा, और आप 15-20 years का time frame लेके चल रहे हैं, तो long term में आपको compounding का अच्छा benefit हो सकता है, अगर जैसा बोला था, अपने बचों के लिए plan कर रहा है, अभी बचों के लिए education का inflation भी आप consider करना है, उसका हिसाब स आप जैसा आपी investment स्टार्ट कर रहा है, आगे जैसा आपका income भरता है, उसका हिसाब से, यह SIPB तो अब तोड़ा step up या तोड़ा increase करके जाने से बहुत फ़ाइदा हो सकता है, जी आप बोलिये, जी चक्रिवर्दन जी, संजे जी आपका वो कुछ doubts है, संजे जी is there, लाइंटे, मुझे आप से यह पूछना है, तो एक बाइब बताईएगा, कहां पर आप इनको एक flexi cap, multi cap में आपने कहा है, कि निवेश करें, लेकिन कौन से fund आप recommend करेंगे, तो long term में इनके लिए flexi cap अगर invest करना है, तो अभी पराग पर एक flexi cap आप देख सकते हैं, जैसा multi cap है, kodak multi cap है, kodak multi cap भी देख सकते हैं, यह अगर conservative में start करना चाहता है, conservative के लिए तो ICIC multi asset and hybrid में Tata, balancer funds, balancer से भी यह शुरू कर सकते हैं, और राइट, चलिए, संजे जी आपको यह सलह दी जा रही है, और देखिए, शुरुवात करना बहुत जरूरी है, और मेरे ख्याल से वो आपने एक पहला कदम उठा लिया है, जो सलह आपको दी गई है, ज और दीरे-दीरे करके अपने निवेश को बढ़ाईएगा, यह आपको जरूर ही करना है, आगे बढ़ते हैं, Amandeep Singh मेरे साथ फोल नाइन पर है, नमस्कार, नमस्कार मैं, बताईए सर कहां से बोल रहे हैं, मैं मैं बहुतल यमना नजार हदयाना से, मैं अपना दो कोश्चन पर्टमोलियो बेजा था, पॉइंट इसकी मैं जो साइप सर रहा था, मैंने तूजाजन सेवंटीन एंटीन ओनवर्ड करी थी, और वो सारी अले अले एमसी पे और उनकी एप से करी थी, और दो साल पहले मैं ने शेर मार्किट में भी डिरेक्टी स्टॉक बाई शुरू कि यह है, तो मैं यह पूछना था, कि मैं वो सारी ऐसे इस बंद करके ग्रो से दुबारा शुरू करूं और उनको रीडीम ना करूं तो कोई कंपाउंडिंग में कुछ परक पड़ेगा, ठीक है, और दूसरा यही वो फंद के नाम है ना, यही फंद है, इसमें आप सोच रहे पंकर जी के पास यह सवाल है, तो पंकर जी सवाल इनका बहुत इंट्रेस्टिंग है, इन्होंने डिरेक्ट निवेश किया है, तमाम फंद हाउसे में, SIP चल रही है, अब क्यूंकि यह ग्रो आप पर गए हैं और वहां पर मेरे ख्याल से उनको थोड़ा सा सुविधा लग है, आप इसी को ही continue करें, funds पे बाद में आऊंगी, लेकिन फिलाल process क्यूंकि यह process को लेके सवाल बहुत दर्चुकों के जहन में होता है, कि हम AMC's की website या apps पर जाके करने, या हम किसी portal के जरिये करें, बहुत basic सवाल है, क्या इसमें differences है, cost effective कौन सा तरीका है, खुद क्यूंक को हर महिने की SIP कर रहे हैं, तो आपको app पर जाना पड़ेगा, और पैसे आपको डालने पड़ेंगे, वो अपने आप हो जाएगा, तो वहां तो सहुलियत है, लेकिन फिर भी एक जगा होती है, जहां पर अपने पूरे portfolio को आप देखना चाहते हैं, एक बार, है ना, एक consolidated report अगर आपको चाहिए, तो वो कहां से मिलेगी, तो कुछ और सुविधा हैं, जो शाइद किसी एक portal से आपको मिल जाती है, वैसे mutual fund houses भी reports भेजते हैं, बट एक ही जगा पे सब नहीं होती है, है ना, बताइए. देखिए, ऐसा है, पहली बात कि, अगर आपने example दिया grow app का, तो एक fintech platform है, तो fintech platform चेंज करें, या अपने distributor चेंज करें, इससे आपकी compounding पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ऐसा किया जा सकता है, लेकिन करना है कि नहीं करना है, वो आपको decide करना है, क्योंकि, यदि दिया है कि सारे funds एक जगे पर देख सकें, तो उसका आसान तरीका है, आप camps online.com पर या फिर उनके app पर जाए, camps जो है, वो mutual fund का registrar and transfer agent है, तो camps की website पर आपको option मिलता है, camps और kfintech, दो registrar हैं, दोनों का combined statement पर डाउनलोड कर सकते हैं, आप simply अपना email ID input करेंगे, और अगर email ID सेम है सभी funds में, तो सभी का combined statement आपको मिल जाएगा एक ही जगे पर, तो जो आपकी दुविधा थी, कि आपने अलग अलग जगे पर किया है, पर एक जगे पर देख सकते हैं, तो आप simply बिना distributor या बिना अपना Fintech platform change किये हुए, camps या कारवी की website, यानि कि KFintech या camps online पर जाकर आप अपना portfolio एक ही जगे पर पूरा देख सकते हैं, और दूसरा आपने पूछा कि क्या change कर सकते हैं, तो change करेंगे, बिल्कुल कर सकते हैं, कोई compounding बर फर्क नहीं पड़ेगा, scheme सेम होंगी, पैसा सेम होगा, तो आपके returns भी सेम ही होंगे. अब मैं इनके funds पर आती हूँ, कैसे लगए आपको इनके funds? पर allocation जो है, वो small cap में around 38% है, total portfolio का, तो मेरे शाब से ये सही नहीं है, क्योंकि अच्छे market में तो अच्छा लगेगा आपको की small cap का return बहुत अच्छा है, लेकिन इससे risk बहुत बढ़ जाता है, तो थोड़ा सा small cap में exposure कम करना चाहिए, और mid cap में exposure कम है, वहाँ पर थोड़ा बढ़ा सकते हैं, तो थोड़ा सा exposure जो है, उसको आपको थोड़ा portfolio को balance करने की ज़रूरत है, इस schemes अच्छी है, एक और सला है, international fund में, अमन्दीब जी आपके पास है, PGIM India Global Equity Opportunities Fund, मेरे साब से इस active fund की जगहे पर, यदि एक passive international fund को शामिल करेंगे, तो ये अच्छा रहेगा, सकते हैं, आप यहां से, आप निकल कर और पैसिव इंटरनेशनल फंड में जाएं, और स्मॉल कैप में exposure को कम करें. All the best, Amandeep. अभी नीश मेरे साथ मेरे अगले दर्शक फोन लाइन पर है, नमशकार. नमशकार मेडम, मैं धरम शाला से बोल रहा हूं, इम अच्छा पर देश. नमशकार, बताएए सर. जो मैं अपना डिटेल जो है पोर्टफोलियो की बेजी है, वो मतलब ठीक है, या नहीं है, मैं अपने, 2.28.30 तक मितलब डेड़ करोड़ रुपे कर सकता हूं कि यह जानना जा रहा है, ठीक है. ठीक है, ए, सर, खुझ जोड़े हैं यह सारे फंड्स. या मैं. सर, थीक है, सब एक साथ ही ले ले लिये थे, एक एक करके जोड़े हैं? अच्छा तो जब भी आपका निवेच बढ़ाने का मन किया तो आपने एक फंड जोड लिया ऐसा है अच्छा ये बहुत सारे फंड है कैसे आप सब ट्रैक रखते हैं खुदी रखते हैं ट्रैक पोर्टफोलियों का खुदी बस वने डाल ले लिये फंड बस अभी जाना चाहरा हों कि थीक है या कम करो इनको ये जादे तो नहीं हो गए दस पंड तो हैं दस पंड तो हैं 20,000 कि आपकी आपकी चल रही है और आपको आपको कितना इक खटा करना है कितना तागे एक अचीव हो सकता ये भी आप सब्सक्राइब करते हैं कितने साल तक रुकेंगे कि वहां अदेड करोड चाहिए राइट हाँ दोगतर राइट है ठीक है चक्रिवर्दिन जी आपके पास है इनका सवाल फंड कैसे हैं दस फंड हैं बहुत जादा नहीं है आपके मताबिक बहुत जड़ा है देखिए आपके पॉर्टफोलियो मेरे हिसाब से लग रहा है चार से चे फंड बेस्ड आन योर रिसक और रिटर्न प्रोफाइल आपका पॉर्टफोलियो के लिए काफी होता है आपके पॉर्टफोलियो में अभी दस फंड है और इनमें से कुछ फंड की कंपनीज स्कीम्स में एंटर ना करें इसके साथ अपने स्माल कैप, मिड कैप, फ्लिक्सी कैप फंड में टोटल मिला के लगबग 10,000 मंतली सिप कर रहे हैं यह हाई रिसक फंड है और यह काफी बोलटेल होता है मेरे माने तो आप अपना एक्सपोजर इन फंड में तोड़ा कम करें और हाई रिसक फंड को आपके पॉर्टफोलियों के 20 परसेंट बेटेस से ज्यादा ना करें इसे आपका पॉर्टफोलियों का स्टेवर्टी मिलेगा आप बात करें बात करते हैं आपका इंवेस्मेंट एमोंट की तो अभी आप जो मिला था मेरा वो 2,25,000 आपने इंवेस्ट कर चुके है उसमें 22 परसेंट रिटन आ गया करके रिपोर्ट आया था मेरे पास आपका फाइनाशल प्लानिक के लिए तो लंगबग आपका अभी एमोंट है लंगसम अभी तक जो भी सिप कर आता उसका इसाब से 2,59,000 अभी है और आपका गोल है 2038 तक 1.5 CR आपने एक एमोंट कारपस प्रिपेर करने हैं तो यहाँ पे ना कंजर्वेटिव में आप देखेंगे 12% या 15% उसका इसाब से अभी जो लंगसम हमोंट यहाँ पे 2,59,000 है यह और 14 साल में मतलब अभी 2024 है आपको चाहिए आपका कारपस 2038 14 साल है यह 14 साल में आपका जो यह 2,59,000 अभी तक जो लंगसम पड़ा हुआ है वो बनेगा आपको 18,00, यह 15% अगर वर्कोट होने से ल से यह 12 लग तक ही होता है और मार्केट्स ने लास्ट कुछ सालों में आपको यह 2-3 साल में अच्छा रिटन्स दिया है और जैसा ही आप इतना फंड्स है इसमें मैंने PSU फंड भी देखा है आपका आप रिटन्स चेस कर रहे हैं तो आप कैसे यह फंड्स आप चूज कर र SIP और बढ़ना चाहिए 2038 में और यह अगर बारा परसेंट पर अपने करेंगे 33,000 तक आप लगब 33,000 33,500 SIP करना है यह इसे तो अगर आप इमेडेटली तुरंत यह सिप अगर इंक्रीज नहीं कर पाएंगे तो 15 परसेंट पर आप आप सिप करके भी यह आप एचिव कर सक बढ़ा ना चाहते हैं तो आउर ज्यादा पूरी प्यूर एक्विटी नूचल फंड कंसिडर ना करें अच्छी रेटिंग्स वाले हैविट फंड को कंसिडर करें यह अपका पूर्ट्टोलियों को स्टेग्रिटी प्रोएट करेंगा अबिनीश क्या आपको सला समझ में आई है इसमें चार पांच फंड बता रहे हैं यह कौन से फंड रखो में इन से बिद्गूर नाम नाम बताइएगा चक्री बर्दन जी किन फंड में रहना है इनको अब ही यह फंड्स में ना दस फंड्स है डस फंड्स में आईसी इस एप्रूव एक्पिटी और डेट फंड जो है यह वैसे भी और पंद्रा साल तक निवेश करने के लिए तयार है तो इसका जरूरत नहीं है है यह फंड्स का क्याटेगरी में बोल सकता हूं आपको एक तो मल्टी एसेट होना चाहिए वन इस लाजज़न मिट में आप आईसेट से मल्टी एसेट कंसिलर कर सकते लाज़न में आपको अपको SBA है इस नाट SBA यह बंदन लाज़न में बंदन और रिक्विटी करके वो भी कंसिलर कर सकते हैं अपका पंदरा साल का ताइम है अब बिजनेस साइकल का फंड भी देख सकते हैं क्योंकि तीमाटिक फंड अगर आपका पास लांग टम टाइम है फंड पंदरा साल य अबिनीश लखविंदर जी का सवाल मैं लूँगी लेकिन उससे पहले चलिए वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का और ब्रेक के उस पार और भी दर्शक हैं जिनके सवालों के जवाब हम को देने हैं और साथ ही निवेश का गुरुमंसर जोकी हम पेशकर लेकर आते हैं वो अशोसियेशन विट सेट बैंक अफ इंडिया थे बैंकर तो एवरी इंडिया तो देखिये पाल्विया के पथाके शेयर सिर्फ इतिनाव स्वदेश पर जिन्होंने राजनीती के लहर देखी विरासत के तिलस्म को समझा प्याग पत्र देती हूँ कठ बंधन के दोड को जाना मुद्दे जनता और सत्ता के गणिक पर पीछे पी कठिनाई में है ऐसा विपक्षी दलों का कहना है दशकों से जो उठा रही हैं सवाल उनके साथ देखिये जनगर का मन और सवाल पब्लिक का नावीका कुमार के साथ टाइम्स नाव नव भारत पर अच्छा पर पर दोड़ के सवालों के जवाब दे रहे हैं वर्णों अपना फिनांस मिनिस्टर में लक्विंदर सिंग जी मेरे साथ फोन लाइन पर हैं जिनका सवाल पर रहे हैं। पंकर जी को जाएगा नमश्कार लग्विंदर जी नश्या जी सर आपने मेरे असेट का इमर्जिंग ब्लू चिप निपॉन इंडिया स्मॉल कैप कोटक फ्लेक्सी कैप और महिंदर बनुलाइफ का लाजर मिठ कैप लिया हुआ है अजिए ट्वेटी थाउजंद के आप साइप कर रहें सर लॉंटर मतलब कितने 10-15 साल की बात हो रही है इसमें आठ तन नौ साल होगे इसमें अच्छा इसी पूर्फोलियो में और अट तन दस ता को लगाना है ठीक है सर तो मुझे आपसे बस यह जानना है कोई कॉर्पस एकटा करना चाहते हैं आप ने ने मेरा भी मलग जो है रिटार्मेंट के लिए में जी पैसा सर तो रिटार्मेंट के लिए इतना समय होगा सर और दुसल के असका सब्सौर मेरी यह ज़र भी है 54 ठीक है चलिए ओके सलहा लेते हैं हमारे प्लाइनर से पंकर जी देखिए लगमिंदर जी आपका पॉर्टफोलियो अच्छा है इसकीम की चॉइस भी अच्छी और अलोकेशन भी अच्छा है आपने चारी स्कीम रखी हुई है बहुत जादे स्कीम नहीं है और मिजर अलोके और स्मॉल कैप के लिए एक स्कीम आपके पास में है तो उसके जरीए थोड़ा एक्सपोजर मिल रहा है आपको तो बहतरीन पोर्टफोलियो है अच्छा लोकेशन है एक चीज मिसिंग है वो है इंटरनेशनल फंड अगर आप चाहें कि इसकीम एड करनी है आपको या पैसा बढाना है तब आप एक इंटरनेशनल फंड को एड कर सकते हैं अधरवाइस सब कुछ ठीक है जी कोई सवाल पूछना है पंकर जी को इंटरनेशनल फंड कौन सा इंवेस्ट करता है तो इसका इंडेक्स है इसमें आप कर सकते हैं ओल दे बैस लकविंदर जी और हम भी शो को आगे बढ़ाते हैं सीधा रुख कर लेते हैं निवेश के गुरुमंत्र की ओर और राइट पंकर जी बताईए आपका आज का गुरुमंत्र क्या है बिल्कुल देखिया आज मैं कहूंगा कि कई बार हम देखते हैं कि यंग इन्वेस्टर्स रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करते हैं और वो भी कई बार दो लोन लेकर भी करते हैं और ये बिल्कुल भी सही नहीं है वजह यह है कि इनिशल इयर्ज ऑफ या करियर उस टाइम पर यदि आप पैसे को ब्लॉक कर देंगे तो पैसा ज़दा ग्रो नही देंगे तो सुरवाती दोर में घर खरीदने पर फोकस ना करते हुए जैदा क्रोथ पर ध्यान दे और कैपिटल मार्केट में पैसा लगाए तो यहां पर बहुत जरूरी है कि बहुत ही ऐली एज में जो है आपको बाजार से जुड़ जाना चाहिए ताकि लंबी अफ़दी में आपको महंगाई को मान देने वाला रिटर्म भी मिल सके चलिए शक्रिवर्दन ची आप बताएंगे आपका गुरु मंत्र क्या है आज क आपका अपना गोल्स जो है वो गोल्स का हिसाब से इंबस करना चाहिए और मैंने देखा था जो भी लोग अभी अभी नया मार्केट्स में इतना प्रॉफिट्स देके एंटर हो रहा है वो बहु सारा टेक्स जो भी मिल रहा है लाइक ग्रोव नियो प्लाटफर्म सार अव करने के लिए जहां पर जादा रिटन है एक साल में 100% बढ़ गया एक फंड में 50% दे दिया उसका हिसाब से पैसा महां पर इंबस कर रहा है जबी मार्केट में तोड़ा सा भी करेक्शन आ जाता है यह लोग बहुत पैनिक हो जाता है एक बर गलती से भी वाईसा करेक्शन म हैं सेकंड वनीज आप रिटन्स का जोगी डिटन्स एक्सपर्ट कर रहा है वो रिलेस्टिक होना चाहिए आपका रिटन्स यह हमारे आज के एक्सपर्स के गुरुमंसर लेकिन आतिश चवान का एक सवाल लोंगी उन्होंने यूच्व के जरिये सवाल भेजा है एक करोर च चाहिए कि नहीं रखने चाहिए वन सियार का लक्षय है और एसाइपी और बढ़ानी है या नहीं यह भी इनको जानना है चक्रिवर्दन जी आपके पास एशा आतिश का सवाल आतिश चवान का यस आतिश चवान जी आपका म्यूचल फंड पोर्फोलियो देखकर यह समझ कर रहा है कि आपने रिस्क और रिटर्म को बालंस करने की अपरोच से ही फंड सेलेक किया है आपके प्रफोलियो का वेटेज देके तो 25% लो रिस्क म्यूचल फंड है और 75% हाई रिसक है आपके चुने हुआ फंड में ब्लोचिप फंड आपको एक डीशन डिटर्म के साथ स्टेबिलिटी प्रोवाइड कर देंगे इसलिए आप ब्लोचिप फंड के साथ कंटिग्यू कर सकते हैं बचेर वे पूर्फोलियो को देके तो फ्लेक्सी के फंड फंड आप स्माल के फंड का वेटेज ज्यादा है यह बहुत हाई रिस्क फंड है आपको ज्यादा रिटर परसेंट तक आप रच सकते हैं और आंसर है आपका एक कुछ नहीं क्या आपका एक करोड़े जो टारगेट है आपका क्या आपका चूस किया हुआ फंड वो अच्छे नहीं यह तो काफी सब्जेक्टिव सवाल है इसके लिए आप फंड के लास्ट तीन या पांच साल का प आपने दो फ्लेक्सिकाप फंड्स पोटफोलियो में इंक्लूड किया है और इन दोनों फंड्स में कई कंपनीस आपको सेम दिखने को मिलेगी और यह चीज़ आपको डाइवर्सिकेशन बेंफिट नहीं देरा है तो आपको कोई भी एक फ्लेक्सिकाप फंड रिप्लेस की किजिए एक मल्टी क्याप या मल्टी एसेट फंड के साथ और आंसर टू आपका गोल है एक करोड वो भी आपका यह करोड के लिए तो आपको लांग तर्म तक आपके इंवस्मेंट को होल करना चाहिए और इसलिए आप तोड़ा एक्स्पोजर हाई रिस्क फंड्स में कर बाते हैं तो पंदरा साल में आप अभी जो करन्ट आप साथ कर रहें वो सिप का हिसाब से 54 लाइक कर वाएंगा अगर यह 15 परसेंट चोड़के अपन बारा परसेंट का हिसाब से करेंगे यह तो आपको कई 40 लाग लगबग 40 लाग तक ही कर वाएगा गर यह करोड का गो कि क्योंकि मार्केट में दस साल में 15, 18, 20 भी नहीं बारा परसेंट दस परसेंट पे अगर आपका यह करोड कंपल सरी चाहिए यह आप 10 साल की जगह 12 साल या 13 साल बेक करना है या 10 साल में चाहिए तो थो आगे बढ़ना है तो अगर बारा परसेंट का हिसाब से तो 20,000 करना सब्सक्राइब आपका यह कुछ फैक्टर्स को उपर डिपेंड होता है तो आप एक्जिस्टिंग फंड्स के अलावा एक माहिंद्रा माल्टी कैप ले सकते हैं टाटा बिजनेस बिजनेस साइकल में सिफ शुरू कर सकते हैं चलिए और राइट मेरे क्याल से समय समाप्त हो चुका है लेकिन आदिश चोहन को अमीद करते हैं कि सला समझ में आ गई हो और इसी के साथ आपका और पंकर जुए आपका भी बहुत बहुत धनेवाद समय निकाला तर्शकों का मारदेशन किया शो पर जाते-जाते आपको हम हमारे वाट्साप नम्बर के साथ और साथ ही वो जरिया जहां तक आप हम तक पहुंच सकते हैं हमारा यूट्यूब चानल का है जहां पर सारे शोस जाते हैं आप लाइव शोस भी देख सकते हैं कमेंट बॉक्स पर अपने सवाल भी चोड़ सकते हैं नमस्कार इतना पानी आगया है, पपप, पपजी, भारिश हो रही है, वाह, जट टपक रही है, अरी, शिफ्ट करने वाले हैं, पपप, पस घर मिल ले की देर है, तो देर ज्यादा ही नहीं होगी, अलो, यू, घर है, इसकी शादी नहीं, कि बिना एडवाइस के डिसीजन ले दिया, इसलिए तो घर मैजिक मिक्स पर देखे, फ्रॉपर्टी की पूरी इंफोमेशन, वे एक्सपर्ट अडवाइस, और फंद्रा लाग से जादा प्रॉपर्टी ओप्शन है, गूड, तो अटलीस्ट मेरा घर तो लाखों में एक होगा, हमारी पीडी को तो वोट के बदले में दो के इमिलेट है, और हमारी पीडी को बस गरीबी हटाओ के नारे, पानी ढोती थी, इज़्जत दाव पर लगाकर अंधेरे में शौच को जाती थी, धुए में आखे जलाती थी, और फिर हमें मिले मोदी जी कामदार, हमारा दर्द महसूस किया है मोदी जी ने, तभी तो समय बचा है, हमारे जैसे कडोरो निकले हैं गरीवी से बाहर, पर मम्मी भाबी, मोदी जी कहते हैं कि ये तो बस टेलर है, आगे पूरे भारत से गरीवी हटाने की गारंटी है मोदी जी की, और मोदी को जिताना है, हमारी गैरंटी है, कमल का बटन दबाएं, भाजपा को ज मिडल इस्ट में तनाव और यूएस में महंगाई की चिंता से, बाज़ार में चौतरफा गिरावट निफ्टी करीब धाई सौंग तूट कर 22,300 के नीचे बंद, बैंक निफ्टी में करीब 8 सौंग को की गिरावट रही टेस्ला ग्लोबल ऑपरेशन्स के लिए टाटा इलेक्ट्रोनिक्स से खरीदेगा सेमी कंड़क्टर, दोनों कमपनियों ने साइन किया स्ट्रेटजिक करार, एकॉनिमिक टाइम्स के सूतरों के हवाले से खबर इस साल समाने से जादा होगी बारिश मौसम विभाग ने जारी किया, अनुमान मौसून सीजन में 106 पॉसेंट बारिश की संभावना केरल में राहूल गांदी का बिना नाम लिए पीएम मोदी ने कसा तंज का खांदानी सीट बचानी हुई मुश्किल तो पहुंचे केरल पलककर की रैली में पीएम मोदी वामपंथी सरकारों पर भी बरसे, बोले केरल की हालत खराब कर देते हैं यह दाल और गिरफ्तारी के खिलाब अर्जी पर अर्विंद केजरिवाल को सुप्रीम कोट से नहीं मिली राहत अपरेल के आखरी हफ़ते में होगी सुनवाई वहीं राउज एवन न्यू कोट ने 23 अपरेल तक बढ़ाई केजरिवाल की न्याइक हिरासत नमस्कार सुदेश खबर देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ प्रशान पांडे हो जाई ये तैयार अगले आदे घंटे आपके स्क्रीन पर आने को तैयार अब तक की बड़ी और एहम खबरें और खास फिशलेशन भी सबसे पहले बात मारकेट की मिडली इस्ट में तनाव और यूएस में महंगाई की चिंता से बाज़ार में चौतरफा गिरावट आज देखी गई निफ्टी करीब 2500 तूटकर 2300 के नीचे बंद हुआ तो बैंक निफ्टी में भी करीब 800 अंकों से जादा की गिरावट रही बाज़ार में कैसा रहा कारुबार हमारी सयोगी अशेशा अधिवर्यू उसका पूरा डिटेल दे रही है जी हाँ जियो पोलिटिकल टेंशन को लेकर काफी कमजोरी दिखी भारतिय बाज़ारों में आज निफ्टी 50 में करीब करीब 1% से ज्यादा की गिरावट दिखाई दी आज के ट्रेडिंग सेशन में श्रीराम फिनांस, बजाज फिंसर्व और ICICI बैंक टॉप लूजर्स थे निफ्टी 50 इंडेक्स से इसके अलावा ब्रॉडर मारकेट की बात करें तो वहाँ पर भी कमजोरी थी निफ्टी मिट कैप इंडेक्स में 1.5% की गिरावट दिखाई दी निफ्टी स्मॉल कैप इंडेक्स में भी करीब-करीब 1.5-2% की गिरावट आज के ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिली इसके अलावा TCS के नतीजे अच्छे थे लेकिन उसके बावजूद सभी IT स्टॉक्स में गिरावट दिखी इनफाक निफ्टी IT इंडेक्स सबसे बड़ा सेक्टोरल लूजर था आज के ट्रेडिंग सेशन में कोफोर्ज, L&T Tech और विप्रो टॉप लूजर्स थे निफ्टी IT पैक से इसके अलावा रियल एस्टेट स्टॉक्स की बात करें तो निफ्टी रियल्टी में भी आज के ट्रेडिंग सेशन में कमजोरी दिखाई दी महेंद्र लाइब स्पेस, DLF और अबेरोड रियल्टी टॉप लूजर्स थे निफ्टी रियल एस्टेट इंडेक्स से इसके अलावा PSU बैंक्स की बात करते हैं यहाँ पर भी काफी कमजोरी थी सेंट्रल बैंक, आयो बी, यूको बैंक सभी स्टॉक्स में आज काफी गिरावट दिखाई दी Aluminium Players positive side पे थे, LME ने sanctions imposed किये Russian Metal पर जिसके चलते Aluminium Players, Nalco, Hindalco, Vedanta, सभी में करीब करीब देट से 4% का उच्छाल आज के ट्रेडिंग सेशन में दिखाई दिया Senco Gold के operational updates काफी अच्छे थे, जिसके चलते करीब करीब 8% का उच्छाल यहाँ पर भी दिखाई दिया लेकिन All in All Markets में कमजोरी थी, Nifty 50 Index में 8% के ज़्यादा की गिरावट दिखी और Smaller Mid Cap में भी काफी कमजोरी दिखाई थी बहुत बहुत शुक्रिया करेंगे अशिशा आपका बाजार की इस तमाम अपडेट के लिए अब चलते हैं हमारे खास सेग्मेंट पाँच का पंच की तरफ मेरे सहोगी शरत दुबे पाँच एक्शन वाले शेरों की जानकारी दे रहे हैं जी शरत बताए जी पिलकुल आज के दिन के ट्रेड में जो है जी न्यूज़ के इसाब से फोकस में थे सबसे पहला है क्यूफ अबडेट के बारे में यहां पे संको गोल्ड के जो क्यूफ अबडेट जो है शांदार देखने को मिले हैं रेविन्यू ग्रोथ की बात करें चौहते त्यमाई में तो लगबग 40% का ग्रोथ आया वही अगर विच साल 2024 की सेम स्टोर सेल्स ग्रोथ के बारे बात करें तो वह भी एक इंकरेजिंग नंबर देखने मिली है स्टोर एडिशन लगबग चार स्टोर एड़ेड हुए थे फौर्थ कॉर्टर में तो सेंको गोल्ड जो है वन और टॉप गेनस भी था आपके निफ्टी 500 के इंडेक्स में आज के दिन के ट्रेडिंग में ओंजी सी भी फोकस में रहेगा अफकोस ब्रेंट क्रूट की दाम 50 इंडेक्स में वालवेशन जो है वो कह रहे हैं कि अभी ताक्याप्चर नहीं कि क्योंकि फ्री कैश फ्लो जो है ओंजी से जाधा जनरेट करेगा आगे जाते हुए और अभी भी कंपनी के वालवेशन से बात करें निफ्टी की लॉंग टर्म ट्रेडिंग नंबर से तो अ बैटरी स्टाउक से वहाँ पर री रेटिंग देखने मिल सकती है और करेंटली जो ट्रेड कर रही है प्राइस टुबुक रेशियो वह फोर तु सिक्स टाइम्स कर रही है और यहां पर जो एक्स्पेक्टेशन से मौगन स्टैनली की यह प्राइस दोगुना हो सकती अगले अब यह इतना बड़ा डिविडेंट इंड इसली आया है क्योंकि जो गल्फ की रिस्ट्रॉक्टरिंग हो ही है उसके कारण जो शेरोल्डर्स को रिवार्ड करने के लिए ऐसा निड़ने लिया गया है और आज स्टॉक में भी हमने बहुत अच्छी तेजी देखने मिली है अखरी स्टॉक रहेगा ग्रूप ऑफ स्टॉक्स आपके मेटल स्पेस में वन अगर्ण स्टॉक्स के बारे में बात करें जैसे कि नाल को हुआ हिंडाल को वा तो इन स्टॉक्स में तेजी देखने मिली है क्योंकि जो लंडन मेटल एक्सचेंज यहां पे कुछ रॉश्यन स स्टॉक्स है वहां पे भी एक अच्छी बाइंग देखने मिली इस्पेशली हिंडाल को और नाल को जैसे स्टॉक्स में तो यह पांच एहम स्टॉक्स है या थीम्स है जहां पे आज हमारे पांच के पंच में आए है बहुत-बहुत शुक्रिया करेंगे शरत आपका बढ़ से होगी अर्शेशा जी हां डॉमेस्टिक अलूमीनियम स्टॉक्स में आज काफी तेजी देखने को मिल रही है हिंडाल को वेदान ता नाल को तीनों ही काउंटर्स पे करीब करीब 2-4 परसेंट का उच्छाल आज के ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिल रहा है और इसकी वचा ये है कि UK और US ने कुछ sanctions लगाये है Russian metals पर जिसके चलते global metal exchanges यानि London metal exchange पर इन commodities के prices बड़े तीन metal पर restrictions लगाये है, band लगाया है complete, nickel, aluminum और उसके साथ ही साथ copper इसके चलते इन तीनों ही metal related stocks आज भारतिय बासारों में भी focus में है इसके अलावा कुछ और याद रखे कि कुछ inventory position की बात कर लेते हैं, 31st March के हिसाब से total inventory के percentage की बात करें तो Russian aluminum करीब करीब 91% के आसपास था, copper में 62% की inventory position थी और 36% nickel की लेकिन Goldman Sachs की एक report आई है और उनका मानना है कि immediately कोई action देखने को नहीं मिलेगा because ये केवल Russian metal UK और US वाले traders नहीं खरीद सकते, लेकिन non-UK और US के traders ये Russian metal फिर भी खरीद सकते है और इसी के चलते analyst का मानना है कि impact शायद limited रह सकता है लेकिन फिर भी London metal exchange पर aluminum के prices बड़े, nickel के prices बड़े और इसी के चलते domestic aluminum players पर भी positive impact देखने को मिला चले बढ़ते हैं अगली ख़बर की उर और कल बड़े events जहां पर हमें नजर रखनी चाहिए triggers बताने के लिए जुड़ रही है, मेरी सहयोगी त्रिप्ती उपाध है जी त्रिप्ती बताए जी तो कल जिन क्यूज और इविंस पर हमारी नजर रहना चाहिए उनकी बात कर लेते हैं, सबसे पहले global update ले ले लेते हैं तो Americanical industrial production के आंकड़े आएंगे इसी के साथ चीन में GDP, industrial production और retail sales के आंकड़े आने वाले हैं अब बात भारती कमपनियों की करते हैं तो नतीजों का सीजन शुरू हो गया है कमपनी Crystal और Satin Credit Care अपने quarter 4 के नतीजे कल जारी करेगी जिन पर हमारी नजर रहेगी नतीजों के लिए बोर्ट बैठक जिन कमपनीज में होने वाली है उनमें डेन नेटवर्क एंड इंटेग्रा इजिंशिया में कल नतीजों को लेकर बोर्ट बैठक होगी जिस पर नजर रहेगी दूसरे इवेंट्स की बात करें तो कल I.M.F. World Economic Outlook जारी करेगा जो यार्ज इन सब के बीच में अब पूरे देश को राहत देने वाली खबर से आपको वाकिफ कराते हैं इस बार देश में मौनसून जो है वो सामानने से बहतर रहने का अनुमान है मौसम विभागने आज जारी अपने अनुमान में और क्या खास बाते कहीं है यह जानने के लिए मेरी सायोगी भव्या दुआ ने IMDK DG मृतुंजे महापात्र से खास बातचीत की हमारे साथ हैं मृतुंजे महापात्रा जो की DGM है IMDK हम आपके साथ जुड़े हैं आज आपने लॉंग रेंज फोकास्ट कर भवाये साफ वेस्ट के इंडिया में 2024 स्टाप उसके कोई लाइट च्राइड कर सकتे हैं कि कैसी distribution होने वाली है इंडिया में आज जो हम लॉंग रंश फोकास्ट इशी कीए ह। पूरी देश में भी इसका जो डिस्ट्रिबूशन अच्छा रहेगा लगवक सभी जगा में एवब नर्माल रेंपॉल होने का सम्भवना है अभी कुछ दिनों में और कुछ महीनों में हीट वेव कैसे फोकास लट रही है अभी अलड़ी एक स्पेल अफ हीट वेव हो चुका है फास्ट विक अफ एपिल में अभी बिकाज अफ थांडर्स्ट्रम एक्टिविटी हीट वभी अभी एवेटेड है अगले पांच दिनी के अंदर वहाँ हीट वेव को सकता है और हम मौनसून का ओंसेट कब देख सकते हैं केरला में? मौनसून यूजरी फास जून में केरल में सेटिन होता है इस बार कब आएगा इसका जनकरी मीडिल ओफ में यानि पंदरम में के असपास जारी होगा यहां तो मौनसून को लेकर अब तक जो अनुमान है वो काफी बहतर नजर आते हुए और मौसम जो है वो बहतर रहने वाला है इन सब के बीच में जो चुनावी मौसम है वो भी बदल रहा है शहर शहर चुनावी सरगर्मिया दिख रही है रैलियां और रोड शो हो रहे हैं क्या है जनता जनारदन का मूड किस खशेतर में किस पार्टी को मिलेगा अपर हैंड तो कौन होगा मायूज जनता का मूड भापने के लिए हम लेकर आ गए है स्वदेश की चुनाव याटरा तो जनता के दिलों पर कौन करेगा राज दिल्ली के सिंघासन से देश पर कौन सी पार्टी करेगी राज ये चार्ज उनको तैह होगा लेकिन उससे पहले राजने दिखपारा गर्भ है नौर्थीस्ट दिल्ली सीट से बीजेपी उम्मीदवार मनोज तिवारी के सामने कॉंग्रेस के कनहिया कुमार को उतार कर चुनौती दिल्चस्प कर दी है इस सीट पर क्या है जनता का मूड स्वदेश की चुनाव यात्रा में ये जाननी की कुशिश की हमारी सहयोगी भावना की शोट रहे हैं दिल्ली के नौर्ट इस्ट इलाके से मनोज तिवारी के सामने कॉंग्रेस ने कनहिया कुमार को उमीदवार बनाया है ऐसे में इस वक्त हमारी मौजूदगी नौर्ट इस्ट इलाके में है रोताश इस्ट का ये इलाका ऐसे में लोग क्या सोचते हैं कि क्या मनोज तिवारी के लिए मुश्किले जो है वो बढ़ जाएंगी कनहिया कुमार उनके सामने होंगे या फिर एक बार फिर से मनोज तिवारी यहां से जीत दर्श करेंगे आपको क्या लगता है यहां से कौँप समझा ओगा इस इलाके को तो क्या लगता है इस बार मनोश्टिवारी को बीजेपी ने टिकेट दिया तो जीट जाएंगे या कनहिया कुमार जिस तरह से कहते हैं कि मुद्दा महत्पूर होता है आदमी नहीं और बीजेपी नहीं किया तो ऐसे में आपको क्या लगता है क्या होता है विजनाश काले विप्रीद बुद्धी कांग्रेस का समय खराब कहलो कुछ भी कहलो कनहिया कुमार को जो टिकेट दी गई है वो जो आदमी जेनु में भारत के खिलाफ नारे लगा रहा है उसके पर केश चल रहे हैं उसके बावजू जोगर उसका टिकर दे रहे हैं तो कांग्रेसी भाई भी उनका साथ नहीं देंगे जो मैं समस्चा था हुए हैं तो आप लोग में जब चर्चा होती है तो किस तरह की चर्चा होती है बीजेपी जो 400 पार का नारा लगा रही है जीट जाएगी जेकिए 400 पार का तो नहीं कह सकते हम मैं तो अपने छेत्र की बात करूँगा कि हमारी छेत्र में जो अगर किसी लोकल केंडिडेट को दिये जाती तो मनोज तिवारी जी को फाइट मिल जाती अब मनोज तिवारी जी किलियर स्वेप साफ आ रहे हैं आपको लगता है कि जिस तरह से अगर कनईया कुमार के लेकर आए हैं तो उससे नुक्सान ही पहुचेगा बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल पहुचेगा अगर लोकल बंदा होता तो जी जाता है बहुत फरक पड़ता है अच्छा ये बताई कि आप लोग काम से खुश ह हो भी रहे हैं तो आप से बीबात करना चाहेंगे क्या नाम है आपका विकास जी क्या लग रहा है इस बार इस छेत्र का विकास होगा इस तो यहां पर पिछले 15 सालों से रुका हुआ है तो क्या लग रहा है बदलाव हो जाएगा बदलाव इस टेम तो पॉसिबल नहीं अनिल जी क्या लग रहा है इस आपके छेत्र में जो जिसको मिला है उमीदवार कनया कुमार और वो कहते हैं कि सरकार ने मोधी सरकार ने तो काम नहीं कराया है खासतोर पर इस लाके की बात करें तो मनोश तिवारी के लिए क्या मुश्किल बढ़ती हुई नजरा दिये क्या देखिए ऐसा है कि कोई मुश्किल तो नजरा ने रही क्योंकि मुलोट तुवारी जी पुराने केंडिडेट हैं और मैं नहीं समझता कि उन्होंने काम नहीं करा क्योंकि जिद्रा काम एक MP की कॉंस्टेंसी में होता है उस हिसाब से वो करते हैं और सबसे बड़ी बात यह ह है कि वो अपने लोगों से मिलते जरूर है उनको कहीं भी कोई बुला ले तो आते जरूर है किसी के यहां फंक्षन हो दुख सर्द हो सब जगे आते हैं अच्छा यह बताइए इस छेत्री के अगर बात करें तो कुछ साल पहले बहुत दंगे हुए थे नौर्थीस इसलिए भी जाना जाता है तो यहां पर लोग काफी लोगों ने परायन भी किया इस छेत्र से क्या लगता है बीजेपी इस बार फिर से यहां से जीत दर्श करेंगी या फिर बदलाव होने वाला है कनही अकुमार के रूप में मैडम कनेया कुमार के रूप में दो को हम फेस वेलो को ज़्यादा मैथ भी देते हैं कनेया कमार को ना तो मास तक देखा है और मनोश तिवार को हम टीवी सीरियल से भी जानते हैं और चेत्र के बहुत अच्छा काम भी करा लिए और जीत भी आसिर करी है और इस फर मनोश तिवारी के लिए मुश्किले बढ़ रही है कनेया कुमार भी नहीं करनेया कुमार जी ने गल्त निर्ने लिया है सो पर सेंट हार जाएंगे अच्छा यहां पर तमाम सारी दुकाने में देख रही हूं अलग-अलग यहां पर चर्चा होती होगी वैपारियों में तो क्या लगता है विकास होगा इस बार किस तरह का विकास होगा कनाया कुमार के रूप में विकास होने के लिए आप चाहते हैं या फिर आप चाहते हैं कि एक बार फिर से मनुश सिवारी यहां से सांसर देखे जी यह एलेक्शन मेरे साब से एक तरफा है क्योंकि जो मैं रोधा ने काम किया है तो ये रोताश नगर में मौझूद थे जहां पर तमाम सारी वेपारियों से हमने बात की और लोगों का कहना है कि कनहिया कुमार को वो जानते तक नहीं है इसलिए उनके लिए जो उमीद है वो काफी जाधा कम है कॉंग्रेस ने उन्हें प्रत्याशी बना कर ए देखने वाली बात होगी कि चले बढ़ते आगे और अब बात करते हैं इसराइल और इरान संगर्ष से उपचे एविशन इंडस्टी के एक नए दबाव की जो हाँ इसराइल और इरान के बीच बढ़के संगर्ष के चलते जो एविशन सेक्टर है उसमें उथल पुथल मच गई है कई एरलाइन्स ने एक दिन पहले ही जंग के खत्रे के चलते एरान के एर स्पेस की बजाए लंबे रूट लेना शुरू कर दिया था और अब इसका पूरा जो असर है वो हमें नजर आ रहा है कई बड़ी जगों की फलाइट जो है उनका रूट डाइवर्ट किया गया है और तमाम बड़ी एरलाइन्स अपने पूरे जो उड़ान का बेड़ा है उसे नए तरीके से रिवियू कर रही है और इस तरह का असर इ हमारे सहोगी सुमिट से समझते हैं कि आखर किस तरह का असर पढ़ रहा है एरलाइन्स की और इस तरह की उड़ानों पर इरान और इसरेल की भी इस टेंशन बर करार हैं और इसको देखते हुए ये माना जा रहा है कि जो एरलाइन्स हैं भारत से उनके लिए ये मुश्किल घड़ी हो सकती है आगे जाते हुए इसलिए काफी एरलाइन्स ने जो अपनी फ्लाइट्स हैं वेस्ट पार्ट अज़ रिरूट किया गया है अभी इस फेर्स का बहुत जादे इंपाक्ट नहीं दिख रहा है क्योंकि अभी ये शुरुवात है जैसे जैसे हम आगी जाएंगे और जैसे एरलाइन्स की दिक्केते बढ़ती जाएंगी उन्हें लगेगा कि ये लॉंग टर्म सिलूशन जो है वो के उपर जाने का नहीं है तब ये फेर्स बढ़ सकते हैं 10-15 प्रतिशत की बड़ोतरी हो सकती है एक और फैक्टियर हो सकता है कि क्रूड प्राइसे तेल के दाम उपर जा सकते हैं उससे भी एरलाइन्स जो है वो अपने फेर्स बढ़ा सकती हैं तो आने वाले कुछ महीनों हैं सिच्वेशन पूरी अब इसराइल क्या करता है इस पे दुनिया की निगाहे ठीकी है और आगे कैसे महाल होने वाला है ये सब देखने वाले बात होगी तो तस्वीर जो है वो हमने आपके सामने रखी पूरी जानकारी आपके सामने रखी अब इस पर चर्चा के लिए हमारे साथ बहुत खास मैमाने है डॉक्टर आगस्टीन विनोध हमारे साथ इस सवाक तर जुट चुके हैं ग्रूप कैप्टन है जाने माने एविशन एक्स आचानक आया चैलेंज है लेकिन भार तो कंजूमर पर पढ़ने वाला है एविशन इंडस्ट्री भी अपना दबाव कंजूमर पर पास्वान कर देती है आप कैसे देखना है इसे बहुत अच्छा सवाल है इन फरक्ट सुमित ने इसको सारांश में फ़ड़ा बहुत कवर ज़रूर किया है जो अभी का मौझूदास से थी क्या है और आने वाले समय में अब जैसे मेरे पीछे देखते हैं यह जो मैप है मैप से इंडिया के तरफ अगर आप अगले फ्रेम में जब ले आएंगे वो ग्रीन कलर में मैंने इरान को मार्क किया है तो जो रूट यूरॉप के तरफ जाती है एस्पेशली नदन यूरॉप सेंट्रल यूरॉप के तरफ जाती है वो इरान होते वे जाती है जो दिल्ली से निकलती है जो बॉंबे से निकलती है और जो साउथ अफ इंडिया से निकलती है जैसे पोचिन बगरा से वो रूट जो है इरान वाले एरिया से नहीं जाता है उसको M300 रूट कहते हूँ लेकिं डिली से जो रूट जाता है वो जाता है पाकिस्तान होते हुए राहिमियार कान जैसलमेर के नौर्थ से होते हुए वो रूट सीधा जाता है इरान होते हुए Central Europe को जैसे आपने अभी कवर किया कि इस दनबुल वारा रूट को भी रिरूट कर दिया गया अभी जो जाहा जाए डिली से उडान बरेगा नौर्थ के तरफ जाएगा और नौर्थ से तो यह जो मैंने दिखाया यहां पर आप देखेंगे कि ग्रीन जो मार्क किया हुआ है वो है इरान और जो भी रूट इरान फुट फॉल या हावाई जाएगा इस रूट पर कितने उड़ते हैं और साउथ जो M300 रूट के मैंने बात की उस पर कितने उड़ते हैं वो एक बहुत बड़ा सवाल है M300 या फिर South of India से जो रूट जाती हैं ओमान और UAE उस रस्ते जो रूट जाती हैं वो उसमें हवायात जो यूरप को जाती हैं वो इसके मुकाबले तोड़ा कम हैं तो जो लोग Central India से जारें उनके उपर ज़रूर असर पड़ेगा चुटियों के दौरान जोनों ने अपने रिसरवेशन की हैं यूरॉप जाने के लंडन जाने के और यहां वहाँ जाने के जो रिसरवेशन की हैं लोगों ने उन रूटों पर भी उनके यातायर पर भी और उन ज़रूरी है समझना, चुंकि एरान अकेला अफेक्टेड नहीं है, एरान से आप देखते हैं, जो मिजाइल्स उडएंगी, वो उडएंगी एरान से लेके इसराइल के दरफ, तो ये ओवरप्लाइंग एरान का ही एक क्वेस्टिन नहीं है, एरान से जो इसराइल का जो रस्त है, वो एक सबसे बड़ा प्राब्लम रहेगा, तो उसका अल्टरनेटिव क्या है, इसमें तो सेंट्रल इंडिया और सौट अफ इंडिया से जो जाती है रूट्स, उस पर भी फरक पड़ेगा, उस पर ऑल्टरनेटिव मैंने मार्क, ब्लाक में मार्क किया है, नाइरोबी और एतन्स होते हुए जाएंगे, वो ही एक विकल्प रहे जाता है, और नाइरोबी एतन्स होते हुए जाने में आपको जो सफर चार या छे गंटे लगेंगे, या दस या ग्यारा या बारा गंटे लगेंगे, हो सकता आपको एक टॉप ओवर भी लेना पड़ेगा, तो यह जंग अगर जल्दी से खतब नहीं हुआ, हमारे यातायाद में भी, हमारे हवाई जाज की यूटिलाइजेशन में भी, बहुत सारे चेंज़े आएंगी, बहुत सारे फ्लाइट्स कैंचल होंगे, बहुत सारे फ्लाइट्स किंपाइन होंगे. एक चीज़ की आपने सुरक्षा की बात की कंसर्ण्स क्या-क्या रहते हैं आम तोर पे जब इस तरह की परिस्तितियां पैदा होती है किसी भी एरलाइन्स के लिए और फिर इस सब के बीच में ये भी सवाल उठता है कि वो जो एर स्पेस है वो तो साजा है मतलब वो तो उस देश की भी जिम्मेदारी है जहाँ ये संघर चल रहा है तो क्या वो भी कुछ फिगर आउट करते हैं बहुत अच्छे सवाल है MH370 के बारे में आपने सुना होगा लेकिन MH17 के बारे में चर्चा बहुत कम हुई है पूरे नियू स्पेस में एक MH17 MH370 के बाद ये हाथसा हुआ था MH17 को 283 पासेंजर के साथ 15 क्रू मेंबर के साथ Boeing 777 था यूकरेन रशिया बॉर्डर पर इसको मार गिराए गया था और सारे अमर गय थे ये एक रॉंग इडेंटिफिकेशन के चकर में इन लोंग की मौत हुई है और ये जहाज का क्रैश हुआ और MH17 का भी पढ़ता बैट गया ये रॉंग इडेंटिफिकेशन जब आप A to B जाते हैं और बीच में अगर वेदर आ जाता है तो आपको वेदर डिविएशन लिना पढ़ता है इसका मतलब बैदर को आप अवाइड करते हुए चलते हैं तो आपके जो निर्दारित रस्ता है या निर्दारित जो एरवे है उससे आप पर्मिशन ले करके दाएं या बाएं चले जाते हैं लेकिन बाकी जो लड़ने वाले देश हैं उनको ये इन्फरमेशन हो सकता है तुरंट ना पहुंचे और हो सकता है वो आपको दुश्मन जहाद समझ के हो सकता है कि आपके उपर अटाइक करें मेरे पास समय कम है सर बहुत बहतर तरीके से इस विशलेशन को हमने सामने रखा है और कोशिश यही की है और इसका क्या असर पड़ता है और बहुत बेहतर तरीके से आपने तमाम बातें बहुत सपष्ट भास्टा में आपने सामने रखी बहुत बहुत शुक्रिया सर किसी और दिन हम और ज़्यादा विस्थार से इन सब चुनोतियों पर चर्चा करेंगे और फिर मैं आपको आमंत्रित करूँगा फिलहाल इस चर्चा में इतना ही दीज़े इजाज़त आप देखते रहे है E.T.NOW सुदेश नमस्कार जिससे आप बना सकेंगे अपना पॉर्टफोलियो मजबूत जल्द लॉग इन करें E.T.NOW स्वदेश.com पर बढ़ो बदलो देश के साथ मेरा नाम आफटाप सेफी है मैं हरियाना खरिदबाद कर रहने वाला हूँ टाइम्सनाव नव भारत मैं काफी लंबे समय से देखा हूँ मेरे मन में ये था कि एक बाइक लूँगा मैं मुझे कॉन्टेस्ट में इससा लेने का मौकम लो मेरा इसने सपना साकार किया बाइक जितके मुझे बहुत अच्छा लगा देखेगा नव भारत जीतेगा भारत कॉन्टेस्ट मैंने तो जीत लिया आप कप केल कर जीत रहे हो देखो खेलो जीतो टाइम्सनाव नव भारत पर पर्सों की प्रतिक्षा के बाद हमारे अयोथ्या का गौरव लोटा है नहीं तो पहले टेंग, टूटे घाट, गंदगी, कोई फेसिलिटी नहीं और अब काशी देखो, केदारनाथ देखो, जैन देखो, सोमनाथ देखो सभव्य, डिव्य और मोदी जी कहते हैं, ये तो बस ट्रेलर है, आस्था का पड़्चम लेराता रहे ये है मोदी की गैरेंटी, इसलिए अमारा पहला वोट मोदी को ये है अमारी भी गैरेंटी कमल का बटन दबाए, भाजपा को जिताए टेक्निकल चार्ट हो या फिर एफेंडो, किस खबर का होगा आप पर कितना असर वेपार जगश से जुड़े हुए हर मुद्दे का विशलेशन, समझे मेरे साथ असान भाशा में अच्छी चल रही है अनाई अपने ट्रेडिंग डे की वहतर अनीती शॉर्ट कवरिंग से लॉंग डाने में समय लगेगा इसलिए एक बेक ब्रेक लेवल है जोड़ी है मेरे साथ सिर्फ लीटी नाव सव्देश पर है कि अगया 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 कि नमस्कार स्वाकत है आपका कमोडिटी फड़ापट में जहां हम आपको कमोडिटी मार्कर की तमाम बड़ी खबरे भी बताएंगे और साथ ही आपके सवालों के जवाब भी देंगे और हमारे मेहमान होगे भुपेश शर्मा टेकनिकल एक्सपर्ट है विकानेर से जो में ही सोना आज के कारोबार में घूमता दिखता नजर आ रहा है लेकिन बाकी कमोडिटीज में क्रूड को भी लग रही थी कि क्रूड को अच्छा सपोर्ट मिलेगा जिस तरह से जियो पॉलिटिकल सिनेरियो बन रहा था लेकिन वहां पर भी इस तरह की कोई ज़रूर दिख रही है वहीं चांदी की अगर बात करे तो 83,700 के आसपास चांदी यहां पर मजबूती ज़्यादा दिखा रही है करीम एक परसंट की मजबूती यहां पर दिख रही है चांदी में करूड यहां पर कमजोड दिख रहा है ब्रेंट करूड का भाओ 89 डॉलर पिसल का चुका है इरान के इसराइल पर हमले से लग रहा था कि जियो पॉलिटिकल महौल जिस तरह से खराब हुआ है कहीं उसका फायदा कुरूड को मिले लेकिन कुरूड में भी उस तरह की तेजी नहीं देखी साथ हजार पचास के आसफास अब कच्छा तेल गिर कर आ चु मंगवा देते हैं और कोशी दिनों में देश राम नौमी का पर्वा मनाएगा राम नौमी की बहुत पर शुका बनाए आपको भी मेरा पहला सवाल होगा ये कि आपने कई भाशनों में कहा है कि 2024 आपका लक्ष नहीं है 2047 है तो 2047 तक क्या कुछ होने वाला है और क्या ये च मैं समझता हूं कि 2047 को और 2024 दोनों को मिक्सप नहीं करना चीज़ दो अलग चीज़े हैं जब देश आजादे के पचातर साल अमृत महोसों मना रहा था उसी समय मैंने ये विशय सब के सामने रखना शुरू की आदात से एक-दो साल पहले और मैं ये कहता था कि 2047 देश की आजादी के सवसाल होंगे स्वाभावी गुरूप से ऐसे जो माइल्स्टोन होते हैं वो एक प्रकार से नया उत्सा भरते हैं नये संकल्ब के लिए व्यक्ति को तयार करते हैं और उस अर्थ में मेरा मत था कि एक मोका है पच्चतर साल पर हम खड़े हैं सो साल पहुंचने वाले हैं इस पचीश साल का सरवाथ को कैसे करें हर इंस्टिटूशन हर कोई अपना एक लक्ष बढ़ाएं पर मैं अपना गाउं का प्रधान हूं ट्वेंटी फोटी सेवन तक मेरे गाउं में इतना तो मैं करूंगा और भी आई को मैं कारकम मैं भी गया नबे साल का तो मैंने कहा कि दस साल बहुत महत्रपूर है आपके सो साल होंगे इस पर अभी से सोचिए तो मेरे मन में ट्वेंटी फोटी सेवन ये भारत की आजादी के सो साल और देश में एक प्रेरणा जगनी चाहिए और आजादी के सो साल अपने आप बहुत इंस्पिरेशन है किसी व्यक्ति के जरूत नहीं है तो एक पाड़ तो वो है दूसरा है 2024 2024 ये चुनाव का हमारा जो करम है पांथ साल का उसके हिसाब से वो आया हुआ करम है और मैं मानता हूं कि चुनाव और डिफरेंट थिंग है एक तरफ इस चुनाव में आप देखते हैं लोग तंद्र में चुनाव को हमने लाइट नहीं लेना चाहिए एक बहुत बड़ा महा परवा है और मेरा तो करें ल other option करें वह सब्सक्राइब से जसे स्पॉट्स आ जिए सभाएब करेंते हैं यां म सुपर्समेंश क्वाजारी मesterोरीरीट कंतें न्युं crowded कोर्दना में आध्या सभी जब क्षों का में मकान होता है तो देखने-वाले खे मेंँ एक स्पॉड्समेंश का एक हमारे समस् चुनाव का यह माहोल अगर हम उत्सों में पलट दें लोको उत्सों बना दें तो हमारी लगों में डेमोक्रेसी आने वाली पीडियों के रगों में वो समस्कार बन जाती है और लोक तंत्र के लिए बहुत आवशक है कि लोक तंत्र ये सिरुफ सम्विधान की सीमाओं में नह हमारी रगों में होना चाहिए हमारे समस्कार में होना चाहिए और उस अर्थमय में 2024 को देखता हूं यह वास ही है कि हमारा 25 साल का वीजन और उसमें मैंने बहुत काम किया है और यह आज कर रहा हूं ऐसा नहीं है कि शायद मैं जब गुजरात में था तब भी उन दिशा में सोचता था अब देखिए 2024 का चुनाओ तो देश के सामदे एक अफसर है कि एक कॉंग्रेस सरकार का मोड़े और एक बीजेपी सरकार का मोड़े उनका पांट-छे दसक का काम में के लिए बहुत खुला मैदान छोड़ता हूं पांट-छे दसक का कम औ मेरा सरफ दस साल का का मोड़े एक किसी भी छेतर में कंपरेजन कीजी अगर कुछ कमिया होगी तो भी हमारी एफ़र्स में कमी नहीं रही होगी दूसरा मुझे दस साल में दो साल तो कोवीर की लड़ाई में जाना पड़ा और आफटर इफेक्ट भी बहुत था फिर भी की देश को स्पीड कहो स्केल कहो सरवंगर विकास की बात करें तो वह कहें सरव समावेशक की बात कहें तो बहुँ को किकल आपको कॉंग्रेस के मोडल से एक ऐसा मोडल नजरे आ रहा है कि हाँ इस रास्ते पर हम चलेंगे इतनी गती से और गती और बढ़ानी है मुझे अगले टम्में गती भी भढ़ानी है और स्केल भी बढ़ाना है तो वह तो मेरा लगशा ही है दूसरा आप देखेंगे कि जब देश च सिंगल माइंडेट फोकस होना चाहिए देश देश के लोग दुरफाग्य से पहले की राजनीति कल्चर ने परिवार को कैसे मजबूत बनाना परिवार की जड़ों को कोई उखाड न दे उसी में शक्ति लगाते रहे जबकि मैं देश मजबूत इसी एक लक्स को लेकर के काम कर रहा हुए मेरी सरकार पूरी उस लग्कोर्य के काम रहे है और जब देश मजबूत होता है तो हर को उसका बेनेफिशली संतों सन्वह करता है यहां कृत्तों हो रहा है महरब तो कर रहा है, इमानदारी से कर रहा है, इन चीज़ों का इंपक्ट होता है, तो 2024 यह चुनाव है, और चुनाव का मैदान है, तो हम एक अपने track record को लेकर के गए हैं, और भी अपने track record को लेकर के आए हैं. अपने दो चीज़ों का जिकर किया जिसके बारे मैं पूछना चाहूंगे, एक तो जब आर बी आए में जब आपने कहा 2014 विजन वगेरा के बाद कर रहे थे, तो जब आप कहते हैं कि ट्रेलर है, आपके speeches में कहते हैं, अभी तो ट्रेलर है, मैं बहुत कुछ करने वाला हूँ तो एक कजबा होता है, जो थोड़ा नर्वस हो जाते कि करने क्या वाले हैं, मोदी जी, एक वो नर्वस होते हैं, जो दूसरी जिनका विश्वास आपर पूर्णतरह है, वो सोचते हैं कि हाँ अभी और काम बाकी है और मोदी जी उसे अन्जाम देने वाले हैं, तो डोनों क लिए आप अगर हमें बताएं कि विजन क्या है कि 2047 तक किस तरह ये विजन सक्सेस्फुल होगा क्या आपका गेम प्लान है जब मैं कहता हूं कि मेरे मन में बहुत बड़े-बड़े प्लान है और उसके लिए बहुत बड़े-बड़े फैस्ट लिए किसी को डरने की जरूरत नहीं है मेरे निर्णे किसी को डराने के लिए नहीं है किसी को दबाने के लिए भी नहीं है मेरे निर्णे देश के सरमांगिन विकास के लिए है जन कल्यान के लिए है देश के युवाओं के एस्पिरेशन को मैं देर करना नहीं चाहता हूं मैं समय बिगाड़ना नहीं चा सरकारों का स्ववाव होता है यह मुझाज में रहते हैं हमने तो सब कुछ कर लिया है हम तो सब कुछ करते हैं मैं नहीं मानता हूं मैंने सब कुछ कर लिया है मैंने जादा से जादा करने का प्रयास किया है सही दिशा में जाने का प्रयास किया है फिर भी बहुत कुछ है जो म यह मेरे दिन में पड़ा हुआ है और इसलिए मैं कहता हूं जो हुआ है वो ट्रेलर है आपको अच्छा लगा है लेकिन मैं बहुत अधिक करना चाहता हूं उस अर्थ में मैं उस बात को कहता हूं दूसरी बात है कि 2047 का जो वीजन का सवाल है एक तो मैं लंबे समय तक मुख् कंत्रे रह करके आया हूं और मैं अनुभव करता था कि कि बार बार चुनाओ आचार शहीं था किसी भी राज में चुनाओ तो मेरे राज्य से 30-40 senior अच्छे अपसर अब्जरवर के नाते जाते थे इलेक्शन ड्यूटी तो 40-50 दिन तक वो भार रहते थे तो मुझे चिंता रहती थे मैं सरकार केसी चलो प्योंकि देश मैं ऐसे चुनाओ होते ही रहते हैं और मेरे अब्जरवर जाते रहते तो मैं तो फिर मैरे सोचा कि मैं इसको वैकर सन्ने मानता हूं मैं चुनाओ होगा तो उस पीड़ को वैकेशन के रूप में नहीं लूँगा मैं अब्सवर होई रहे हैं अभी रिजाल्स भी नहीं हैं और आप सो दिन का प्लान बना रहे हैं मैं चुनाओ में जाने से पहले शुरू किया हूं और दरसल मैंने कैसे किया कि मैं पिछले दो साल से 2047 को ध्यान में रखके काम करता था और उसके लिए मैंने देश भर में लोगों के ओप पच्छी सान में हिंदुस्तान को कैसे देखता चाहते हैं और मैंने सभी उनिवर्सिटीज को कॉंटक किया मैंने अलग लग एंजियों को कॉंटक किया संगणों को और 15-20 लाख लोग पुनार इंपूट दिया फिर मैंने AI की मदर ले कर गे उसको सब्जेक वाइज बनाया काफी मैंने टेक्नोलोजी का पर गुरु किया मैंने हर विभाग में अफशरों के एक डेडिकेटेड टीम बनाई कि इस पर काम कीजिए कैसे हो सकता है अगली टॉन के लिए पचीछ साल के लिए और फिर मैंने खुद ने उनके साथ बैठा प्रिजेंटेशन दीए दो दो और मेरा विजन के अनुरुक क्या चीजे हैं कौन सी चीजे डूएबल हैं कौन सी चीजे डूएबल नहीं है थोड़ा साथ ट्रेलर बता सकते हैं उसको मैं अंदाज मैं ऐसा है कि आचार सहिंता चल रही है मैं अभी अगर इन चीजों को बताऊंगा तो शायद को इसको गल बना रहा हो, जो मेरा विजन है, लेकिन वो विजन मोदी की बपोती नहीं है, वो 15-20 लाख लोगों के विचारों को उसमें समाहित गए, प्रकार से इसके ओनर्जिप देश की है, 15-20 लाख लोग इंपुट देते हैं, मतलब पुरा देश दे रहा है, मैंने क्या किया है, कि मै बीकिमेंट की रुपे तैयार कर वा रहा हूं, जैसे ही चुनाव प्रक्यापुरी हो जाएगी, तुर तो स्टेट को भेज दिया जाएगा, मैं चाहूंगा कि स्टेट उस पर काम करें, स्टेट को क्या रगता है, क्या हो सकता है, क्या नहीं है, और बूसर बीजेपी स्टे और फिर उसमें से पाइनल चीज बनेगी, दूसरी जब मैंने अपसरों को कहा है, अभी जो हमारे सामने चीतर बना है, जो कुछ भी इंपूट आई उसका था, मैंने अपने इंपूट दिये, उसमें से मुझे तीन हिस्सों में काम करना है, एक बीजेपी का जो पुरंद कैसे ले सकते हैं, दूसरा है जो पचीज साल का हमारा जो खाका बना है, जो मेरा अपना विजन है भी तो मैं चाहूँगा कि मुझे और भी उसमें क्रिटिकल इंपूट चाहिए, मुझे मैं ऐसा नहीं मानता हूँगे, सब कुछ मुझे ही समझे और मुझे ही दि और उसके लाइट में मेरे फर्स हंडेड देज, तो इस प्रकार से मैंने पुरा डिजाइन बना अपसरों को काम पर लगा दिया है, क्योंकि मैं एक मिनिट भी घवाना नहीं चाहता हूँगे, अब आपको याद होगा, ट्वेंटी नाइटीन में बहुत कम लोगों को ध्य जान देता है, उस समय भी मैंने सो दिन का काम दे करके चुनाओ के मैदान में गया था, और जब वापिस आया हूँ, आर्टिकल 370, सो दिन में मैंने कर दिया, तीन तलाग चे मेरी बहनों को मुक्ति देला दी, पहले सो दिन में किया, विये पिये बिल, सेकुरिटी को लेकर के मने सो दिन में कर दिया, बैंकों का मरजर बहुत बड़ा काम था, हमने सो दिन में इतना ही नहीं, पशु का टिका कर, ये कोविट के टिका कर के इतनी चन्डा है, ना, मैं देश में पहली बार करीब 15,000 क्रोड रुपय लगा कर के, पशु के टिका कर बड़ा भीयन चला तो मैंने उननीस में पहले सो दिन में किया था, तो मैं सो दिन क्या क्या काम करना है फाजर नहीं करता, मैं बिल्कुल प्रानिंग करके उसको अधार पर आगे चड़ाता हूँ मोदी जी आपने एक टर्म कॉइन किया है, जो बहुत ही लोकप्रिय हो गया है, मोदी की गैरंटी, अब चुनाव के वक्त कई लोग कह रहे हैं कि क्या उमीदवार जो है, वो नॉट इपोर्टेंट है, वोट तो सिर्फ मोदी जी को जा रहा है क्योंकि मोदी जी की गैरंटी ह तो इलेक्शन के दौरान ये सब terminology important होता है, पहली बात है, उमेदवार ही नहीं, चुनाव में हर मतदाता important होता है, चुनाव में बूथ लेवल का कारकरता भी important होता है, यो इसलिए ये कह दे हैं कि और किसी का महत्मान इम उता है, ये वरना इतना बड़ा चुनाव हो won नही पत्मात्मा होता है जहां तक गारंटी का सवाल है आज हमारे हाँ दुर्भाग्य से शब्तों के प्रती जो कमिट्मेंट होना चाहिए वो एक प्रकार से लग रहा है कि तो चलते का नामगाडी कुछ भी बोलतों कहीं पर भी बोलतों कोई जिम्मेवारी नहीं अब आप देख एक विचार से दूसरा विचार कितना कॉंट्राडिक्टर ही है अब लोग एक साथ देते हैं अरे यह आदमी एतना हमें मुरग बनाता था हमारे आख में धुल जोगता है अभी मैंने एक नेता का बाशन सुगा उन्होंने कहा एक जट्टे में मैं गरीबी हटा दूंगा अब जिनको पाँच पाँच छेशे दसक देश का राज करने को मिला वो जब आज कहेंगे कि मैं एक जट्टे में गरीबी हटा दूंगा तो देश होता है यह क्या बोल रही तो मुझे लगता है पॉलिटिकल डिडर्शिप की क्वेस्टेनिबल होती जा रही है ऐसे मैं कि प्रान जायरू वचन ओंझाई यह कर कि यह महां परमपरा से हम निकले हुए भगे में मानता हूं नेताओं 的iauर्सिप लेनी चाहिए डिम्मवारी लेनी चाहिए ये मैं जो बोला रहा हूं मतलब मेरी जिम्मेवारी हैं ये कोई करेगा ऐसा करेगा ऐसे नहीं चल दुट है और उसमें से मैंने बल डिया है GUARANTY का। मैं कमिटमेंट भी करता हूँ और उसका मैं ओनर्शिप ले रहा हूँ और जब ओनर्शिप लेते हैं तो देश को बरोसा होता है आज आप देखिए कि हम जो बात कहते हैं उस पर लोगों का बरोसा है तिन सो सत्तर हटाओंगा भले हमें पार्टी का जन्म हुआ तब से हम कह रहे थे हमारे शांबर साथ मुखर जी ने बलिदान दिया था लेकिन हम उस पर पक्के मन से लगे हुए थे जब मेरा मोका आया मैंने पूरी हिम्मत दिखाई तिन सो सत्तर गई और आज जे कहिमु कश् गया कि तीन तलाग कितने ही चीजों से गुजरा कि पुलिटिकल लीडर्शिप डर गई लोगों को रहा भी इनकों क्या फरोसार करें यह तो एक बार एक बोलते हैं दूसरे लोगों का फरोसार तब बनता है यार यह खुद खड़े रहेंगे यह खड़े और जाना भी है त जो चाथा नहीं कर पा रहा हूं मैं जा रहा हूं बापिस लेकिन भरोसा बहुत बड़ी ताकत होती है और भारत जैसे देश में यह भरोसा को मैं अपनी जिम्मिवारी मानता और इसलिए मैं बार बार गारंटी यह कहता हूं मोधी जी आप भरोसे की बात करते हैं जब हमार जहां भी जाते हैं, वो सब यही कहते हैं कि जो मद्दाता हो या कैंडिडेट हो, वो सब यही